31. पूर्ण्य शीला माता से भेन मैं थोड़े समय के लिए बनारस में था अतर इस पूज्य महिला से मिलने की अपनी चिरकालीन आकांग्षा पूर्ण कर रहा था बनारस के गरुणेश्वर मुहले में लाहिडी परिवार के घर में उन्होंने अत्यांत प्रेम के साथ मेरा स्वागत किया व्रिद्ध होने पर भी वे कमल की तरह खिली हुई थी आध्याद में एक सुगंद उनसे नेस्रित होती थी उनका शरीर मध्यमाकार का गौरवर्ण था गर्दन पतली और नेत्र विशाल तेजस्वी थे तुम्हारा यहाँ स्वागत है बेटा उपर चले माता जी मुझे अपने साथ एक अत्यंत छोटे कमरे में ले गई जहां कभी वे अपने पती के साथ रहती थी उस पवित्र इस्थल के दर्शन करमे धन्य हुआ जहां अधितिय गुरु ने वैवाहिक जीवन की मानवी लीला करना स्रीकार किया था दया माई माता ने उनके पास ही एक छोटी सी गद्धी पर बैठने का मुझे संकेट किया कई वर्षों बाद ही मुझे अपने पती की दैवी महनता की पहचान हो पाई उन्होंने बताया एक रात इसी कमरे में मुझे एक सपश्ट स्वपन दिखा देजस्वी देवता अकल्पनिय मोहक्ता के साथ मेरे सिर के उबर हवा में तैर रहे थे बहद्रिश इतना वास्तविक लग रहा था कि मैं ततकाल जाग उठी बड़ी विलक्षन बात थी कि यह कमरा दीप्दिमान प्रकाश से भर गया था पदमासन में इस्थित मेरे पतिदेव कमरे के बीचों बीच देवताओं से घिरे हवा में थे अत्यांत बिनम्रता के साथ देवता दोनों हाथ जोड़कर मेरे पती का पूजन कर रहे थे मैं इतनी विस्मित होई कि मुझे लगा मैं अभी भी स्वपन में ही हूँ तब ही लाहिडी महाशा ने कहा नारी, तुम सपना नहीं देख रही हो अपनी नित्रह हमेशा हमेशा के लिए त्याद दो जब वे धीरे धीरे समीन पर उदर आये तो मैंने उनके चर्णों में साश्टांग प्रणाम किया मैंने कहा मेरे गुरुदेव, आपके चर्णों में मैं बारम-बार प्रणाम करती हूँ अब तक मैंने आपको अपना पती माना इसके लिए क्या आप मुझे शमा करेंगे? यह जानकर मैं लज्जा से मरी जा रही हूँ कि मैं एक दिव्य रूप से जागरित पुरुष के साथ रहते हुए भी अज्ञान की नीन में सोती रही इस राद से आप मेरे पती नहीं, गुरु है क्या आप इस तुछ अबला को अपनी शिश्या के रूप में स्विकार करेंगे? गुरुदेव ने मुझे सप्रेम स्पर्श किया पवित्रात्मा उठो तुम्हे स्विकार किया जाता है उन्होंने देवताओं की ओर इंगित किया इन पूज्य संतों में से प्रत्येक को बारी-बारी से प्रणाम करो जब मैंने विनम्रता से सब को प्रणाम कर लिया तो एक साथ सभी देवताओं की वारी-बूजी जो प्राचीन वेदगोश के समान थी इस दिव्य पुरुष की अर्धांगनी आप धन्य है हम आपको प्रणाम करते हैं उन्होंने मेरे चर्णों में प्रणाम किया और आश्चेर व्य उनके दिव्य शरी अद्रिश्य हो गए कमरे में अंधेरा चा गया मेरे गुरुदेव ने मुझसे क्रिया योग दीक्षा लेने के लिए कहा अवश्य मैंने कहा मुझे खेद है कि इससे पहले ही मैंने यह सौभग क्यों नहीं प्राप्त किया तुम्हारा समय नहीं आया था लाहेडी महाशय ने मुस्कुराते हुए मुझे सांत्वना दी तुम्हारे बहुत से कर्मों को नश्ट करने में मैं चुप चाप तुम्हारी साहता कर रहा था अब तुम इचुप भी हो और तयार भी उन्होंने मेरे ललाट का इस्परश किया घूमते हुए प्रकाश बुंच मुझे दिखाई देने लगे धीरे धीरे वह सारा प्रकाश जगमगाते नीले रंके आध्यात्मिक नेत्र में परिवर्दित हो गया जिसके चारों और सुनहरा गोल था और बीच में एक सफेद पंच कोडिये तारा अपनी चेतना को उस तारे में से अनंत के समराजे में ले जाओ तेरे गुरू के स्वर में एक नवींता थी जो दूर से सुनाई दे रह संगीत के समान कोमल लग रही थी एक के बाद एक द्रिश्य समुद्र की फेनिल लहरों के समान मेरी आत्मा के दट से आकर तकराने लगे अंततय चारों और दिखते उन द्रिश्यों के मंडल वर्मानंद के सागर में फिलीन हो गए नित्य हिलोरे मारती उन आनंद लहरों में मैं खो गई कई घंटों बाद जब मैं इस जगत की चेतना में लौट आई तो गुरुदेव ने मुझे क्रियायोग की प्रविती बताई उस रात के बाद लाहेडी महाशे फिर कभी मेरे कमरे में नहीं सोए वे उसके बाद कभी सोए ही नहीं दिन रात नीचे सामने के कमरे में अपने शिश्यों के साथ ही रहते थे इतना बताने के बाद माता काशी मणी चुप हो गई उस महान योगी के साथ उनके संबंध की अध्वितियता को समझते हुए मैंने जिजखते हुए उनसे कुछ और घटनाए बताने का अनुरोध किया तुम बहुत लोभी हो बेटा फिर भी तुम्हें एक और कहानी अवश्य बताऊंगी मैं संकोच से मुस्कुराएं यहां मैं अपने एक पाप को स्रीकार करूँगी जो मैंने अपने गुरुपती के विरुद्ध किया था मेरी दीक्षा के कुछ महीने बाद मैं असहाय और उबेक्षित अनुभव कर रही थी एक सुबह लाहेडी महाशे इस छोटे से कमरे में कोई वस्तु लेने के लिए आए मैं तुरंत उनके पीछे ही यहां पहुँच गई माया के वशी भूधों कर मैंने उन्हें अत्यंत कठोर शब्दों में संबोधित किया आप अपना सारा समय अपने शिश्यों के साथ बिताते हैं अपनी पत्नी और बच्चों के प्रती आपके दाईत्तों का क्या मुझे खेद है कि परिवार के लिए अधिक धन अर्जित करने में आपको कोई रूची नहीं है गुरुदेव ने एक पल के लिए मुझे निहारा फिर लो वे अत्रिश्य हो गए विस्मय चकेत और भायकरस्त मुझे एक आवास कमरे के प्रत्य एक भाग से गुंच्टी सुनाई दी क्या तुम देखती नहीं कि यह सब केवल शुन्य है मुझ जैसा शुन्य तुम्हारे लिए धन कैसे उत्पन ने कर सकता है मैं बिलक खुठी गुरुजी, मैं लाखो बार आपसे क्षमा मांगती हूँ मेरी पापी आँखें आपको अब देख नहीं पा रही है कृपा करके अपने पवित्र रूप में प्रकट होईए मैं यहां हूँ यह उत्तर मेरे उपर से आया मैंने उपर तृष्टी गुमाई तो गुरुदेव को हवा में प्रकट होते देखा उनका सेर छट को छू रहा था उनकी आँखें चौन्धिया देने वाली अगनी ज्वालाओं के समान थी जब ए चुपचाप समीन पर उतर आए तो मैं भया क्रांध होकर सिसकते हुए उनके चर्णों में लोट गई उन्होंने कहा नारी तो छसांसारिक चमक दमक की नहीं दिव्य परमधन की काम ना करो जब अंतर की निधी को पालोगी तो बाहे पूर्दी सदैव अपने आप होते देखोगी फिर उन्होंने कहा मेरा एक आध्यात में कुत्र तुम्हारी व्यवस्था कर देगा मेरे गुरू के शब्द सत्य तो सिद्ध होने ही थे एक शिश्य हमारे परिवार के लिए काफी धन दे गया मुझे अपने अध्भुत अनुभाब बताने के लिए मैंने माता काशी मणी का धन्यवाद किया दूसरे देन मैं फिर उनके घर गया और कई घंटों तक तिनकोडी तथा दुकोडी लाहिडी के साथ ग्यान चर्चा का आनंद लेता रहा भारत के महान योगी के ये दो संत्वत पेटे अपने पिता के आदर्श पचिन्हों पर चल रहे थे दोनों ही गौरवर्ण, लंबे कत्ते, मजबूत कद काठी के थे और घनी दाड़ी रखते थे दोनों की आवाजें सौम्य थी आचार व्यभार की दोनों की शैली पुराने जमाने की थी लाहेडी महाशे की पत्नी ही उनकी एक मात्र शिश्या नहीं थी सैक्णों अन्ने महिलाएं भी उनकी शिश्याएं थी जिन में से एक मेरी मा भी थी एक बार एक शिश्या ने लाहेडी महाशे से उनकी एक फोटो मांगी उन्होंने उसे एक फोटो देते हुए कहा तो मिसे यदि अपना रक्षा कवच मानोगी तो यह रक्षा कवच ही सिद्ध होगा नहीं तो यह एक चित्र मात्र ही रहेगा कुछ दिन बाद वही शिश्या लाहिडी महाशे की बहु के साथ एक टेबल के पास बैटकर भगवत दिता का अध्यांग कर रही थी टेबल के बीछे लाहिडी महाशे की वह फोटो टंगी हुई थी अचानक भयंका रांधी शुरू हुई और बिजलियां कड़कडाने लगी लाहिडी महाशे हमारी रक्षा कीजिए दोनों महिलाएं फोटो के सामने नतमस्तक हो गई तब ही टेबल पर पड़ी पुस्तक पर बिशली गिरी उन दोनों को कोई चोट नहीं पहुँची उस शिश्या ने बाद में बताया मुझे ऐसा लगा मानो उस तीवर उश्णता से बचाने के लिए मेरे चारों और बर्फ की परते खड़ी कर दी गई थी लाहेडी महाशया ने अपनी एक शिश्या अभया से संबंधित दो चमतकार किये थे एक दिन अभया अपने पती के साथ जो कुलकता में वकील थे गुरु दर्शन के लिए काशी जाने घर से चल पड़ी गर के पास चुप चाप खड़ी हो गई लाहेडी महाशय मैं आप से प्रातना करती हूँ कि इस गाड़ी को कृपा करके रोकिये वह मनी मन प्रातना कर रही थी आपके दर्शन के लिए और एक दिन रुखने की कसक मैं सहन नहीं कर सकती चुक चुक करती गाड़ी के चक्के गोल-गोल खुमते रहे पर गाड़ी आगे नहीं पड़ी गाड़ी का ड्राइवर और यात्रिगर्ण या अद्भुद घटना देखने के लिए प्लैटफॉर्म पर उतर पड़े रेलवे का एक अंग्रेज गार्ड अभया और उसके पती के पास आया सारी मान्यताओं के विप्रीत उसने अपनी सेवाई दी उसने कहा बाबू वैसा मुझे दीजिये मैं आपके टिकेट लेता हूँ तब तक आप लोग गाड़ी में चड़िये जैसे ही वह दमपत्ती गाड़ी में बैठ गए और उनके टिकेट उनके हाथ में आ गए ट्रेन धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी जल्दी जल्दी में ड्राइवर और यात्रीगर्ण अपनी अपनी जगें की ओर दौड पड़े उन में से कोई यह समझ नहीं सका कि गाड़ी अचानक कैसे चल पड़ी और पहली बात तो वह रुकी ही क्यों थी काशी में लाहेडी महाशय के घर पहुँचने पर अभया ने चुप चाप लाहेडी महाशय के आगे साश्टांग प्रणिपात किया और उनके चरंड स्पर्ष करने लगी तब ही लाहेडी महाशय बोल पड़े अपने आपको समझालो अभया मुझे कश्ट देने में तुमें कितना अनंदाता है जैसे कि तुम यहां अगली गाड़ी से आई ही नहीं सकती थी अभया एक अन्य समर्णिय अबसर पर लाहेडी महाशय के पास आई थी इस पार उसे उनकी मध्यस्तता प्रेन के लिए नहीं बलकि संधान के लिए चाहिए थी मैं आपसे प्राथना करती हूँ कि मेरी नौवी संधान बच जाए उसने कहा मुझे आठ बच्चे हुए और सभी जन्म के शीग्रबाद ही मर गए लाहेडी महाशय सहानुभूती पूर्वक मुस्कुराए तुम्हारी होने वाली संधान बच जाएगी मेरे निर्देशों का अत्यांत साफधानी से पालन करना यह संतान एक बच्ची होगी और इसका जन्म रात को होगा इस बात का ध्यान रखना कि तेल का दिया सुर्योदे तक जलता रहे बीच में सो मत जाना जिससे दियो को बुझने का अफसर मिल जाए ठीक जैसा कि इस सरवग्य गुरू ने पहले ही देख लिया था अभया को बच्ची ही हुई और उसका जन्म रात को ही हुआ अभया ने अपनी दाई को दिये में तेल डालते रहने के लिए कह रखा था दोनों महिलाओं ने करीब भोर तक जाकर अनिवारे पहरा रखा परण्द आखेर सो गई दिये का तेल लगभग समाथ ही हो गया था उसकी जोद मंद होकर फड़भडा रही थी कमरे के द्वार की कुंडी खुल गई और जोर की आवाज के साथ दर्वाजा खुल गया चकित महिलाएं जाक गई उनकी आश्चरे चकित आखो ने लाहेडी महाशय के स्वरूप को देखा अभया देखो दिया लगभग बुझी गया है उन्होंने दिये की ओर इशारा किया जिसमें दाई तुरंत देल डालने लगी जैसे ही दिये की लौ तेज हो गई लाहेडी महाशय अंतरधान हो गए दर्वाजा अपने आप बंध हो गया कुंडी बिना किसी द्रिश्यमान साधन के अपने आप लग गई अभया की नौवी संतान बज गई 1935 में जब मैंने उसके बारे में पूच्दाश की तब भी वह जीवित थी लाहेडी महाशय के एक शिश्य आदर्निय श्री काली कुमार राय ने मुझे गुरू के साथ बिताए अपने जीवन के अनेक रोचक प्रसंग सुनाए थे राय ने मुझे बताया मैं प्रायव वाराण असी में लाहेडी महाशय के घर कई सब्ताहों तक अतिति बन कर रहता था मैं देखा करता था कि अनेक साधुसंद दंडी स्वामी आदी रात्री की निरफ्ता में गुरुदेव के चर्णों में बैठने के लिए आते थे कभी-कभी वे ध्यान की या दाशनिक तत्मों की चर्चा भी छेर देते थे अर उनोदे के आसपास वे सब महत्मगर महा से प्रस्थान करते थे मैं जब-जब भी महा रहा तब-तब मैंने देखा कि लाहेडी महाशय एक बार भी कभी सूने के लिए नहीं लेटे गुरुदेव के साथ संबंद के प्रारंबिक काल में मुझे अपने मालिक का विरोध सहना बढ़ा मेरे मालिक घोर भौतिकवादी थे अपने कर्मचारियों में मुझे कट्टर धर्मांद लोग नहीं चाहिए वे तिरसकार के साथ कहा करते थे तुम्हारे पाखंडी गुरु से कभी मेरी मुलाकात हो गई तो मैं उसे कुछ ऐसा सुनाओंगा कि उसे याद रहेगा इस धंकी का मेरे नियमित कारिक्रम पर कोई असर नहीं पड़ा मैं प्राया प्रत्ते एक शाम अपने गुरु की सेवा में प्यतीत करता एक शाम मेरे मालिक मेरे पीछे बीचे आये और ध्रिश्टता से लाहेडी महाशे की बैठक में खुस गए बेशक वे अपने कथन के अनुसार लाहेडी महाशे को कुछ उल्टा सीधा कहने के लिए ही आये थे जैसे ही वे वहाँ बैठ गए लाहिडी महाशे ने वहाँ उपस्तेत लगबग 12 शिश्यों के दल को संबोधित करना शुरू किया तुम सब को सिनेमा देखना है? जब हम लोगों ने हां में सिरह लाया तो उन्होंने बैठक में अंधेरा करने के लिए कहा मंडला कार में एक के पीछे एक बैठकर पीटने के बाद लाहिडी महाशे ने हमसे पूछा कि हमें क्या दिखाई दे रहा था? मैंने उत्तर दिया गुरुदेव एक सुन्दर स्त्री दिख रही है उसने लाल किनारे की साड़ी पहन रखी है वह समुद्र सोक की बेल के पास खड़ी है अन्य सब शिश्यों ने भी यही वर्णन किया गुरुदेव मेरे मालिक की और मुड़े क्या आप उस त्री को पहचानते हैं? जी स्पष्ट प्रतीत हो रहा था कि वे उन भावनाओं से जूच रहे थे जो उनके स्वभाव के लिए नई थी घर में साथवी पतनी के होते हुए भी मैं मूर्खों की दरें उस पर अपना धन लुटा रहा हूँ मैं जिस उद्देश्य से यहां आया था उसके लिए बहुत शर्मिन्दा हूँ क्या आप शमा कर शिश्य रूप में मुझे स्विकार करेंगे? तुम यदि छा महीनों तक सदाचार पूर्ण जीवन व्यतीत करोगे तो मैं तुमें स्विकार कर लूँगा और फिर गुरुदेव ने कहा अन्य था मुझे तुमको दीक्षा देनी ही नहीं पड़ेगी तीन महीनों तक तो मेरे मालिक ने इसी प्रकार अपने आपको सैयत रखा फिर उसी इस्त्री के साथ दोबार अपना संबंध बना लिया दो महीने बाद उनका देहां थो गया तब उनको दीक्षा देने की अनिश्चित्ता के बारे में गुरुदेव की गुप्त भविश्यवानी का अर्थ मेरी समझ में आया सुप्रसिद्ध त्रेलंग स्वामी लाहेडी महाशे के मित्र थे जिनकी आयू 300 वर्ष से अधिक होने की माननेता थी दोनों योगी कई बार साथ साथ ध्यान में बैठते थे त्रेलंग स्वामी की अलोकिक शक्तियों का प्रदशन करते घूमे तो लोगों में वही श्रद्धा और विस्मया कुलता उत्पन्ध होगी जो कुछी दशकों पहले वारा नसी की भीड़ भरी गलियों से गुजरते हुए त्रेलंग स्वामी ने उत्पन्ध की थी वे उन सिद्ध पुरुषों में से थे जिनोंने समय के अक्षायकारी प्रभाव के विरोध भारत को मजबूत बना रखा है कई बार देखा गया कि घातक विशों को पीने पर भी त्रेलंग स्वामी पर उनका कोई असर नहीं हुआ हजारों लोगों ने जिन में से कुछ आज भी जीवित है त्रेलंग स्वामी को गंगा के पानी के उपर तिर्दे देखा है कई कई दिनों तक वे पानी के उपर बैठे रहते या बहुत दिनों तक लेहरों के नीचे छिपे रहते भारतिये सूर्य की निर्दई धूप में मडिकर्णिका घाट के देहकते प्रस्तर खंडों पर निश्चा लवस्ता में त्रेलंग स्वामी की निर्वस्त मूर्ती दिखाई देना एक सामान निसी बात थी इन असाधारन कृतियों से त्रेलंग स्वामी लोगों को यह सिखाना चाहते थे कि मानव जीवन का ऑक्सिजन या किनी विशेश परिस्थितियों और साभधानियों पर निर्वर रहना आवश्यक नहीं है चाहे योगी राज पानी के उपर रहते हो या पानी के नीचे चाहे उनका शरीर उग्र सूर्य किर्णों को ललकारता हो या नहीं उन्होंने यह सिद्ध कर दिया कि वे इस चैतन्य के द्वारा जीते थे मृत्य उनका इस पर्ष नहीं कर सकती थी ये योगी राज केवल आध्यात्मिक रूप से ही नहीं बलकि शारेरिक रूप से भी विशाल थे उनका वजन तीन सो पॉंट से अधिक था उनके जीवन के प्रत्य वर्ष का एक पॉंट रहसे और भी बढ़ जाता है क्योंकि वे शायद ही कभी कुछ खाते थे किन्तु सिद्ध पुरुष्टो सहज ही स्वास्त के साधारन नियमों का जब चाहे किसी विशेश कारण के लिए उलंगन कर देता है प्राया या कारण सूक्षम होता है जो केवल उसी को ग्याद होता है जो महानसंद विश्व माया के स्वपन से जाग जाते हैं और इस सत्य को पहचान लेते हैं कि यह विश्व तो ईश्वर के मन की केवल एक कलबना है वे शरीर के साथ जो जाहे कर सकते हैं क्योंकि उन्हें यह ज्ञान हो जाता है कि शरीर उर्जा का केवल एक ऐसा घनी बूत या संगनित रूप है जिसमें जैसा जाहे परिवर्दन किया जा सकता है। यू तो व्यज्ञानिकों की समझ में भी यह बात अब आ गई है कि घन पदार्थ और कुछ ना होकर केवल घन रूप ऊर्जा है। परंदु सिद्ध पुरोष पदार्थ जगत के नियंत्रन के मामले में केवल सैधान्तिक ज्यान को पार कर व्यावारिक प्रयोक के क्षेत्र में उतर चुके हैं। त्रेलंग स्वामी हमेशा पूर्ण निर्वस्त्र रहते थे। वारान असी की त्रस्त पुलिस उन्हें बॉखलाने वाले शरार्थी बच्चे के समान मानने लगी थी। प्राकृतेक आवस्त्र में रहना उनके लिए सहजाद था। इडन के गार्डन में रहने वाले प्रथम मानव आदम की भाती ही। उन्हें भी अपनी नगना वस्ता का भाल नहीं था। पर अंतु पुलिस को पूरा भान था और उन्होंने उन्हें पकड़ कर जेल में डाल दिया। इससे पुलिस ही मुश्किल में पड़ गई। सत्य के सामने शक्ति को फिर एक बार मात खानी पड़ी। महान योगी राज, शीग्री ही अपने निश्चिंत भाव से छट पर टहलते दिखाई दिये। न्याय देवी आँखों पर पट्टी बांधे रहती है। त्रेलंग स्वामी के मामले में निरुत्तर हुई पुलिस ने नियाय देवी का ही अनुसरन करने का फैसला कर लिया। त्रेलंग स्वामी हमेशा मौन रहते थे। गोल-गोल चहरा और बड़े पीपे की तरहें विशाल पेट होते हुए भी वे कभी-कभी ही खाते थे। त्रेलंग स्वामी ने बिना किसी हिचक के उस जलते हुए चूने के कई लीडर की आखरी भून तक पी ली। कुछी मिनिटों में वह कुकर्मी पीड़ा से छट पटाते हुए भूमी पर लोटने लगा। महान योगिराज ने अपना मौन भंग किया और कहा। तुमने जब यह विश मुझे पीने के लिए दिया तब तुम्हारी समझ में यह नहीं आया कि मेरा जीवन तुम्हारे जीवन के साथ एक है। यदि मुझे यह ज्यान नहीं होता कि मेरे पेट में इश्वर उसी तरहें विद्यमान है जिस तरहें वो ब्रह्मांड के हर अणू-पर्मानू में है तब तो चूने के घोलने मुझे मारी डाला होता। अब तो गर्म का दैवी अर्थ तुम्हारी समझ में आ गया है। इस गेप फिर कभी किसी के साथ चाल चलने की कोशिश मत करना। त्रेलंग स्वामी के इन शब्दों के साथ ही वह पापी कश्ट मुक्त हो गया और चुप चाप महा से चला गया। त्रेलंग स्वामी के बजाए उस आदमी पर पीडा का उलटना योगी राज की अपनी इच्छा के कारण नहीं हुआ था, बलकि स्रिष्टी के दूर से दूर स्थित पिंडों के भी आधार भूत विधी के नियम के कार्यानवित होने से हुआ था। त्रेलंग स्वामी जैसे आत्मदर्शी पुरुषों के मामले में यह नियम तच्छन कार्यानवित हो जाता है, क्योंकि उन्होंने उसके कार्यानवियन में बाधग, अहंकार के एक दूसरे को काटने वाले प्रभाहों को पहले ही हमेशा के लिए नश्ट कर दिया होता है। इश्वरी ये नियाय की स्वयम चालित व्यवस्था, जो प्राय अनपेक्षित प्रकार से प्रकट होती है, जैसा त्रेलंग स्वामी और उनका हत्यारा बनने जाराए आदनी के मामले में हुआ, में विश्वास, मानवी ये अन्याय के प्रति हमारे उतावले क्रोध को शान इश्वरी ये नियाय, प्रेम, सर्वग्यता, अम्रत्व आदिके होने की संभावनाव पर विश्वास नहीं करते, शास्त्रों के ख्याली पुलाव, इस प्रकार के नासमज द्रिष्टिकोन वाले लोगों को ब्रम्हांड के विराट प्रपंच के प्रति कोई और अपने जीवन में वे ऐसी असंगत घटनाओं का चक्र शुरू कर देते हैं, कि वही चक्र आखिर उन्हें विवेक और ज्ञान को ढूडने पर विवश कर देता है। फरीसियों ने इसे अशोबनी अद्रिष्य कहकर ईसा के पास जाकर इसका विरोध किया। उन्होंने कहा, जीजस अपने शिश्यों को डाटिये। परंदु ईसा ने कहा, कि यदि उनके शिश्यों को चुप कर भी दिया गया, तो पत्थर तुरंत नारे लगाने इसा मसी यह स्पष्ट कर रहे थे कि इश्वरी अन्याय केवल प्रतिकात्मक अमूर्तता नहीं है, जो कभी प्रकट महीं हो सकती। और शांत रहने वाले मनुष्य की जीब जड़ से उखार दी जाए तब भी उसे स्वयम विधी के विधान से जो स्रिश्टी का अधार है, इसा मसी कह रहे थे, जरा सोचो, तुम शांति प्रिय लोगों को चुप कर आना चाहते हो, यह तो स्वयम उस ईश्वर की आवास को दबा देने की आशा करने के समान है, जिसके पत्थर भी उसकी महिमा और उसकी सर्व व्यापक्ता का गुरगान करते हैं। यदि ऐसा है, तो हे फरीसियों, विश्व के आधार को उखार फेकने की अपनी तैयारी कर लो, क्योंकि सदाचारी मनुशी ही नहीं, बलकि पत्थर या प्रित्वी, और जल, और अगनी, और वाईयू भी स्रिष्टी में दिव्य सामन जस्य का प्रमान देने के लिए तुम मामा किसी प्रकार भीड में से रास्ता बनाकर त्रेलंग स्वामी के पास पहुँच गए और उन्होंने भक्ती भाव से उनका चरण स्पर्श कर लिया। यह देखकर मामा अश्चरह चकित रह गए कि वे उसी क्षण अपने एक व्याथा जनक जीर्ण रोक से मुक्त हो गए। त्रेलंग स्वामी के ज्याद शिश्यों में से केबल एक महिला शंकरी माई जीवित है। त्रेलंग स्वामी के एक शिश्य की पुत्री होने के कारण शंकरी माई को बचपन से ही स्वामी जी की शिक्षा दीख्षा प्राप्त हुई। वे 40 वर्षों तक बद्रीनाथ, केदारनाथ, अमरनाथ तता पशुपतीनाथ के पास हिमाले की अनेक कुफाओं में रही। वे निर्धारित वर्षों में होने वाले कुम्ब मेले जैसे धार्मिक मेलों में समलित होने के लिए कुछ-कुछ वर्षों के बाद अपने एकांत्वास से बाहर आती हैं। गुरुदेव यानि बाबाजी एक गीला वस्त पहने हुए थे, जैसे वे नदी में स्नान करके अभी-अभी बाहर आये हों। उन्होंने मुझ पर कुछ आध्यात्मेक उपदेशों की कृपा भी की। एक विशिष्ट अफसर पर त्रेलंग स्वामी ने लाहिडी महाशाय का सब के सामने सम्मान करने के लिए अपना मौन तोड़ दिया। उनके एक शिष्य ने इस पर आपत्ती जदाई। उसने कहा, गुरुदेव, एक स्वामी और सन्यासी होते हुए भी आप एक ग्रिहस्त के प्रती इतना आदर क्यों दिखाते हैं। त्रेलंक स्वामी ने कहा, बट्स, लाहिडी महाशाय एक दिव्य बिल्ली के बच्चे के समान है। बिल्ली का बच्चा, जैसे उसकी माँ जहां उसे रख देती है, मही रहता है, उसी प्रकार लाहिडी महाशे भी जहां जगत जननियों ने रख देती है, मही रहते हैं। करतव्य पालन की खातेर, सांसार एक मनुष्य की भूमी का निभाते हुए भी, उन्होंने वह पूर्ण आत्मग्यान प्राप्त कर लिया है, जिससे प्राप्त करने के लिए मुझे सब कुछ द्याग देना पड़ा, यहां तक की अपनी लंगोटी भी। 32 अध्याए, मृतक राम को पुनहे जीवंदान, अब लाजरस नाम का एक व्यक्ति बीमार था, जब इसा मसी ने यह सुना, तो उन्होंने कहा, यह बीमारी मृत्यू की नहीं है, परंतु परमेश्वर की महिमा के लिए है, जिससे परमेश्वर के पुत्र की महिमा हो सके, एक सुहानी सुभः, श्री उक्तेश्वर जी श्री रामपुर के अपने आश्रम की बालकनी में बैट कर, इसाई धर्म ग्रंत पर भाश्य कर रहे थे, गुरुदेव के कुछन्य शिश्वर के अत्रिक, मैं भी राजी के अपने छात्रों के एक दल के साथ महा उपस्तित थ पेरे गुरुदेव समझा रहे थे, यहां ईसा मसी स्वयम को परमेश्वर का पुत्र कह रहे हैं, यद्यभी विवास्तों में ईश्वर के साथ एक रूप थे, तथा भी यहां इस बात के उलेक का वैयक्तिक्ता से परे एक गहन अर्थ नहित है, परमेश्वर के पुत्र का बढ़ा सकता है, और वहाँ है, उसे पाने का प्रयास करके, मनुष्य किसी ऐसे अमूर्थ अस्तित्व का गौरब नहीं बढ़ा सकता, जिसे वह जानता ही नहो, संतों के सिर के चारों और जो देजो मंडल है, वह उनकी ईश्वर के चर्णों में श्रद्धांजली अर्पित करने की क्षम्ता का प्रतीक है, श्री उक्तेश्वर जी लाजरस के पुने जी उठने की अद्बुत कथा को आगे पढ़ते गए, जब कहानी समात हुई, तो गुरुदेव लंबे समय तक मौन रहे, पवित्र पुस्तक उनकी गोद में खुली रखी हुई थी, मुझे भी ऐ ऐसा ही एक चमतकार देखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था, मेरे गुरु ने आखिर गहरे भक्तिभाव के साथ कहा, लाहिडी महाशे ने मेरे एक मित्र को मर जाने के बाद पुने जीवित किया था, मेरे पास बैठे बच्चे तीवर जिग्यासा से मुस्कुरा उठे, मुझ में भी अभी काफी बचपना था, केवल तत्व ग्यान का आनंद लेने का ही नहीं, बलकि विशेशकर किसी ऐसी कहानी के लिए भी, जो लाहिडी महाशे से सम्मंदे अद्भुद अनुभवों पर मुझे श्री उक्तेश्वर जी से सुननने को मिल सकती थी, गुरुद के बीच के समय ही जाना पसंद करता था, जब दिन में आने वाले भक्तों के समान भीड नहीं होती थी, उसका गनिश्टम मित्र होने के कारण मुझे वो अपने अनेक गहरे आध्यात में कनुभव बताया करता था, उसकी आदर्श संगत में मुझे प्रेणा मिलती थी, मेरे गुरु कभी आपत्ती नहीं करते थे, इसलिए दो विशेशग्यों को बुला लिया गया, रोगी की सेवा करने की हरवडी के बीच मैं मन ही मन गहराई से लाहिडी महाशे की प्रात्ना किये जा रहा था, आखेर शिग्रता पूर्वक मैं उनके घर गया और रोते रोते उन् मरना सन्न था, यह एक दो घंटे से अधिक नहीं जी सकता, एक डॉक्टर ने निराशा जनक हाओ भाओ के साथ मुझे बताया, फिर से मैं तुरंत लाहिडी महाशे के पास जा पहुंचा, डॉक्टर लोग अपना काम जानते हैं और उन्हें अपनी जिम्मेदारी का पूरा अहसास है, मुझे पक्का विश्वास है कि राम ठीक हो जाएगा, गुरु देव ने आनंद पूर्वक मेरी बात काट दी, जब मैं राम के घर पहुंचा, तो देखा कि दोनों डॉक्टर महां से चले गए थे, उन में से एक ने मेरे लिए एक चिठ्थी छोड़ी थी, हम ज काहिडी महाशे के शब्द असत्य कैसे सिद्ध हो सकते थे, परंद राम का बुझता जा रहा जीवन दीप बार बार मेरे मन में यही विचार ला रहा था, अब सब कुछ खत्म हो गया, इस प्रकार विश्वास और संदे के बीच डावा डोल मन से मैं यथा शक्ति अपने मि शिर्वात देने के लिए उनसे प्राथना करना, इन शब्दों के साथ ही राम ने गहरा नेश्वास छोड़ा और प्रार द्याग दिये, मैं उसकी शय्या के पास बैठा एक घंटे तक रोता रहा, उसे हमेशा ही शान्ती प्रियर रही थी, अब उसे मृत्यू की गुरुदेव के घर की ओर चल पड़ा, अब राम कैसा है? लाहेडी महाशे ने मुस्कुराते हुए पूछा, आपको जल्दी ही पता चल जाएगा वह कैसा है गुरुदेव? मैंने भावुकता के आवेग में कह दिया, कुछी घंटों में उसके शब को शमशान घाट ले ज जाओ और ध्यान करो, मेरे गुरुदेव समाधी में चले गए, वद दोपहर और पूरी रात अखंड निस्तब्धता में बीत गई, मैं आंतरेक शांती बनाए रखने का असफल प्रयास करता रहा, भोर के समय लाहेडी महाशे ने मुझ पर सांत्वना पून द्रिष्टी ड जिसमें अरंडी का तेल था, किसी छोटी सी शीशी में उस दिये का तेल भर लो और राम के मुझ में उसकी साथ बूंदे डालो, मैंने प्रतिवात सुचक स्वर में कहा, गुरुदेव, मह कल दोपहर से मृत पड़ा है, अब इस तेल से क्या लाब, उसकी चिंता मत करो, बोला सा तेल निकाल कर, मैं राम के घर की ओड़ चल पड़ा, मेरे मित्र का मृत शरीर सक्त हो गया था, उसकी भयंकर अवस्था की ओड़ ध्यान ना देते हुए, मैंने अपने दाहिने हाथ की तरजनी से उसके होट खोले, और बाए हाथ से, शीशी के धकन की साहिता से, कि सेट सेपाओं तक उसकी सारी मासपेशिया कापती रहीं, और वा आश्चार करता हुआ उठ बैठा, मैंने प्रकर प्रकाश में लाहिडी महाशे को देखा, वा चीक पड़ा, वे सूर्य की भांती चमक रहे थे, उठो, नित्रा त्याग दो, उन्होंने मुझे आदेश दिय युक्तेश्वर के साथ मुझे से मिल ले आओ, जब मैंने राम को उठकर अपने हाथों से कपड़े पहनते देखा, और उस मरनान तक बीमारी के बाद भी हमारे गुरु के घर की और चलने की शक्ति उसमें आ गई थी, तो मैं अपनी आँखों पर विश्वास नहीं कर सका, महापहुचकर, राम ने लाहडी महाशे को साश्टांग प्रणाम किया, उसकी आँखों से कृतग्यता के आँसु बह रहे थे, गुरुदेव को भी अत्यधिक आनंद हो रहा था, मेरी और शरार्ती आँखों से देखते हुए उन्होंने कहा, युक्तेश्वर, अब तो नि आज की शक्ति को निश्क्रिय करने के लिए पर्याप्त हैं, घुरुजी, आप मेरा मजाग उड़ा रहे हैं, मैं समझा नहीं, कृपा कर मेरी भूल का स्वरूप समझा दीजिए, मैंने दो बार तुमसे कहा, कि नाम ठीक हो जाएगा, फिर भी तुमने मुझ पर पूरा वि नहीं करना चाहता था, अखेरों ने भी तो जीवी का कमानी है, इसके बाद आनंद से भरे स्वर में मेरे गुरु ने कहा, सदा याद रखो कि सर्व शक्तिमान परमात्ना किसी को भी ठीक कर सकते हैं, दक्तर हो या ना हो, मुझे अपनी भूल समझ आ गई है, मैंने पश्च कहानी जैसे ही पूरी हुई, राची के एक बच्चे ने उनसे प्रश्न पूछा, जो बच्चे के मुख से स्वाभाविक ही था, उसने पूछा, महराज, आपके गुरुदेव ने अरंडी का तेल ही क्यों भेजा, तेल देने का कोई विशेशर्थ नहीं था, बेटा, मैंने कोई प्रत्यक्ष वस्तुचाही थी, इसलिए लाहिडी महाशय ने पास में पड़ा तेल ही दे दिया, जो मुझ में अधिक विश्वास जगाने के लिए एक बस्तुगत प्रतीक मात्र था, गुरुदेव ने राम को इसलिए मर जाने दिया, क्योंकि मैंने आंशिक संदे कि ही है, श्री उक्तेश्वर जी ने बच्चों को बाहर भेज दिया, और मुझे अपने चर्णों के पास रखे कंबल के एक आसन पर बैठने का संकेत किया, असाधारन गंभीरता के साथ उन्होंने कहा, योगनन, तुम जन्म से ही लाहिडी महाशय के शिश्यों से घिरे रहे ह महान गुरु ने अपना महिमा मह जीवन कुछ हद तक एकांत में ही जिया, और अपनी शिक्षाओं पर आधारित कोई संस्था या संगठन बनाने की अनुमती अपने अनुयाईयों को देने से वे निरंतर इंकार करते रहे, फिर भी उन्होंने एक महत्वपूर्ण भविश जाएगा, इससे सभी के एक मात्र परमपिता की प्रत्यक्ष अनुभूती पराधारित एकता के कारण, मानव जाती में विश्व बंधुत्व स्थापित होने में साहता होगी। उसी वर्ष यब पुस्तक पूरी हुई। यह संयोग देखकर मैं आश्चरे चकित हुए बिना नहीं रह सकता कि 1945 के वर्ष के साथ ही ख्रांतिकारी आणमिक शक्तियों का नया युभी आरंभ हुआ। मनुष्य की सारी उपलंधियों का काल या बं के कारण नामो निशान मिट जाए तब भी सूर्य अपनी दिशा नहीं बदलेगा और तारे भी अपने अपने स्थान पर रहकर पृत्वी को देखते रहेंगे। स्रिष्टी नियम को इस्थागित नहीं किया जा सकता नहीं उसे पदला जा सकता है। मनुष्य के लिए बहतर यही होगा कि वह उसके अनुसार जीना सीखे। पूरा ब्रंभांड जहां बल प्रदशन के विरुद्ध है। सूर्वी जहां तारा गणों के साथ कोई युद्ध छेड़े बिना उन्हें अपने स्वल्प प्रकाश को प्रकट करने का अवसर देने के लिए यथा समय आकाश से हट जाता है। महां हमारे बल प्रदशन से लाभ ही क्या होने वाला है। क्या उससे कोई शांती उत्पन हो जाएगी। स्रिष्टी का आधार प्रूरता नहीं, सद्भावना है। शांती सद्भावना में जीने वाली मानव जाती ही विजैश्री के अनंत फलों का रसा स्वादन कर सकेगी। जो अपने स्वाद में रक्त सिंचित भूमी में उत्पन किसी भी फल से कहीं अधिक मधुर होंगे। मानव रिद्यों का अनाम स्वाभाविक संग ही प्रभावी राश्र संग बन सकेगा। इस जगत के दुखों को दूर करने के लिए जिन व्यापक सहनुभूतियों की और गहराई में देख पाने वाली द्रिष्टी के आविशक्ता है, वह केवल मानव जाती की विविद्धता के बौधिक आकलन से नहीं, बलकि मानव जाती की सबसे गहरी एक्ता इश्वर के जानती की स्थापना संसार का सर्वोच आदर्श है, इस आदर्श को मूर्त रूप देने के लिए योग का, जो की ईश्वर के साथ व्यक्तिगत संपर्क साधने का विज्ञान है, समय के साथ सारे विश्व के समस्त लोगों तक प्रसार हो, भारत की संस्कृती अन्य किसी भ भारत ने अपने महापुरुषों के माध्यम से जो सनातन सत्य प्रस्तुत किये हैं, उनके प्रती भक्तिकत तर्क शुद्ध परिनाम है, युग युगांतरों से वो भी कितने, क्या कोई गवेशत कभी सच-सच बता भी पाएगा, निरंतर विकार हीन अस्तित्व बनाए र काल की चुनौती का किसी भी देश की अपेक्षा केवल भारत ने ही सर्वोत्तम उत्तर दिया है। प्रभू शहर को नश्ट नहीं करूंगा। मिट गए कभी भारत के समकालीन रहे शक्तिशाली राष्ट्रों के सामराज्य, जो युद्ध कलाओं में निपुर थे। प्राचीन मेस्र, बेविलोनिया, युनान, रोम। प्रभू के उत्तर से यह स्पष्ट हो जाता है कि कि अपने महापुरुषों के कारण जीवित रहता है। इस बीस्वी शदाब्दी में जिसके अर्दशतक के पूर्ण होने से पहले ही धरती दो बार खून से नहा चुकी है, ईश्वर की वह दिव्यवानी फिर से सुनाई दे, जिसे कभी खरीदा नहीं जा सकता, उस निश् अवतारों छल कपडों के आगे बुद्धीन सिद्ध नहीं हुआ, हर शताब्दी में आत्म ज्यानी गुरुओं ने अवतार लेकर उसकी भूमी को पवित्र किया है। लाहिडी महाशय और श्री उप्तेश्वर जी जैसे क्राइस्ट सद्रिश अर्वाचीन योगी आज भी लोकोप योगी शिक्षाओं के बारे में बहुत कम जानकारी छपकर प्रकाशित हुई है। तीन दश्कों से मैं भारत, अमेरिका और योरोप में मोक्षदायक योग के संदेश में गहरी और सक्ची रुची देख रहा हूँ। अते लाहिडी महाशय के लिखित जीवन वित जानत की। जैसे कि उन्होंने भविश्यमाणी भी की थी, वाश्च्यात्य जगत में तीव राविशक्ता है, जहां महान योगियों के जीवन के बारे में लोगों को अत्यंत कम जानकारी है। लाहिडी महाशय का जन्म 30 सितंबर 1828 इस्वी को एक धर्मनिष्ट प्राचीन ब्रामर कुल में बंगाल के नदिया जिले में इस्थेत घुरुनी ग्राम में हुआ था। व्याधर निये श्री गौर मुहन लाहिडी की दूसरी पत्नी श्रीमती मुक्त काशी की संदानों में एक मात्र पुत्र थे। पहली पत्नी का तीन पुत्रों को जन्द देने के महा योगीश्वर कहा गया है उन भगवान शिव की अनन्य भक्त थी। लाहिडी महाशाय का बूरा नाम श्यामा चरण लाहिडी था। उनका बचपन घुरुणी में उनके पैत्रिक निवास में ही बीता। तीन-चार बर्श की आयू में ही विप्रायाय बालू में केवल सि दल दिया और वह गंगा में विलीन हो गई। उसके मार्ग परिवर्तन के कारण लाहिडी परिवार की सारी जमीन जाइदाद नश्ट हो गई। घर के साथ लाहिडी परिवार द्वारा प्रतिष्ठित शिव मंदिर भी नदी के गर्भ में समा गया। एक भक्त ने उपहनते को छोड़कर सब परिवार काशी में जावसे। वहां उन्होंने शीग्री एक शिव मंदिर की स्थापना की। वैदिक धर्म के अनुसार, नित्य पूजापात, दान धर्म, शास्त्राध्यन आदी उनके घर में होता था। वे न्याय परायन तथा उदार द्रिष्टिकोन वाले व्यक्ति थे। आधुनिक विचारधारा की उपयोगिता की वे अवहेलना नहीं करते थे। बालक लहेडी ने काशी की पाठशालाओं में हिंदी और उर्दु की पढ़ाई की। उन्होंने जै नारायन घोशाल के विद्याले में संस्क्रेद, बंगाली, फ्रेंज त श्यामाचरण, दयालू, विनम्र और सासी बच्चा था, जो अपने सभी साथियों में अत्यन्त लोक प्रिय था। उसका शरीर सुडौल, स्वस्त तथा बलिष्ट था। तैराकी तथा शारीरिक दक्षता के अनेक कार्यों में वर निश्रनात था। सन 1846 में श्री देव नारायंट सान्याल की सुपुत्री काशी मनी के साथ श्यामाचरण लाहिडी का विवाह हुआ। काशी मनी देवी एक आदर्श भारतिय ग्रहनी थी, जो अपने ग्रह कर्तव्यों का और अतिति सेवा तथा दरिद्र नारायंट सेवा के अपने ग्रहस् का प्रसंदता पूर्वक पालन करती थी, इस विवाह से तिनकोडी और दुकोडी नाम के दो संतवत पुत्रों का तथा दो पुत्रियों का जन्म हुआ, 1851 में 23 वर्ष की आयू में लाहिडी महाशे ब्रिटिश सरकार के मिलिटरी एंजीनियरिंग विभाग में लेखा पाल के पत पर नियुक्त हुए, अपने सेवाकाल में अनेक बारुन की पदोन नती हुई, इस प्रकार न केवल ईश्वर की आँखों में ही वे सिद्ध पुरुष थे, बल्कि इस छूटे से मानवी और नाटक में भी उन्होंने सफलता प्राप्त की थी, जिसमें वे एक साधार और ओफिस कर्मचारी की भूमी का निभा रहे थे, मिलिटरी एंजीनियरिंग विभाद ने भिन्ने-भिन्ने समय पर गाजीपूर, मिर्जापूर, नैनिताग, दानापूर तता वारा नसी में उनका इस्थानांत रण गिया, पिता की मृत्यु के बाद युवा लाहेडी म महाशे के जीवन के 33 वे वर्ष में उस सुद्देश्य की पूर्दी हुई, जिसके लिए उन्होंने इस धरा पर उन्हें जन्म लिया था, हिमाले में रानी खेत के पास उनकी मुलाकात अपने महान गुरू बाबाजी से हुई, और उन्हें क्रिया योग की दीक्षा मिली, वह पवित्र घटना केवल लाहिडी महाशे के साथ ही नहीं घटी, बलकि पूरी मानवजाती के लिए वह अत्यंत पवित्र क्षन था, योग की लुप्थ हुई या दीर्ग काल तक अज्यात रही सर्वोच्च विद्या पुन्हे प्रकाश में लाई गई, पौरानिक कथा म जिस प्रकार गंगा ने स्वर्ग से प्रित्वी पर उतर कर अपने त्रिशातुर भक्त भगी रत को अपने दिव्य जल से संतुष्ट किया, उसी प्रकार 1861 में क्रिया योग रूपी दिव्य सरिता हिमाले की गुईय गुफाओं से मनुष्यों की कोला हल भरी बस्तियों की और बहचली अपरत के महावतार बाबाजी बद्रीनात के आसपास के उत्री हिमाले के पहाड आज भी लाहिडी महाशे के गुरू बाबाजी की जीवन्त उपस्तिती से पावन हो रहे हैं जन संसर्क से दूर निर्जन प्रदेश में रहने वाले ये महागुरू शताब्दियों से शायद सहस्त्राब्दियों से अपने स्थूल शरीर में वास कर रहे हैं मृत्युन्जय बाबाजी एक अवतार हैं इस संस्कृत शब्द का अर्थ है नीचे उदरना यह अव अर्थात नीचे और त्री अर्थात तरण शब्दों से बना है हिंदू शास्त्रों में अवतार शब्द का प्रयोग इश्वरत्व का स्थूल शरीर में अवतरण के अर्थ में होता है बाबाजी की आध्यात्मिक अवस्था मानवी आंकलन शक्ती से परे है श्री उक्तेश्वर जी ने एक दिन मुझे बताया मनुष्यों की अल्प गुद्धी को उनकी परात्पर अवस्था का ज्यान कभी नहीं हो सकता इस अवतार के योगैश्वर की केवल कल्पना करने का प्रयाज भी व्यर्थ है यह अकल्पनिय है उपनिष्टों में आध्यात्मेक उन्नती की प्रतेक अवस्था का सूक्ष्माती सूक्ष्म वर्गी करन किया गया है सिद्ध पुरुष जीवन मुक्त अवस्था यानि जीवित अवस्था में मुक्ति लाप से आगे बढ़ने पर परामुक्त अवस्था, अर्थात, संपूर्ण मुक्त यानि मृत्यु पर विजय में प्रवेश करता है परामुक्त पूरुष, माया के नाकपाश और जन्म मरण के चक्र से पूर्ण तै मुक्त हो चुका होता है इसलिए परामुक्त कदाचिती पुनहे स्थूल शरीर धारम करता है और यदि वैपुनहे जन्म लेता है, तो संसार पर ईश्वर की आशीरवाद बर्शा का माध्यम बन कराता है उसे ही अवतार कहने है अवतार पर स्रिष्टी के कोई नियम लाकु नहीं होते उसका शुद्ध शरीर प्रकाश की मूर्ती मात्र होता है उस पर प्रकृती का कोई रुण नहीं होता सामान्य दृष्टी को अवतार के शरीर में कोई असाधारन बात नजर नहीं आती परन्तु कभी-कभी प्रसंगा नुरूप उस शरीर की ना तो छाया पड़ती है ना ही जमीन पर पच्चिन बनता है ये माया के अंधकार और भौतिक बंधनों से आंतरिक मुक्ति के बाहे प्रतिकात्मक प्रमान है केवल ऐसा भागवत पुरुशी जीवन और मृत्य की परस पर संबदता के पीछे विद्यमान सत को जानता है उमर खायाम ने जिनने लोगों ने पुनते गलत समझा है ऐसे मुक्त मानव के विशे में अपने अमर ग्यान का अव्य रुबाईया में लिखा है ओ सुहासनी ओ विधुवद्नी तेरी आभा है अक्षय प्रिये देख हो रहा चंद्रमा स्वच्छ गगन पर पुने उदय होगा कितनी बार आज के बाद ये उदय इसी प्रकार और इसी जुर्मुट में मुझको खोज खोज जाएगा हार अक्षय आभायुक्त सुहासनी विधुवद्नी प्रिया पराशक्ती अर्थात इश्वर है जो एक मात्र काल दोश रहेत स्वयम तेज से भी तेजस्वी शाश्वत तारा है स्वच्छ गगन पर पुने उदित चंद्रमा तो बाहस रिष्टी है जो उदय हस्त के नियत कालिक आवर्तनों के नियम से बंधी हुई है आत्म साक्षातकार के द्वारा इस फार्सी संत ने अपने आपको इस जगत में या माया अर्थात प्रकृति के जुर्मुट में बार बार लौट आने की विवश्टा से सदा के लिए मुक्त कर लिया था और इसी जुर्मुट में मुझको खोज खोज जाएगा हार किसी चिर्मुक्त की खोज करते ब्रह्मांट के लिए कैसी घोड निराशा इसा मसी ने अपने मुक्तात्मा होने का संकेद दूसरे प्रकार से दिया और एक शास्त्री ने पास आकर उनसे कहा हे गुरुब आप जहां भी जाएंगे मैं आपके पीछे-पीछे आऊंगा और यीशु ने उससे कहा लोमणियों के रहने के लिए मांदे हैं आकाश के पक्षियों के लिए भी खोंसले हैं परंतु मानव पुत्र के लिए सिर्फ टेकने के लिए भी कहीं ठोड नहीं है सर्वव्यापकता के कारण दिक दिगांतर में व्याप इसा मसी के पीछे-पीछे जाना क्या सर्वव्यापी परंतत्व में विलीन हुए बिना संभव था प्राचीन भारत में क्रेश्न, राम, बुद्ध तथा पतंजली जैसे अवदार हुए दक्षिन भारत के एक अवदार अगस्ते पर विपुल काविसाहित की रचना हुई है उन्होंने इसा के पूर्व और इसा के बाद की अनेक शतादियों में अनेक चमतकार किये हैं और उनके विशे में यह मान्यता है कि वे आज भी सशरीर इस संसार में विद्यमान है भारत में बाबाजी का कारे रहा है, जिन विशेश कारियों के लिए अवतार इस जगत में आते हैं, उन कारियों की पूर्ती में उनकी सहायता करना। इस प्रकार शास्त्रिय वर्गिकरण के अनुसार वे एक महावतार हैं। उन्होंने स्वयम बदाया है कि सन्यास आश्रम के पुनह संगठक एवां अधितियत तत्वग्यानी जगत गुरु आधिशंकराचारे तथा सुप्रसित मध्ययुगीन संथ कबीर को उन्होंने योग दीख्षा दी थी। और इस योग के लिए मोक्ष प्रदाइनी आध्यात्मिक विधी भी उन्होंने तैयार किये एक शरीर में रहने वाले और दूसरे शरीर के बिना रहने वाले इन दो पूर्ण ज्यानी महागुरुओं का कार्य है राश्ट्रों को युद्ध वंश विद्वेश धार्मिक भेद भाव तथा भौतिक बात की पलट कर आघात करने वाली बुराईयों को त्यागने के लिए प्रेरित करना बाबाजी आधुनिक युग की प्रवृतियों से विशेष्टे पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव और उसकी जटलताओं से पूर्ण तय अवगत है और किसी भी शताब्दी में बाबाजी कभी जन साधारन के सामने प्रकट नहीं हुए। उनके युग युगांतर की योजनाव में गलत अर्थ लगाने वाली प्रसिधी की चका चौंग के लिए कोई स्थान नहीं है। स्रिष्टी में एक मात्र शक्ती होते हुए भी चुप चाप अपना काम करते रहने वाले स्रश्टा की तरह ही बाबा जी भी विनम्र गुमनामी में अपना कारे करते रहते हैं। क्रिष्ण और क्राइस्ट के समान, महान अवतार इस धरातल पर किसी विशेष्ट और असाधारन परिणाम दर्शी उद्देश के लिए अवतरित होते हैं और वह उद्देश पूरा होते ही वापस चले जाते हैं। बाबा जी जैसे अन्य अवतार इतिहास की किसी प्रमुग घटना से संबंधित कारे को नहीं, बलकि युग युगों में धीरे-धीरे होने वाले मानव जाती के क्रम विकास से संबंधित कारे को अपने हाथ में लेते हैं। ऐसे अवतार सधा ही जन्द साधारन की स्थूल द्रिष्टी से ओजल रहते हैं और वे जब चाहें अपनी इच्छानुसार अद्रिष्य होने की सामर्थे रखते हैं। इन कारणों से तथा साधारन तया वे अपने शिश्यों को अपने विशय में गुप्तता रखने का आदेश देते हैं। इसलिए आनेक आनेक विराट आध्यात्मिक महापुरोश संसार के लिए अज्यात ही बने रहते हैं। मैं इस पुस्तक में बाबाजी के जीवन की एक फलकी सी जलक मात्र दिखा रहा हूं। किवल कुछ ऐसे तथ्यों का ही उलेक कर रहा हूं, जिने वे सार्वजनिक करने योग तथा सहायक मानते हैं। बाबाजी के परिवार या जन्म स्थान के विशे में कभी किसी को कुछ पता नहीं चल पाया। इस मामले में इतिहास लेखोकों को निराश ही होना पड़ेगा। साधारन तया वे हिंदी में बोलते हैं, परंतु किसी भी भाशा में आसानी से बोल लेते हैं। उन्होंने बाबाजी का सीधा साधा नाम ले लिया है। लाहेडी महाशे के शिश्यों ने उन्हें श्रद्धा से जो अन्य नाम दिये हैं। वे हैं महामुनी बाबाजी महराज, महायोगी तथा त्रयमबत बाबा या शिव बाबा। एक पूर्ण मुक्त सिद्ध पुरुष का कुल गोत्र क्या कोई महत्व रखता है। लाहेडी महाशे काहा करते थे, जब भी कोई श्रद्धा के साथ बाबाजी का नाम लेता है, उसे तच्छन आध्यात्मे का शिरवात प्राप्त होता है। आमार बाबाजी के शरीर पर आयू का कोई लक्षन द्रिष्टी गोचा नहीं होता। वे अधिक से अधिक 25 वर्ष के युवक दिखते हैं। गौरबर्ण, मध्यम कदकाठी के बाबाजी के सुंदर, बलिष्ट शरीर पर सहजी दिख पढ़ने योगित तेज है, नेत्रकाले, शान और दयार्द्र हैं। उनके लंबे चमकीले केश तामरवण के हैं। कभी-कभी बाबाजी का चहरा लाहिडी महाशे के चहरे से मिलता जुलता दिखाई देता है। कभी कभी तो दोनों में इतनी स्पष्ट सम्रूपता दिखाई देती थी, कि उत्तरवर्ती आयू में लाहेडी महाशे को कोई भी युवा दिखते बाबाजी के पिता समझ लेता। मेरे संथवत संस्कृत शिक्षक स्वामी केवला नंद जी ने हिमाले में बाबाजी के साथ कुछ समय बिताया था। उन्होंने मुझे एक दिन बताया, अधुतिये महागुरू अपने शिश्यों के साथ परवतों में एक स्थान से दूसरे स्थान भ्रमन करते रहते हैं। उनका ये आदेश अपनी मंदली के साथ तच्षन किसी दूसरे स्थान पर पहुँचने का संकेत होता है। वे हमेशा ही एक स्थान से अध्रिश्य होकर दूसरे स्थान पर प्रकट होने की इस पदिती का उप्योग नहीं करते। कभी-कभी वे एक शिखर से दूसरे शिखर पर पैदल भी जाते हैं। जब बाबाजी की इच्छा होती है, तभी उन्हें कोई देख या पहचान पाता है। उन्होंने विभिन्न भक्तों को किन्चित से परिवर्तन के साथ भिन्न भिन्न रूपों में दर्शन दिया है। कभी दाड़ी मूझ के साथ, तो कभी दाड़ी मूझ के बिना। उनकी आक्षय दे के लिए किसी आहार की आविशक्ता नहीं पड़ती। इसलिए कदाचित ही कभी वे कुछ खाते हैं हाँ, शिश्यों को जब वे दर्शन देते हैं तब लौक एक शिष्टाचार के रूप में कभी-कभी फल या चावल की खीर स्विकार कर लेते हैं केवला नंजी बताते गए बाबा जी के जीवन की दो विस्मैकारी घटनाएं मुझे क्या थे एक रात उनके शिष्य, वैदिक होम के लिए जल रही विशाल अगनी च्वालाओं को खेर कर बैठे थे अचानक महागुरू ने एक जलती लकडी उठा ली और अगनी के पास ही बैठे एक शिष्य के नंगे कंधे पर उससे हलका सा प्रहार किया यह तो कुरूरता है गुरूदेव वहाँ उपस्थित लाइडी महाशे ने अपना विरोध प्रकट किया अपने गतकर्मों के फल स्वरूब तुम्हारी आँखों के सामने वह पूरा जलकर राख हो जाता तो क्या वह तुम्हें अच्छा लगता? इन शब्दों के साथ ही बाबा जी ने शिष्य के आहत कंधे पर अपना आरोग्य प्रकट वरध हस्त रखा और कहा आज रात मैंने तुम्हें पीडा दायक मित्यू के हाथों से मुक्त कर दिया है अगनी दाह की किंचित सी पीडा अनुभव करने से तुम्हारा कर्म भोग मिट गया है एक अन्य अफसर पर एक अपरिचित व्यक्ति के आगमन से बाबा जी की पवित्र टोली की शांती थोड़ी सी भंग हो गई वह व्यक्ति गुरू के डेरे के निकठी स्थेत एक दुरलंग ये परवत शिखर पर विस्मयकारी निपूरता के साथ चड़ाया था महराज, अवश्य आप ही महान बाबाजी है उस आदमी का चहरा अवर्णनिय श्रद्धा और आदर से दमक रहा था इंदुर्गम परवतों में मैं महीनों से आपकी तलाश में भटक रहा हूँ आपसे इतनी ही प्रातना है कि आप मुझे शिश्य रूप में स्विकार करें जब महागुरु ने उसकी और कोई ध्यान नहीं दिया तो उस आदमी ने परवत शिखर के नीचे पत्थरों से भरी गहरी खाई की और हाथ दिखा कर कहा आप यदि मुझे स्विकार नहीं करेंगे तो मैं इस परवत से कूत पड़ूँगा इश्वर तक पहुँचने के लिए यदि मैं आपका मार्ग दर्शन नहीं पा सकता तो मेरे जीवित रहने का कोई अर्थ नहीं है तो कूत पड़ो बाबा जी ने निर्विकार रहते हुए कहा उन्दती की तुम्हारी बर्तमान अवस्था में मैं तुम्हें स्विकार नहीं कर सकता उस मनुष्य ने तुरंट अपने आपको नीचे जोग दिया तब धुए शिश्यों को बाबा जी ने उसके शरीर को उठा लाने का आदेश दिया जब शिश्यों ने बक्षत विक्षत शव लाकर उनके सामने रख दिया तो बाबा जी ने उस पर अपना हाथ रखा परामाश चर्य उस आदमी ने आखें खोली और सर्व शक्तिमान गुरू के चर्णों में साश्टांग लोट गया अब तुम शिश्य बनने के अधिकारी हो गए हो वो नुर जीवित चेले की ओर देखकर अत्यंत स्नेह से मुस्कुराते हुए बाबा जी ने कहा तुमने साहस के साथ इस कठीन परिक्षा में सफलता प्राप की है अब मृत्यु कभी तुम्हारा इस परश नहीं करेगी अब तुम हमारी अमर मंडली में शामिल हो गए हो फिर उन्होंने सदा की तरहें प्रस्थान का आदेश दिया डेरा डंडा उठाओ पूरा दल तक्षर्ण उस परवत से अत्रिश्य हो गया अवतारी पुरोष सर्वव्यापी ब्रह्म चैतन्य में निवास करता है उसके लिए देश और काल का कोई अस्तित्व नहीं होता इसलिए बाबाजी ने अपने स्थूल शरीर को जो शताब्दी दर शताब्दी बनाए रखा है उसका केवल एक ही कारण है मानव जाती को उसकी अपनी संभावनाओं का ठो सुदारन प्रस्तुत करने की इच्छा मनुष्य पर यदि रक्त मास के शरीर में इश्वरत्व की जलक दिखाने की क्रिपा कभी ना की जाए तो वह हमेशा माया के इसी भारी भ्रम में रहेगा कि वह अपनी मर्णा धीनता पर कभी विजय नहीं पा सकता इसा मस्जी को शुरू से ही अपने जीवन में होने वाली घटनाओं का पूर्ण ग्यान था मैथ्यू, मार्क, ल्यूक तथा जॉन ने उनकी अवर्णनिय लीला को भावी पीडियों के लाप के लिए लिए लिख कर रखा बाबाजी के लिए भी भूत, बर्तमान, भवेश्यादी समय की परस पर सम्मंधित अवस्थाओं का अस्तित्त नहीं है प्रारंब से ही उन्हें अपने जीवन की सब ही अवस्थाओं का पूर्ण ग्यान है मनुश्यों की स्रीमित बुद्धी को ध्यान में रखकर ही उन्होंने अपने दिव्य जीवन की अनेक लीलाएं एक या अधिक लोगों की उपस्थिती में ही करने का ध्यान रखा इसी कारण जब बाबाजी ने शरीर की अमर्ता की संभावना को प्रकट करने का समय उप्युक्त समझा तब लाहडी महाशे के एक्षिश उस प्रसंग पर उपस्थित थे उन्होंने स्पष्ट शब्दों में राम गोपाल मजुमदार के सामने यह वचन दिया ताकि अन्य जिग्यासूओं को प्रेणा देने के लिए यह बात बाद में सर्वविदित हो जाए सिद्ध जन केवल मानव जाती की भलाई के लिए ही अपने वचन बोलते हैं और सहट स्वाभाविक प्रतीत होने वाले घटना करम में सम्मिलित होते हैं जैसा की इसा मसी ने कहा था एपरंपिता मैं जानता था कि आप सदा ही मेरी बात को सुनते हैं परंट मेरे आस पास जो लोग खड़े हैं उनकी खातिर मैंने वैसा कहा ताकि उन्हें विश्वास हो कि आपने ही मुझे भेजा है जब मैं रणबासपुर में विनिद्र संथ राम गुपाल के पास गया था तब उन्होंने बाबाजी के साथ अपनी पहली भेंट की विस्मे जनक कहानी मुझे बताई थी उन्होंने बताया था मैं कभी-कभी अपनी एकांद गुफा से बाहर निकल कर काशी में लाहिडी माहाशे के चरण कमलों में जा बैठता था एक दिन मध्यरात्री को जब मैं उनके घर में उनकी शिश्यों के बीच बैठ कर चुपचाप ध्यान कर रहा था तब गुरुदेव ने अचानक मुझे चकित कर देने वाला आदेश दिया उन्होंने कहा वी देर ही मैं महाशुपचाप धीरच के साथ बैठा था कि मेरा ध्यान अपने पैरों के पास स्थित एक विशाल शिला की ओर आक्रिष्ट हुआ वह शिला धीरे धीरे ऊपर उठ रही थी और उसके नीचे एक भूमिगद गुफा दिखाई देने लगी जब वह शिला हवा में स्थिर हो गई मानो किसी अज्यात शक्ती ने उसे महाँ पकड़ रखा हो तब उस गुफा से एक अत्यांत लावन्य वती स्थि पहार आई और हवा में उची उठ गई एक शांति प्रतेश में वह नारी मूर्ती वेश्टित थी धीरे धीरे नीचे आकर वे मेरे सामने पर्मानंद में मगन निश्चिल खड़ी रही आखिर उनमें हलचल हुई और वे अत्यांत सौम्यवाडी में बोलने लगी मैं बाबा जी की बहन माता जी हूँ मैंने बाबा जी को और लाहिडी महाशे को भी आज रात एक अत्यांत मैत्वकोन विशेपर चर्चा करने के लिए अपनी गुफा में बुलाया है एक प्रकाश बुझ गंगा के उपर तेजी से उड़ता हुआ आता दिखाई दिया अपार दर्शी पानी में उसका प्रतिविंब दिखाई दे रहा था वह प्रकाश हम लोगों की ओर बरता गया और कौन्द कर चका चौन्द करता हुआ माताजी के पास आकर रूप गया और तुरंद लाहिडी महाशे के मानव रूप में परिवर्दित हो गया लाहिडी महाशय ने अत्यांत विनम्रता के साथ माताजी के चर्णों में प्रणाम किया मैं इस आश्चरे से उबरा भी नहीं था कि आश्चरे का दूसरा धक्का मुझे लगा गोल गोल खुमता एक विस्मैकारी प्रकाश पुंज आकाश मर्ग से आते हुए मैंने देखा तीवर गती से नीचे आता हुआ अगनी गोले के समानवा तेजो पुंज हम लोगों के समीप आया और उसने एक अत्यांत सुंदर युवक कर रूप धारन कर लिया मैं दुरान थी समझ गया कि वे बाबाजी थे उनका चेहरा लाहेडी महाशे जैसा ही था परन्तु बाबाजी अपने शिश्य से कहीं अधिक युबा दिख रहे थे और उनके लंबे तेजस्वी केश थे लाहेडी महाशे माताजी और मैंने महागुरू के चड़नों में प्रणाम किया उनके दिव्य शरीर का स्पर्श करते ही मेरे शरीर का रोम रोम स्वर्गीय अनुभूती एवं अवर्णनीय अनंद से जंक्रित हो उठा बाबाजी ने कहा हे कल्यानी, मैं अपने इस थूल शरीर को त्याग कर अनंद प्रवा में बिलीन हो जाने का विचार कर रहा हूँ पूज्य गुरुदेप, मैं आपके मनतव्य का आभास पा चुकी हूँ और इसलिए आज रात मैं इस पर आपके साथ विचार विमर्ष करना चाहती थी द्रिश्य या अद्रिश्य तरंग को धारण करूँ, इससे क्या फर्क पड़ता है? माताजी ने विलक्षन बाग पड़ता का परिचय देते हुए कहा, मृत्यून जय गुरुदेप, यदि कोई फर्क नहीं पड़ता, तो कृपा करके अपने शरीर का त्याग मत कीजिए। तथा अस्तू, बाबाजी ने शांत स्वर में कहा, मैं अपने इस थूल शरीर का त्याग कभी नहीं करूँगा। इस पृत्वी पर कम से कम कुछ लोगों के लिए तो यह शरीर सदैब द्रिश्यमान रहेगा। तुम्हारे मुक से प्रभू ने अपनी इच्छा प्यक्त की है। मैं विसमे विभोर होकर इन दिव्य विभूतियों का संबाद सुन रहा था। मुझ पर अपनी कृपा द्रिश्टी डालते हुए अमर महागुरू ने कहा, दरो मत रामगोपाल, इस अमर वचन के साक्षी बनकर तुम धन्य हो गए हो। मधुर संगीत सलक्ता बाबाजी का स्वर जब वादावरण में लीन हो गया, तो उनका और लाहेडी महाशे का शरीर धीरे धीरे हवा में उपर उठ गया, और गंगा के उपर से दोनों शरीर पीछे जाने लगे। दीप्तिमान प्रकाश के गोलों ने उनके शरीरों को घेर लिया और वे रात के आकाश में अद्रिश्य हो गए। तो वे मेरे मन के भाव जानते हुए मेरी ओर देखकर मुस्कुराए। प्रत्यंत सुंदर प्रवचन दिया, एक शिष्य ने मुझे बदाया। उस दिन पहली बार मुझे शास्त्रों के उन बचनों की सत्यता का बोध हुआ, जिन में कहा गया है कि आत्मदर्शी पुरोष एक ही समय विभिन्ने स्थानों में, दो या उससे अधिक शरीरों में भी प्रकट हो सकता है। राम गोपाल ने अपनी बाद का समापन करते हुए कहा, बाद में लाहरी महाशने इस पृत्वी के लिए ईश्वर की गुप्त योजना से संबंदेत, अनेक अधिभावतिक कत्वों को मुझे स्पष्ट कर बताया। इश्वर ने बाबाजी को इस वर्दमान कल्प के अंध तक इस संसार में सशरीर रहने के लिए चुना है। युग पर युग आएंगे और जाएंगे, परंतु मृत्युन जै महागुरू, युगों के नाटक का अवलोकन करते हुए इस विश्वरंगमंच पर उपस्थित रहेंगे। 34. हिमाले में महल कस्ट्रिजन बाबाजी के साथ लाहिडी महाशे की प्रतम भेट एक रोमान्चक कहानी है और यह उन कई कहानियों में से केवल एक है जिनसे उस मृत्युन जै महागुरू की विस्त्रित ज्ञांकी मिलती है। यह उस अद्भुत कहानी को शुरू करने से पहले स्वामी केवलानंद जी के प्रारंभिक शब्द थे। पहली बार उन्होंने जब यह कहानी मुझे बताई थी तो मैं अक्षरशय मंत्र मुख्ध हो गया था। अन्य कई अफसरों पर भी मैं अपने शांत प्रक्रती संस्कृत शिक्षक को यह कहानी मुझे फिर से सुनाने के लिए मना लिया करता था। बाद में श्री युक्तेश्वर जी से भी मुझे लगभग उनी शब्दों में यह पुन्हे सुनने को मिली। लाहिडी महाशे के इन दोनों शिश्यों ने यह रोमान्चक कहानी सीधे अपने गुरू के मुझे सुनी थी। लाहिडी महाशे ने बताया था, बाबा जी के साथ मेरी पहली भेंट मेरे तैंतीसमें वर्ष में हुई थी। अठारा साइकसत की शरद रितु में मैं दानापुर में सरकार के मिलिटरी एंजीनियरिंग विभाग में अकाउंटेंट के पतपर कारे रत था। एक दिन सुबह ऑफिस मैनेजर ने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया। लाइडी उन्होंने कहा, अभी अभी हमारे मुख्याले से एक टार आया है, आपका इस्थानांतरन रानी खेत कर दिया गया है, जहां सेना का एक कैम्प स्थावित किया जा रहा है। एक नौकर को साथ लेकर मैं उस 500 मील की यात्रा पर निकल पड़ा। गोड़े और बग्गी से यात्रा करते हुए हम लोग तीस दिन में हिमाले में स्थित रानी खेत पहुँच गए। उनके दर्शन करने की तीव रिच्छा मेरे मन में जागी। एक दिन दोपहर में मैं पहाडों में यूहीं भ्रमण कर रहा था कि आचानक ऐसा लगा जैसे दूर कहीं से कोई मेरा नाम लेकर मुझे पुकार रहा है। मैं चौक गया। द्रोन गिरी परवत पर अपनी कठिन चढ़ाई मैंने जारी रखी। यह सोचकर मन में थोड़ी सी बेचैनी अवश्य हो रही थी कि जंगल में अंधेरा छा जाने से पहले मैं वापस नहीं लोट पाऊंगा। मैं आखिरकार एक छोटी सी खोली जगह में पहुच गया जिसकी दोनों और गुफाई थी। वही पर बाहर निकली एक चटान पर एक युवक मुस्कुराते हुए स्वागदार्थ हाथ फैलाए ख़़ा था। देखकर मुझे आश्यर्य हुआ कि तामरवर्ण केशों को छोड़कर वह दिखने में बिलकुल मेरे जैसा ही था। लाइडी, तुम आ गए? उस संत ने हिंदी में मुझसे कहा, यहां इस गुफा में आराम करो। वह मैं ही था जिसने तुम्हें पुकारा था। मैंने एक छोटी सी साफ सुधरी कुफा में प्रवेश किया, जिसमें कई उनी कंबल और कुछ कमंडल रखे हुए थे। लाइडी, तुम्हें वा आसन याद है? उस योगी ने एक कोने में रखे कंबल की और हाथ दिखाया। नहीं महराज, अपनी इस सासिक यात्रा की विचितरता पर मैं कुछ हक्का बक्का सा हो रहा था। मैंने आगे कहा, अब मुझे अंधेरा होने के पहले निकलना होगा, सुभें ओफिस में काम है। उस रहस से मैं संद ने अंग्रेजी में उत्तर दिया। यानि ओफिस को तुम्हारे लिए लाया गया है, तुम्हें ओफिस के लिए नहीं। मैं आवाक रह गया, कि यह वनवासी तपस्वी ना केवल अंग्रेजी बोलता है, बलकि ईसा मसी के शब्दों का अर्थ भी इसके शब्दों में ध्वनित हो रहा है। मैं देख रहा हूँ कि मेरे तार ने अपना काम किया है, योगी की इस टिपड़ी का अर्थ मेरी समझ में नहीं आया, मैंने उनसे इसका अर्थ पूछा, मैं उस तार की बात कर रहा हूँ जिसके कारण तुम इस निर्जन प्रदेश में पहुँच गए हो, मैंने ही तुम्ह महारे बरिष्ट अधिकारी के मन को गुप्त रूप से यह सुझाव दिया था, कि तुम्हारा इस्थानांतरन वरानी खेत कर दिया जाए। जब कोई मनुष्य मानव मात्र के साथ एकता अनुभव करता है, तब उसके लिए सभी मानव मन संचार केंद्र बन जाते हैं, और उनके माध्यम से अपनी इच्छा के अनुसार कारे कर सकता है। फिर उन्होंने कहा, लाहिडी, निश्चेही यह गुफा तो तुम्हें सुपरिचित प्रतीत होती होगी। जब मैं हत्प्रभ होकर चुपचाप खड़ा रहा, तो उस संथ ने मेरे पास आकर मेरे माते पर ध आनंद के आवेक से मेरा कंट अवरुद्ध सा हो गया। आप मेरे गुरु बाबाजी हैं, जो सदा ही मेरे रहे हैं। अतीत के द्रिश्य मेरे मन में स्पश्टता के साथ उभा रहे हैं। यहां इसी गुफा में मैंने अपने पिछले जन्म के कई वर्ष बिताय थे। आने की प्रतीक्षा कर रहा हूं। स्वर्गिय प्रेम से बाबाजी की आवाज छंक्रित हो रही थी। तुम निकल गए और मृत्योपरांद जीवन की प्रचंड लहरों में खो गए। तुम्हारे कर्मों की जादूई छड़ी ने तुम्हारा सपर्श किया और तुम चले गए। तुम्हारी दृष्टी मुझ से हट गई पर मेरी दृष्टी से तुम कभी ओजल नहीं हुए। उस सूक्ष में जोति सागर में भी मैं तुम्हारे पीछे था जहां तेजस्वी देवता भी चरते हैं। अपने बच्चे की रक्षा करने वाले पक्षी की तरहें मैं दृष्टी लगातार तुम पर लगी हुई थी। जब तुम घुर्णी की नदी में अपने नन्य शरीर को पदमासन में इस्थिर कर बालू से ढख लेते थे तब भी अद्रिश्य रूप से मैं महा उपस्तित रहता था। महीनों पर महीने और वर्षों पर वर्ष इसी शु सुथ्रा तयार रखा है। यह रहा तुम्हारा पवित्र कंबलासन जिस पर बैठ कर तुम प्रति दिन अपने विस्तारित होते रिदय में भगवान को भड़ लेते थे। यह रहा तुम्हारा कटोरा जिससे तुम मेरे बनाए हुए अम्रित का पान करते थे। देखो इस प गुरुदेव, मेरे पास कहने के लिए और क्या हो सकता है। गदगद स्वर्मे मैं धीरे से बोला। कहीं किसी ने तभी ऐसे अमर प्रेम के बारे में सुना भी है। मैं अपने शाश्वध्धन, जीवन एवं मरन में भी अपने साथ रहने वाले अपने गुरु की और रात की स्मिती मन में जाकते ही, मेरे होटों पर एक शन के लिए मुस्कुराहट आ गई कि बाबाजी की व्याभारिकता सदैफ सर्वो परी रहती थी। मैंने उनके निर्देशों का पालन किया। हिमाले की अती ठंडी रात गहरी होनी शुरू हो गई थी। फिर भी मेरे भी फीली हवाएं मुझे थपेडे मार-मार कर चीकती हुई भयंकर रूप से ललकार रही थी। पत्रीले किनारे पर सीधे लेटे मेरे शरीर से गगास नदी की लहरें बार-बार टकराने लगी। आस-पास बागों की गर्जना सुनाई दे रही थी। पर मेरा हृदय भाय से प पश्ट स्मितियां अपने गुरू के साथ पुनर मिलन के मेरे बर्तमान उज्वल विजारों में घुलने मिलने लगी। किसी के निकट आने की आहट से एकांत में पड़े-पड़े चल रही मेरी विजार धारा भंग हो गई। अंधेरे में एक आदमी ने मुझे हाथ देकर खड़े होने में साहेता दी और कुछ सूखे वस्त्र दिये। आओ बंधू उस आदमी ने कहा गुरुदेव तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। जंगल में मुझे रास्ता दिखाता हुआ वह मेरे आगे आगे चलने लगा। जब हम अपने रास्ते के एक मोर पर पहुं है। मध्यरात्री का समय है। मेरा मार्ग दर्शक मृदुल हसी हसते हुए बोला। महादूर जो प्रकाश दिख रहा है वह एक स्वन महल की आभा है। जिसका स्रिजन अध्वितिये महागुरू बाबाजी ने आज रात किया है। सुदूर अतीत में कभी तुमने महल के सौ फिर उसने कहा वह भव्य महल आज रात तुमारी क्रिया योग दीक्षा का साक्षी बनेगा। यहां के तुमारे सब भाई तुमारे बनवास की समात्ति पार आनंद बनाते हुए तुमारा स्वागत कर रहे हैं। देखो। द्रिश्य प्रस्तुत कर रहा था। रास्ते में उंची उंची कमानों में अत्यंत सुन्दर बारीक नकाशी में अमूल्य हीरे, माने, पन्ने और तरह तरह के रत्न चड़े हुए थे। उज्वल मानिकों की लाल लाल आभा से दैदीप्यमान लगते द्वारों पर देवता वातावरन महक रहा था। मन्द दीपों का रंग बिरंगा प्रकाश फैला हुआ था। वहां भक्तों की छोटी-छोटी मंडलियां बैठी हुई थी। जिनमें कुछ भग गौरवर्ण थे तो कुछ शामलवर्ण। उनमें से कुछ धीमेस्वर में मंत्रों चारण कर रहे थ तो कुछ आंतरिक शांती में मगन होकर चुपचाप ध्यानस्त पैठे हुए थे। समस्त वातावरन आनंद से भरा हुआ था। यह सब देखकर मेरे मुझसे कुछ आश्चर्योगार फूट पड़े। जिन्हें सुनकर मेरे साथ ही ने सहानु भूती-पूर्ण के साथ कहा, देख लो, अपनी आखों को त्रिप्ट कर लो, इस महल की कलाकृती की भवेता का पूरा-पूरा आनंद लो, क्योंकि केवल तुम्हारे सम्मान में ही इसका स्व्रिजन किया गया है। मैंने कहा, बंधू, इस महल का सौंदर्य मानव कल्पना से परे है, क्रिपा करके इसकी उत्पत्ति का रहस्य मुझे समझाओ, उसकी काली आखें ग्यान के देच से जमक उठी, उसने कहा, मैं सहर्ष तुम्हें सब कुछ समझा दूँगा, इस महल के प्रकटी करण में समझ में ना आने वाली कोई बात ही नहीं है, सारा ब्रह्मान, विधाता के विजा का मूर्थ रूप है, अंतरेक्ष में ब्रह्मन करता प्रित्वी का ये भारी गोला, इश्वर का एक स्वप्न मात्र है, भगवार ने सभी कुछ मात्र अपने मंद से निर्मित किया, ठीक उसी प्रकार, जिस प्रकार मनुष्य अपने स्वप्न में स्वप्न स्रिष्टी की रचना करता है और उस स्रिष्टी में स्रिष्टी जीवों को भी भर देता है, पर मात्मा ने पहले केवल प्रित्वी की कल्पना की, फिर उसने उस कल्पना को गती प्रदान की, जिसके फल्जवरू, अनुशक्ती और फिर पदार्थ जगत अस्तित्व में आया, तत अपनी इच्छा शक्ती को वापस निकाल लेंगे, तब प्रित्वी के सारे अनू उर्जा में रूपांत्रित हो जाएंगे, वह आण्मिक उर्जा अपने मूल्द स्रोथ चैतन्य में वापस चली जाएगी, प्रित्वी की कल्पना अपना मूर्थ रूप छोड़कर अमूर लिया जाता है, तो स्वपन और उस स्वपन के तत्व विलीन हो जाते हैं, मनुश्य आखे बंद कर स्वपन स्रिष्टी खड़ी कर लेता है, जो जागने पर वह बिना किसी प्रयास के विसर्जित कर देता है, वह मूल इश्वरिय प्रारूप का ही अनुकरन करता है, इसी प एक रूप होने के कारण, बाबा जी मूल भूत अनु पर्मानुओं को एकत्रित कर कोई भी आकार धारन करने की आग्या दे सकते हैं, शान भर में मूर्त रूप दिया गया यह स्वण महल उतना ही वास्तविक है, जितनी वास्तविक या प्रित्वी है, बाबा जी ने उसी प्रकार इस महल का स्रिजन अपने मन से किया है, और अपनी इच्छा शक्ती से उसके अनुओं को एक साथ पकड़ कर रखा है, जिस प्रकार ईश्वर के विचार ने प्रित्वी का स्रिजन किया, और उसकी इच्छा शक्ती इसके अस्तित्व को बनाए हुए है, फिर उसने क जब इस महल के स्रिजन का उद्देश पूरा हो जाएगा तब बाबजी उसे विसर्जित कर देंगे। जब मैं विस्मय युक्त आदर से अवाक खड़ा था तो मेरे उस साथी ने महल की और हाथ दिखाते हुए कहा। नाना प्रकार के रतनों से सजाया हुआ यह जगमगादा महल मानव प्रयासों से निर्मित नहीं हुआ है। इसका सोना और जवारा परिश्रम पूर्वक खडानों से नहीं निकाला गया है। यह विशाल महल मानव के समक्ष विशाल चुनौती के रूप में ख़ड़ा है, जो कोई भी स्वयम को ईश्वर के पुत्र के रूप में पहचान लेगा, जैसे बाबा जी ने स्वयम को पहचान लिया है, वह अपने अंदर छिपी अनंत शक्तियों के द्वारा कोई भी लक्ष प्राप्त कर सकता है, सामान या पत्थर में भी विराठ परमाण्मिक शक्तियां छिपी हुई है, उसी प्रकार शुद्रतम मर्त्यमानव भी ईश्वरिय शक्तियों का भंडार है, उस महत्मा ने पासी रखिये एक मेश से एक अत्यंत सुन्दर फूलदान उठा लिया, जिस इस फूलदान को और इन हीरों को सपर्श करके देखो, वे इंद्रियानु भूती की हर कसोटी पर खरे उतरेंगे। मैंने फूलदान का परीक्षन किया, उसके हीरे किसी महराजा के विशेश संग्रे में रहने लाइक थे, चमकते हुए स्वर्ण से निर्मित मोटी-मोटी दिवारों पर भी मैंने हाथ फेरा, मेरे मन में गहरी त्रिप्ति जा गई। साथ ही ऐसा लगा कि मेरे पूर्व जन्मों से मेरे अवजेतन मन में छिप कर बैठी एक इच्छा त्रिप्त होकर खत्म हो गई। बहत्ते जस्वी पुरोष मुझे अलंकृत कमानों और दालानो में से ले जाता हुआ, ऐसे अनेक कमरों में ले गया, जो किसी समराज के महल के कमरों के समान सास समान से सजाए हुए थे। फिर हमने एक अत्यंत बिशाल कक्ष में प्रवेश किया। उस कक्ष के बीचों बीच एक स्वर्ण सिंगासन रखा हुआ था, जिसमें जड़े रंग बिरंगी छटाएं बिखे रहे थे। उस सिंगासन पर पदमासन में बैठे थे महावदार बाबाजी। मैंने उस चमकते फर्ष पर उनके चर्णों में सिर रखकर उन्हें प्रणात किया। लाइडी, क्या स्वर्ण महल की अपनी स्वपना कांक्षाओं की पूर्ती म अभी भी तुम्हें आनंदा रहा है। मेरे गुरू की आखे उनके ही द्वारा स्रिष्ट रत्नों की भाती चमक रही थी। जागो। तुम्हारी सारी एहिक त्रिष्णाएं अब सदा सदा के लिए त्रिप्थ होने वाली है। उन्होंने आशिरवात स्वरूब कुछ गू धधकती अगनी ज्वालाओं से योगतेक हवनकुंड तक्षण महा प्रकट हुआ। हवनकुंड के चारों और फाल फूल सजे हुए थे। इस अगनी वेदी के समाक्ष मुझे मुक्तिदायक प्रियायोक की दीख्षा मिली। भोर होते होते सारे विधी संसकार संपन्न हो ग जित कमरों में भटकता हुआ उद्ध्यानों में गया। वहां आसपास वही गुभाएं और पर्वत शिलाएं मुझे दिखाई दी जो मैंने कल देखी थी। परम्तु कल्वे किसी महल या पुश्पोध्यान के समीब तो नहीं लगी थी। हिमाले के शीतल सूर्य प्रकाश म में वह महल अब कल्पनातीत आवा के साथ चमक रहा था। मैं महल में वापस जाकर अपने गुरू के सामने खड़ा हो गया। वे अभी भी सिंगासन पर विराजमान थे और उनके आसपास अने एक शिश्य चुप-चाप बैठे हुए थे। लाहिडी तुम्हें भूक लगी है। बाबाजी ने फिर कहा अपनी आखे बंद करो। जब मैंने पुनए आखे खोली तो अपने उद्यानों सहीत भमंत्र मुग्द कर देने वाला महल अद्रिश्य हो गया था। मैं बाबाजी और उनके सभी शिश्य अब किवल भूमी पर ठीक उसी स्थान पर बैठे मुझे याद आया कि मेरे उस पत प्रदर्शक ने मुझे बदाया था कि महल विसर्जित कर दिया जाएगा। उसमें पकड़ कर रखे हुए सब अडू परमानों को मुक्त कर उनके मूल विचार स्वरूपों में विलीन कर दिया जाएगा जहां से वे आये थे। मैं इस किया गया था वह उद्देश से पूरा हो जुगा है। बाबा जी ने सपश्ट किया। उन्होंने भूमी से एक हांडी उठाई इस पर अपना हाथ रखो। और जो भी खाने की तुम्हारी इच्छा हो वह इसमें से निकाल लो। मैंने उस चौड़ी खाली हांडी का कियां, रसेदार सबजी और मिठाईयां उसमें प्रकट हो गई। जैसे जैसे मैं खाता जा रहा था, मैंने देखा कि हांडी सदा वैसी की वैसी ही भरी रहती थी। जब भोजन पूरा हो गया, तो मैं पानी के लिए इधार उधर देखने लगा। मेरे गुरु ने मेरे साम ने रखी हांडी की ओर इशारा किया, सारे खाद्य पदार्त उसमें से गायब हो गए थे और उनके स्थान पर अब शुद्ध निर्मल जल उसमें दिखाई दे रहा था, बहुत ही थोड़े मर्त्य मानवों को यह क्यात है कि इश्वर के राज्य में एहिक परिपूर्थिया भी सम्मिलित हैं, बाबा जी ने कहा, दैवी जगत की सत्दा एहलोक में भी चलती है, परंदु एहलोक का स्वरूप ही प्रमात्मक होने के कारण उसमें सत्य के दैवी तत्व का अभाव है, परंप्रिय गुरुदेव, गत रात्री को आपने मेरे लिए प्रित्वी पर स्व गुर तत्वों की खोच का आरंब इतनी विलास एश्वर्य पूर्ण परिस्थितियों में नहीं किया होगा, अब उसके पूर्णते विपरीद दिखने वाले द्रिश्य को मैं शांत्र द्रिश्टी से निहारने लगा, नीचे सूखी सक्त भूमी, उपर आकाश की छट, साम इन दोपहर को मैं पिछले जन्म की दैवी उपलब्दियों से पुनीत हुए अपने कंबल पर बैठा, मेरे ईश्वर्ट तुल्य गुरू मेरे बास आए और उन्होंने मेरे सिर पर हाथ भेरा, मैं निर्विकल्प समाधी में पहुँच गया, और साथ दिन तक उसी पर्मान तूटकर गिर गए, और मेरी आत्मा पर्मात्मा की वेदी पर पूर्ण रूप से प्रतिश्ठापित हो गई, आठमे दिन मैं अपने गुरू के चड़नों में लोट गया, और मुझे इस पवित्रवन में सदा अपने पास ही रखने का उनसे अनुरोध करने लगा, अनेक जन्मों में निर्जन प्रदेशों में तपस्या कर तुम धन्य हो चुके हो, अब तुम्हें मनुष्यों के संसार में जाकर उनमें मिल जाना होगा, इस बात के पीछे एक गहरा उद्देश्य था, कि इस जन्में तुम विभाकर ग्रिहस्त बनने और परिवार एवं बारिवारिक उत्तर दायित्तों से घिरे जाने से पहले मुझसे नहीं मिले, हिमाले में हमारी इस गुप्त मंडली में शामिल होने का विचार तुम्हें त्यागना ही पड़ेगा, तुम्हारा जीवन आदर्श ग्रहस्त योगी का उधारन बन कर शहरों की भीड भार के बी आत्मिक दिलासा देने के लिए चुना गया है, पारिवारिक बंधनों और भारी सांसारिक कर्तव्यों से दबे लाखों लोगों को उनके समानी ग्रहस्त जीवन व्यतीत करने वाले तुम से नई हिम्मत मिलेगी, यह समझने में तुम्हें उनकी साहिता करनी होगी कि प्राप्य नहीं है। संसार में रहकर भी जो योगी, व्यक्तिगत स्वार्थ और आसक्तियों को त्याग कर पूर्ण निष्ठा के साथ अपने कर्तव्यों का निर्भा करता है, वह ब्रह्म ग्यान प्राप्ति के सुनिश्चित मार्ग पर ही चल रहा होता है। तुम्हारे पूर्ण अंतय करण पूर्वक अपने पारिवारिक, व्यावसायक, नागरिक और आध्यात्मे कर्तव्यों को पूरा करना है। संसारी मनुश्यों के रूखे हृद्यों में एक नई मधुर दिव्याशा का संचार करना है। तुम्हारे संतुलिक जीवन से यह बात उनकी सम में आ जाएगी कि मुक्ती बाहत्याक पर नहीं, बलकि आंतरिक वैराग्य पर निर्भर करती है। जब मैं हिमाले के उच्च निर्जन प्रदेश में अपने गुरू की बाते सुन रहा था, तब मेरा परिवार, ओफेस, संसार कितना सुदूर लग रहा था। फिर भी उनके शब्दों में वज्र सत्य तो था ही, अतय विवश होकर मुझे शांती के उस स्वर्ग को छोड़ कर जाने की बात माननी ही पड़ी। गुरू से शिष्य को योग विद्या दिये जाने के समंद में बाबाजी ने मुझे प्राचीन कठोर नियमों का ज्यान कराया। उन्हों ज्याग देने का संकल्प करता है। दया मैं गुरुदेव, विलुक्त हुई क्रिया योग विद्या का पुनुरुद्धार कर आपने पहले ही मानव जाती पर इतनी बड़ी कृपा की है। अब शिष्यत्व की कठोर आविशक्ताओं को शितिल करके क्या और थोड़ी कृप प्रति प्रदान करें। चाहें वे प्रारंभ में पूर्ण आंतरिक बैराग्य की प्रतिज्या ना भी कर पाए। संसार के त्रिवित तापों से द्रस्त नर्नारियों को विशेश प्रोचाहन देने की आविशक्ता है। यदि क्रिया दीक्षा से उन्हें वंचित रखा जा उन सब को क्रिया दे दो। करुना मैं गुरुदेव ने कहा। थोड़ी देर मौन रहकर बाबाजी ने कहा। अपने प्रतेक्षिश को भगवत गीता कवा अमर वचन अवश्य बदाना। स्वल्प मप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात। अर्थात इस धर्म का थोड़ा साभी साधन, जन्म मृत्य के चक्र में नहित महान भैसे तुम्हारी रक्षा करेगा। दूसरे दिन प्रतेकार जब मैं विदा लेने के लिए गुरुदेव के चड़नों में प्रणाम कर रहा था, तब उन्हें छोड़कर जाने में मेरी गहरी अनिच्छा को उन्होंने भा कट हो जाऊंगा। उनके इस अमूल्य वर्दान से आश्वस्थ होकर और ब्रह्मग्यान के नवप्राप्त स्वर्ण से सम्रिध होकर मैं परवत से नीचे उतरने लगा। ऑफिस में मेरे सहयोगियों ने मेरा स्वागत किया। दस दिन तक वे सोच रहे थे कि मैं हिमाले के जंगलों में खो गया था। इसके शीगर बाद ही मुख्याले से एक पत्र आया। उस पत्र में लिखा था लाहिडी को दानापूर कार्याले में वापस लोट जाना चाहिए। उनका रानी खेत स्थानांतर गलती से हुआ है। रानी खेत में किसी दूसरे आदमी को भेजा जाना चाहिए था। भारत के इस दूरतम स्थान में मुझे पहुंचा देने वाली घटनाओं के पीछे चिपे गुप्त प्रवाहों का विचार कर में मुस्कुराया। दानापूर वापस लोटने के पहले मैं मुरादाबाद के एक बंगाली परिवार के घर में कुछ दिन मैंने उसका पुर्जोर विरोत किया। बाबू अभी भी इस भूमी में महानसंत विद्यमान है। अध्यात्मे कुछ सहा के कारण हिमाले के अपने चमतकार पूर्ण अनुभवों का वर्णन करने की उतकट प्रेणा मेरे मन में जाग गई। मित्र मंडली ने विनम्रता बताया है, वह कोई दिवास्वापन है। सच्चाई के जोश में मैंने बिना कुछ सोचे समझे बोल दिया। यदि मैं अपने गुरु को पुकारूं तो वे अभी इसी घर में प्रकट हो जाएंगे। सबकी आखें कौतुहल से चमाक उठी। इसमें कोई आश्यरे नहीं थ कि वे साब ऐसी किसी घटना को देखने के लिए उत्सुक थे। कुछ अनिच्छा पूर्वक ही मैंने एक शांत कमरे और दो नए उनी कमलों की व्यवस्था करने के लिए कहा। जस्वी जोतिर मैं मूर्ती प्रकट हो गई। लाहिडी। क्या तुम मुझे ऐसी व्यर्थ बातों के लिए बुलाते हो। कुरुदेव की द्रिष्टी कठोर थी। सत्य सच्चे साधुकों के लिए है। व्यर्थ कुतुहल वालों के लिए नहीं। देखने के बाद विश् करना तो आसान है। उसमें फिर किसी आत्मशोद की आविशक्ता ही नहीं रहती। इंद्रिया तीत सत्य की खोज केवल वही लोग कर पाते हैं जो अपनी स्वाभाविक संसार जन्य शंका कुशंकाओं से उपर उठते हैं। और केवल वही इसके अधिकारी भी है। फिर उन से क्षमा मांगता हूँ। आध्यात्मिक तृष्टि से इन अंधे लोगों के हृदय में विश्वास चगाने के लिए ही मैंने आपको बुलाने का साहस किया। अब जब आप मेरी प्रार्थना पर कृपा करके यहां पधारे ही हैं तो कृपिया मेरे मित्रों को आशिरवात दिये बिना चले मत जाईए। व्या विश्वासी भले ही हो परंतु कम से कम मेरे अध्भुत कथन की जाज करने के लिए तो तैयार थे। ठीक है मैं थोड़ी देर रुख जाता हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे मित्रों के सामने तुम्हारी बात मित्या सिद्ध अब नरम पड़ गया था। परंतु उन्होंने सौम्हे स्वर में आगे कहा। इसके बाद मेरे पुत्र मैं तभी आओंगा जब तुम्हें मेरी आविशक्ता होगी। जब जब तुम बुलाओगे तब तब सदैवी नहीं आओंगा। जब मैंने दर्वाजा खोला, तब ब इश्वास नहीं हो रहा हो। यह सामूहिक सा मोहन है। एक आदमी उद्दत भाव से हंसा। हमें पता चले बिना कोई भी इस कमरे में नहीं जा सकता था। बाबाजी मुस्कुराते हुए आगे बढ़े और उनमें से प्रतेक को अपने उश्न, ठोस शरीर का इसपश करके द आश्कांग प्रणाम किया। हल्वा बनाया जाए। बाबाजी ने कहा। मैं समझ गया कि उन लोगों को अपने स्थूल शरीर की वास्तविक्ता का और अधिक विश्वास दिलाने के लिए ही बाबाजी ने वहादेश दिया था। जब तक हल्वा तैयार हो रहा था, विनम्रता के साथ बाते करते रहे। उन संशे आत्माओं का द्रिन्म भक्तों में रूपांतरण देखते ही बनता था। हल्वा खाने के बाद बाबाजी ने हम सब को एक-एक कर आशिरवात दिया। अचानक प्रकाश कौन था। हम सब ने बाबाजी के शरीर के विद्युत तत्वों को पल भर में रसायन विकर्शित होकर फैलते जाते वाश्प मैं प्रकाश में परिवर्तित होते देखा। महागुरू की ईश्वर के साथ एक रूप हुई इच्छा शक्ती ने उनके शरीर के रूप में एकत्रित पकड रखे आगाश तत्वों के अड़ूं पर पकड ठीली कर दी और उसी के साथ करोणो प्राण कड़िकाओं के इस फुलेंग अनंत ब्रह्म सागर में फिलीन हो गए। स्वयम अपनी आखों से आज मैंने मृत्यू पर विजय पाने वाले को देख लिया। उस मंडली में से मैत्र नामा के एक व्यक्ति ने अत्यंत श्र कर गए जैसे कोई बच्चा पानी के बुलबुलों के साथ खेलता है। मैंने ऐसे पुरुष का दर्शन कर लिया जिनके हाथ में स्वर्ग और प्रित्वी की कुंजियां है। लाहिडी महाशय ने अंत में कहा था। इसके बाद शीग्री ही मैं दानापुर चला गया। परम अंतत्व में द्रणता के साथ स्थिर होकर मैंने पुनाय ग्रिहस्त के बहुवित पारिवारेक एवं व्यावसाइक दायित्तों को अंगिकार कर लिया। लाहिडी महाशय ने स्वामी केवलानंद जी और स्वामी श्री उक्तेश्वर जी को बाबा जी के साथ अपनी एक और आविशकता होगी। घटना इस्थल था इलाहाबाद का एक कुम्द मेला। लाहिडी महाशय ने अपने शिश्यों को बताया था। ओफिस की थोड़े दिनों की छुट्टियों में मैं महा गया था। कुम्द मेले में सम्मिलित होने के लिए दूर दूर से आये साथू सन्य सन्यासियों के बीच मैं खूम रहा था। तभी मेरी द्रिश्टी भस्म रमाय हाथ में भिक्षा पात्र लिए एक साधू पर पड़ी। तुरंत ही मेरे मन में विचार उठा कि वह साधू पाखंडी है। जिसने वैराग्य के बाहे चिन्नतों धारन कर रखे हैं। परंतर मे उन चिन्नों से संबंदित चारूता नहीं है। इस साधू से आगे बढ़ा ही था कि मेरी विच्प में द्रिश्टी भाबाजी पर पड़ी। वे एक जटाधारी सन्यासि के आगे नतमस्तक थे। गुरुजी, मैं क्षण भर में उनके पास पहुँच गया। प्रभु, किसी नन्हे शिशु की तरह मुस्कुराए। मैं समझ गया कि वे मुझे सूचित कर रहे थे कि मैं कभी किसी की आलोचना ना करूँ। बलकि सभी दे मंदिरों में समान रूप से वास करने वाले इश्वर को देखूं। वह दे मंदिर चाहे उच्चे व्यक्तिका हो या कि सद्गुणों से अधिक प्रिय है विनम्रता। अफदार सद्रिष्ट जीवन। हमें इसी प्रकार सारी धार्मिक परंबराओं का पालन करना होगा। जॉन दबैप्टिस्ट को यह कहकर उनसे दीक्षा देने का अनुरोध करने में ईसा मसी अपने गुरू के दिव्वे अधिकारों को स्विकार कर रहे थे। और वात्य दृष्टिकोर से बाइबिल के श्रद्धा पूर्ण अधियर और अंत्य प्रेणा से मुझे यह पूर्ण विश्वास हो गया है कि गद जन्मों में जॉन दबैप्टिस्ट इसा मसी के गुरू थे। बाइबिल के अनेक परिछेदों से यह ध्वनित होता है कि जॉन और यीशू अपने पिछले जन्मे क्रमशय अलाईजा और उनके शेष्य अलिशा थे। ओल्ड टेस्टमेंट में यही नाम दिये गए हैं। युनानी अनुवादुकों ने इन नामों को इल्यास और इलीसियस लिखा है। इसलिए न्यू टेस्टमेंट में ये नाम इन युनानी रूपों में ही दिये गए हैं। ओल्ड टेस्टामेंट का अंथी एलाईजा और एलीशा के पुनर जन्व की भविश्यमानी के साथ होता है। देखो, प्रभू के उस महान और भयंकर दिन के आने के पहले ही मैं एलाईजा पैगंबर को तुम्हारे पास भेज दूँगा। इस प्रकार प्रभू के आने के पहले भेजे गए जौन यानि एलाईजा का जन्व ईसा से थोड़ा पहले उनके अग्रदूद का काम करने के लिए हुआ। जन्देगी और तुम उसका नाम जौन रखोगे। और इस्राइल की असंक्य संदानों को वह उनके प्रभू ईश्वर की ओर मोड़ेगा। और वह इल्यास की तरह ही और इल्यास की पूरी शक्ति के साथ उसके पहले जाकर पिताओं के रिदे संदानों की ओर मोर देगा। आग्याना मानने वालों के रिदे धर्मनिष्ट लोगों के ज्ञान की ओर मोर देगा। और इस प्रकार प्रजा को प्रभू के आगमन के लिए तैयार करेगा। इसा मसी ने दो बार निसंदिग्द शब्दों में एलाइजा की पहचान जौन के रूप में बताई थी। इस सभी पैगम्रों और शास्त्रों ने भविश्यवानी की है। और यदि तुम उसे स्विकार करो तो यह वही इलियास है जिसके आने के बारे में वह भविश्यवानी थी। जब जौन ने इस से इंकार किया कि वह इलियास यानि एलाइजा है तो उनका अभी प्राय था कि जौन की दीन भूमिका में वे महान गुरू एलाइजा के बाहे गौरव एवं प्रताप का प्रयोग नहीं करने वाले थे। अपने पिछले जन्द में उन्होंने अपनी महिमा और अध्यात्मिक संपदा अपने शिष्य एलिशा को दे दी थी। और एलिशा ने कहा मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आपकी शक्ति दुगनी होकर मुझ में आ जाए। तब एलाइजा ने कहा तुमने बड़ी मु क्योंकि एलाइजा जौन के लिए अब आध्यात्मिक त्रिष्टी से पूर्ण हुए एलिशा ईसा का प्रकट गुरू बनने की कोई आविशक्ता नहीं रही थी। जब पहाड़ पर ईसा का शरीर दिव्वे शरीर में रुपांतरे थो गया, तब उन्होंने अपने गुरू इलियास को ही मूसा के साथ देखा था। क्रोस पर यातना की पराकाश्था में ईसा पुकार उठे, एली, एली, लामा साबाक्तानी। अर्थान, मेरे प्रभू, मेरे प्रभू, तुमने मुझे क्यों त्याग दिया। वहाँ जो लोग खड़े थे, उनमें कुछ ने जब य गुरु शिष्य संबंद था, वही बाबाजी और लाहिडी महाशे के बीच भी था। मृत्विंजय गुरु अत्यांत बातसल्य के साथ अपने शिष्य के दो जन्मों के बीच के अथा सागर को पार कर, बालक लाहिडी और फिर युवा लाहिडी द्वारा उठाये गए कद का मार्क दर्शन करते रहे। शिष्य के जीवन के 33 वर्ष में पदारपन करने से पहले बाबाजी ने प्रकट रूप से पुन्हें उस संबंद को इस्थापित करना उप्युक्त नहीं समझा, जो कभी तूटा ही नहीं था। रानी खेत के पास अल्प समय के मिलन के बाद न आ जाओंगा। कौन सा मर्थ्य प्रेमी इस प्रकार के बचन में नहित अनंत तथ्यों की पूर्ति कर सकता है। भारत के कोने कोने से भक्त भ्रमर इस जीवन मुक्त सद्गुरु से सुधापान करने के लिए मंड़ाने लगे। लाहेडी महाशय को प्यार से आनंद मगन बाबु कहने वाले अंग्रेज ऑफिस सुप्रिटेंडेंडेंट के ध्यान में सबसे पहले या बात आई कि उनके क दर्मचारी में कोई अज्यात फ्रिष्ट परिवर्ता ना रहा है। सर आप दुखी लगते हैं। क्या बात है। एक दिन सुभह लाहेडी महाशय ने अपने सुप्रिटेंडेंडेंड से पूछा। इंग्लेंड में मेरी पत्नी कंभीर रूप से बीमार है। मुझे बहुत चिंता हो रही है। मैं आपको उनका कुछ समाचार ला देता हूँ। लाहेडी महाशय बहां से चले गए और एक एकांत स्थान में जाकर कुछ देर बैठे रहे। जब वापस आए तो धीरज देने के अंदास में मुस्करा रहे थे। आपकी पत्नी की हालत सुधर रही है। अभी वे आपको पत्र लिख रही है। सरवग्य योगीवर ने पत् अच्छा मात्र से ही देश और काल की सीमाओं को मिटा सकते हैं। अंततय वह पत्रा पहुंचा। देखकर सुपरिंटेंडेंडेंट चकित रह गया कि पत्र में नकेवल उसकी पत्नी के अच्छी होने का शुब समाचार था। बलकि उनी शब्दों में वह वाक्य भी थे जो महान गुरु ने कई सप्ता पूर्व कह सुनाए थे। कुछ महीनों बाद उनकी पत्नी भी भारत आ गई। जब लाइड़ी महाशे से मुलाकात हुई तो वह श्रध्धा और आदर के साथ उन्हें देखती ही रही। फिर बोली। सर, महीनों पहले लंदन में अपनी रुग्ड शैया के पास तेजस्वी प्रकाश में मैंने आपको ही देखा था। उसी एक्षर्ण में पूर्ण स्वास्थ हो गई। और थोड़े ही दिन बाद भारत की लंबी समुद्र यात्रा करने में समर्थ हो गई। दिन प्रति दिन बहान गुरू एक दो सादकों को क्रिया योकी दिक्षा देते थे। अपने इन आध्यात में कर्तवयों एवं व्यावसाईक तथा पारिवारिक जीवन के उत्तरदायतों के अलावा वे शिक्षा के क्षेत्र में भी उत्सा पूर्वत भाग लेते थे। उन्होंने कई घरो में छोटी-छोटी पाच्शालाएं शुरू करवा दी थी और काशी के बंगाली टोला महले में एक बढ़े हाई स्कूल के विकास में सक्रिय योगदान दिया था। सब्ताहिक सभाओं में, जो बाद में गीता सभा के नाम से प्रतिष्ठित हुई, महान गुरू अनेक जिग्यासुओं को शास्त्रों का अर्थ समझाते थे। इन बहु मुखी गतिविधियों द्वारा लाहेडी महाशे उस सामान ने प्रतिवात का उत्तर देने की चेश्ठा कर रहे थे। व्यावसाइक और सामाजिक कर्तव्यों को निभाते निभाते ध्यान धारना का समय ही कहां बचता है। इस महान ग्रेहस्त योगी गुरु का पून संतुलित जीवन हजारों नर्नारियों के लिए प्रेणा का स्रोथ बना। केवल साधारन सा वेतन पाते हुए भी केपायती खर्च करते हुए या डंबर हीन गुरु जिनके पास कोई भी पहुँच सकता था अत्यांत स्वाभाविक तरीके से सुक पूर्वक सयमित सांसारिक जीवन व्यतीत कर रहे थे। साक्षात परमात्मा के आसन पर विराजमान होते हुए भी लाहेडी महाशय बिना किसी भेदभाव के सबी लोगों का आदर करते थे। जब उनके भगत उन्हें प्रणाम करते तो वे भी उत्तर में उन्हें नमस्कार करते। गुरु के पाउं छूने की प्राचीन पौरवात्य प्रथा होते हुए भी वे स्वयम ही शिशु सुलब विनम्रता के साथ दूसरों के पाउं छू लेते थे। पर दूसरों को कभी अपने पाउं नहीं चूने देते थे। हर धर्म के लोगों को क्रिया योग दीक्षा का दान लाहेडी महाशे के जीवन की एक उलेखनिय विशिष्टता थी। किवल हिंदू ही नहीं बलकि उनके प्रमुक्षिष्यों में मुसल्मान और इसाई भी थे। द्वैतवादी हो या अद्वैतवादी। चाहे वह किसी भी धर्म का अनुयाई हो या किसी भी प्रचलित धर्म को न मानता हो। विश्व गुरू सबका निश्पक शुरूब से स्वागत करते और उन्हें शिक्षा देते थे। उनके एक मुसल्मान शिष्य अब्दुल गफूर खान अत्यंत उची अवस्ता में पहुचे हुए थे। स्वयम सर्वोच्य ब्रह्मन जाती के होते हुए भी लाहेडी महाशय ने अपने समय की कटर जाती व्यवस्था को तोड़ने की दिशा में सहसिक कदम उठाए थे। जीवन के सभी क्षेत्रों के लोगों को इस गुरू की सर्व व्यापी छत्र छाया में आस्रा मिलता था। सभी ईश्प्रेरित संतों के समान ही लाहेडी महाशय ने भी समाज के पतित दलितों के हृद्यों में आशा की नई किरन जगाई। यह याद रखो कि तुम किसी के नहीं हो और कोई तुम्हारा नहीं है। इस पर विचार करो कि किसी दिन तुम्हें इस संसार का सब कुछ छोड़कर चल देना होगा। इसलिए अभी से ही भगवान को जान लो। महान गुरू अपने शिश्यों से कहते। इश्वरनू भूति के गुबारे में प्रति दिन ओड़कर मृत्यों की भावी सूक्ष में यात्रा के लिए अपने को तैयार करो। माया के प्रभाव में तुम अपने को हाड मास की गठरी मान रहे हो जो दुखों का घरमात रहे। अनवरत ध्यान करो ताकि तुम जल्दी से जल्दी अपने को सर्व दुख क्लेश मुक्त अनंत परमतत्त्यों के रूप में पहचान सको। प्रिया योग की गुप्त कुंजी के उप्योग द्वारा देह कारागार से मुक्ठो कर परमतत्त्त्यों में भाद निकलना सीखो। गुरुवर अपने विभिन शिश्यों को अपने अपने धर्म के अच्छे परमपरगत नियमों का निश्ठा के साथ पालन करने के लिए प्रोच्साहित करते थे। मुक्ति की व्याभारिक प्रवदी के रूप में प्रियायोग के सर्म समावेशक स्वरूप के महत्व को स्वष्ट करने के बाद फिर लाहिडी महाशय अपने शिश्यों को अपने अपने वातावरण एवं पालन पोशन के अनुसार अपना जीवन जीने की स्वतंत्रता दे विकेहते थे मुसलमान को प्रति दिन पांच बार नमास पढ़ना चाहिए हिंदू को दिन में कई बार ध्यान में बैठना चाहिए इसाइय को प्रति दिन कई बार घुटनों के बल बैट कर प्रार्थना करके फिर बाइबल का पाठ करना चाहिए। लाहेडी महाशय अत्यंत विचार पूर्वक अपने अन्याईयों को उनकी स्वाभाविक प्रवृत्यों के अनुसार भक्तियोग, गर्मयोग, ज्ञानयोग या राजयोग के मार्क पर चलाते थे। सन्याज लेने की इच्छा रखने वाले शिश्यों को वे आसानी से उसकी अनुमती नहीं देते थे। हमेशा उन्हें सन्याज जीवन की उग्र तबस्या पर पहले भली भादी विचार कर लेने का परामर्ष देते थे। समस्याओं का समाधान ढूंडो। व्यर्थ अनुमान लगाते रहने के बदले ईश्वर से प्रत्यक्ष संबर्क करो। शास्त्रों के किताबी ज्यान से उत्पन्न मदांध धरनाओं के कच्रे को अपने मन से निकाल भेंगो। और उसके स्थान पर प्रत्यक्ष अनुभूत अपने आपको संकट में डालने के मामले में मनुष्य की प्रतिभा का कोई अंत प्रतित नहीं होता। परंदोस परम दयालू ईश्वर के पास सहायता की युक्तियों की भी कोई कमी नहीं है। एक दिन भगवत गीता पर लाहिडी महाशय का प्रवचन सुन रहे शिश्यों को उनकी सर्व व्यापकता की जलक देखने को मिली। लाहिडी महाशय सकल्स पंधन शील्द्स व्रिष्टि में व्याप्त कूटस्त चैतन्य का अर्थ समझा रहे थे। तब ही हटात विहाफने लगे। मनों का दम घुट रहा था और साथ ही चिला उठे। जापान के समुद्र तट के पास मैं अनेक लोगों के शरीरों के माध्यम से डूब रहा हूँ। अगली सुबै शिश्यों ने समाचार पत्रों में उस दिन जापान के पास डूबे एक जहाज में यात्रा कर रहे अनेक लोगों की डूबने से मृत्यू का समाचार पढ़ा। दूर रहने वाले अनेक शिश्यों को अपने आस पास लाहिडी महाशे की सुनरक्षक एवं मार्गदर्शक उपस्तिती का अनुभव होता था। जो शिश्यगान परिस्थिती वश उनके पास नहीं रह सकते थे, उन्हें लाहिडी महाशे सांत्वना देते हुए कहते थे, जो प्रिया का अभ्यास करते हैं, उनके पास मैं सदैव रहता हूँ, तुम्हारी अधिकादिक व्यापक बनती जाती आध्यात्मिक अनुभूति जो पास में थे, तो काशी जाने में आसमर्थ होने के कारण, उन्हें अध्यात्मिक उपदेश के लिए लाहिडी महाशे से प्राथना की, लाहिडी महाशे ने उनके स्वपन में आकर उन्हें दीक्षा दी, बाद में किशोर भुबेंदरनात काशी गए और बहां उन्हें लाहिडी महाशे से दीक्षा के लिए अनुरोद किया, लाहिडी महाशे ने उत्तर दिया, मैंने स्वपन में तुम्हें पहले ही दीक्षा दे दी है, यदि कोई शिश्य किसी सांसारिक दायत्व की उपेक्षा करता, तो लाहिडी महाशे उसे प्रेम से समझा कर रास्ते पर ले आते। श्री उक्तेश्वर जी ने एक बार मुझे बताया, जब किसी शिश्य के दोशों के बारे में खुले आम बोलने के लिए उन्हें विवश होना पड़ता, तब भी लाहिडी महाशय अत्यांत सौम में और शांति दायक शब्दों में बोलते थे। फिर विचार मगन उनका हर शब्द मेरे कानों के लिए मधुर संगीत के समान है। लाहिडी महाशय ने अत्यांत विचार पूर्वक्रिया योग को साधक की प्रगति के अनुसार चार क्रमों में दी जाने वाली दीक्षाओं में विभाजित किया। साधक की एक निश्चित सीमाता कुन्नती होने के बाद ही वे उसे तीन उच्चतर क्रियाओं की दीक्षा देते थे। एक शिश्य को ऐसा लग रहा था कि उसका उच्चित मूल्यांकर नहीं हो रहा है। एक दिन उसने अपना असंतो शब्दों में प्रकट किया। उसने कहा गुरुदेव, अब तुम्हें निश्चे ही द्वितिय दीक्षा पाने के योग्य हो गया हूँ। उसी समय दर्वाजा खुला और एक विनम्र साधक ब्रिंदा भगत ने कमरे में प्रवेश किया। वे काशी में पोस्टमैन थे। ब्रिंदा, यहां मेरे पास आकर वक्त मुस्कराए। यह बताओ कि क्या तुम दितिय क्रिया के योग्य हो गये हो। फूस्टमैन ने दीन भाव से हाथ जोड़ दिये और कहा। गुरुदेद, अब मुझे और कोई दीक्षा नहीं चाहिए। किसी उच्चतर शिक्षा को अब मैं कैसे आत्मसात कर सकता आज तो मैं आपका अशिरवाद मांगने ही आया था क्योंकि प्रत्थम क्रिया से ही मुझे ऐसा दिव्य नशा चड़ जाता है कि ठीक से अपना पत्र बाटने का काम भी नहीं कर पा रहा हूँ। व्रिंदा ब्रम्भा नंत सागर में पहले ही तैर रहा है। लाहिडी महाश को ही दोश दिया करता है। बाद में उस दीन अशिक्षित पोस्मैन ने क्रिया के द्वारा अपनी अंतर द्रिष्टी को इतना विक्सित कर लिया कि कभी-कभी विद्वान और पंडित भी शास्त्रों के जटिल मुद्दों पर उसका मत जानने के लिए उसके पास पहुंच जाते थे। लाहेडी महाशाय स्वयम भी अपने दो पुत्रों के ससुराल वालों से मिलने के लिए अनेक बार बंगाल जाते थे। इस प्रकार बार-बार उनकी उपस्तिती से पावन हुए बंगाल में क्रिया योगियों की छोटी-छोटी मंडियों का जाल सबन गया। वि अनेका नेक संतों में काशी के प्रख्या, स्वामी भासकरानन सरस्वती तथा देवघर के अत्यंत उच्च कोटी के तपस्वी बालानन्द ब्रह्मचारी भी थे। कुछ समय के लिए लाहेडी महाशय काशी के महाराजा इश्वरी नारायन सिंग बहादुर के पुत्र के न लाहेडी महाशय के अनेक शिष्य समाज में उचे-उचे स्थानों पर थे और वे प्रचार द्वारा क्रियायोग का प्रसार करना चाहते थे। परंदु लाहेडी महाशय ने इसकी अनुमती नहीं दी। एक शिष्य काशी नरेश के राजवैद्य थे। उन्होंने लाहेड रूप से अपने आप फैलने दो। प्रियायोग का बीज आध्यात्मेक द्रिष्टी से उपजाओ रिदय भूमियों में निश्चित रूप से जर पकड़ेगा। लाहेडी महाशय ने संगठन या मुद्रणाले के आधुनिक माध्यम से प्रचार करने की पद्धती को नही वे जानते थे कि उनके संदेश की शक्ती रोकी ना जा सकने वाली बाण की भांती उमर पड़ेगी और अपने शक्ति वेक से मानव मनों में प्रवेश कर जाएगी। उनके शिश्यों का परिवर्तेत और शुद्धुआ जीवन क्रिया की अमर शक्ती का प्रत्यक्ष प्रमा में अधिक अधिक विद्धी होती गई। अब महान गुरु अधिकांश समय निश्चल पदमासन में मौन बैठे रहते थे। वे सदा अपने छोटे से बैठा खाने में ही बैठे रहते थे। यहां तक कि कभी टहलने जाने या घर के दूसरे हिस्तों में जाने के लिए भी शायद ही कभी महां से उठते थे। गुरु के दर्शन के लिए शिश्चों के आकमन का क्रम लगभग अखंड रूप से चलता रहता था। लाहिडी महाशे के शरीर में अधिकांश समय अतिमानवी लक्षणों का दिखाई देना, प्रायाय दर्शनार्थियों को चिंता और विश्मय में डाल देता था। जैसे श्वास रहितता, निद्रा रहितता, नाड़ी और रिदय की धर्गन का रुका हुआ होना, घंटों तक पल के जपकाए बिना शान्त आखों का खुला होना, और उनके चारों और शान्ती का प्रगार बलय होना। वहां से लोटने वालो संत का मौन आशिरवात प्राप्थ हो गया है। बाद में लाहिडी महाशन ने अपने एक शिश्य पंचानन भटाचारे को कुलकता में आर्यमिशन इंस्टिट्यूट नाम से एक योग केंद्र स्थापित करने की आनुमती थी। यह केंद्र कुछ जड़ी बूटियों की य गजारों घरों में पहुंची। साधानरत्या लोगों को विभिन रोगों के निवारन के लिए लाहिडी महाशन प्राचीन परंपरा के अनुसार नीम का तेल देते थे। जब वे किसी शिश्य को तेल निकालने के लिए कहते तो वह शिश आसानी से तेल निकाल लेता। अन पुरा तेल ही भाब बनकर उड़ चुका है। सपश्ट है कि गुरु का अशिरवाद उस प्रक्रिया में एक अवश्यक तत्व था। लाहेडी महाशे की बंगाली में लिखावर तथा हस्ताक्षर का नमूना पुस्तक में दिया गया है। वे पंक्तियां उनके द्वारे ए विद्ध कर ली है। पांच श्रामन, हस्ताक्षर, श्री श्यामचरन, देव शर्मन। अन्य अनेक महान संतों की भाती ही लाहेडी महाशे ने स्वयम कोई पुस्तक नहीं लिखी। परंतु शास्तरों पर अपनी व्याख्याओं का अनेक शिश्यों को उपदेश दिया। ल इन व्यास कूटों का विचार ना किया जाए, तो उनमें केवल ऐसी कथाएं मिलती हैं, जो विचित्र भी लगती हैं और जिने कोई भी कलत समझ सकता है। इन ग्रंतियों को स्पश्ट ना किया जाए, तो एक ऐसा विज्यान हमारी दृष्टी से ओजल ही रहेगा, जिसे सह पस्रों वर्षों के प्रयोगों के अनुसंधान के बाद भारत वर्ष ने अतिमानवी धैरे के साथ सम्हाल कर रखा है। लाहिडी महाशे शास्त्रों की कल्पना स्रिष्टी के गूर वाक्यों में कुशलता पूर्वत छिपाए गए धर्म विज्यान को रूपकों से अलग कर प्रकाश में लाए। शास्त्र कूट वाक्यों का शब्द जाल मात्र नहीं रहे। लाहिडी महाशे ने सिद्ध कर दिया कि वैदिक पूजा विधियों के पीछे वैग्यानिक अर्थ हैं। हम जानते हैं कि मनुष्य कुप्रवृतियों के आवेगों के आगे साधानर्ति असहाय हो जाता है। परंतु जब क्रियायोग के अव्यास से उसकी चेतना में इंद्रिय सुख से कहीं अधिक श्रेश्ट और चिर्श्थाई आनंद जागरित हो जाता है। तब वे प्रवृतियां बल्हीन हो जाती हैं। और उनकी और प्रवृत्त होने की मनुष्य के मन म कोई इच्छा नहीं रह जाती। इसमें तुच्छे च्छाओं का परित्याग और श्रेश्ट विचारों की प्राप्ति की प्रक्रिया साथ साथ घटित होती है। ऐसी प्रणाली के बिना केवल निश्यधात्मत निर्देश देने वाले नैतिक विधी नियम हमारे लिए किस कर देती है। आधनिक विज्यान हमें प्रकृति की शक्तियों का उप्योग कैसे किया जाता है या सिखाता है। इसलिए समस्त नाम रूपों में नहेत महाप्राण शक्ति को हम समझ नहीं पाते। प्रकृति के साथ घणिश्टता के कारण उसके चरम रहस्यों के प्रति हमा हमारे सम्बन्ध ने व्याभारिक व्यावसाय का रूफ ले लिया। एक प्रकार से का जाए तो हम उससके साथ छेड़खानी करते रहते हैं ताकि हमें पता चले कि किस-किस प्रकार से उसे हमारे उद्रश्यों की पूर्ति के लिए विवश्यकीया जा सकता है। हम उसकी शक्तियों का उभ्वोग तो करते हैं, पर अभी तक हमें उन शक्तियों के स्रोध के बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। विज्यान के मार्ग में प्रकृती के साथ हमारा सम्मंद ऐसा है, जैसे एक दास के साथ उसके अहंकारी हेकर मालिक का होता है, या दार्षनिक दृष्टिकोंड से कहें, तो प्रकृति को मानो बंदी बनाकर साक्षी के कटगरे में खाडा कर दिया गया है। हम उससे प्रतिप्रश्न करते हैं, उसे चुनोती देते हैं और उसके साक्ष को बारीकी से मानविय तराजवों में तौलते हैं, जो उसके छिपे मूल्यों को कभी नाप नहीं सकते। दूसरी ओर, आत्मा जब उच्चतर शक्ति के साथ एकाकार हो जाती है, तब प्रकृति बिना किसी जोर जबरदस्ति के मनुष्य की इच्छा का पालन करती है। प्रकृति पर इस अनायास प्रभुत्व को अबोध भौतिकवादी जमतकार कहते हैं। लाहिडी महाशे के जीवन ने एक उधारन स्थापित कर दिया, जिससे यह गलत धारना दूर हो गई कि योग एक गूर साथना है। भौतिक विज्ञान की अधार्थता के बावजूद, प्रतेक मनुष्य को क्रिया योग के माध्यम से प्रकृति के साथ अपने सच्चे समंध को समशने का और प्रकृति की समस्त घटनाओं के प्रती आध्यात्मिक आदारेवं शद्धा अनुभव करने का कोई ना कोई तर प्रकृतित होने वाली हो या देनंदिन जीवन की साधारन घटनाएं हो। हमें यह याद रखना चाहिए कि आज से हजार वर्ष पूर्व जो गुड़ लगता था वह अब गुड़ नहीं रहा और आज जो कुछ गुड़ लग रहा हो वह कुछी वर्षों में आसानी से भी कभी नश्ट नहीं हो सकता भले ही गणित की सारी पुस्तकों को जलाकर राक कर दिया जाए तरक बुद्धी से युक्त लोग तब भी गणित के सारे सत्यों को फिर से खोश निकालेंगे इसी तरह योग की भी सारी पुस्तकों को दबा दिया जाए तब जब शुद्ध और उस भक्ति से उत्पन्न होने वाले शुद्ध ज्ञान से युक्त कोई महत्मा आएगा, तब योग के सारे मूलभूत तत्व उसके सामने अपने आप प्रकट हो जाएंगे. जिस प्रकार बाबा जी महावतार यह सबसे महानवतारों में हैं और श्रीव देश्वर जी को ग्यानवतार कहना सार्थक होगा, उसी प्रकार लाहिडी महाशय योगावदार थे. गुणवता और परिमाण, दोनों ही मापदंडों से इस महान गुरू ने समाज के आध्यात में इक स्थर को उन्नत किया. अपने अंतरंग शिश्यों को ईसा मसी के समान उच्च अवस्था में पहुँचा देने की शक्ति और जन साधारन में व्यापक स्तर पर उनके द्वारा दिये गए सत्य के ग्यान से लाहिडी महाशय की गढ़ना मानव जातिके उधारकों में होती है. गुरू के रूप में उनकी अपूर्व विशिश्चता यह है कि उन्होंने एक निश्चित प्रणालिक क्रिया योग पर व्याभारिक जोर देते हुए प्रथम बार सभी मनुश्यों के लिए योग साधना का द्वार खोल दिया. उनके अपने जीवन के असंद के चमतकारों के अद्रिक्त, योग मार्ग की प्राजीन जटिलताओं को सर्व सामानने लोगों की समझ में आसानी से आने लायक प्रभावशाली सरल रूप देकर योगावतार ने सब प्रकार के चमतकारों की परागाश्ठा कर दी. चमतकारों के विशा में लाहिडी महाशे प्रहय कहा करते थे, सामानने जन के लिए अग्याद, चमतकारों के सूक्ष में नियमों के परिचालन की विवेख ही न रूप से सार्वजनिक चर्चा नहीं करना चाहिए, नहीं उन्हें प्रकाशित करना चाहिए. यदे इन प्रिष्ठों में कहीं मैं उनकी इस जितावनिका उलंगन करता प्रतीत हो रहा हूँ, तो उसका कारण यह है कि उन्होंने मुझे इसके बारे में आंतरे काश्वासन दिया है. परन्तु फिर भी, बाबा जी, लाहेडी महाशे और श्री उक्तेश्वर जी के जीवन के विशे में लिखते हुए, मैंने कुछ चमतकारों की कहानियों को ना लिखना ही उचित समझ कर उन्हें छोड़ दिया है. गूर और समझने में अत्यांत कठिन तत्वों पर स्पष्टी करणों का एक पूरा ग्रंत ही लिखे बिना उन कहानियों को मैं इस पुस्तक में डाल भी नहीं सकता था. लाहेडी महाशाय स्वयम एक ग्रहस्त योगी थे और उन्होंने जो संदेश इस संसार को दिया है, वह आज के संसार की आविशक्ताओं के अनुरूप ही है. प्राचीन भारत की उच्च कोटी की आर्थिक और धार्मिक परिस्तितियां आप नहीं रही. इसलिए भिक्षा पात्र लिए भ्रमन करते रहने वाले योगी के प्राचीन आदश को उन्होंने प्रोचाहन नहीं दिया, बलकि उन्होंने इस बात को अधिक लाबदायक बताते हुए उसी पर जोर दिया कि योगी को अपनी आजीविका का स्वयम उपारजन करना चाहिए उसे पहले ही भार के नीचे दबे समाज पर अपने पोशन का और बोश नहीं डालना चाहिए, तथा अपने घर के एक आंत में ही उसे योग साधना करनी चाहिए। यही बनी थी, नए मनुष्यों के लिए नई आशा, इश्वर साक्षातकार आत्म प्रयास से संभव है, वह किसी धार्मिक विश्वास या किसी ब्रम्हांड नायक की मनमानी इच्छा अनिच्छा पर निर्भर नहीं है। योगावतार ने खोशना कर दी थी, जो लोग किसी अनिची भी मनुष्य के देवत्वों पर विश्वास नहीं कर सकते, वे क्रिया की कुंजी को प्रयुक्त कर, अंधतै स्वयाम अपने में पून देवत्वों का दर्शन करेंगे। चतीसमा अप्याय पश्चेम के प्रती बाबाजी की अभिरुची, गुरुदेद, क्या आपको कभी बाबाजी के दर्शन हुए हैं? ग्रीश्मी की शान्त रात्री का समय था, सिर्पर आकाश में बड़े बड़े तारे चमक रहे थे, मैं श्री रामपुर के आश्रम में दूसरे तल्ले के बरामदे में श्री युक्तेश्वर जी के पास बैठा हुआ था। मेरे इस सीधे प्रशन पर मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा, हाँ, हुए हैं, और उनकी आखें श्रद्धा एवं आदर से चमक उठीं। अमर गुरु के तीन बार दर्शन करने का सौभागे मुझे प्राप्थ हुआ है। प्रथम दर्शन प्रयाक के कुम्भ मेले में हुआ था। अति प्राचीन काल से ही भारत में कुम्भ मेले लगते आ रहे हैं। इन मेलों ने आध्यात्मिक लक्षियों को सामाने जनता की द्रिष्टी के सामने अनवरत रूप से बरकरार रखा है। हर बारा वर्षों के बाद लाखों श्रधालू हिंदू, हजारों साधुओं, योगियों, स्वामियों तथा सब प्रकार के तपस्वियों से मिलने के लिए एकत्रेत होते हैं। इनमें अनेक तपस्वी ऐसे होते हैं, जो केवल कुम्ब मेलों में ही आकर सांसारिक नर नारियों पर अपने आशीरवादों की वर्षा करते हैं। अन्यता कभी अपने एकांत स्थानों से बाहर ही नहीं निकलते। जब बाबाजी से मेरी मुलाकात हुई, तब मैं स्वामी नहीं बना था। श्री उक्तेश्वर जी बता रहे थे। परंतु मुझे लाहेडी महाशे से क्रिया दीक्षा मिल गई थी। लाहेडी महाशे नहीं मुझे 1894 के जनवरी महीने में प्रयाद में होने वाले कुम्ब मेले में जाने के लिए कहा था। कुम्ब मेले में जाने का यह मेरा पहला अवसर था। विशाल जनसागर और उसके कोलाहल को देखकर मैं किंचित हक्का बक्का सा हो गया था। मैं ध्यान पूर्वत चारों और शोद करती दृष्टी से देखता चल रहा था, पर किसी सिद्ध का तेजस्वी चहरा नजर नहीं आ रहा था। गंगा किनारे पर एक पुल के पास से मैं जैसे ही आगे बढ़ा, मेरी दृष्टी एक परिचित मनुष्य पर पड़ी, जो अपना भिक्षा पात्र आगे बढ़ा रहा था। का विस्तार करने वाले पाश्चात्य वैग्यानिक ही भगवान को अधिक प्रसंद करते होंगे, मैं सोच रहा था। की एक ब्रिक्ष के पास पहुँच गया, जिसकी छाया में मन को आगर्शित करने वाले शिश्यों की मंडली से घिरे एक गुरू बैठे हुए थे। अलग एक तेजो मूर्थी थे वे, उनकी आखें तेजस्वी थी। मेरे पहुंसते ही वे उट खड़े हुए और उन्होंने मुझे आलंगन में बांध लिया। अत्यांत प्रेम से उन्होंने कहा, आएए स्वामी जी, मैं स्वामी नहीं हूँ महाराज। मैंने जोर देते हुए कहा, इश्वर की आग्या से मैं जिसे स्वामी के उपाधी प्रदान करता हूँ, वह कभी उस उपाधी का त्याग नहीं करता। उस संत ने अत्यांत सरल्भाव से मुझसे यह कहा परंतून के शब्दों में गहरा सत्य ध्वनित हो रहा था मैं तक्षर अध्यात्मिक आशिरवात की लहरों में हिलोरिन लेने लगा अचानक स्वामी पत पर अपनी उन्नती हुई देख कर मैं मुश्कुराया और इस तरहें मुझे महान सम्मान प्रदान करने वाले उस नर्देय धारी महान और देवता सद्रिश आत्मा के चर्णों में मैंने प्रणाम किया बाबा जी ने क्योंकि वे सचमुच बाबा जी ही थे मुझे उस व्रिक्ष के नीचे अपने पास बैठने का संकेत दिया वे मजबूत कदकाटी के और युवा थे और दिखने में लाहिडी महाशे जैसे थे लेकिन फिर भी इस समानता ने मेरे दिमाग के किसी तार को नहीं छेड़ा जबकि मैं इन दो महागुरूओं के चेहरों में असाधारन सामे के बारे में प्राया सुना करता था बाबा जी के पास एक ऐसी शक्ति है जिससे वे किसी भी व्यक्ति के मन में किसी विशिष्ट विचार को आने से रोक सकते हैं स्पश्ट है कि वे चाहते थे कि मैं उनकी उपस्थिती में पूर्णते स्वभावे का वस्था में रहूं और उन्हें पहचान कर स्तम्भितना हो जाऊं। कुम्भ मेले के बारे में आपका क्या विचार है? मुझे बहुत निराशा हुई महराज, मैंने कहा, किन्दु तुरंत आगे कह दिया, आपका दर्शन होने तक. किसी कारण से संतों में और इस कोला हल में कोई मेल नजर नहीं आता. बेटा, गुरु ने कहा, जबकि मैं इस पश्ट है, उनसे दुगनी आयू का लग रहा था. अनेकों के दोश के कारण सभी को दोशी मत मानो. इस जगत में हर चीज मिश्रित रूप में है. शक्कर और रेत के मिश्रण की तर है. चीटी की भाती बुद्धिमान बनो, जो केवल शक्कर के कड़ों को चुल लेती है और रेत कड़ों को स्पर्श किये बिना छोड़ देती है. इस मेले में अनेक साधू अभी भी माया में भटक रहे हैं. फिर भी कुछ ईश्वर साक्षात कारी संदों ने इसे पावन किया हुआ है. इन परम गुरु के स्वयम दर्शन करने के कारण मैं उनकी इस बात से तुरंत सहमत हो गया. मैंने अपना विचार प्रकट किया. महराज, मैं सुदूर अमेरिका और योरोप में रहने वाले प्रमुक पाश्चात्य व्यग्यानिकों के बारे में सोच रहा था, जो यहां जमा हुए अधिकांश लोगों से कहीं अधिक बुद्धिमान है. वे अलग-अलग धर्मों के अन्व्याई हैं और इस प्रकार के मेलों के वास्तविक महत्वे से अनभिग्य हैं. यही वे लोग हैं जिनने भारत के सिद्ध पुरुषों से मिलने से बहुत लाब हो सकता है. परंतु बुद्धिक उपलब्धियों की दृष्टि से अत्यंत उन्नत होते हुए भी अनेक पाश्चात्य लोग अत्यंत भौतिक वाद में आकंट रूबे हुए हैं. अन्य कुछ ऐसे हैं जो विज्ञान और दर्शन शास्त्र में विख्यात हैं. परंतु धर्म की मूलभूत एकता को नहीं मानते. उनके धर्म ऐसी दुरलंगे बाधाएं बन चुके हैं, जो उन्हें हम लोगों से सदा के लिए अलग कर सकते हैं. बाबाजी का मुखमंडल प्रसनता से चमक उठा. उन्होंने कहा, मैंने जान लिया था कि तुम्हें पूर्व और पश्चिम में समान रूप से रूची है. समस्त मानव जाती के लिए व्याकुल होने वाले तुम्हारे अंतेह करण की व्यठा को मैंने पहचान लिया. इसी लिए मैंने तुम्हें यहां बुलाया है. वे आगे कहते गए, पूर्व और पश्चिम को कर्म और आध्यात्मिक्ता से मिलकर बना सुवर्ण मध्यमार्ग इस्थापित करना होगा बहुत एक विकास में भारत को पाश्चात्य जगत से बहुत कुछ सीखना है और बदले में भारत सभी द्वारा अपनाई जा सकने वाली ऐसी विधियों का ग्यान दे सकता है जिनसे पाश्चात्य जगत अपने धार्मिक विश्वासों को योग विज्ञान की अटल नीप पर स्थापित कर सकता है स्वामी जी, आपको पूर्व और पश्चिम के बीच भविश्य में होने वाले सौहार्द्रपूर्ण आदान प्रदान में एक भूमी का निभानी है कुछ वर्षों बाद मैं आपके पास एक शिश्य भेजूँगा जिसे आप पश्चिम में योग का ज्यान प्रसारित करने के लिए प्रशिक्षित कर सकते हैं महा के अनेक मुमुक्षुओं के ज्यान पेपासो इसपंदन बाढ़ की भाती मेरी योर आते रहते हैं मैं अमेरिक और योरोप में संत बनने योग अनेक लोगों को देख रहा हूँ जिनने जगाए जाने भर की देर है अपनी कथा के इस बिंदू पर पहुंसते ही श्री उक्तेश्वर जी ने अपनी पूर्ण द्रिष्टी मेरी योर खुमाई मेरे पुत्र चांद के उज्वल प्रकाश में मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा तुम ही बहशिश्य हो जिसे मेरे पास बेजने का वचन बाबा जी ने कई वर्ष पहले दिया था यह जानकर मुझे अध्यांध हर्ष हुआ कि स्वयम बाबा जी ने मेरे कदम श्री उक्तेश्वर जी की और मोर दिये थे फिर भी अपने प्रिय गुरू से और आश्रम की सादगी उक्तशांती से दूर पाश्चात्य जगत में अपने होने की कलपना करना मेरे लिए कठिन था श्री उक्तेश्वर जी ने अपनी बात जारी रखी फिर बाबा जी भगवद गीता के बारे में बोलने लगे मेरे आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब प्रशंसा के कुछ शब्दों से उन्होंने स्पष्ट संकेत दे दिया कि उन्हें इस बात का ग्यान था कि मैंने गीता के कुछ अध्यायों पर टीका लिखी थी मेरी आप से विनिती है स्वामी जी कि आप और एक काम को हाथ में ले लें परमगुरू ने कहा क्या आप हिंदू और इसाई धर्म ग्रंथों में नहें एक्ता पर एक छोटी सी पुस्तक नहीं लिखेंगे मैंने जिजकते हुए कहा महराज आपने यह कैसा आदेश दे दिया क्या मैं इसे पूर्ण कर सकूँगा बाबा जी ने मदोर हसी हस कर दिलासा देते हुए कहा बेदा यह संद है क्यूँ सच मुच यह सब किसका कारे है और कौन सब कारें का करता है प्रभु ने जो भी मेरे मूँ से कहलवाया है उसका सत्य बनकर साकार होना अवश्यम भावी है मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि उन संद महराज की आशिरवात से मुझे में वह काम करने का सामर्थ आ गया था अतर मैं पुस्तक लिखने के लिए सामत हो गया विदा होने का समय आ गया यह जानकर मैं अनिच्छा पूर्वक अपने पढ़ना संद से उठा तुम लाहिडी को जानते हो? संद ने पूछा वो महान आत्मा है, है ना? उसे हमारी इस भेंट के बारे में बदा देना फिर उन्होंने मुझे लाहिडी महाशे के लिए एक संदेश दिया विदा लेने के लिए जब मैंने उनके चर्णों में भक्ति भाव से प्रणाम किया तो वे कृपा पूर्वक मुस्कराए जब तुम्हारी पुस्तक पूरी हो जाएगी तम मैं तुमसे पुन्हे मिलने आऊंगा उन्होंने बचन दिया अब हम चलते हैं दूसरे देन मैं प्रयाक छोड़कर काशी जाने के लिए रेल गाड़ी पर सवार हो गया अपने गुरू के घर पहुँच कर मैंने कुम्ब मेले में अद्भुच संथ से हुई अपनी भेट की सारी कहानी सुना दी ओ, तुमने उन्हें पहचाना नहीं लाहेडी महाशे की आँखों में हसी नाच रही थी मैं देख रहा हूँ कि तुम उन्हें नहीं पहचान सके क्योंकि उन्होंने तुमें उन्हें पहचानने से रोख दिया था वे ही मेरे अद्भुतिय अलोकिक गुरू है बाबा जी बाबा जी मैंने शृद्धा और विश्मय से विभोर होकर कहा योगी अवतार बाबा जी द्रिश्य अद्रिश्य तारणहार बाबा जी काश यदि मैं अतीद को फिर सामने ला सकता और केवल उनके चरण कमलों में अपनी भक्ति अर्पित करने के लिए फिर एक बार उनकी उपस्तिती में हासिर हो सकता कोई बात नहीं लाहिडी महाशे ने सांथवना भरे स्वर में कहा उन्होंने तुम्हे फिर से दर्शन देने का बचन दिया है गुरु देप परम गुरु ने मुझे आपको एक संदेश देने के लिए कहा है उन्होंने कहा था लाहिडी को बदाना कि इस जीवन के लिए रखी गई शक्ती बहुत कम बच गई है लगभग समाप्थ हो जुकी है मेरे मुझे इन गूरु शब्दों के निकलते ही लाहिडी महाशे की दे अचानक ऐसे काप गई जैसे उन्हें बिशली चूगई हो पल भर मेवे निस्तब्ध हो गए उनका सदा मुस्कराता चहरा अत्यांत कठोर हो गया काट की मूर्ती की भाती गंभीर और निश्चल बनकर वे अपने आसन पर बैठे रहे उनके शरीर का रंग बिलकु लोड़ गया मैं भैभीत और चकित हो गया अपने सारे जीवन में मैंने कभी भी उस आनंद मूर्ती को इस प्रकार गंभीर होते नहीं देखा था महां उपस्तित अन्य शिश्च भी व्याकुल होकर उनकी ओर देखने लगे उसी निस्तब्धता में तीन घंडे बीट गए फिर लाहिडी महाशे की स्वाभाविक प्रफुलता लौट आई और उन्होंने महां उपस्तित प्रतेक शिश्च के साथ अत्यंत स्ने के साथ बातचीत गी सभी ने चैन की सांस ली अपने गुरुदेव की उस प्रतिक्रिया से मैं जान गया कि बाबा जी का संदेश एक ऐसा निश्चित संकेत था जिससे लाहिडी महाशे यह समझ गए कि उन्हें जल्दी ही देहत्याग करना होगा उनकी भयंकर और गंभीर निस्तब्दता से यह प्रमानित हो गया कि मेरे गुरुदेव ने तच्छन ही स्वयम को सैयमित कर बहुत एक विश्व के साथ उन्हें जोड कर रखने वाली अंतिम डोर को भी काट दिया था और वे परम तत्व के अपने नित्य स्वरूप में विलीन हो गय थे बाबा जी का संदेश उनका यह कहने का तरीका था मैं सदा तुम्हारे साथ रहूँगा बाबा जी और लाहिडी महाशय दोनों ही सरवग्य थे और उन्हें एक दूसरे को संदेश भेजने के लिए मेरी या अन्य किसी मध्यस्त की कोई आविशक्ता नहीं थी फिर भी महानात्माएं प्राया मानवी नाटक में भाग लेने की कृपा करती है यदा कदावे साधारन तरीके से किसी संदेश वहक के माध्यम से अपनी भविश्यवाणिया संप्रेशित कर देते हैं ताकि उन भविश्यवाणियों के साकार होने पर उनके बारे में बाद में जानकारी पाने वालों में ईश्वर के प्रती अधिक श्रद्ध जागरित हो सके जल्दी ही मैं काशी से चल पड़ा और श्री रामपुर में बाबाजी द्वारा बताएगा शास्त्रों के लेखन कारे में चुट किया श्री उक्तेश्वर जी आगे कहते गए मैंने काम शुरू ही किया था कि मुझे मृत्युन जे परमगुरू बाबाजी पर एक स्तोत्र रचने की प्रेणा हुई यद्यपी मैंने उस से पहले कभी संस्कृत में काव्य लिखने का कोई प्रयत्न नहीं किया था पर मेरी लेखनी से अनायासी ललित पंग्तियों का प्रवाह बहने लगा रात के शांत समय मैं सनातन धर्म के शास्त्रों और बाइविल का तुलनात्मत अध्यान कर अपना काम करता रहता प्रभु यीश्यू के शब्दों को उध्रित कर मैं ये दिखाता जाता कि उनके उपदेशों में और वेद वाक्यों में वस्तुत्य कोई अंतर नहीं था मेरे परम गुरु की कृपा से मेरी पुस्तक दहोली साइंस अल्प समय में ही पूरी हो गई गुरु देव बोलते जा रहे थे अपने साहित्तिक प्रयासों को परिणाम पर पहुँचाने के बाद दूसरे दिन मैं प्राते गंगा इस्तान के लिए यहां राय घाट पर गया उस समय घाट बिलकुल सुनसान था थोड़ी देर महां खड़ा रहकर मैं धूप में उस शान्ति का आनंद लेता रहा फिर निर्मल जल में डूपकी लगाने के बाद मैं घर वापस जाने के लिए चल पड़ा उस निराप्ता में जो एक मात्र ध्वनी सुनाई दे रही थी वह थी मेरे हर पक के साथ मेरे भीगे वस्त्रों की छपचप करती आवाज जैसे ही मैं नदी किनारे खड़े विशाल वट व्रिक्ष के पास से आगे बढ़ा मेरे मन में पीछे मुल कर देखने की प्रबल प्रेरना हुई वहां वट व्रिक्ष की छाया में कुछ शिश्यों से घिरे बैठे थे महान बाबा जी नमस्कार स्वामी जी परम गुरू की मधुर आवास गुझुटी और मुझे विश्वास हो गया कि मैं स्वपन नहीं देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ कि आपने सफलता पूर्वक अपने पुस्तक पूरी कर ली है अपने वचन के अनुसार मैं आपका धन्यवात करने आया हूँ अत्यंत तेजी से धलकत रिदय के साथ मैंने उनके चर्णों में साश्टांग प्रणाम किया अत्यंत बिनाय के साथ उनकी याशना करते हुए मैंने कहा परमगुरुवर मेरा घर पास में ही है क्या आप अपने शिश्यों के साथ आकर मेरे घर को पावन नहीं करेंगे परमगुरु ने मुस्कराते हुए अस्विकार कर दिया उन्होंने कहा नहीं बेटा हम बे लोग हैं जिने विक्षों की छाया ही रास आती है यहां हमें पूरा आराम है तब यहीं पर थोड़ी देर ठहर जाईए परमगुरू महराज अभ्यर्त ना करती दृष्टी से मैंने उनकी ओर देखा मैं तुरंत कुछ मिठाईयां लेकर आपकी सेवा में उपस्थित होता हूँ जब कुछ ही मिनिटों में मिठाईयों का थाल लेकर मैं महां लोटा तो उस विशाल बट्विक्ष के नीचे उस दिव्य मंडली का कहीं कोई पता नहीं था मैंने घाट के चारों और खोजा पर अपने मन में मैं जान चुका था कि वे लोग हवा के पंको पर उड़ चुके थे मेरे मन को गहरा आगात लगा मैंने मनी मन निश्चे किया फिर कभी बाबाजी के साथ मेरी भेंट हो भी गई तो मैं उनसे बात नहीं करूँगा उन्होंने आचानक इस तरह प्रस्थान कर भारी निश्ठूरता दिखाई है पर यह गुसा केवल प्रेम का था और कुछ नहीं कुछ मैनों बाद मैं काशी में लाहेडी महाशे के दर्शनों के लिए गया जब मैंने उनके बैठक खाने में प्रवेश किया तो लाहेडी महाशे मुस्कराए आओ युक्तेश्वर उन्होंने कहा अभी अभी मेरे कमरे के द्वार के पास बाबाजी से तुम्हारी भेट हुई नहीं क्यों मैंने आश्चर के साथ कहा इधर आओ लाहेडी महाशे ने अपना हाथ मेरे माथे पर रखा और उसी एक ख्षण दर्वाजे के पास पूर्ण कमल की तरह खिले बाबाजी मुझे दिखाई दिये मुझे अपना पुराना दुख याद आया अते मैंने उन्हें प्रणाम नहीं किया लाहेडी महाशे चकित होकर मेरी योर दिखने लगे इश्वर तुल्य बाबाजी अपने अथा नेत्रों से मुझे निहार रहे थे तुम उससे नाराज हो क्यों ना हो महाराज? मैंने कहा हावा में से आप अपनी जादोई मंडिली के साथ अवदीन हुए और हावा में ही आप अंतरधान हो गए मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुमसे मिलने आऊँगा कितने समय तक महा रहूंगा या नहीं कहा था बाबाजी ने सौम्य हसी के साथ कहा तुम बहुत तेजित हो उठे थे मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि तुम्हारी चंचलता की आंधी ने ही मुझे विलुप्ध कर दिया। इस सत्यनेश्टे स्पष्टी करण से मैं तुरंत संतुष्ट हो गया। मैंने उनके चर्णों पर मस्तक रखा। परम गुरू ने इसने के साथ मेरा कंधा थपथबाया। अधिक ध्यान करो बेटा। उन्होंने कहा। तुम्हारी दृष्टी अभी निर्मल नहीं हुई है। मैं सूर्य प्रकाश के पीछे छेपा था और तुम मुझे देख नहीं पाए। स्वर्गिये बांसुरी के समान मधुराबाज में ये शब्द कहते ही बाबाजी गुप्त देज में अंतरधान हो गए। अपना कथन समाप्त करते हुए श्री युक्तेश्वर जी ने कहा। गुरु दर्शन के लिए वह मेरी अंतिम काशी यात्रा थी। कुम्भ मेले में बाबाजी द्वारा की गई भविश्यवाणी के अनुरूख लाहीडी महाशे के ग्रहस्त योगी अवतार का अंत निकटा रहा था। 1895 के ग्रीश्मकाल में उनके मजबूत शरीर की बीट पर एक छोटा सा फोड़ा निकल आया। उन्होंने उसे चीरा नहीं देने दिया, क्योंकि वे अपने कुछ शिश्यों के बुरे कर्मों को अपने शरीर पर लेकर उनका भोग पूरा कर रहे थे। आंततै जब कुछ शिश्य बहुत ही आग्रे करने लगे, तब गुरुदेव ने रहस्यमाई शब्दों में कहा, शरीर को जाने के लिए निमित्त चाहिए, तुम लोग जो कुछ करना चाहते हो, उसके लिए मैं तयार हूँ। इसके थोड़े ही दिन बाद, अधितिये गुरु ने बनारस में देहत्याग कर दिया। अब उनके दर्शनों के लिए उनके बैठक खाने में जाने की कोई आविशक्ता नहीं रही। मेरे जीवन का प्रतेक दिन उनके सर्वव्यापी मार्ग दर्शन से धन्य हो रहा है। इतना कहकर लाहेडी महाशय अंतर्थान हो गए। मैंने तुरंत बनारस जाने के लिए गाड़ी पकड़ी। अपने गुरु के घर में अनेक शिश्यों को मैंने एकत्रित हुए देखा। उस दिन कई घंटों तक गुरुदेव ने गीता पर प्रवचन किया और फिर अत्यंत सरल शब्दों में कह दिया मैं अपने घर लोट रहा हूँ। इतना सुनते ही प्रचन डावेक के साथ हम सब की सिस्किया फूट पड़ी। शान्त हो जाओ, मैं पुने जी उठूंगा। यह कहकर लाहडी महाशय अपने आसन से उठे, तीन बार अपने स्थान पर ही गोल खूमे। उत्तर दिशा की और मूँ करके पदमासन में बैठ कए और पर्मानंद में लीन होकर उन्होंने महासमाधी में प्रवेश किया। भक्तों को इतने प्रिय लगने वाले लाहडी महाशय के सुंदर शरीर का पवित्र गंगा तटके मनिकर्निका घाट पर ग्रहस्थोचित विदी से दासन्सकार किया गया। केश्वनन जी बता रहे थे। दूसरे दिन सुबह दस बजे जब मैं अभी बनारस में ही था तो मेरा कमरा अचाना के एक उज्वल प्रकाश से भर उठा। आश्चर्य मेरे सामने भौत एक शरीर में लाहडी महाशय खड़े थे। यह शरीर बिलकुल उनके पुराने शरीर जैसा ही था। अंतर इतना ही था कि यह शरीर अधिक युवा और अधिक तेजस्वी लग रहा था। मेरे दिव्वे गुरु ने मुझसे बात भी की। उन्होंने कहा केशवानन्द यह मैं हूँ। अपने भस मुए शरीर के विगटित अणों से मैंने अपने इस नई शरीर की स्रिष्टी की है। संसार में मेरा ग्रहस्त का कारे तो पूरा हो चुका है। पर मैं पृत्वी को पूर्ण तय छोड़कर नहीं जा रहा हूँ। इसके बाद मैं कुछ समय तक हिमाले में बाबाजी के साथ रहूँगा। और फिर सारे ब्रह्मान में बाबाजी के साथ वास करूँगा। मुझे आशीरवात देकर अलोग एक गुरू अंतरधान हो गए। मेरा हिदय एक अध्भुत प्रेना से भर गया। मुझे उसी प्रकार का अत्यंत उच आध्यात्मिक अनुभव हुआ। जैसे ईसा मसी और कबीर के शिश्यों को अपने अपने गुरू को शारेरिक मृत्यु के बाद जीवन्त रूप में देख कर हुआ था। हरिद्वार के एकांत स्थान में बने अपने आश्व्रम को लोटते समय मैं अपने साथ लाहेडी महाशे की पवित रस्थियों का एक छोटा सा हिस्सा ले आया। मुझे इसका भान था कि वे देशकाल से आबध देर पिंजर से निकल गए थे। सर्व व्यापक्ता रूपी पक्षी मुक्थ हो चुका था। फिर भी उनकी अस्थियों की यहां प्रतिश ठापना कर समाधी मंदिर बनाने से मुझे अपूर्व सांध्वना मिली। एक और शिश्य को भी पुनुरिथित हुए गुरू के दर्शन करने का सौभा के प्राक्त हुआ था। वे थे संतवत महात्मा पंचानन भट्टाचार्य। मैं कोलकता में उनसे मिलने उनके घर गया था। उन्होंने महान गुरू के साथ बिताए अपने अनेक बर्शों की कई रोमांचा कहानियां बताई। मैं अत्यांत आनंद के साथ सुनता रहा। अंत में उन्होंने अपने जीवन की सबसे अद्बुद घटना बताई। उन्होंने कहा। लाहेडी महाशे की अंतेश्टी के बाद, दूसरे दिन प्रातर दस बजे, वे यहां कोलकता में मेरे सामने प्रकट हुए। द्विशरीरी संद, स्वामी प्राणवानंद जी ने भी अपना दिव्य अनुभव संपूर्ण विस्तार सहित मुझे बताया। जब वे मेरे राची विद्याले में आये थे, तब उन्होंने मुझे बताया, लाहेडी महाशे के देत्याक के थोड़े ही दिनों पूर्फ मुझे उनका एक पत्र आया, जिसमें उन्होंने मुझे तुरंत बनारस आने के लिए लिखा था। तथा भी अपरिहारे कारणों से मैं तच्छन प्रस्थान नहीं कर सका और मुझे थोड़ा विलंभ हो गया। कि मैं उनके दर्शन की केबल अनुभूती कर रहा था। मैं भग्न रिदय से रोने लगा। गुरुदेव सांत वना देते हुए मेरे पास आये। लो, मेरे शरीर को छू कर देखो। उन्होंने कहा, मैं सदा की भाती अभी जीवित हूँ। शोक मत करो। क्या मैं हमेशा तुमारे पास नहीं हूँ। इन तीन महान शिश्यों के मुख से एक अद्भुत सत्य की कहानी उभर कर सामने आई है। लाहेडी महाशा के दहा संसकार के बाद, दूसरे दिन प्रादर दस बजे, तीन अलग-अलग शहरों में तीन शिश्यों के सामने वे पुनुरित जीवित परंदु रुपांतरित शरीर में फिर से प्रकट हुए। अतर, जब यह नश्वर्दे अनश्वर्ता प्राप्त करेगी और यह मरत्य जीव अमर्ता का चोला पहन लेगा, तभी बाइबल में लिखा गया यह वचंग चरितार्थ होगा कि मृत्यू पर विजय पाई जा चुकी है। हे मृत्यू कहां है तेरा दंश। ओष्मशान कहां है तेरी विजय। सैतीसमा अध्याय, मेरा अमेरिका गमन, अमेरिका, निश्चा ही ये लोग अमेरिकी हैं। मेरे मन में यही विजार उठा, जब मेरी अंतरद्रिष्टी के सामने से पाश्चात्य चेहरों की लंबी कदार गुजरने लगी। राची में अपने विद्याले के भंडार ग्रह में, कुछ धूल धूसरित पेटियों के पीछे मैं ध्यान मगन बैठा था। बच्चों के बीच व्यस्तता के उन वर्षों में एकांत स्थान मिला बहुत कठिन था। ध्यान में वह द्रिश्य चलता रहा। एक विशाल जनसमू मेरी और आतुर द्रिश्टी से देखते हुए, मेरी चेतना के मंच पर अभिनेताओं की तरह मेरे सामने से कुजर रहा था। इतने में भंडार ग्रे का द्वार खुल गया। सदा की तरह एक बच्चे ने मेरे छिपने के स्थान को खोज लिया था। यहां आओ विमल, प्रफुल मन से मैंने उससे बुलाया। तुम्हें एक समाचार सुनाता हूँ, भगवान मुझे अमेरिका बुला रहे हैं। अमेरिका? उसने ऐसे स्वर में मेरे शब्दों को दोराया, जैसे मैंने कहा हो चांद पर जा रहा हूँ। हाँ, कोलंबस की भाती मैं भी अमेरिका की खोज करने जा रहा हूँ। कोलंबस ने सोचा था कि वह भारत पहुँच गया, परंतु वह अमेरिका पहुँच गया था। निश्चय ही इन दो देशों के बीच कोई कर्म संबंध है। विमल महा से भाग गया और शीगर ही दो पैरों के उस समाचार पत्र ने सारे विद्याले में यह बात फैला दी। मैंने इस तंभित शिक्षक वर्प को बुलाया और विद्याले को उनके हाथों में सौप दिया। उस अफसर पर उन्हें संबोतित करते हुए मैंने कहा, मुझे पूरा विश्वास है कि लाहिडी महाशे के शिक्षा आदर्शों का आप लोग सर्वो परी पालन करेंगे। मैं हमेशा आप लोगों को पत्र लिखता रहूंगा। इश्वर ने चाहा, तो किसी दिन मैं यहाँ बापस आ जाऊंगा। उन छोटे-छोटे बच्चों पर और राची की उस सुन्दर विस्त्रित भोमी पर अंतिम द्रिश्टिपात करते हुए मेरी आखें छल-छला आईं। मैं जानता था कि मेरे जीवन का एक विशिष्ट अध्याय पूरा हो चुका था और अब इसके आगे मुझे सुदूर देशों में ही रहना होगा। उस वर्ष या सम्मेलन अमेरिकन युनिटारियन असोसियेशन के तत्वावधान में बॉस्टन में होने वाला था। मेरा दिमाग खूमने लगा। मैं श्री रामपुर में श्री युकतेश्वर जी के पास जा पहुँचा। गुरुजी, मुझे अभी अभी अमेरिका में एक धार्मिक सम्मेलन में व्याख्यान देने का निमंत्रन मिला है। क्या मुझे जाना चाहिए? गुरुदेव ने सहज भाव से उतर दिया, सब ही दर्वाजे तुम्हारे लिए खुले हैं। अभी नहीं, तो कभी नहीं। मैंने व्याकुल होकर कहा, परंतु गुरुदेव, मुझे सार्वजनिक व्याख्यान देने का अनुभव ही क्या है। मैंने शायद ही कभी कोई व्याख्यान दिया हो, और अंग्रेजी में तो कभी नहीं। तुम अंग्रेजी में बोलो या किसी भी भाशा में योग पर तुम्हारा व्याख्यान मन लगा कर सुना जाएगा मैं हस पड़ा गुरु जी, अमेरिकी लोग मंगला भाशा तो सीखने से रहे आप ही अब कृपा करके मुझे अंग्रेजी भाशा की बाधाओं से पार करवाईए जब मैंने पिता जी के सामने अमेरिका जाने का अपना विजार रखा तो वे हद प्रब रह गए उनके लिए अमेरिका एक अती दूर देश था उन्हें भय था कि वे मुझे फिर कभी देख नहीं पाएंगे उन्होंने रुक्ष्टा के साथ पूछा तुम जाओगे कैसे? कौन तुम्हें इसके लिए पैसा देगा? मेरी शिक्षा एवं मेरे पूरे जीवन के लिए वे ही प्रेम से पैसा देते आ रहे थे इस लिए निश्चे ही उन्हें आशा थी कि यह प्रश्ण उठाते ही मेरी सारी योजना धरी की धरी रह जाएगी भगवान मुझे पैसा देंगे? जब मैंने यह उत्तर दिया तो अनेक वर्ष पहले आगरा में अनंत दा को दिये हुए इसी प्रकार के उत्तर का मुझे स्मरण हो आया अधिक चाला की ना दिखाते हुए मैंने आके कहा पिता जी शायद भगवान आपके मन में मेरी साहिता करने की प्रेणा जगा दे? नहीं, कभी नहीं उन्होंने मेरी योड दैनी अभाव से देखा इसलिए दूसरे दिन जब पिता जी ने एक बड़ी रकम का चेक मेरे हाथ में दिया तो मेरे आश्चरे का ठिकाना ना रहा उन्होंने कहा एक पिता होने के नाते नहीं अपितु लाहिडी महाशे का निष्ठावान शिश्य होने के नाते मैं तुम्हें यह पैसा दे रहा हूँ तो जाओ उस दूर पाश्यात्यो देश में और वहाँ धर्म पंथों से मुक्त क्रिया योग की शिक्षाओं का प्रसार करो जिस नेस्वार्त भाव से पिता जी ने तुरांत अपनी वैयक्तिक पिच्छाओं को दिलांजिली दे दी थी उसे देखकर मेरा हिर्दय द्रवित हो उठा उन्हें रात में आयसास हो गया था कि विदेश यात्रा की किसी साधारा निच्छा से मैं अपनी योजना नहीं बना रहा था कदाचे तेस जन में अब हमारी फिर से भेंट नहीं हो सकेगी पिता जी ने खिन होकर कहा उनकी आयू उस समय 67 वर्ष की हो चुकी थी एक प्रबल अंता प्रेणा मेरे मन में उठी और पूर्ण विश्वास के साथ मैंने कहा भगवान एक बार फिर से हम लोगों को अवश्य मिलाएंगे जब मैं अपने गुरुदेव और अपनी प्रिये मात्र भूमी को छोड़कर अमेरिका की अंजान भूमी में जाने की तैयारियां कर रहा था तो मेरा हृदय कम आशंकाओं से नहीं भरा था मैंने भातिकवादी पाश्यात्य जगत के बारे में अनेक कहानिया सुन रखी थी वह जगत युग युगों से संतों के वास्तव्य से पुनीथ हुई भारत भूमी से इतना भिन्न लग रहा था मैं सोच रहा था पाश्यात्य वातावरन में प्रवेश करने की जोखे मुठाने वाले पौरवात्य गुरू को हिमाले की ठंड सैपाने से भी अधिक कठोर परिस्थितियों का सामना करने के लिए तयार रहना चाहिए एक दिन पातेकाल, मैं इस द्रिण संकल्प के साथ प्रार्थना करने बैठ कया कि भले ही प्रार्थना करते करते मैं मर क्यो ना जाओ पर जब तक इश्वर की आवाज नहीं सुनूँगा, तब तक प्रार्थना बंध नहीं करूँगा मैं ईश्वर से आशीरवाद एवं आश्वासन चाहता था ताकि मैं पश्चिम के आधुनिक भौतिक वाद और व्याभारिक उप्योगिता वाद के कोहरे में कहीं खो न जाओ अमेरिका जाने का तो संकल्प मेरे मनने कर ही लिया था पर साथ ही ईश्वर की अनुमति और आश्वासन बाड़ी सुनने के लिए वह और भी अधिक्त क्रित संकल्प था बार-बार उठने वाली सिस्कियों का दबाकर रखते हुए मैं प्रार्थना करता ही रहा करता ही रहा कोई उत्तर नहीं मध्यान होते होते प्रार्थना के उतकटा पराकाश्ठा पर पहुच गई तीवरता की वेदना के दबाव से मेरा सिर चक्राने लगा ऐसा लग रहा था कि अब अपनी आंतरिक उतकटा को और अधिक बढ़ा कर एक बार भी अधी रोया तो मेरा सिर भट जाएगा ठीक उसी क्षण गणपार रोट परिस्थित मेरे घर के दर्वाजे पर दस तक सुनाई दी जब मैंने दर्वाजा खोला तो देखा कि सन्यासियों की तरह केबल कटी वरस्त धारन किया हुआ एक युवक महा खाड़ा है उसने घर में प्रवेश किया ये अवशी ही बाबाजी होंगे इस तब धोकर मैं सोच रहा था क्योंकि मेरे सामने खड़े उस व्यक्ति का चेहरा लाहेडी महाशे जैसा ही दिख रहा था मेरे मन में उठे उस विचार का उन्होंने उत्तर दे दिया हाँ, मैं बाबाजी हूँ वे अत्यंत मधोर आवाज में हिंदी में बोल रहे थे हम सब के परमविदा ने तुम्हारी प्राथना सुन ली है उन्होंने मुझे तुम्हें यह बताने का आदेश दिया है अपने गुरू की आग्या का पालन करो और अमेरिका चले जाओ दरो मत तुम्हारा पूर्ण सन्रक्षन किया जाएगा थोड़ी देर रुक कर बाबाजी ने फेल मुझे से कहा तुम ही वह हो जिसे मैंने पाश्च्यात्य जगत में क्रिया योग का प्रसार करने के लिए चुना है बहुत वर्ष पहले मैं तुम्हारे गुरु युक्तेश्वर से एक कुम्ब मेले में मिला था और तभी मैंने उनसे कह दिया था कि मैं तुम्हें उनके पास शिक्षा ग्रहन करने के लिए बेज दूँगा साक्षाद बाबाजी के सामने खड़ा होने के कारण भाक्ती भाव में विभोर होकर मैं आवाक हो गया और उन्होंने ही मुझे श्री उक्देश्वर जी के पास पहुंचाया था यह स्वयम उनके श्री मुक्ष से सुनकर तो मेरा हिदय क्रितग्यता एवं प्रेमादर की बार में पूरी तरह ढूप किया मृत्यून जय परम गुरु के चर्णों में मैंने साश्टांग प्रणाम किया उन्होंने अत्यंत प्रेम के साथ मुझे उठाया मेरे जीवन के बारे में अनेक बातें बताने के बाद उन्होंने मुझे कुछ व्यक्तिकत उपदेश दिये और कई गोपनिय भविश्यमानिया की अंत में उन्होंने गंभीरता के साथ कहा इश्वर साक्षातकार की वैज्ञानिक प्रणाली, क्रिया योक का अंततै सब देशों में प्रसार हो जाएगा और मनुष्य को अनंत परम पिता का व्यक्तिकत इंद्रिया तीत अनुभव कराने के द्वारा यह राष्णों के बीच सौमनस्य सौहार्द्र स्थापित कराने में सहायक होगा अपनी अनंत शक्ति सयुक्त द्रिश्टी मुझ पर डाल कर अपने ब्रह्म चैतरने की एक जहांकी मुझे दिखाते हुए परम गुरु ने मुझ में नई शक्ति का संचार कर दिया दिवी सूर्य सहस्रस्य भवेद्योक पदुत्थिता यदी भाह सद्रिशी सा स्याद भासस्तस्य महात्मना यानी यदी आगाश में कभी सहस्र सूर्य एक सात उदित हो सके तो उससे उत्पन्य प्रकाश भी इस महान विश्वे रूप के प्रकाश के सद्रिश कदा चिती हो थोड़ी देर में बाबाजी यह कहते हुए दर्वाजे की ओर बढ़े मेरे पीछे आने का प्रयात्न मत करना तुम्हारे लिए बस संभब भी नहीं होगा बाबाजी दया कीजिए चले मत जाईए मुझे अपने साथ लेते जाईए मैं बार बार पुकार रहा था के पीछे जाने का प्रयात्न किया मुझे ग्यात हुआ कि मेरे पैर्स समीन से पक के चिपक गए है दर्वाजे पर पहुँच कर बाबाजी ने मुझे पर एक प्रेम भरी द्रिष्टी डाली मेरी आखे तीवर लालसा से उन पर ही जमी हुई थी उन्होंने आशिरवाद देने की मुद्रा में हाथ उठाया और चले गए कुछ मिनिट मों बाद मेरे पैर समीन से चूटे मैं वहीं बैठ कर गहरे ध्यान में लीन हो गया न केवल मेरी प्रार्थना का उत्तर देने के लिए ही बलकि बाबाजी का दर्शन करा देने के लिए भी मैं इश्वर को बारंबार धन्यवाद देने लगा मुझे ऐसा लग रहा था मानो चिर्युवा आयू विहीन प्राचीन परमगुरु के स्पर्ष से मेरा शरीर पावन हो गया था उनके दर्शन की तीवर लालसा मुझे लंबे समय से थी अभी तक बाबाजी के साथ इस भेट की बाद मैंने किसी को नहीं बताई है इस घटना को अपने मानवी अनुभवों में सबसे पवित्र अनुभव मान कर मैंने इसे अपने हृदय में छिपा लिया था परंद मुझे लगा कि इस आत्म कथा के पाठकों को विश्व में रुची लेने वाले एकांत वासी बाबाजी की बास्तविक्ता पर अधिक विश्वास होगा यदि मैं ऐसी घटना का वर्णन कर दूँ जिसमें मैंने उन्हें स्वयाम अपनी आखों से देखा है इस पुस्तक के लिए मैंने आधुनिक भारत के योगी अबतार परम गुरु का एक चित्र भी एक चित्रकार की साहिता से बनवाया है अमेरिका के लिए प्रस्थान करने के एक दिन पहले मैं श्री युक्तेश्वर जी की पावन उपस्थिती में बैठा था उन्होंने अपने ज्यान युक्त शांत स्वर में मुझसे कहा भूल जाओ कि तुम्हारा जन्म हिंदू समाज में हुआ था परंद तो अमेरिकी लोगों के भी सारे ही तौर तरीके मत अपना लेना दोनों समाजों के केवल उत्तम गुणों को ही ग्रहन करना तुम ईश्वर की संतान हो अपने इस सच्चे स्वरूप को सदा याद रखना फृत्ति पर चारों और विभिन जाती वंशों में बिखरे हुए अपने बंधुओं के सर्वश्रेष्ट गुणों को खोजो और उन्हें आत्म साथ करो फिर उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया इश्वर की खोज करने के लिए जो भी श्रद्धा के साथ तुम्हारे पास आएंगे तुम्हारे द्वारा उनकी साहता हो कर रहेगी जब तुम उनकों दृष्टिपात करोगे तब तुम्हारी आँखों से निहस्रे थोता आध्यात्मिक प्रवा उनके मस्तिशकों में प्रवेश करेगा और उनकी भौतिक प्रवृतियों और आधतों को परिवर्तित करके उन्हें और अधिक ईश्वरा भिमुक कर देगा फिर मुस्कुराते हुए वे बोले सच्चे जिग्यासुओं को अकर्शित करने के मामले में तुम्हारी नियाती बहुत अच्छी है तुम जहां भी जाओगे चाहे वह जंगल ही क्यों ना हो तुम्हें सच्चे मित्र मिलते रहेंगे श्री उक्तेश्वर जी के इन दोनों ही आशिरवादों की पूर्थी भली भांदी हुई है मैं अमेरिका अकेला ही आया जहां मेरा एक भी मित्र नहीं था परंतु यहां हजारों लोग मुझे मिले जो आत्मा की काला तीच शिक्षाओं को ग्रहन करने के लिए तयार बैठे थे विश्व युद्ध के बाद अमेरिका जाने वाले पहले ही यात्री जहाज दस सिटी आफ स्पार्टा पर सवार होकर मैंने अगस्ट उन्निस सो बीस में भारत से प्रस्थान किया पासपोर्ट प्राप्त करने में लाल फीता शाही की अनेका नेक कठिनाईया आई जो लगभग चमतकारी रूप से ही दूर हुई और तब कहीं जाकर मैं जहास पर यात्रा के लिए टिकट पा सका दो महीनों की समुद्र यात्रा के दौरान जहास पर एक सहयात्री को पता चल गया कि मैं बॉस्टन सम्मेलन के लिए भारत का प्रतिनिती बनकर जा रहा था मेरे नाम का विचित्र उचारन करते हुए आगे मुझे अमेरिकी लोकों द्वारा जिन अजीब अजीब तरीकों से अपने नाम का उचारन सुनना था उनमें यह केवल पहला था उसने मुझसे कहा स्वामी योगनन, अगले गुरुवार की रात को हम यात्रियों के लिए एक व्याख्यान देकर कृपिया हमें अनुग्रहीत करें जीवन का युद्ध और उसे कैसे लड़े विशय पर व्याख्यान से हम सब को बड़ा लाभ होगा अफसोस बुधवार के आदे ही मुझे बता चला कि पहले मुझे ही अपने जीवन का युद्ध लड़ना था अंग्रेजी में व्याख्यान देने के लिए अपने विचारों को एक सूत्र में गूंथने का मैंने हर तरह से प्रयास कर लिया परन्तु सब व्यर्थ आखिर मैंने तयारी करने का ये प्रयास ही छोड़ दिया जीन काठी देखते ही भड़क उठने वाले नए गोड़े की तरह मेरे विचार भी अंग्रेजी व्याकरन के साथ कोई सहयोग करने के लिए तयार नहीं थे पर गुरुदेव के पिछले आश्वासनों पर पूर्ण विश्वास रखते हुए मैं गुरुवार को जहास के सेलोन में अपने श्रोदाओं के सामने जाकर खड़ा हो गया मेरे मुझे एक भी शब्द नहीं निकला महा उपस्थित लोगों के सामने मैं अवाक होकर खड़ा रहा मेरी सहन शीलता का यह युद्ध लगभग दस मिनट तक चलदा रहा उसके बाद शोदाओं को मेरी परिस्थिती का आकलन हो गया और वे हसने लगे उस क्षण की परिस्थिती मेरे लिए तो हसने लायक नहीं थी शुब्ध होकर मनी मन मैं गुरुदेव से प्राठना करने लगा तुम बोल सकते हो? बोलो उनकी आवास तच्षण मेरी चेतना में गुँजी उसी के साथ मेरे विचारों ने तुरंथी अंग्रेजी भाषा के साथ मितरता कर ली 45 मिनट तक व्याख्यान चलता रहा और रंथ तक शोतागर्ण तनमय होकर सुनते रहे इस व्याख्यान के कारण अमेरिका में विभिन्न संस्थाओं के समक्ष बाद में व्याख्यान देने के लिए कई निमंतरण मुझे उसी समय मिल गए बाद में प्रयास करने पर भी उस व्याख्यान में मैंने जो कुछ कहा था उसमें से एक भी शब्द मुझे कभी याद नहीं आ सका साफधानी पूर्वत जब मैंने यात्रियों से पूछताश की तो अनेक लोगों से मुझे इतना ही पता चला आपने शुद्ध और सही अंग्रेजी में अत्यांत प्रेरक व्याख्यान दिया यह आनंद दायक उत्तर सुनकर मैंने समय पर साहता करने के लिए बिनम्रता पूर्वक अपने गुरुदेव का धन्यवात किया और इसके साथ ही मुझे नए सिरे से फिर एक बार यह एहां एहसास हो गया कि देशकाल की सीमाओं को ध्रस्त कर वे सदा ही मेरे साथ है शेष समद र्यात्रा के दौरान कभी-कभी बॉस्टन सम्मेलन में अंग्रेजी व्याख्यान की अगनी परीक्षा के विचार मात्र से ही मेरे मन में शूल उटता था मैं व्याकुल होकर प्रार्थना करता करुणा सागर प्रभू आप ही मेरी एक मात्र प्रेणा बनने की क्रिपा कीजिए दस सिटी ओफ स्पार्था सितंबर के उत्रार्थ में बॉस्टन के बंदरगा में खड़ा हो गया 6 अक्टूबर 1920 को मैंने धर्म सम्मेलन में जाकर अमेरिका में अपना पहला व्याख्यान दिया व्याख्यान का अच्छा स्वागत हुआ मैंने राहत की सांस ली अमेरिकन यूनिटारियन असोसियेशन के विशाल व्रिदर सचिव ने इस सम्मेलन पर प्रकाशित एक विवरण में अपना मत इस प्रकार व्यक्त किया राची के ब्रह्मचर्य आश्रम से आये प्रतिनिधी स्वामी योगानंद ने अपनी संस्था की ओर से सम्मेलन का अभिनंदन किया धारा प्रवा अंग्रेजी में उजस्वी वक्तरित्व के साथ उन्होंने धर्म विज्ञान पर दार्शनिक स्वरूप का व्याख्यान दिया जिसे बड़े स्तर पर वित्रण करने के लिए एक पत्रक के रूप में छाप दिया गया है अपने व्याख्यान में उन्होंने कहा कि धर्म सार्वभॉमिक है और एक ही है रीती रिवाज और रूडी प्रथाओं को सार्वभॉमिक नहीं बनाया जा सकता परन्तु धर्म में नहें सामान्य तत्व को सार्वभॉमिक बनाया जा सकता है और सबको उसका अनुसरन करने एवं उसका पालन करने के लिए कहा जा सकता है। विताजी ने जो बड़ी रकम का चेक दिया था, उसके कारण सम्मेलन के समाथ हो जाने के बाद भी अमेरिका में रहना मेरे लिए संभव हो गया। अत्यांत साधारन परिस्थितियों में रहते हुए बॉस्टन में तीन वर्ष सुक पूर्वक बीद गए। मैं समक्ष व्याख्यान दिये। मैं जब सियेटल में था, तो कुछ समय विश्रान्ती में विताने के लिए वहां से रमडिये अलास्का में चला गया। मेरी शिक्षाओं का अनुसरण करने वाले उदार मना लोगों की साहिता से 1925 के अंध तक मैंने कैलिफोर्निया के लोस एंजलिस शहर में माउंट वॉशिंग्टन एस्टेट्स पर अपने अमेरिकी मुख्याले की स्थाबना कर दी। यह वही भवन है जो मैंने अनेक वर्ष पहले कश्मीर में अपने अंतर दर्शन में देखा था। यहां दूर अमेरिका में चल रही अपनी गतिविदियों के फोटो मैंने जल्दी ही श्री उक्तेश्वर्जी को भेज दिये। उन्होंने एक पोस्कार्ट पर बंगला में उत्तर भेजा जिसका अनुवाद मैं यहां दे रहा हूँ। 11 अगस्त 1926 12 मेरे रिदय प्रिय योगानन तुम्हारे विद्याले और चात्रों के फोटो देखकर मेरे जीवन में कितना आनंद आया है इसका वर्णन मैं शब्दों में नहीं कर सकता। विभिन शहरों के तुम्हारे योग विद्यार्थियों को देखकर मैं आनंद से पिखल रहा हूँ। प्रतिग्यापन, रोग निवारक, स्पंदन संप्रेशन तथा दैवी रोग मुक्ती की प्रार्थनाएं आदी तुम्हारी पद्धतियों के बारे में सुनकर मैं तुम्हें रिदय से धन्यवाद दिये भिना नहीं रह सकता। माउंट वाशिंटन स्टेट्स का मुक्हेद्वार, पहाड़ी पर उपर जाता सरपिल रास्ता और पहाड़ी के नीचे फैले हुए सुन्दर द्रिश्य को देखकर यह सभी कुछ आखों से देखने की छमन में बैदा होती है। यहां सब ठीक चल रहा है। इश्वर की क्रि सब्सक्राबों, कॉलेजों, गिर्जाघरों और प्रतेक प्रकार के श्रोता वरिंदों के सामने मैंने व्याख्यान दिये। 1920-1930 के दशक में हजारों अमेरिकी लोगों ने मेरी योग की कक्षाओं में शिक्षा ली। उन सभी को मैंने प्राथनाओं और आत्मा के विचार की एक नई पुस्तक, Whispers from Eternity समर्पित की थी, जिसकी प्रस्तावना प्रसिद्ध गाई का मैडम एमेलिटा गैली कूर्ची ने लिखी थी। कभी-कभी साधरनतिया महिने की पहली तारीक को जब Self-Realization Fellowship के मुख्याले Mount Washington Center को चलाने के लिए किये गए खर्चों के बिलों की भर्मार लग जाती थी, तब भारत की साध्गी भरी शान्ति की याद सताती थी। परंतो दिन प्रति दिन पूर्व और पश्चिम के बीच सद्भावना व्रिधिंगत होती दिखाई देती, उससे मेरी आत्मा को हर्ष होता। सुशिक्षित एवं निकट भविष्य में ही एक महान व्राष्ट के रूप में परणित होने वाले इस देश की जनता की यह अनुरूप होगा, कि वह समस्त मानव जाती के लिए सदा उच्चन्याय एवं लोक हिताशी वृत्ति से परिचालित मानवों के रूप में एक आभ अंतर में उस क्षती की तुल्ला में बहुत अधिक लाप प्राप्थ होगा, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि इश्वर किसी राष्ट के उत्तम गुणों को चिर्स्थाई सुख सौभागे से ना जोड़ें? Walt Whitman Critt, Hymn to America जानी अमेरिका का कीर्तिगान दाव मदर विद इक्वल ब्रूट से अपने भविश्य में तुम, नर नारियों के अपनी अधिक सायानी, अधिक संक्य संतानों में तुम, नैतेक आध्यात्मिक बल से योग्त अपने महापुरुशों में तुम, उत्तर, पूर्व पश्चिम में, अपनी नैतिक संपदा और सभेता में तुम, जिसके बिना बड़े से बड़ा गौरब प्राप्त करने वाली तुम्हारी भौतिक सभेता अर्धीन ही रहेगी, अपनी सर्वार्थ पूरग, सर्म समावेशक अर्चना में तुम, किसी एक बाइबिल या किसी एक तारणहार मात्र में नहीं, बलकि तुम्हारे तारणहार असंक्य होंगे, जो तुम्हें ही अभी सुप्त हैं, जो किसी भी अन्य तारणहार के सम्तुल्य होंगे, उतने ही भव्य दिव्य होंगे, ये, ये सब तुम्हें अवश्य होंगे, ये मैं आज भविश करता हूँ 38. लूथर बर्बैंक गुलाबों के बीच एक संथ उन्नत किस्म के पौधे तैयार करने का रहस्य विज्ञानिक ग्यान के अलावा एक और भी है वह है प्रेम लूथर बर्बैंक ने ग्यान के ये शब्द तब कहे जब मैं कलिफोर्निया में सैंटे रोजा इस्थे उनके बगीचे में उनके साथ तहल रहा था मनुष्य के खाने योग्ये नागफणी की एक क्यारी के पास हम रुप गए उन्होंने आगे कहा जब मैं काटा रहित नागफणी की नस्ल तयार करने का प्रयोग कर रहा था तब मैं प्राया इन पौधों के साथ बातें किया करता था ताकि प्रेम पुन्ट स्पंदन पैदा हो सके मैं उनसे कहता तुम्हें किसी प्रकार का भय रखने की आविशक्ता नहीं है आत्मरक्षा के लिए तुम्हें इन काटों की आविशक्ता नहीं है मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा और धीरे धीरे रेगिस्तान का यह उप्युक्त पौधा इस कंटत वीहीं नस्ल के रूप में उभराया मैं इस चमतकार पर मुग्ध रह गया प्रिय लूथर क्रिप्या माउंट वाशिंग्टन के अपने बगीचे में लगाने के लिए इस नात्फणी के कुछ पत्ते मुझे प्रदान करे निकट ही खड़ा एक बाली कुछ पत्ते काटने के लिए आगे बढ़ा ही था कि लूथर ने उसे रोक दिया स्वामी जी के लिए मैं स्वयम ही पत्ते काट देता हूँ उन्होंने मुझे तीन पत्ते दिये जिने बाद में मैंने अपने बगीचे में लगाया उन्हें पौधे बनकर बढ़ते और फिर विशाल जाड़ी के रूप में परिवर्ते थोते देखकर मैं खूब आनंदित होता था इस महान उद्यान विज्यानी ने मुझे बदाया कि उनकी प्रथम उलेखनिये सफलता थी बड़े आकार का वह आलू जिसे उनके ही नाम पर अब बर्बैंग कालू कहा जाता है अपनी असीम प्रधिभा और अथक परिश्रम से उन्होंने प्रकृती के पौधों को वर्ण संकर के द्वारा अधिक उन्नत कर सैकड़ों नई प्रजातिया संसार को दी है नई बर्बैंग किसम के टमाटर, मका, स्क्वैश, चेरी, प्लम्स, नेक्टरिन, बेरी, पॉपी, लिली, गुलाब मैंने अपना कैमरा साथ लिया जब लूथर मुझे अखरोट के उस प्रसिद्ध पेड़ के पास ले गए जिसे तैयार करके उन्होंने सिद्ध कर दिया कि नसरगे क्रम विकास की गति को बहुत अधिक भी पढ़ाया जा सकता है उन्होंने कहा केवल सोला वर्षों में यह पेड़ भरपूर फल देने लग गया किसी प्रकार की साहिता के बिना नसरगे क्रम के अनुसार फल देने में इसे इससे दुगना समय लगता इतने में बर्बैंग की छोटी सी दत्तक पुत्री अपने कुत्ते के साथ उचलती कुत्ती बगीचे में आई उसकी और हाथ दिखाते हुए प्रेम से लूथर ने कहा यह मेरा मानव पौधा है सारी मानव जाती को अब मैं एक विशाल व्रिक्ष के रूप में ही देखता हूँ जिसे अपने उच्चतम विकास के लिए केवल प्रेम, खुली हवा और खुली जगें का प्रकृतिक बर्दान तथा बुद्धी का उप्योग कर चुन-चुन कर संकृत किये जाने की आविशक्ता है मैंने स्वयाम अपने जीवन काल में ही पौधों के विकास की ऐसी आश्चरे जनक प्रगति देखी है कि मुझे यह द्रिन आशा हो गई है कि यदि बच्चों को साद्गी और विवेक के साथ जीना सिखाया जाए तो यह संसार शीग्री ही स्वस्त और सुखी बन जाएगा हमें प्रकृति और प्रकृति के स्रिष्टा इश्वर की ओर लोटना ही होगा लूथर, राजी के मेरे विद्याले में खुले आकाश के नीचे चलते कक्षावर्गों को और आनंदेवम साद्गी से भरे वातावरन को देखकर आप अत्यांत आनंदित होंगे मेरे शब्दों ने उनके रिदय के सबसे नाजुकतार को छेर दिया बच्चों की शिक्षा उनका सबसे प्रियविशय था उन्होंने मुझ पर प्रश्णों की जड़ी लगा दी उनकी गहरी शान्त आखों में उत्सुकता चमक रही थी अंत में उन्होंने कहा आपके विद्याले जैसे विद्यालियों से ही भावी युके लिए कोई आशा की जा सकती है प्रकृती से दूर और स्वतंत्र व्यक्तित्यों के विकास का बच्पन में ही गला खोट देने वाली कि हमारी वर्दमान शिक्षा पद्धितियों के विरुद मेरे हिदय में विद्रो है शिक्षा विश्यक आपके व्याभारिक आदर्शों के साथ मैं पूर्ण अंत्यकरण से सहमत हूँ जब मैं उस विनम्र संथ से विदा लेने लगा तो उन्होंने एक छोटी सी पुस्तक पर अपने हस्ताक्षर कर दिये और वाँ पुस्तक मुझे भेंट कर दी The Training of the Human Plant पर यह मेरी पुस्तक है नय प्रकार के प्रशिक्षन के निर्भय प्रयोगों की आविशक्ता है कभी-कभी दुस्साहसी प्रयोगों से ही हलो और फूलों के सरवोत्तम गोण प्रकट करने में मुझे सफलता मिली है इसी प्रकार बच्चों की शिक्षा के भी अधिक प्रयोग होने चाहिए और वे प्रयोग अधिक अधिक साहसी होने चाहिए, उन्होंने कहा मैंने उनकी छोटी सी पुस्तक को उसी रात अत्यांत उच्सुकता के साथ पढ़ा उनकी दृष्टी मानव जाती के उज्वल भविश की कल्पना कर रही थी उन्होंने लिखा था, इस पृत्वी पर सजीव बस्तूओं में सबसे सिद्धी और बदलने में सबसे कठिन बस्तू वह पौधा है जिसकी प्रवृत्या स्थेर हो गई हो याद रखिये कि इस पौधे ने अपने स्वतंत्र व्यक्तित्यों की युग युगांतर से रक्षा की है यह पौधा बहुत चीज है जिसकी उत्पत्ती की खोच करते-करते यदि हम समय में अनातिकाल तक बीछे चले जाएं तो पता चलेगा कि इसकी उत्पत्ती शायद चक्टानों से हुई थी और कल्पना तीत रूप से इतने दीर्गकाल में शायद इसमें कोई बड़ा परिवर्दन नहीं हुआ क्या आप ऐसा समझते हैं कि इतने युग-युगांतरों में बिशिष्ट गुर्धर्मों की या व्रिवृत्तियों की बार-बार पुनुरा व्रित्ती होने के बाद भी पौधे में अपनी द्रिन इच्छा शक्ती नहीं आ जाती यदि आप उसे इच्छा शक्ती कहना चाहे और या इच्छा शक्ती भी इतनी द्रिण कि जिसकी तुलना नहीं हो सकती बलकि तार के पेड़ की कुछ जातियों जैसे कई प्रकार के व्रिक्ष ऐसे हैं जिन में कोई मानवी शक्ती आज तक कोई परिवर्दन नहीं ला सकी पेड़ पौधों की इच्छा शक्ती के सामने मनुष्य की इच्छा शक्ती कुछ भी नहीं है फिर भी देखो इस पौधे की आजीवन जिद किवल उसके साथ एक नए जीवन को जोड़ देने से कैसे तूट जाती है केवल उसपर कलम बान देने से उसमें संकर करने से उसके जीवन में कैसा पूण और शक्तिशाली परिवर्दन आता है और जब उसकी जिद डूट कर उसमें यह परिवर्दन आ जाता है तब वहां से आगे उसकी हर पीडी में धैरे के साथ देख रेक और अच्छे पौदों को चुनते जाकर उसमें आए परिवर्दन को स्थिर और द्रण कर दो और इस प्रकार यह नई प्रजाती अपना मार्ग प्रमण शुरू करती है और फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखती अपने पुराने स्वरूप पर नहीं जाती उसकी द्रण इच्छा शक्ति आखिर तूट जाती है और वह परिवर्दित हो जाता है जब यही बात मानव शिशु की संबेदन शील और लचीली प्रक्रती पर लागू करनी हो तब तो समस्या कहीं अधिक आसान हो जाती है नेरा मन इस महान अमेरिकी की तरफ खेंच गया और मैं बार बार उनके पास जाने लगा एक दिन प्रात्यकाल जब मैं महां पहुँचा तो उसी समय पोस्मेन भी महां पहुँचा और उसने करीब हजार पत्र महां डाल दिये विश्व के सभी भागों से अनेक अनेक उद्यान विशेशग उन्हें पत्र लिखते थे स्वामी जी आपके यहां होने से मुझे बाहर बगीचे में जाने का वह बहाना मिल गया जिसकी मुझे तलाश दी लूथर ने विनों से कहा उन्होंने एक बड़ा दरास खोला जिसमें यात्रा समंदी सैकणों पत्रक थे देखिये उन्होंने कहा यह है मेरा यात्रा करने का तरीका अपने पेड़ पौधे और पत्र व्यवहार से यहां बंधा मैं विदेश यात्रा की अपनी इच्छा इन चित्रों को बीच बीच में देख कर ही पूरी कर लिया करता हूँ मेरी कार उनके फाटक के सामने ही खड़ी थी लूथर और मैं कार में बैटकर उस छोटे से नगर की सैर पर निकले जहांके बाग बगीचे लूथर की अपनी विक्सित की हुई गुलाब की प्रजातियों सैंटा रोजा, पीच बलो, बर्बैंग गुलाब से खिले हुए थे इस महान वैज्ञानिक ने पहले ही एक बार जब मैं उनके यहां गया हुआ था मुझसे क्रिया दीक्षा ले ली थी स्वामी जी, मैं पूर्ण भक्ति और निष्ठा के साथ प्रिया का नियमित अभ्यास करता हूँ, उन्होंने कहा योग के विभिन पहलूँँ पर मुझसे अनेक अच्छे अच्छे प्रशन पूछने के बाद लूथर ने धीरे धीरे कहा पूर्व के पास सच्मुझ ग्यान के विशाल भंडार है, जिसे पश्चिम ने अभी अभी जानना शुरू किया है प्रकृति ने यतन पूर्वक सम्हाल कर रखे हुए अपने अनेक रहस्य बर्बैंक के सामने प्रकट कर दिये प्रकृति के साथ गनिष्ट एक रूपता ने बर्बैंक में असीम आध्यात्मिक श्रद्धा उत्पन्द कर दी एक दिन कुछ संकोच के साथ ही उन्होंने मुझसे कहा कभी कभी मुझे अनुभव होता है कि मैं अनंत शक्ति के बिलकुल निकट हूँ अपने अनुभवों की इस मृतियों से उनका कोमल सुन्दर मुखमंडल तीप्थो उठा तग मैं अपने आस पास के बीमार लोगों को और पौधों को भी स्वस्थ कर सकने में समर्थ होता हूँ फिर उन्होंने मुझे अपनी मा के बारे में बताया जो धार्मिक प्रवृत्ति की निष्ठावान इसाई महिला थी लूधर ने कहा मा की मृत्यू के बाद अनेग बारवे मेरी अंतर द्रिष्टी के सामने प्रकट हुई है और मेरे साथ उन्होंने बातचीत भी की है के लिए एक पत्रिका शुरू कर रहा हूँ पत्रिका के लिए कोई अच्छा नाम चुन्ने में मेरी मदद कीजिए हमने कुछ नामों की थोड़ी देर जर्चा की परन्त में इस्ट वेस्ट नाम पर दोनों सैमत हो गए जब हमने उनके अध्यन कक्ष में प्रवेश किया तो उन्होंने विज्ञान और सभिता पर लिखा अपना एक लेक मुझे दिया मैंने कृतग्यता पूर्वक कहा यह इस्ट वेस्ट के प्रथा मंक में छपकर आएगा जैसे जैसे हमारी मित्रता गहरी होती गई मैं बर्बैंक को अपना अमेरिकन संथ कहने लगा इसा के शब्दों को उद्रित कर मैं कहता इस मनुष्य को देखो इसमें कोई छलकपट नहीं है उनका हृदय अथा गहरा था विनमरता, धैर्य और त्याक का उस हृदय को दीर्ग अभ्यास था गुलाबों के बीच में इस्थित उनका घर अत्यांत सादा था विलासिता की निरर्थकता एवं अपरिक्रह के आनंद का उने ग्यान था एक वैग्यानिक के रूप में हुई अपनी ख्याती को वे जिस विनशीलता के साथ बहन करते थे उससे देखकर मुझे बारंबार उन व्रिक्षों की याद आती थी जो पके फलों के भार से जुब जाते हैं केवल फलहीन व्रिक्षी व्रिथा अभिमान के साथ सिर्टाने खड़े रहते हैं 1926 में जब मेरे इस प्रियमित्र का निधन हुआ तब मैं न्यूयोक में था अश्रुपात करते हुए मैं सोच रहा था उन्हें केवल एक बार देखने के लिए मैं यहां से सेंटा रोजा तक खुशी-खुशी पैदल चला जाओंगा स्वयम को अपने कमरे में बंद कर 24 घंटे मैं एकांत में रहा ना अपने सचिवों से मिला और ना मुझसे मिलने के लिए आने वालों से दूसरे दिन मैंने लूथर के एक बड़े फोटो के सामने उनके लिए वैदिक वीदी से तरपन किया शरीर तत्वों के उनके अनंद स्रोत में विले के प्रतीक स्वरूप फूल, जल, एवं अगनी का तरपन किया गया तब मेरे अमेरीकी शिष हिंदू सूतक वस्त्र धारण किये वैदिक मंद्रों का उचारण कर रहे थे यूं तो बर्बैंग का पार्थिव शरीर सैंटा रोजा में उनके ही द्वारा अनेक बर्ष पूर्व लगाए कए एक लेबनानी देवदार व्रिक्ष के नीचे चिर्व श्रांती ले रहा है पर जहां तक मेरा संबंध है उनकी आत्मा रास्ते के किनारे उगने वाले प्रत्य एक फूल में प्रतिष्ठित हो गई है कुछ समय के लिए प्रकृति की विराट आत्मा में समा गए लूथर क्या सुर्योदे के साथ आते नहीं है और क्या हवाओं में उनका स्वर नहीं कूंच रहा है उनका नाम अब साधारन बोल चाल का एक शब्द बन गया है वेब्स्टर्स न्यू इंटरनाशनल डिक्ष्णरी में बर्बैंक शब्द को सकर्मत प्रियापत कहते हुए उसका अर्थ दिया गया है बर्ण संकर करना या पौदे पर कलम बांधना अर्थात अच्छे तत्वों को लेकर और बुरे तत्वों को त्याक कर या अच्छे तत्वों के संयोक से किसी भी प्रक्रिया में या संस्था में सुधार करना यह परिभाशा पढ़कर मैं बोल पड़ा, प्रिया बर्बैंक, आपका नामी अब अच्छाई का पर्यायवाची बन गया है लूथर बर्बैंक द्वारा लिखा गया एक पक्र मैंने स्वामी योगानंद की योगदा प्रणाली की परीक्षा करके देखा है और मेरा यह मत है कि मनुश्य की शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक प्रकृतियों के समन्वित विकास और प्रशिक्षन के लिए यह एक आधर्ष पद्धि है स्वामी जी का उद्देश्य, विश्व भर में आधर्ष जीवन प्रणाली की शिक्षा देने वाले विद्ध्यालियों की स्थाबना करना है जिनमें शिक्षा केवल बौधिक विकास तक ही सीमित नहीं रहेगी बलकि उसमें शरीर, इच्छा शक्ती और अनुभूतियों के प्रशिक्षन का भी समावेश रहेगा एकाग्रता और ध्यान की सीधी सरल तथा वैज्ञानिक पद्धती युक्त योग्दा प्रणाली के माध्यम से शारीरिक, मानसिक और अध्यात्मेक उतकर्ष द्वारा जीवन की लगभग सभी जटिल समस्याओं का समाधान किया जा सकता है और संसार में शान्ती एवं सद्भावना इस्थापित हो सकती है स्वामी जी का मत है कि गूरता और अव्याभारिक्ता से मुक्त सहच साधारन व्याभारिक ज्यान के विकास द्वारा ही सही शिक्षा दी जा सकती है यदि ऐसा नहोता तो मैं इस प्रणाली का कभी समर्थन नहीं करता आदर्श जीवन यापन की शिक्षा देने के लिए अंतरराश्ट्रिय विद्यालियों की स्थापना करने के स्वामी जी के विचार से सहमत होते हुए मुझे अत्यांत हर्श हो रहा है जिसकी अधी स्थापना हो जाए तो मेरी जानकारी के अन्य किसी भी साधन की अपेक्षा अधिक आसानी से और अधिक शिक्रता से इस प्रित्वी पर स्वर्ग राज्य आ सकेगा 49 मा अध्याय इसाक शत्चिन्न धारणी कैथलिक संत टेरुसा नॉयमुन भारत लौटाव 15 वर्षों तक मैंने धीरज के साथ कुमारी प्रतिक्षा की है शीग्र ही मैं शरीर द्याक कर अनंत धाम चला जाऊंगा योगानन चले आओ एक दिन जब मैं माउंट वशिंग्टन स्थेथ अपने आश्रम में ध्यान कर रहा था तब अचानक आश्चरे जनक रूप से श्री उक्तेश्वर जी की आवास मुझे अपने अंतर में सुनाई दी दस हजार मील की दूरी को पलग जपकते ही पार कर उनके संदेश ने पिजली की भाती मेरे अंतर में प्रवेश कर लिया 15 वर्ष हाँ, मुझे एहसास हुआ, ये सन 1935 है मैंने अमेरिका में अपने गुरुदेव की शिक्षाओं का प्रसार करते हुए 15 वर्ष बिदा दिये हैं अब वे मुझे वापस बुला रहे हैं थोड़ी देर बाद मैंने अपना यह अनुभव अपने एक प्रिया मित्र जेम्स जे लिन को बदाया प्रति दिन प्रिया योग के अभ्यास से उनकी आध्यात्मिक उन्नती इतनी हो गई थी कि मैं प्राया उन्हें संत लिन कहता हूँ उनमें तथा दूसरे अनेग पाश्चात्यों में बाबाजी की उस भविश्यवानी की पूर्ती देखकर मैं अत्यंद आनंदित होता हूँ कि प्राजीन योगमार्ग के माध्यम से पाश्चात्य जगत में भी ईश्वर साक्षातकारी संथ पैदा होंगे श्री लिन ने उदारता पूर्वक मेरी यात्रा के व्यायका सारा भार उठाने का प्रस्ताव रखा इस प्रकार पैसे की समस्या हाल होते ही मैंने जहाँ से योरोप होते हुए भारत जाने की तयारी की मार्च 1935 में मैंने Self-Realization Fellowship को चिरस्थाई बनाने के लिए उसे कैलिफोर्निया राजी के कानून के अंतरगर एक धर्म निर्पेक्ष अल लाभार्जक संस्था के रूप में पंजिकरित करा लिया मेरे पास अपना जो कुछ था वह सब अपनी पुस्तकों के सर्वाधिकारों सहे मैंने Self-Realization Fellowship को दान कर दिया दूसरी आधिकांश धार्मिक एवं शैक्षनिक संस्थाओं की तरह ही Self-Realization Fellowship भी अपने सदस्यों एवं अन्य लोगों के दान पर चलती है मैंने अपने शिश्यों से कहा मैं भापस आऊंगा अमेरिका को मैं कभी नहीं भूलूंगा लोस अंजलिस में मेरे मित्रों द्वारा मुझे दिये गए विदाई भोज के दौरान मैं लंबे समय तक उनके चेहरे नीहारता रहा मेरे मन में कृतग्यता से ओध प्रोथ विजार आया हे प्रभू जो आपको ही एक मात्र दाता मान कर स्परन करता है उसके लिए मान्वों के बीच कभी मित्रता की मधूरता का अभाव नहीं हो सकता नियोयोक से मैं 9 जून 1935 को योरोपा नाम के जहास पर सवार होकर चल पड़ा मेरे साथ दो शिश्य थे एक मेरे निजी सचेव श्री सी रिचर्ड राइट और दूसरी सिंसिनाटी की एक व्रिद्ध सी महिला मिस एटी बलेच विगत सप्ताहों की अतिव्यस्तता और भागदौल के बाद समुद्र यात्रा के शांती पूर्ण दिन पड़े सुहाबने लग रहे थे पर यह शांती अल्पकालिक ही रही आधुनिक जहाजों की तेज गति के कुछ खेद जनक पहलू भी है अन्य उत्सुक पर्यटकों की भादी ही हम लोग भी विशाल और प्राजीन महानगरी लंदन में घूमे लंदन पहुँचने के दूसरे दिन मुझे कैक्स्टन हॉल में एक विशाल सभा को संबोधित करने का निमंत्रण मिला इस सभ़ में व्याख्यान शुरू करने से पहले सर फ्रैंसिस यंग हस्बिन ने लंदन के श्रोताओं को मेरा परिज़े दिया हमने सर हैरी लॉडर के अतिथी बनकर उनके स्कॉटलेंड की एस्टेट में आनंद पूरवक एक दिन बिताया कुछ दिन बाद हम लोग इंग्लिश चैनल को पार कर यॉरोप महादवी पहुँझे क्योंकि मैं बवेरिया की एक विशेश दीर थियात्रा करना चाहता था मैंने विजार किया कि कोनर सुरूत की महान कैथोलिक संथ टेरेसा नॉयमन से मिलने का यही एक मातर अफसर मुझे मिल सकता है कई वर्ष पहले मैंने टेरेसा नॉयमन के बारे में एक आश्यर्यकारक लेक पढ़ा था उस लेक में उनके बारे में जो जानकारी दी गई थी वह इस प्रकार थी पहली, टेरेसा नॉयमन का जन 1898 में गुट फ्राइडे के दिन हुआ था जब वे 20 वर्ष की थी, तब एक दुरघटना में वे अंधी हो गई और साथ ही उन्हें पक्षाघाद भी हो गया दूसरी, दा लिटल फ्लावर के नाम से सुविख्याद लीसो की संथ टेरेसा की कृपा से 1923 में उनकी द्रिष्टी चमतकारिक धन से वापस आ गई बाद में टेरेसा नॉयमन का पक्षाघाद भी ठीक हो गया दीसरी, 1923 से ईश्वर के प्रसाद रूप में चर्च से दिये जाने वाले छोटे से वेफर के अत्रिक्त टेरेसा नॉयमन ने अन्न जल का पूर्ण परित्याग कर दिया है चौथी, 1926 में टेरेसा नॉयमन के माथे पर छाती तथा हात पैरों पर ईसा मसी के पवित्र घाव प्रकट हो गए सूली पर चढ़ाय जाने से पूर्फ और सूली पर चढ़ाय जाने के दोरान इसा मसी को जो जो यातनाए दी गए उन सब यातनाओं को वे प्रती शुक्रवार अपने शरीर में अनुभव करती है पांच्वी टेरेसा नॉयमन को केवल अपने गाउं की सरल जर्मन भाशा ही आती है पर उन्तो शुक्रवार के इन अनुभवों के दोरान भावावेश में वे कुछ ऐसे वाक्यों का उचारन करती है जिनने विद्वानों ने प्राचीन फिलिस्तीनी भाशा के रूप में पहचाना है अपने इस दिव्य दर्शन के दोरान उचित अफसारों पर वे हेब्रू या युनानी भाशा भी बोलती है चर्च के अधिकारियों की अनुमती से कई बार टेरसा नॉयमन को वेज्ञानिक मिरीक्षन में भी रखा गया प्रोटेस्टेंट जर्मन समाचार पत्र के संपादक टॉक्टर फ्रिट्स गरलेक इस कैथुलिक पाखंडी का भंड़ा फोर करने के लिए कोनर सुरूत गये थे पर मन में श्रद्धा लिये लौड आये और उन्होंने पूर्ण श्रद्धा भाव के साथ उनका जीवन चरित्र लिख डाला हमेशा की तरहें मैं किसी संथ से मिलने के लिए लालाईत रहता था चाहे मैं पूर्व में रहूं या पश्चिम में जब हम लोग 16 जुलाई को कोनर स्तुरूत पहुंचे तो मैं आनंद से पुलकित हो उठा बवेरिया ही किसानों को हमारी फोर्ट कार इसे हम लोग अमेरिका से अपने साथ लाए थे और उसमें बैठे अलग-अलग प्रकार के लोगों एक युवा अमेरिकन पुरोष, एक प्रॉण महिला और कोट के कॉलर के नीचे अपने लंबे केशों को दबाए एक श्यामबर्णी भारतिये को देखकर काफी कुदूहल हो रहा था तेर ऐसा नॉयमें का घर साफ सुतरा था घर के पास ही इस्थित पुराने कुएं के पास सुन्दर-सुन्दर फूल खिले हुए थे परन्तु अफसोस, घर बंध और सुनसान था पडोसियों और उस समय पास से गुजर रहे पोस्टमेन को भी कोई जानकारी नहीं थी इतने में वर्षा भी होने लगी मेरे साथियों ने लौट चलने की राय दी नहीं, मैंने द्रणता के साथ कहा जब तक टेरेसा नॉयमन के पास पहुँचने का कोई न कोई सूत्र मेरे हाथ नहीं लगता मैं यहां से हिलने वाला नहीं दो घंटे बाद भी हम उस खोर वर्षा के बीच अपनी कार में ही बैठे रहे मैंने शिकायत भरा नेश्वास छोड़ते हुए कहा भगवन, यदि उन्हें यहां नहीं होना था तो आप मुझे यहां तक लाए ही क्यों इतने में एक अंग्रेजी भाशी व्यक्ति हमारे पास आकर खाड़ा हो गया उसने नम्रता पूर्वक अपनी साहिता प्रदान की उसने कहा मैं निश्चित तो नहीं जानता कि तेरसा नॉयमंट कहा है परन्तुवे प्राया ही यहां से 80 मील दूर आक स्टार्ट बिश्वविद्याले में महा के विदेशी भाशाओं के प्रोफिसर फ्रांस वुट्स से मिलने जाती है दूसरे दिन सुबह हमलोकार से छोटे से शांत नगा आक स्टार्ट में जा पहुंचे डॉक्टर बुट्स ने प्रेम पूर्वक अपने घर में हमारा स्वागत किया हाँ, टेरसा नॉयमंट यहीं है उन्होंने टेरसा नॉयमंट के पास संदेश बेजा कि कोई उनसे मिलने आये है संदेश ले जाने वाला शीग्र ही उनके उत्तर के साथ वापस आया मैं सीडियां चड़कर ऊपर के बैठा खाने में गया टेरसा नॉयमंट तुरंथ ही महां आ गई उनसे शान्ति और आनंद निस्रित हो रहा था उन्होंने काला गाउन और सफेद मस्त का वरण धारण कर रखा था उनकी आयो इस समय 37 स्वश की थी परंतु वे उससे काफी कम उम्र की दिख रही थी उनके चहरे पर एक शिशु सुलब मोहकता और उत्फुलता छलक रही थी स्वास्त सुगठित शरीर, गुलाबी गाल और आनंदी स्वभाव और यह वो संथ है जो सदा निराहार रहती है टेरसा नॉयमन ने अत्यंत सौमयता के साथ मुझसे हाथ मिलाया एक दूसरे को ईश्वर प्रेमी के रूप में पहचानते हुए हम दोनों के मुखों पर मौन मिलन की मृदु मुसकान खेल रही थी डॉक्टर वोट्स ने क्रिपा पूर्वा दुभाशिये का कान किया जब हम लोग बैठ गए तो मेरे ध्यान में आया कि टेरसा नॉयमन कुदूहल के साथ अपनी भोली भाली नजर से मुझे देख रही थी स्पश्ट था कि बवेरिया में हिंदू कभी कभी ही दिखाई देते थे क्या आप कभी कुछ नहीं खाती मैं स्वयम उनके मुख से सुनना चाहता था नहीं, प्रति दिन सुबै छे बजे केवल एक होस्ट के अलावा मैं कुछ नहीं खाती यह होस्ट कितना बड़ा होता है वह कागस के समान पतला और छोटे सिक्के के आकार का होता है फिर उरो ने कहा मैं उसे केवल ईश्वर के प्रसाद के रूप में लेती हूँ यदि वह ईश्वर को अरपन किया हुआ नहो तो मैं उसे निगल नहीं पाती आपके वल उसी पर बारा वर्षों तक तो जीवित नहीं रह सकती मैं इश्वर के प्रकाश से जीवित रहती हूँ कितना सरल उनका उत्तर था बिल्कुल आइंस्टाइन की तरह मैं समझता हूँ आपको यह ज्यान है कि आपके शरीर में प्राणशक्ती आगाश, सूर्य और हवा से आती है तो रंग तुनके चेहरे पर मुस्कुराहट खेल उठी बड़ी खुशी हुई या देखकर कि आप जानते हैं मैं कैसे जीवित रहती हूँ आपका पवित्र जीवन ईसा मसी द्वारा कहे गए उस सत्य वचन की अभिव्यक्ति है कि मनुष्य केवल अन्न से ही जीवित नहीं रहेगा बल्कि ईश्वर के मुख से निकलने वाले प्रत्येक शब्द से जीवित रहेगा मेरे इस पश्टी करण से वे पुनै खुश हो गई सच मुझ ऐसा ही है आज इस प्रत्वी पर मेरे जीवित रहने का एक करण यह सिद्ध करना भी है कि मनुष्य केवल अन्न से नहीं बल्कि ईश्वर के प्रकाश से जीवित रहता है क्या आप दूसरों को भी अन्न के बिना जीवित रहना सिखा सकती है ऐसा प्रतीत हुआ कि इस प्रश्ण से उन्हें कुछ आगात सा लगा मैं ऐसा नहीं कर सकती इश्वर की ऐसी इच्छा नहीं है जब मेरी दृष्टी टेरेसा नॉयमन के मजबूत सुन्दर हाथों पर पड़ी तो उन्होंने प्रत्येक हाथ के पिछले हिस्से में बना हाली में भरा एक-एक बरगाकार खाव दिखाया इन मैं से प्रत्येक घाओ हाथ के आरपार था श्य दृष्य देखकर मुझे लोहे की चौकोर लंबी-लंबी कीलों का इसमरण हो आया जिनका सेरा अरध-चन्दराकार होता है इन कीलों का परवात्य देशों में अभी भी उप्योग होता है पर पश्चे में कहीं मैंने ऐसी कीले नहीं देखी तदपश्चात, तेरेसा नॉयमन ने हर सप्ता होने वाले अपने उन अनुभवों के बारे में कुछ बताया एक असहाई दर्शक की भाती, मैं ईसा मसी की सारी विदनाओं को देखती रहती हूँ प्रतेक सप्ता गुरुवार की मध्यरात्री से लेकर, शुक्रुवार के दोपहर एक बज़े तक के लिए उनके घाओं के मुख खुल जाते हैं और उनसे रक्त बहता रहता है इस प्रक्रिया में उनके 121 पॉन के बज़न से 10 पॉन बज़न कम हो जाता है अपने इस सानु भूती पूर्ण प्रेम में अध्यंत तीव्र यातना सहते हुए भी तेरेसा नॉयमन अपने प्रभु के इन साप्ताहिक दर्शनों की आतुरता से प्रतिक्षा करती रहती है उसी एक शान मेरी समझ में आ गया कि न्यू टेस्टामेंट में वर्णेत इसा मसी के जीवन और क्रोस पर उनकी मृत्यू की आतिहासिक सत्यता के बारे में सभी इसाईयों में विश्वास की पुनह प्रतिष्ठा करा देने और गालिली के उस महान संत यानि ईसा मसी तता उनके भक्तों के बीच अमर संबंद का रोमान चक प्रदर्शन करने के लिए ही ईश्वार ने टेरेसा नॉयमन के बिलक्षन जीवन का स्रिजन किया है फिर प्रोफेसर वुट्स ने संत तेरेसा नॉयमन के विशय में अपने कुछ अनुभव बताए उन्होंने कहा तेरेसा सहित हम कुछ लोग प्राय कई दिनों तक जर्मनी में द्रिश्याव लोकन के लिए यात्रा करते रहते हैं और मज़ा देखिए तेरेसा नॉयमन कुछ भी नहीं खाती हम सब दिन में तीन बार भरपूर भोजन करते हैं वे सदा गुलाब के फूल की तरहें तरो ताजा रहती हैं ठकान उन्हें चूती भी नहीं हम बाकी लोगों को जब भूख लगती है तो हम रास्ते किनारे होटलों को ढूंडने लगते हैं और टेरसा नॉयमन दिल खोल कर हंस्ती रहती हैं और इसके साथ प्रोफेसर ने उनकी शारेरे कवस्था के बारे में एक दिल्चस्प बात बताई टेरसा नॉयमन कुछ भी नहीं खाती इसलिए उनका पेट सुकुड गया है मल मूत्र उनके शरीर में तयार ही नहीं होता परंतु उनकी पसीने की ग्रंथियां काम करती है इसलिए उनकी तवचा हमेशा नरम और द्रिन रहती है विदा लेते समय मैंने टेरसा नॉयमन से उनके उस अनुभव के समय उपस्तित रहने की इच्छ अब्यक्त की उन्होंने शालीन ता पुर्वक कहा हाँ हाँ अगले शुकरवार को कृप्याप को नर सुरूत आईए बिशप आपको अनुमती दे देंगे मुझे बहुत खुशी है कि आप मुझसे मिलने या आइक स्टार्ट तक आए टेरसा नॉयमन ने हाथ मिला कर कई बार हिलाया और हम लोगों को बाहर छोडने गेट तक आई श्री राइट ने कार का रेडियो चालू कर दिया टेरसा नॉयमन उत्सा के साथ हंसते हुए उसे चारों और से देखने लगी महा बच्चों की इतनी भीड जमा हो गई कि टेरसा नॉयमन फिर घर के अंदर चली गई हमने उन्हें एक खिड़की में खड़े देखा महा से वे हमारी और देखकर बच्चों की तरह हाथ हिला रही थी दूसरे दिन टेरसा नॉयमन के दो भाईयों से भेंट हुई दोनों ही अत्यांत भद्र और मिलनसार हैं उनके साथ बाचीत से पता चला कि टेरसा नॉयमन रात में केवल एक दो घंटे ही सोती है शरीर में इतने सारे घाव होने के बावजूद वे सतत सक्रिय और उत्सा से भरबूर रहती हैं उन्हें बक्षियों से अत्यधिक प्रेम है एक जलाशे की मचलियों की भी वे देखभाल करती है और प्रायर अपने बगीचे में काम करती रहती है उनका पत्र व्यवार भी काफी बड़े पैमाने पर चलता रहता है कैथलिक लोग उन्हें प्रार्थना और रोग निवारन की खातिर आशिरवादों के लिए लिए लिखते रहते हैं अनेक साधक उनके आशिरवाद से कमभीर बीमारियों से ठीक हो गए है उनके 23 वर्ष ये भाई परडिनान ने बताया कि उनमें प्रार्थना के माध्यम से दूसरों के रोग अपने शरीर में लेकर भोगने की शक्ती है एक बार टेरेसा नॉयमन के चर्च के एक आदमी को गले का कोई रोग हो गया था वह पादरी बनने की तैयारी कर रहा था उस समय टेरेसा नॉयमन ने प्रार्थना की कि उस युवक के गले का रोग उनके अपने गले में आ जाए बस उसी समय से उन्होंने अन्न पानी छोड़ दिया है शुक्रवार की दोपहर को हम लोग कार से बिशप के घर गए बना दिया था वह केबल टेरेसा नॉयमन को साधारन यात्रियों की भीट से बचाने के लिए था क्योंकि आरंब के वर्षों में दर्शक हजारों की संख्या में शुक्रवार को कोनर सुरूत में जमा हो जाते थे हम कोनर सुरूत में शुक्रवार को सुबह करीब साड़े नौ बजे पहुंचे मैंने देखा कि टेरेसा नॉयमेन के घर की छट के कुछ हिस्से में शीशा लगा हुआ था ताकि उन्हें भरपूर प्रकाश उपलब धो यह देखकर हमें खुशी हुई कि इस बार घर का दर्वासा बंद नहीं था बलकि सहर्ष स्वागत करने के अंदास में पूर्ण खुला था हम लगभग 20 अन्य लोगों की कतार में खड़े हो गए उन सब के पास भी अनुमती पत्र थे कई तो उस भावावस्था को देखने के लिए बहुत दूर-दूर से आये थे प्रोफेसर के घर में मेरी पहली परीक्षा में टेरेसा नॉयमन उत्तीर्ण हो गई थी चोकि उन्होंने अंतर ग्यान से जान लिया था कि मैं केबल कौतूहल की शान्ती के लिए नहीं बलकि आध्यात में कार्णों से उन्हें देखना चाहता था मेरी दूसरी परीक्षा इस बात से संबंदित थी कि सीडियों से उपर उनके कमरे में जाने से पहले उनके मन में चल रहे विचार जानने के लिए और उनकी अंतर द्रिष्टी को दिखने वाले द्रिष्य देख पाने के लिए मैंने एक यौगिक भावावस्था में प्रवेश कर लिया जिससे उनके अंतर जगत के साथ मेरा संबंद जुड़ जाए फिर मैंने उनके कमरे में प्रवेश किया जो दर्शकों से भरा हुआ था तेरेसा नॉयमन एक पलंग पर सफेद परिधान में लेटी हुई थी श्री राइट मेरे ठीक पीचे ही थे कमरे का विलक्षन और भयंकर द्रिष्य देखकर मैं दर्वाजे की चौखट के पास ही विसमें चकित होकर खड़ा रह गया तेरेसा नॉयमन की निचली पलकों से रक्त की लगबग एक इंच चौड़ी धार लगातार बह रही थी उनकी आँखें उपर की ओर उटकर ललाट के मध्य में इस्तित आध्यात्मिक चक्षु पर लगी हुई थी उनके मस्तक पर लपेटा हुआ वस्त काटों के ताच से हुए खामों से निकलने वाले रक्त से लटपत हो गया था उनके श्वेत पर इधान पर रिदय के उपर लाल धबा बन गया था यह रक्त उनके शरीर के बाएं तरफ हुए एक घाव से निकल रहा था जिस थान पर युगों पूर्व ईसा मसी के शरीर में सैनिक ने भाला चुब होया था तेरेसा नॉयमन के दोनों हाथ मात्र करुना के आग्रही भाव में उपर उठे हुए थे उनके चेहरे पर यातना की छाया और दिव्याभा दोनों दिखाई पड़ रही थी उनका शरीर पहले से काफी दुबला दिखाई दे रहा था और वह आंतरिक तथा बाएं कई प्रकार के सूक्ष्म परिबर्तनों से युक्त प्रतीत हो रहा था वे धीरे धीरे किसी विदेशी भाषा में असपश्ट सा कुछ बोल रही थी उनकी अतींद्रिये दृष्टी में दिखने वाले लोगों से वे किंचित कापते होटों से बोल रही थी चूकि मैंने पहले ही उनकी चेतना के साथ अपना अंतरसंबंद जोड लिया था अतय मुझे बस सब दिखाई देने लगा जो उन्हें दिख रहा था वे ईसा मसी को उनका उबहास करती भीड के बीच से लकडी का क्रॉस उठाए जाते देख रही थी अचानक व्याकुल होकर टेरेसा नॉयमन ने अपना सिर उपर उठाया क्योंकि ईसा मसी नीचे गिर कर क्रॉस के भारी वजन के नीचे तब गए थे इसी के साथ बहत्रिश्य लुप्त हो गया प्रचंड करुना और खेत के वेक से क्लांथ होकर टेरेसा नॉयमन तकीय पर निढ़ाल हो गई उसी समय मुझे अपने पीचे धराम से कुछ किरने की आवाज सुनाई दी एक पल के लिए पलट कर देखा तो चिद अवस्ता में एक शरीर को उठाए दो आदमी बाहर ले जा रहे थे परंतो उस समय मैं अपनी अधिचेतन भावा वस्ता से बाहर आ ही रहा था इसलिए धराश आई हुए उस व्यक्ति को पहचान नहीं सका मैंने फिर से अपनी द्रिष्टी टेरेसा नॉयमन के चैरे बस धिर की रक्त धराओं में डूबा वह चेरा मुर्दे के समान पीला पड़ गया था परंदू अब उस पर शान्ती चाही थी और पवित्रता उससे निस्रित हो रही थी बाद में मैंने अपने पीछे की ओड द्रिष्टी दोड़ाई तो देखा ठिश्री राइट अपने गाल पर हाथ दबाए खड़े थे और उनके गाल से रक्त निकल रहा था मैंने चिंतित होकर पूछा डिक, क्या तुमी गिर पड़े थे? हाँ, वो भायावय द्रिष्ट देखकर मुझे चक्कर आ गया था मैंने सांथोना देते हुए कहा खेर, फिर से आकर वही द्रिष्ट देखने का साहस तो तुम में है और भी दर्षनार्ती हमारे पीछे कतार में खड़े थे अतेश्री राइट और मैं मनी मन टेरेसा नॉयमन से विदा लेकर उनकी उपस्तिती से पवित्र हुए उस थान से बाहर आ गए दूसरे दिन हम लोग दक्षन की ओर निकल पड़े हमें इस बात के खुशी थी कि हमें ट्रेनों पर निर्भर नहीं रहना पड़ रहा था और हम गाओं में जहां चाहे अपनी फोर्ट कार रोग सकते थे जर्मनी, हॉलें, फ्रांस तथा स्विट्जरलेंड के एल्प्स परवतों की यात्रा करते हुए हमने यात्रा के एक-एक बल का पूरा-पूरा आनंद किलिया इटली में हम लोग विनमरता की साक्षात मूर्ती असीसी के सेन फ्रांसिस का दर्शन करने के लिए विशेश रूप से गए हमारी योरोप यात्रा युनान में आकर समाप्त हुई युनान में हम लोगों ने एथेनियन मंदिरों के दर्शन किये और वह कारागार भी देखा जहां सुकरात ने विश्पान किया था यहां प्राचीन युनानियों ने जिस प्रकार हर कहीं सफेद पत्थर में कलाकृती करते हुए अपनी अद्भुत कल्बनाओं को साकार रूप दिया है उसे देखकर मन उनकी प्रशंसा किये बिना नहीं रह सकता युनान से हम लोग जहास पर सवार हुए और भूमत्य सागर को पार कर फिलिस्तीन में उतर गए उस पवित्र भूमी में कई दिनों तक रोज भ्रमन करके तीर्थ यात्रा के महत्तु का मुझे और भी अधिक एहसास हो गया सूक्ष्मग्राही रिदय के लिए फिलिस्तीन में ईसा की महिमा सर्वत्र व्याप्त है मैंने श्रद्धा भाव से ईसा मसी के साथ बेतलहेम, गत्समनी, कैलबरी, पवित्र मांट ओफ, ओलेव्स की पध्यात्रा की तथा जॉर्डन नदी एवं गैलिली के समुद्र तटो पर खूमा जहां ईसा का जन्म हुआ था, भानान, जोसिफ की बढ़ाई की दुकान, लाजरस की कब्र, मार्था और मेरी का खर, ईसा के अंतिम भोज का कमरा, इन स्थानों के भी हम लोगों ने दर्शन किये वह प्राजीन काल सजीव होऊ था योगी युगांतर के लिए ईसा मसी द्वारा महा अभिनीत किये गए, दिव्यनाटक के द्रिश्य पर द्रिश्य मेरी द्रिश्टी के सामने प्रकट होने लगे अब मिस्र, उसका आधुनिक शहर काईरो और प्राचीन पिरामिडों को हमने देखा फिर जहास से लाल सागर को पार करते हुए विशाल अरब सागर में और सीधे भारत चालीसवा अध्याय, मेरा भारत लोटना अत्यान तानन्द के साथ मैं भारत की पवित्र हवा में फिर एक बार श्वास ले रहा था हमारा जहास राचपुदाना 22 अगस्त 1935 को मुंबई के विशाल बंदरगा में आकर खड़ा हो गया जहास से उतरते ही, पहले ही दिन इसका स्वाद मुझे मिल गया कि आगे आने वाला वर्ष किस प्रकार मुझे अन्वरत रूप से व्यस्त रखने वाला है बंदरगा पर मित्रगर फूल माला लिए स्वागत के लिए खड़े थे शीगरी ही ताज महल होटल के मेरे कक्ष में प्रेस संबाद्धाताओं और फोटोग्राफरों का तादा लग गया मुंबई शहर मेरे लिए नया था मुझे ये शहर उत्सापून आधुनिक बादावरन से भरबूर लगा इसमें अनेक प्रकारों से पाश्चात्य जगत का अनुकरण किया गया था प्रशस्त मार्गों के दोनों और पंक्तिबद ताड़ विक्ष खड़े थे भव्वे सरकारी इमारतें पुराने मंदिरों के साथ प्रतिस परधा कर रही थी परन्तु यहां द्रिश्याव लोकन के लिए हम लोग बहुत कम समय दे पाए चुकि अपने गुरू तथा अन्य आत्मिय जनों से मिलने के लिए मैं अधीर हो रहा था अपनी फोर्ट कार को समान के डिबे में चढ़ा कर हम रेल गारी से कोलकता की ओर चल पड़े जब हम हावडा स्टेशन पहुँचे तब वहां हमारा स्वागत करने के लिए इतनी विशाल भीर उपस्तित थी कि कुछ समय के लिए तो हम गारी से नीचे ही नहीं उतर सके कासिम बाजार के युवा नरेश और मेरा भाई विश्णू स्वागत समिति का नेत्रित्व कर रहे थे जिस प्रेम भाव के साथ और जिस विशाल स्टर पर हम लोगों का स्वागत किया गया उसकी मैंने कभी स्वप्न में भी कल्पना नहीं की थी आगे आगे कारों और मोटरसाइकलों की एक कतार चल रही थी धोलकों और शंकों की आनंद पूर्ण थ्वनी हो रही थी और इस सब के बीच फूल मालाओं से सिर से पैर तक लदे श्री राइट, मिस बलेच और मैं एक कार में बैठे धीरे धीरे अपने पिताजी के घर की ओर बढ़ रहे थे मेरे व्रिद्ध पिताजी ने मुझे इस प्रकार प्रगाण आलिंगन में बांध लिया मानों मैं मर कर फिर जीवित हो गया हूँ काफी समय तक हम दोनों एक दूसरे को देखते रहे आनंद के अतिरेक के कारण दोनों के ही मुझे कोई शब्द नहीं निकल पा रहा था भाई और बहने, चाचा और चाचिया, चचेरे भाई बहन, कई वर्ष पहले मेरे चात्र रह चुके लोग पुराने मित्रगण सब मुझे खेरे ख़ले थे और कोई भी ऐसा नहीं था जिसकी आँखें नम नहूं उस प्रेमपूर्ण पुनर मिलन का द्रेश्य अब पुरानी स्मितियों में संचित हो गया है परंतु मेरे मानस पटल पर अभी भी वस पश्ट रूप से अंकित है मेरे लिए बह अविस्मर्णी है श्री उक्तेश्वर जी के साथ पुनर मिलन का वर्णन करने के लिए तो मेरे पास शब्धी नहीं है उस बारे में मेरे सचिफ के वर्णन पर ही संतोष्ट होना पड़ेगा अपनी यात्रा दैनंदिनी में श्री राइट ने लिखा है आज सर्वोच आशा एवं उतकंठा अपने मन में लिए मैं योगानंद जी को कार से कोलकता से श्री राम पुर ले गया रास्ते में विभिन्न प्रकार की दुखाने थी उनमें एक भवी थी जहां योगानंद जी अपने कॉलेज के दिनों में प्रायन नाश्ता पानी करने जाया करते थे आंततय हम लोग एक संकरी गली में खुसे जिसके दोनों और दीवारें थी फिर बाईयों और मुर्ते ही सामने श्री युक्तेश्वर जी का दुमंजिल आश्रम जिसकी जाली लगी हुई उपर की बालकनी कुछ आगे को निकली हुई थी वहाँ शांति पूर्ण एकांत था गंभीर भक्तिभाव के साथ मैं योगान अनजी के पीछे-पीछे दिवारों से घिरे आंगन में गया हमारे रिदे देजी से धड़क रहे थे सिमेंट की पुरानी सीडियों से जिन पर निसंशही असंग के साधक चले थे हम लोग उपर जाने लगे जैसे जैसे हम आगे भरते जा रहे थे, वैसे वैसे हमारी उत्कंठा भरती जा रही थी हमारे सामने सीडियों के सिरे पर चुप चाप आकर खड़े हुए वे महापुरोष, स्वामी श्री युकतेश्वर जी, वहाँ खड़े किसी महान ब्रिशी के समान लग रहे थे उनके पराम पावन सानिध्य में खड़े होने के सौभाकिके बोच से मेरा हृत्य अत्यधिक आनंद से भार उठा मेरी आतो रांखों की दृष्टी अश्रूओं से धुंदली हो गई जब मैंने देखा कि योगा नंद जी ने अपनी आत्मा की कृतग्यता अव्यक्त करते हुए अपने गुरू के सामने जमीन पर खुटने टेक कर सिर जुकाते हुए पहले अपने हातों से उनके चर्णों का इस्पर्श किया और फिर उन ही हातों से अपने मस्तक का इस्पर्श करते हुए गुरू की चरन व्रज अपने मस्तक पर धारन कर ली इसके बाद योगा नंद जी के उट खड़े होते ही श्री युक्तेश्वर जी ने उनने अपनी च्छाती से लगा लिया शुरू में किसी के मुँसे कोई शब्द नहीं निकले किन्तो फ्रिद्यों के तीव्र भाव अंतर की मौन बाड़ी में प्रकट हो रहे थे पुनर मिलन के आनंद से उन दोनों की आखें कैसी चमक रही थी उस शांत बरामदे में एक अत्यंत कोमल भाव उमर रहा था और मानूस शर्ण की गरिमा को बढ़ाने के लिए ही सूर्य भी अचानक बादनों से बहार आ गया परम गुरू के सामने घुटने टेक कर उनके चर्णों में प्रणाम करते हुए मैंने भी अपने हृदय की भक्ती एवं कृतग्यता आर्पित की लंबी तपस्या के कारण कठोर हुए उनके चर्णों का स्पर्श कर मैंने उनका आशीरवात दिया फिर मैंने खाड़े होकर उनके सुन्दर नेत्रों में जाका उनकी आखों में आत्मचिंतन की गहराई और आनंद की जमक थी हम सभी ने उनके बैठक खाने में प्रवेश किया जो एक और से पूरी तरह उस बालगनी की और खुला था जिसे सर्वर प्रथम हमने साड़क से देखा था श्रीयुक्तेश्वर जी सिमिंट के फर्ष पर बिचे एक गद्दे पर एक पुराने दीवान का सहरा लेकर बैठ गए योगानन जी और मैं उनके चर्णों के पास ही चटाईयों पर बैठ गए जहां आराम से सहारा लेकर बैठने के लिए भगवे रंके तक ये रंके थे दो स्वामियों के बीच बंगला में चल रहे बारतलाप का सार समझने की मैं निश्फल चेश्था कर रहा था क्योंकि मुझे जल्दी ही समझ में आ गया कि जब वे एक साथ होते हैं तो कभी अंग्रेजी में बात नहीं करते जबकि स्वामी जी महाराज लोग श्री युक्तेश्वर जी को इसी नाम से पुकारते हैं अच्छी तरह अंग्रेजी बोल सकते हैं और प्रायब बोलते भी हैं परंतु उस दिव्य महापुरुष की मन को उल्लसित कर देने वाली मुस्कुराहट और तेजस्वी आँखों से ही उनकी संत प्रक्रती को मैंने आसानी से पहचान लिया चाहे वे हंस हंस कर बाते कर रहे हो या गंभीर वार्तालाब कर रहे हो उनके वाक्यों में वा अधिकार की द्रिटा स्पष्ट रूप से द्रिष्टी गोचर हो रही थी जो ग्यानी संतों का लक्षण है जो जानते हैं कि वे जानते हैं, क्योंकि वे ईश्वर को जानते हैं श्री उक्तेश्वर जी का गहन ग्यान, उनकी धेर निष्ठा और उनका द्रिन निष्चय हर प्रकार से व्यक्त हो रहा था उन्होंने अत्यांत सादे वस्त बहन रखे थे केवल धोती और कुर्दा जो कभी गेरुए रंग में रंगे गए थे परंदु अब फीके भगवे लग रहे थे बीच में मैं अत्यांत श्रद्धा और भगदिभाव के साथ उन्हें निहारता रहता था और मैंने देखा कि उनका शरीर बड़ा और सुगटित है जो सन्यस्त जीवन की तपश चर्या और त्याक से कठोर बन गया है उनकी देभ भंगिमा भव्य है चलते समय उनका शरीर सीधा रहता है और उनकी चाल में शालिंता है उनकी उल्हास पूर्ण ठाहा के दार हंसी सीधे चाती की गहराईयों से आती है जिसके कारण उनका पूरा शरीर हिलता और थर धराता है उनके गंभीर चहरे पर कुछ ऐसा तेज है कि उन्हें देखते ही उनके दैवी सामर्द की स्पष्ट कल्पना हो जाती है बीचो बीच विभक्त किये हुए केश माथे के आसपास सफेध है और अन्य स्थारों पर कहीं रजतीय सुनेहरे हैं तो कहीं रजतीय काले और कंधों पर आकर घुंगराली लटो का रूप ले लेते हैं उनकी दाड़ी मुझें पतलीसी हैं और इनसे उनके मुख मंदल की शोभा और भी भरती प्रतीत होती है उनका ललाट पीछे की ओर चरता गया है जैसे आस्मान की ओर चर रहा हो उनकी आखे काली है और उनमें आकाशी नीली आभा है ना काफी बड़ी और कुछ मोटी सी है जिसे वे जब खाली बैठे हो तो बच्चों की भाती अपनी उंगलियों से हिलाते डुलाते रहते हैं जब वे शांत बैठे हो तब उनका मोग द्रिन और कठोर लगता है परंत उसमें कोमलता की सुक्ष में जलक भी दिखाई देती है कमरे में चारों और द्रिष्टी दोडाकर मैं समझ गया कि बहुत एक सुक्स विधाओं के प्रती उनकी अनासक्ती ही उसकी जरजर सी अवस्था का कारण है लंबे कमरे की सफेद दिवारों पर हवा पानी के प्रभाव से धबबे पड़े हैं और कहीं कहीं नीचे के पलस्तर की फीके नीले रंकी धारियां दिखाई दे रही है कमरे में एक तराफ भक्ती भाव से अरफेत साधी सी पुष्प माला से सजी हुई लाहिडी महाश्य की फोटो टंगी हुई है योगानन जी की भी एक पुरानी फोटो टंगी हुई है यह फोटो उस समय की है जब योगानन जी पहली बार बॉस्टन पहुंचे थे फोटो में योगानन जी धर्म संबेलन में भाग लेने वाले अन्य प्रतिनिध्यों के साथ खड़े हैं वहाँ प्राचीनता और आधुनिक्ता का एक अद्भुत संगम दिखाई पड़ता है शीशे का एक विशाल फानूस लटक रहा है और बहुत दिनों से उसका प्रयोग ना होने के कारण मकडी के जालों से ढंक सा गया है और दिवार पर परत्मान वर्ष का कैलेंडर टंगा हुआ है संपूर्ण कमरे में शान्ती और सुक की महक है बालकनी से बाहर ताल के उंचे उंचे व्रेक्ष मौन प्रहरी की भांती खड़े दिखाई देते हैं श्री उक्तेश्वर जी के ताली बजाने भर की देर है कि तक्षण ही कोई ना कोई बालशिष उनकी आग्या शिरोधारे करने के लिए पहुँच जाता है बालशिष्यों में एक है प्रफुल इस दुबले पतले बालक के लंबे-लंबे काले बाल है चमकदार काली आंखे है और अत्यंत मधुर मुस्कान उसके होटों पर भेलती रहती है जब वह मुस्कुराता है तो उसके मुक के कोने उपर की ओर उट जाते हैं और आखे चमकने लगती है जैसे सामध्य प्रकाश के समय आस्मान में तारे और दूज का चांद अचानक साथ-साथ निकलाए हो अपनी उपज के लोटाने पर श्रीयुक्तेश्वर जी का अपार हर्ष छिब नहीं रहा है और उनकी उपज की उपज अर्थात मेरे बारे में भी उन्हें काफी जिग्या सा प्रतीत होती है परंतु उस महापुरुष के स्वभाओं में ज्यान की प्रधानता उन्हें अपनी भावनाओं को व्यक्त करने से रोकती है गुरु दर्शन के लिए जाने पर गुरु चर्णों में कोई भेट अर्पन करने की प्रथा के अनुसार योगानन जी ने भी अपने गुरु को कुछ उपहार अर्पन किये बाद में हम लोगों ने चावल और सब्जियों का सादा परंतु अच्छी तरह पकाया गया भोजन किया मुझे अनेक भारतिये रीतियों का पालन करते दे उधार नार्थ हाथ से भोजन करना श्री उक्तेश्वर जी प्रसंद हुए कई घड़ों तक बंगाली भाशा में वारतलाप और प्रेमपूर्ण मुस्कराहतों एवं आनंदपूर्ण द्रिश्टिपातों के आदान प्रदान के बाद हमने श्री उक्तेश्वर जी के चर्णों में प्रणाम कर उनसे पिदाली और उस पुर्ण्य दर्शन की चिरिस्थाई स्मिती अपने रिदय में धारन किये कुलकता लोटने के लिए निकल पड़े वार्नन तुम्हें मुख्यत आए परमगुरू के बाहस्वरूप का ही कर रहा हूँ परमतून के आध्यात में एक एश्वरे का मुझे सदय भान रहा मैंने उनके अपूर्व सामर्थ को अनुभव किया और उस अनुभव को मैं एक दिव्य आशिरवात के रूप में सदा के लिए संजो कर रखूंगा इन शब्दों में श्री राइट ने श्री उक्तेश्वर जी का भर्णन किया अमेरिका, यौरोप और फिलिस्टीन से मैं श्री उक्तेश्वर जी के लिए अनेक उपहार लाया था उन्होंने वे उपहार मुस्कुराते हुए स्विकार कर लिये पर कहा कुछ नहीं जर्मनी में मैंने स्वयम अपने उप्योग के लिए एक छाता युक्त छड़ी खरी दी थी भारत आने के बाद मैंने वह छड़ी गुरुदेव को अर्पित करने का नुर्ने किया यह उपहार मुझे सच मुझ बहुत पसंद आया यह कहते हुए मेरे गुरुदेव ने अत्यांत प्रेम भरी द्रिश्टी मुझ पर डाली आम तोर पर अपनी भावनाओं को वे इस तरह शब्दों में व्यक्त नहीं करते थे सब उपहारों में से यह जड़ी ही ऐसी थी जिसे वे उन से मिलने के लिए आने वाले लोगों को दिखाते थे गुरुदेव आपकी आग्या हो तो मैं बैठक खाने के लिए नया कालीन लाना चाहता हूँ मैंने देखा था कि श्रियुक्तेश्वर जी का व्याग्र चर्म पुराने फटे उए कालीन पर भिछा हुआ है यति तुम्हारी इच्छा है तो ले आओ मेरे गुरुदेव के स्वर में कोई उच्जाह नहीं था पर देखो मेरा व्याग्र चर्म कितना अच्छा और स्वच्छ है अपने इस छोटे से राज्य का मैं राजा हूँ इसके बाहर विशाल जगत है जिसमें लोग केवल बाहे वस्तों में ही रुची रखते है उनके मुक से इन शब्दों को सुनते ही मुझे लगा जैसे समय मुझे पीछे ले गया है फिर एक बार मैं युवा शिश्य बन गया हूँ जो प्रति दिन उनके अनुशासन की अगनी में शुद्ध होता जा रहा था श्री रामपुर और कोलकता से अवकाश मिलते ही मैं श्री राइक के साथ राची के लिए रवाना हो गया कितना भव्य स्वागत हुआ महा एकदम रिदय स्पर्शी मेरी पंद्रा वर्षों की अनुपस्थिती में विद्याले की ध्वजा को फैराते रखने वाले निस्वार्ति शिक्षकों को गले लगाते समय मेरी आँकें चलचला उटी आश्रमवासी छात्रों के और प्रतिदिन अपने घर से आने वाले छात्रों के दमकते चहरे और प्रफुल मुस्कुराहते उन्हें मिल रही शिक्षा और योग प्रशिक्षन की उपयुक्तिता के पर्याद्त प्रमार थे परंतु अपसोस यह सब होते हुए भी राची विद्याले को भीशर अर्थ संकट का सामना करना पड़ रहा था कासिम बाजार के पुराने महराजा सर्मणी चंद्र नंदी जिनका राजमहल विद्याले भवन बन गया था और जिनोंने कई बार विपुलदान भी दिया था अब स्वर्ख सिधार चुके थे पर्याप्त जंद सहयोग ना मिलने के कारण विद्याले के अनेक लोकोपकारी अंग दारुन संकट में थे अमेरिका में इतने वर्ष मैंने उसके ब्याभारिक ज्यान और बाधाओं का डटकर सामना करने के गुड़ों में से कुछ ना कुछ आत्मसाथ किये बिना ही नहीं बिता दिये थे एक सब्ताह तर मैं नाना जटिल समस्याओं से जूचते हुए राची में रहा उसके बाद कोलकता के प्रमुक नेताओं और शिक्षा विदों से मेरी भेट का क्रम शुरू हो गया कासिम बाजार के नए युवा महराजा से भी मैंने लंबी बाध जीत की पिता जी से आर्थिक साहिता के लिए अनुरोध किया और इस सब का परिणाम यह हुआ कि राची विद्याले की लडखाणाती नीव स्थिर होने लगी ठीक समय पर मेरे अनेक अमेरिकी शिश्यों से भी काफी दान प्राथ हो गया भारत लोटने के बाद कुछी महीनों में राची के विद्याले की कानूनी तौर पर रजिस्ट्री करपाने की खुशी भी मुझे मिल गई इस प्रकार चिरिस्थाई निधियोग योग शिक्षा केंद्र का मेरा जीवन स्वपन साकार हो गया भिरेईसी स्वपन ने 1917 में केवल साथ विद्यार्थियों के साथ इस विद्याले की शुरुवात करने में मुझे प्रेरित किया था योगदा सत्संग ब्रह्मचर्य विद्याले के नाम से चल रहे इस विद्याले में माध्यमिक एवं उच्च विद्याले के कक्षावर्ग खुले प्रांगर में चलते हैं आवासिये और प्रति दिन आने वाले दोनों ही प्रकार के छात्रों को कोई ना कोई व्यावसाईक प्रशिक्षन दिया जाता है स्वायत समितियों के माध्यम से अपने अनेक कारे कलापों का छात्र स्वयम ही परिचालन करते हैं अपने शिक्षक जीवन के आरंब में ही यह बात मेरे ध्यान में आ गई थी कि बच्चों को जहां शिक्षकों को मात देने में नटखट आनंद मिलता था वहीं अपने साथ ही छात्रों द्वारा बनाए गए नियमों का वे खुशी-खुशी पालंग करते थे मैं स्वयम भी कभी आदर्श छात्र नहीं रहा था अत्य बच्चों की सब शरार्तों और समस्याओं के प्रती मेरे रिदय में सदा पूर्ण साहन उभूती रहती थी बच्चों को खेल कूद में प्रोचाहन दिया जाता है हौकी और फुटबॉल के खेलों से मैदान गूंचते हैं प्रतियोगिताओं में राची विद्याले के विद्यार्थी प्राया कब जीतते हैं चात्रों को अपनी इच्छा शक्ति के बल से माश पेश्विओं में शक्ति संचार करने की योगदा प्रणाली सिखाई जाती है जिसमें मानसिक बल से श्रीर के किसी भी हिस्से में प्राण शक्ति का शंचार किया जाता है उन्हें योगासन तथा तलवार और लाठी चलाना भी सिखाया जाता है इस विद्याले के प्रात्मिक चिकित्सा में प्रशिक्षित छात्रों ने बार, अकाल, आधिसंकट काल में अपने प्रांध की प्रशंस्निये सेवा की है बच्चे बागवानी करके अपने लिए सब्जियां भी पैदा कर लेते हैं कोल, संथाल और मुंडा आधी प्रांध की आधिवासी जनजातियों के लिए प्रात्मिक विद्याले की शिक्षा हिंदी माध्या में दी जाती है केवल लड़कियों के लिए कक्षाएं आस-पास के गाउं में चलाई जाती है राची के विद्याले की अपूर्व विश्ष्ष्टा यह है कि यहां प्रियायोग की दीख्षा दी जाती है बालक नियमित अध्यात्मिक साधना और गीता पाठ करते हैं उन्हें उबदेश एवं प्रत्यक्ष उधारन द्वारा साध्की, त्यात, आत्मसंवान एवं सत्यानुशीलन की शिक्षा दी जाती है उन्हें यह सिखाया जाता है कि बुराईयों से दुख ही मिलता है और अच्छाईयों से सच्चा सुक प्राप्थ होता है गुराईयों की दुलना विश मिश्वेत शहत के साथ की जा सकती है जो खाने का लालस तो मन में पैदा करती है पर मृत्यू से लदी हुई होती है एकागरता की प्रविधियों के अभ्यास द्वारा शरीर एवं मन की चंचलता को अपने वर्ष में कर लेने की प्रक्रिया के आश्यरे जनक परिणाम सामने आये है जिसके कारण राची में नौ-दस वर्ष के छोटे से बालक का घंटे भर या उससे भी अधिक समय तक स्थिर आसन में आध्यात्मिक नेत्र पर स्थिर्ता पूर्वक द्रिष्टी लगाए बैठे दिखाई देना कोई नई बात नहीं है बगीचे में एक शिव मंदिर है जिसमें परम पूजे लाहिडी महाशे का चित्रभी प्रतिष ठापित है आमर व्रिक्षों की घनी छाया में द्यानिक प्राथनाएं एवं शास्त्राध्यान होता है विद्याले के आहाते में एक और स्थित योगदा सत्संग सेवाश्रम हजारों गरीबों की नेशुल्क चिकित्सा इवं शल्य चिकित्सा करता है तथा उन्हें नेशुल्क दवाईयां भी देता है राची समुद्र तल से 2000 फीट की उँचाई पर बसा है महा की चलवाईयू समशी तोष्ण है विद्याले 20 एकर भूमी में बसा है यह भूमी स्नान योग एक बड़े तालाब के साथ है जिस पर बना हुआ बगीचा भारत के सर्वोत क्रिष्ट निजी बगीचों में से एक है यहां 500 फल ब्रिक्ष हैं आम, खजूर, अमरूर, लीची, कठालादी राची के पुस्तकाले में असन के पत्रिकाएं और अंग्रेजी तथा बंगला भाशा की हजारों पुस्तके हैं जो पूर्व तथा पश्चिम के लोगों से उपहार स्वरूप मिली हैं विश्व के सभी शास्त्रों के ग्रंथों का संग्रे भी यहां है एक सुवर्गी कृत्व संग्रहाले में पुरा तक्व, भू विज्ञान तथा मानव विज्ञान संबंधी अनेक वस्तुएं एवन तरह तरह के रत्नों को प्रदर्शित किया गया है इन में से अधिक तर वस्तुएं इश्वर की विशाल धर्ती के विभिन देश प्रदेशों में मेरे भ्रमन के स्मृती चिन्ध है राची के विद्याले के समान ही योग प्रशिक्षन की व्यवस्था के साथ साथ आवासिय व्यवस्था से युक शाखा हाई स्कूल खोले गए हैं और ये सभी विद्याले उत्तरोतर प्रगति पत्पर हैं ये शाखाए हैं पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में लखनपुर इस्थित योगदा सत्संग विद्यापीत यानि विद्याले तथा मिद्नापुर जिले में समाली चक स्थित योगदा स्कूल इवं आश्रम 1949 में दक्षिनेश्वर में गंगा किनारे एक भव्य योगदा मटकी स्थापना हुई कोलकता से कुछी मील की दूरी पर उत्तर में इस्थित या आश्रम शहरवासियों के लिए एक रमणिय शांती स्थल है तक्षिनेश्वर स्थित या मत योगदा सत्संग सोसाइटी उसके सारे विद्यालियों तता भारत के विभिन्ने स्थानों में स्थित उसके केंद्रों एवं आश्रमों का मुख्याले है योगदा सत्संग सोसाइटी कानूनी तौर पर अमेरिका में केलिफोर्निया के लॉस एंजलिस शहर में स्थेत इसके अंतराश्ट्रिय मुख्याले सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप से संबद्ध है योगदा सत्संग की गतिविधियों में संपूर्ण भारत में रहने वाले अपने सादुकों को प्रतिमा डाक द्वारा योगदा पाट भेजना सम्मिलित है इन पाठों में शक्ति संचार, एकागरता एवं ध्यान की योगदा प्रविधियों का सविस्तार वर्णन है क्रिया योग की उच्चतर दीक्षा लेने के लिए जो बाद में पाठों के मात्यम से किवल योग्य सादुकों को ही दी जाती है इन प्रविधियों के निष्ठा पूर्ण अभ्यास द्वारा स्वयम को तैयार करना आवश्यक होता है योगदा सत्संग की शैक्षणेक, आध्यात्मेक तथा जन हितैशी गतिविधियों के लिए भारी संख्या में शिक्षकों और कर्मचारियों की निष्ठा पूर्ण सेवाओं की आविशक्ता पड़ती है यहां मैं उन शिक्षकों एवं कर्मचारियों के नाम नहीं दे रहा हूँ क्योंकि उनकी सूची बहुत बड़ी बन जाएगी परन्तु उनमें से प्रतेक व्यक्ति का मेरे रिदय में एक निश्चित उज्ज्वल स्थान है श्री राइट ने राची के अनेक बालकों के साथ मित्रता इस्थापित कर ली थी साधी धोती बहन कर काफी समय तक वे उन सब के साथ रहे मुंबई, प्राच, कोलकदा, श्री रांपोर, जहां जहां भी वे मेरे साथ गए सविस्तार सुंदर वर्णन लिखने की नैसरगिक योगिता से युक्त मिरे इस सचिव ने अपनी यात्रा देनंदिनी में उन सब स्थानों का सविस्तार वर्णन लिखा है एक दिन शाम को मैंने उन से पूछा दिक, भारत के बारे में तुम्हारा क्या विचार है? एक तालीस्वा अध्याय दक्षन भारत का काव्यात्मक चित्र दिक, इस मंदिर में प्रवेश कर पाने वाले तुम पहले पाश्चात्य व्यक्ति हो अन्याने एक लोगों के प्रयास विफल रहे है मेरे इन शब्दों को सुनकर श्री राइट पहले तो चौंग गए, फिर खुश हो उठे दक्षन भारत में पहाडियों में बसे सुन्दर चामुंटी मंदिर में मैसूर के राज परिवार की कुल देवता चामुंटी देवी के सोने चांदी के सिंगहासन के सामने भक्ती भाव से प्रडाम कर हम लोग बाहर निकले थे यहां से मैसूर का विहंगब द्रिश्य दिखाई देता है श्री राइट ने गुलाब की कुछ पंखुणियों को सहेच कर रखते हुए कहा इस अपूर्व सम्मान की स्मिति में पुजारी महराज द्वारा गुलाब जल छिड़कर पवित्र की गई इन पंखुणियों को मैं हमेशा सम्हाल कर रखुँगा श्री राहित और मैं 1935 का नवंबर महीना मैसूर राजिके अतिथी के रूप में बिता रहे थे महां के महराजा के उत्तराधिकारी युवराज श्री कंथीरवा नर्सिंग राज बाडियार ने अपने सुशिक्षित और प्रगतिशील राज्य के परिदर्शन के लिए मुझे और मेरे सजिब को निमंद्रित किया था कत पंद्रा दिनों में मैंने ताउन हॉल, महराजा के कॉलेज और युनिवर्सिटी मेडिकल कॉलेज में मैसूर शहर के हजारों नागरिकों और छात्रों के सम्मुक व्याख्यान दिये थे इसके अत्रिक मैंने बैंगलोर में तीन विशाल जनसभाओं को संभोधित किया था नैशनल हाई स्कूल, इंटरमीडियेट कॉलेज और चेट्टी टाउन हॉल जिसमें तीन हजार लोग उपस्थित थे अपने व्याख्यानों में मैंने अमेरिका का जो उज्वल चित्र खीचा, उस पर उत्सुक लग रहे श्रोदाओं को विश्वास हुआ या नहीं, मैं नहीं जानता परन्तु जब जब मैंने पूर्व और पश्चिम के सर्वोत्तम वैश्षिष्टियों के आदान प्रदान से हो सकने वाले बारस पर एक हितो की चर्चा की, तब तब तालियों की गड़गड़ा हट सबसे उँची कूँज उटती थी श्री राइट और मैं अब उश्चन प्रदेशिय शांती में विश्राम का समय बिता रहे थे अपनी यात्रा देनंदनी में श्री राइट ने मैसूर का अपना अनुभव इस प्रकार लिखा है विश्त्रित आकाश में शांक्षान बदलने वाली भगवान की चित्रकारिता को मगन होकर निहारने में अनेक अनेक शांबीत गए यह मगनता इतनी गहरी थी कि अन्य किसी बात की खबर ही नहीं रही आखेर केवल प्रभू की तूलिका से ही तो ऐसे रंग प्रकट हो सकते हैं जिन में प्रत्यक्ष जीवन की ताजगी निखर आती है जब मनुष्य केवल रंग द्रिव्यों से इन रंगों की नकल करने का प्रयत्न करता है तो उनमें वह ताजगी नहीं आती क्योंकि भगवान किसी तैल या रंग द्रव्य का प्रयोग नहीं करते, बलकि इससे कहीं अधे साधे सरल और प्रभावी माध्यम का प्रयोग करते हैं. प्रकाश किर्णों का वे प्रकाश का एक छपका यहां उड़ा देते हैं और वा लाल प्रतिभासित होने लगा. तो चक्री बन जाती है. इस प्रकार रात दिन वे अपना यह खेल चलाते ही रहते हैं. चिर परिवर्दन शील, चिर नभी, सदा नई ताजगी, कभी पुन्वरा व्रति नहीं, कभी वही आकृती नहीं, कभी वही रंग नहीं. दिन के रात में और रात के दिन में बदलते समय, भारत में जो सौंदर्य प्रकट होता है, उसकी कहीं कोई तुलना नहीं. प्रायाय आकाश ऐसा दिखता है, मनुई ईश्वर ने अपनी रंग पेटी में से सारे रंग निकालकर एक साथ जोर से आकाश में उच्छाल दिये हों. मैसूर शहर से बारा मील दूर स्थे, विशाल कृष्ण राज सागर बांध के सुर्यास्त द्रिश्य के अद्भुत सौंदर्य का वर्णन तो मुझे करना ही पड़ेगा. योगानन जी और मैं वहाँ जाने के लिए एक छोटी सी बस में सवार हो गए. उस बस के एंजिन को हैंडिल मार कर चालू करने के लिए एक छोटा सा लड़का भी हमारे साथ हो लिया. सड़क कच्ची परंतु अच्छी सम्दल थी. जब हम लोग निकले तो सूर्य अस्थ होई ही रहा था. बक्षितिश पर पिचक दिये गए अत्यधिक पके टमाटर की भांती दिखाई दे रहा था. हर जगें की तरह ही यहां भी रास्ता धान के चौकोर खेतों के बीच में से जा रहा था. रास्ते के दोनों और शीतल, छायादार, बटब्रिक्ष थे, जिनके बीच-बीच में नारियल के उंचे-उंचे पेड़ भी थे. लगभग हर तरफ एक जंगल सा ही लग रहा था. अंततय हम लोग एक पहाड़ी के उपर पहुँच गए. सामने एक विशाल कृत्रिम जील दिखाई दे रही थी, जिसमें आकाश के तारों और किनारे के तार एवं अन्य व्रिक्षों का प्रतिबिम्ब पढ़ रहा था. जील के चारों और पहाड़ियों में सीडियां काट-काट कर सुन्दर-सुन्दर बगीचे बनाए गए थे, और किनारों पर इलेक्ट्रिक लाइटों की पंक्तियां थी. बांध की दिवार के नीचे का द्रिश्य तो देखते ही बनता था. बिशाल उचे-उचे उठने वाले फबारों पर पड़ती रंग बिरंगी प्रकाश किरने ऐसा द्रिश्य प्रस्तुत कर रही थी. मानो अध्यंत सुन्दर रंग बिरंगी उज्वल प्रभायुक्ति स्याहियों के उस्राव हूँ. मानो नीले, लाल, हरे, पीले, जल प्रपात महान मृत्य कर रहे हूं। कहीं कहीं हाथी की भव्य प्रस्तर प्रतिमाओं की उपर उठी सून्दों से पानी के फबारे उड़ रहे थे। यहबान, जिसके आलोकित फबारे मुझे शिकागों में 1933 में हुए विश्व मेले की याद दिला रहे थे, धान के खेतों और सीधे साधे लोगों की इस प्राचीन भूमी में अपनी आधुनिक्ता में अध्युतिय है। भारत में लोगों ने इतने प्रेम के साथ हम लोगों का स्वागत किया है कि मुझे डर लगने लगा है कि योगा नंजी को वापस अमेरिका ले जाना मेरे बस के बाहर की बात होगी। सीड़ी से रेशम के गद्दे लगाकर नरम बनाए गए बक्स लुमा हौदे में पहुँच गया। हाथी ने ढलान से उतरते हुए एक संक्रे मार्क पर चलना शुरू किया और उसी के साथ शुरू हुआ हौदे में हमारा इधर से उधर लुड़कना, उछाले जाना, उपर उठना और नीचे गिरना। कभी इधर जूमना तो कभी उधर जूमना। यह सब इतना रोमांचक था कि चिंता करने का या कुछ कहने का समय ही नहीं था। बस अपनी जान बचाने के लिए कसकर पकड़े रहने के सिवा कोई विचार ही उस समय मन में नहीं आ सकता था। एतिहासिक और पुरातात्विक अवजेशों से भरपूर दक्षिन भारत एक निश्चित और फिर भी अवणनिय सुन्दर्ता से युक्त प्रदेश है। मैसूर के उत्तर में विशाल गोदावरी नदी द्वारा अलग किया गया हैदराबाद राज का सुन्दर पठारी भाग है। विस्त्रे तुपजाव जमीन, मनोरम नीलगरी परवर्द, कुछ हिस्सों में चूने के पत्थर या ग्रेनाइट पत्थर की बंजर पहाड़ियों से युक्त यह प्रदेश अत्यंत मनोहारी है। हैदराबाद का इतिहास एक लंबी विविद रंगी कहानी है, जो आंदर के 3000 वर्ष पूर्व के राजाओं से शुरू होती है और 1294 इस्वी तक के हिंदू राजाओं तक आती है। इसके बाद यह प्रदेश मुस्लिम शास्कों के अधीन चला गया। संपूर्ण भारत वर्ष में वास्तुकला, शिल्पकला और चित्रकला का सबसे सुन्दर प्रदशन हैदराबाद राज्य में ही चट्टानों से तराश कर निकाली गई अजन्ता और एलोरा की गुफाओं में देखने को मिलता है। एलोरा का कैलाश मंदिर एक विशाल अखंड पत्थर के पहाड को काट कर बनाया गया है। इस मंदिर में देवताओं, मनुष्यों और पश्यों की मूर्तिया इतने विशाल आगारों में तराशी गई हैं कि पाश्यात्य जगत में माइकलेंजलों की कलाकृतियों की ही इनके साथ तुलना हो सकती है। अजन्ता में पाँच गुफा मंदिर और पच्चीज गुफाएं हैं, जिनमें कभी सन्यासी बास करते थे। ये सभी गुफाएं चटानों को तराश कर बनाई गई हैं। इनमें विशाल आधार स्तंभ हैं, जिन पर अति सुन्दर, रंगीन, चित्र और मूर्तिया बनाकर उनके चित्रकारों और मूर्तिकारों ने अपनी कला को अमर बना दिया है। हैदराबाद शहर में उस्मानिय युनिवर्सिटी और विशाल मक्का मस्जिद है। इस मस्जिद में एक साथ दस हजार मुसलमान नमास पर सकते हैं। समुद्र तल से तीन हजार फुट की उचाई पर इस्थित मैसूर राज्य गने उष्ण प्रदेशिय जंगलों से भरपूर हैं। जिनमें जंगली हत्व, जंगली भैसे, रीच, जीते और बाग रहते हैं। इस राज्य के दो प्रमुक शहर, बैंगलोर और मैसूर, स्वच, आकर्शक तथा अनेक सुंदर उध्यानों एवं सर्वजनिक बगीचों से युक्ष हैं। ग्यार्मी शताब्दी से लेकर पंदवी शताब्दी तक, हिंदू राजाओं की छत्र छाया में मैसूर में हिंदू इस्थापत्यकला और शिल्पकला अपने चरम उतकर्ष पर पहुँच गई थी। ग्यार्मी शताब्दी के राजा विश्णु वर्धन के शासनकाल में निर्मेत, बेलूर का मंदिर नाजुक काम की बारी की और मूर्तिकला की विपुलता की द्रिष्टी से सारे विश्व में बेजोड है। उत्री मैसूर में पाए गए शिला लेक ईसापूर्व तीसरी शादाब्दी के हैं। ये शिला लेक समराट अशोक के शासनकाल पर प्रकाश डालते हैं। समराट अशोक के विशाल सामराज्य में भारत, बलुचिस्तान और अफगानिस्तान शामिल थे। विभिन बोलियों में उत्कीन अशोक की ये उबदेश शिलाएं, उनके काल में व्यापक सुशिक्षित्ता के प्रमाण हैं। तेर्में शिलालेक में युद्ध की भत्सना की गई है। उसमें कहा गया है, धर्म की विजय के अतरिक और कोई विजय सक्ची विजय नहीं है। बलकि कल्यान के दान में अर्थात सत्य के प्रसार में नहित है। छटे शिला लेक में जनता के प्रिय समराथ अपनी प्रजा को लोख हित से सम्मंधित किसी भी विशह पर चर्चा करने के लिए दिन या रात के किसी भी समय अपने पास आने के लिए अमंत्रित करते हैं और आगे कहते हैं कि इस प्रकार अपने राज करतव्य का निर्वाह करके वे केवल समाज के रुण से मुक्थ होने का प्रयास कर रहे हैं अशोक, प्रतापी समराट, चंद्रगुप्त मौरे के पौत्र थे जिन्होंने सिकंदर द्वारा भारत में रखी गई सेना को तहस नहस कर दिया और इसापूर्व 305 में सेल्यूकस की आक्रमान कारी युनानी सेना को परास्त कर दिया उसके बाद मेगस्थनीज युनानी राजदूद बनकर पाटली पुत्र में रहे मेगस्थनीज ने ततकालीन सुखी और उद्यमी भारत का विशद बरणन किया है इसापूर्व 298 में दिगविजाई चंद्रकुप्त ने अपना सामराज्य अपने पुत्र को सौंप दिया और वे दक्षन भारत में चले गए अपने जीवन के अंतिम 12 बर्ष उन्होंने आत्म ग्यान के लिए साधना करते हुए अकिंचन वैरागी के रूप में श्रमण बेल गोला की एक गुभा में व्यातीत किये महां अब मैसूर राज के अधिशासन के अंतरकत एक मंदिर है इसी क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अखंड पत्थर से बनी मूर्ती है गोमिटेश्वर की इस मूर्ती को जैनों ने 983 इस्वी में एक विशाल चक्डान को तराश कर बनाया था भारत पर आक्रमन के समय सिकंदर के साथ या उसके बाद भारत में आई यूनानी इतिहसकारों ने छोटी-छोटी घटनाओं का भी बड़ा रोचक वर्णन कर रखा है प्राचीन भारत के इतिहास पर प्रकाश डालने के लिए सिकंदर के असफल भारत आक्रमन में सबसे अच्छी बात यदि कोई थी तो बात ही हिंदू दर्शन में और योगियों एवं संतों में उसकी गहरी रूची योगियों और संतों से उसकी मुलाकात होती ही रहती थी और वह भी उनका संग पाने के लिए बड़ा उत्सुक रहता था पश्चिम से आ रहे इस योधा ने उत्तरी भारत में तक्षशिला पहुँशने के शीगर बाध ही उनेसी कृटोस यानि डायोजेनिस के हेलनिक मत का एक अन्युआई को तक्षशिला के एक महान सन्यासी दंडामिस को बुला लाने के लिए भेजा प्रणाम एब्राह्मन गुरू उनेसी कृटोस ने अरंडे में दंडामिस के आश्रम में उनके सामने जाकर कहा शक्तिमान देफता जीयस के पुत्र सिकंदर जो मानब मातर के अधिपती हैं आपको बुलाते हैं यदि आप इस बुलावे के अनुसार उनके पास आ गए तो वे आपको अमूल लियो बहार देंगे यदि आपने इंकार किया तो वे आपका सिरुडा देंगे योगी ने इस बाद्यकारी निमंतरन को शांती से सुन लिया और जिस पढ़ने शया पर वे लेटे थे वहां से उन्होंने सिरुठा कर देखा तक नहीं फिर शांत उसर में उन्होंने कहना शुरू किया यदि सिकंदर जियस का पुत्र है तो मैं भी जियस का ही पुत्र हूँ सिकंदर के पास जो कुछ है उसमें से मुझे कुछ नहीं चाहिए क्योंकि मेरे पास जो कुछ है उसमें मैं संतुष्ट हूँ और मैं यह भी देख रहा हूँ कि वह अपनी सेना लेकर सागर और भूमी पर निरर्थक भटक रहा है और उसके इस भटकने का कोई अंध नहीं दिख रहा है जाकर सिगंदर से कह दो कि राज, राजेश्वर, परमेश्वर कभी ध्रिश्ट अन्याय का जनक नहीं बनता बलकि वह तो प्रकाश, शान्ती, जीवन, जल, मानवदे और आत्माओं का स्रष्टा है जब मृत्यू मनुष्य को शरीर से मुक्त कर देती है और मनुष्य किसी रोग व्यादी से ग्रस्त नहीं रह जाता तब परमात्मा हर मनुष्य को फिर अपने पास ले लेता है केवल उसी परमात्मा के चर्णों में मैं सिर जुकाता हूँ जो हत्या से ग्रिना करता है और कभी युद्धों के लिए प्रोटसाहन नहीं देता उसी शान्त स्वर में धिकारते हुए दंडा में इस कहते गए सिकंदर कोई देवता नहीं है क्योंकि उसे मृत्यू का ग्रास बनना ही पड़ेगा उसके जैसा कोई जो अपने आंतरिक ब्रह्मांड सामराज्य के सिंगासन पर अभी बैठा ही नहीं है इस जगत का अधिपती कैसे बन सकता है नहीं उसने अभी सशरीर यमलोक में प्रवेश किया है और ना उसे इस प्रित्वी के विशाल प्रदेशों के उपर से जाने वाले सुर्यपत का ही ग्यान है अधिकांश देशों में उसका नाम भी लोगोंने नहीं सुना है इस भग्सना के बाद जो निश्चही प्रित्वी पती के कानों में कभी पड़ी सबसे कड़ी फटकार रही होगी दंडामिस ने व्यंग बार चलाया यदि सिकंदर की इच्छा वासनाओं की पूर्ति के लिए उसका वर्तमान सामराज्य पूरा ना पड़ रहा हो तो उसे गंगा पार जाने के लिए कहो वहाँ उसे ऐसा प्रदेश मिलेगा जो उसकी सारी सेना का भरण पोशन कर सकता है सिकंदर के उभार मेरे किसी काम के नहीं दंडामिस बोलते जा रहे थे जिनने मैं बहुमूल्य मानता हूँ और जो मेरे काम के हैं वे हैं व्रिक्ष जो मुझे आश्रे देते हैं लहलाहते पेड़ पौधे जो मुझे प्रतिदिन मेरा आहार देते हैं और पानी जो मेरी प्यास पुझाता है चिंता करकर के जमा की होई संपत्ती उस जमा करने वाले के विनाश का कारण बनती है जिससे उसे केवल दुख और शोक प्राप्थ होता है। सभी अप्रबुद्ध मनुश्य इसी दुख और शोक से ग्रस्थ होते हैं। मुझे देखो, जंगल के पत्तों पर लेटता हूँ और सुरक्षित रखने योग्य कोई वस्तु पास ना होने के कारण निश्चिंद होकर गहरी नीन्द सोता हूँ। जबकि अगर कोई ऐसी वस्तु मेरे पास होती, जो संसार की दृष्टी में मूल्यवान हो, तो उसका बोच मेरी नीन दुड़ा देता। जिस प्रकार माता अपने बच्चे को दूद पिलाती है, उसी प्रकार या धर्टी माता मेरी हर आविशक्ता की पूर्थी करती है, किसी चीज की कोई चिंता करने की आविशक्ता ही ना होने के कारण, मैं जब जहां चाहे चला जाता हूँ। सिकंदर यदि मेरा सिर काट भी दे, तो भी वह मेरी आत्मा को नश्ट नहीं कर सकता। तब मेरा मूप मस्तक और फटे वस्त्र के समान मेरा यह शरीर इस धर्टी पर पड़ा रहेगा, जिसके तक्वों से यह बना था, और मैं आत्मा बनकर परमात्मा के पास चला जाऊँगा। उस परमात्मा ने ही हम सब को रक्तमास के शरीर में बंद कर यह देखने के लिए इस धर्टी पर भेजा था, कि हम यहाँ नीचे आकर उसकी आग्याओं का पालन करते हैं या नहीं। और जब हम यहाँ से प्रस्थान कर उसके पास जाएंगे, तब वह हमारे जीवन का हिसाब हमसे लेगा। सारे अन्यायों का हिसाब वही करता है। पीडितों की आहें ही अत्याचारियों का दंड विधान बना देती हैं। सिकंदर अपनी धमकियों से उन्हें डराए, जिन्हें धनकी इच्छा हो और जो मृत्यू से डरते हो। ब्रामबनों के आगे उसके अस्त्रशस्त्र निरर्थक हैं। क्योंकि हमें नहीं स्वन का मोह है और ना मृत्यू का भए। इसलिए जाओ और सिकंदर से कह दो, दंडामिस को तुमारी किसी चीज़ की आविशकता नहीं है, इसलिए वह तुमारे पास नहीं आएगा, और तुम्हें यदि दंडामिस से कुछ चाहिए, तो तुम स्वयम दंडामिस के पास जाओ। उनेसी कृटोस ने दंडामिस के शब्दों में ही उसका संदेश सिकंदर को सुनाया। सिकंदर अत्यांत ध्यानपूर्वक सुनता रहा। उसके मन में दंडामिस का दर्शन करने की जप पहले से भी अधिक प्रबल हो गई। क्योंकि वे भले ही व्रिद्ध थे और नगन रहते थे, परन्तु वे एकमात रैसे विरोधी थे, जो कई राश्रों के उस विजेता पर भी भारी पड़ रहे थे। सिकंदर ने अनेक ऐसे तपस्वी ब्राह्मनों को तक्षशिला में आमंत्रित किया, जो दार्शनिक प्रशनों के सार गर्भे दुत्तर देने के लिए विख्यात थे। प्लुटार्क ने उस वाक युद्ध का विवरन दिया है। सभी प्राशन सिकंदर ने स्वयम ही किये थे, किनकी संख्या अधिक है? जीवित लोगों की या मृत लोगों की? जीवित लोगों की, क्योंकि मृत लोगों का अस्तित्र ही नहीं है, अधिक बड़े प्राणी कहां होते हैं? समुद्र में या भूमी पर? भूमी पर, क्योंक कि मनुष्य अज्यात से डरता है पहले क्या था दिन या राद दिन एक दिन पहले बना था इस उत्तर को सुनकर सिकंदर के जहरे पर आश्चर्य प्रकाट हुआ तब ब्रह्मन ने कहा असंभव प्रश्णों के उत्तर भी असंभव ही होते हैं मनुष्य सभी का प्रिय कैसे बन करने का जब अत्यंत शक्ति संपन होते हुए भी वह दूसरों के मन में अपने लिए भय पैदा ना करें के सुपाय से मनुष्य देवता बन सकता है मनुष्य के लिए जो काम असंभव है उसे कर दिखा कर जीवन और मृत्य में अधिक बल्वान कौन है जीवन चोकि वह इतन अधिक पापो को भी सेहन कर सकता है सिकंदर भारत से एक सच्चे योगी को अपना गुरु बना कर ले जाने में सफल हो गया उस योगी का नाम कल्यान था जिनका दूसरा नाम स्वामी स्पाइन्स भी था और जिने युनानी लोग कालनोस कहने लगे वे सिकंदर के साथ पार जरजर शरीर त्याग दिया इतिहासकारों ने लिखा है कि युनानी सानिकों के आश्चरे का ठिकाना ना रहा जब उन्होंने देखा कि उस योगी को न शारीरिक यातना का कोई भय था न मृत्यु का अगनी ज्वालाओं के बीच जलते हुए वे एक शन के लिए भी कभी अ बेविलोन में मिलूंगा सिकंदर फारस से आगे बढ़ा और एक वर्ष बाद बेविलोन में मर गया हिंदू गुरु ने सिकंदर से जो कहा था वह उनका यह कहने का तरीका था कि वे जीवन और मृत्यों में सिकंदर के साथ रहेंगे युनानी इतिहासकारों ने भारतिय सम और प्रेणा प्रत्ष शब्द चित्रों की छाप छोड़ी है एरियन लिखते हैं कि हिंदू न्याय लोगों की रक्षा करता है और उसने यह विधान बना रखा है कि कोई भी मनुष्य किसी भी परिस्तिति में दास नहीं बनेगा बलकि स्वयम स्वतंतरता का उब्भोग कर करते हुए यह ध्यान रखेगा कि सभी मनुष्यों को समान रूप से स्वतंतरता का अधिकार है एक दूसरी पुस्तक में लिखा है भारतिये लोग ब्यास पर पैसा नहीं देते उनमें रिण का लेन देन नहीं होता अन्याय करना या अन्याय सेहना भारत की प्रथा के बिखार सल प्राकृतिक उपायों का अबलंबन किया जाता है कि सी रोक से मुप्टि के लिए आशधियों का प्रयोक करने की अबेख्षा पथ्य परेच का सहरा लिया जाता है मलहमों और प्रलेपों का प्रयोक सर्वाथिक प्रचलित है अन्य सभी औशदोप चारों को खातक माना जाता है युद्ध करना केवल क्षत्रियों का काम था शत्रु सेना भी खेतों में काम करते किसी क्रिशक को कोई हानी नहीं पहुँचा दी क्योंकि इस वर्प के लोगों को लोकोप कारी माना जाता है इसने उन पर आक्रमन करना वर्जित है भूमी इस प्रकार विद्ध्वन्स से सुरक्षित रहने के कारण विपुल अनाच पैदा करती है और महान निवास करने वाले लोगों का जीवन सुखी बनाने के लिए आवश्यक तत्वों की पूर्टी करती है मैसूर राज में सर्वत्र पाय जाने वाले धार्मिक स्थल धक्षिन भारत के अनेका नेक बहान संतों की याद दिलाते रहते हैं इन में से ही एक महान संत थायू मानवर नेक चुनोती पूर्ण कविता लिखी है तुम मदमस्त गज को नियंतरन में ला सकते हो तुम रीच और व्याग्र का मूँ बंद कर सकते हो सिह की सवारी कर सकते हो और नाक के साथ खेल सकते हो तुम किसी भी धातु को स्वर्ण में बदल कर जीविका कमा सकते हो तुम अद्रिश्य होकर पूरी स्रिष्टि का प्रमण कर सकते हो देवताओं को अपने दास बना सकते हो सदा के लिए युबा रह सकते हो तुम पानी पर चल सकते हो और अगनी में वास्ट कर सकते हो परंतु मन का नियंत्रण इन सब से श्रेश्ट और अधिक कठिन है भारत के दक्षणी छोर पर अत्यंतु जाओ भूमी का सुन्दर राज्य है त्रावनकोर यहां नदियों और नहरों से ही मुख्य रूप से यादायात होता है अतीत में युद्धों और छोटे-छोटे राज्यों का त्रावनकोर राज्य में विले कर लेने के पापों का प्रतिवर्ष प्रायश्चित करने की बंच परंबरा यहां के राज़ परिवार में है प्रतेकवर्ष 56 दिन तक महराजा दिन में तीन बार मंदिर जाकर वेद मंत्रों और स्तोत्रों का श्रवन करते हैं इस प्रायश्चित अनुष्ठान की समाती लक्ष दीपमुट्सव जा मंदिर में एक लाग दीप जला कर होती है भारत के दक्षनपूर्व दटपर मद्रास प्रेसिदेंसी में समुद्र से घिरे सपाट विस्तीन भूप्रदेश पर बना शहर है मद्रास इसी राज़ में दूसरा एक शहर है स्वर्ण नगरी गांजी वरम जो पल्लव राजाओं की राज़धानी थी ये राजा इस्वी सन की प्रारंभिक शताद्यों में यहां राज्य करते थे वर्तमान मद्रास प्रेसिदेंसी में महात्मा गांधी के अहिंसा सिद्धांद का काफी प्रचार हुआ है जहां तहां सफेद गांधी टोपी दिखाई देती है तक्षन भारत में महात्मा गांधी के प्रयतनों से अनेक महत्वपूर्ण मंदिरों के द्वार अस्प्रिश्यों के लिए खुल गये हैं तथा जाती प्रथा में भी अवस्थाओं के अनुरूप मानव जाती चार मुख्यवर्णों में विभाजित है वे जो शारेरिक श्रम द्वारा समाज की सेवा कर सकते हैं अर्थात शूत्र दूसरे वे जो अपनी मानसिक्ता कौशल, क्रिशी कर्ब, व्यापार वानेज और साधारन तोर पर खुद्योग व्यावसाय अर्थात वानेक वृत्ति द्वारा समाज की सेवा कर सकते हैं यानि वैश्य तीसरे वे जिनमें प्रशासन कार्य संचालन तथा संरक्षन की मनो वृत्ति एवं क्षमता होती है अर्थात शासक तथा योध्धा यानि शत्रिय और चौथे वे जिनकी प्रवृत्ति चिंतन मनन की होती है जिनमें आध्यात्मिक प्रेणा जाग गई होती है और जो दूसरों में यह प्रेणा जगा सकते हैं अर्थात ब्रामभर महाभारत में कहा गया है मनुने समाज को ज्यान, सद्गोण, आयू, रिष्टेदारी और अंत में संपत्ति के आधार पर लोगों को सम्मान देने का निर्देश दिया है वैदिक काल के भारत में धन के संचे को और ऐसे धन को जो लोकोपकार के लिए उपलब्द ना होता हो ग्रिणा की द्रिष्टी से देखा जाता था अत्यंत धनवान लोगों को भी यदि वे क्रिपण हों तो समाज में हीन स्थान मिलता था काल के प्रवाह में जब वर्नाश्रम व्यवस्था जाती प्रथा के चौकटे में जकल गई तो समाज के लिए गंभीर रूप से हानिकारक बन गई 1947 में स्वाधिनता प्राप्ट करने के बाद भारत धीरे धीरे परंतु निश्चित रूप से जन्म पर नहीं बलकि केवल नैसर के गुड कर्म पर आधारेत जाती प्रथा के प्राचीन मूलियों की पुनर स्थापना की दिशा में आगे बढ़ रहा है प्रित्वी पर प्रतेक राश्र को दुख उत्पन्न करने वाले अपने ही विशिष्ट कर्म संचय को भोगना पड़ता है और इस प्रकार कर्मों को समात्र करना पड़ता है अपनी बहुमुखी प्रतिभा और अदम में आत्मशक्ति से भारत जाती व्यवस्ता में सुधार लाने में सफल हो रहा है दक्षन भारत इतना लुभावना है कि श्री राइट और मैं वहाँ अपने प्रवास को और बढ़ाना चाहते थे परांतु निश्ठोर समय हमें इसकी अनुमदी नहीं दे रहा था कोलकता विश्वेद्याले में इंडियन फिलोसफिकल कॉंग्रेस के समाबंद सत्र में व्याख्यान देने का मेरा दिन निकटा रहा था मैसूर में अपने प्रवास के अंत में इंडियन एकेडमी ऑफ साइंसेस के अध्यक्ष सर सीवी रमण से मैंने भेट दी और उनके साथ बारतालाब में मुझे बड़ा आनंद आया इस प्रतिभाशाली भौतिक विज्ञानी को 1930 में प्रकाश प्रसरंड में उनके द्वारा किये गए आविशकार के लिए नोबेल पुरसकार से सम्मानित गया था उनका आविशकार रमन इफिक के नाम से प्रसिद्ध है मदरास के शिश्यों और मित्रों से अनिच्छा पूर्वत विदा लेकर श्री राइट और मैं अपनी यात्रापण निकल पड़े रास्ते में हम लोग सदाशिव ब्राम्हन की पुर्णे स्मिर्थी में बने एक छोटे से मंदिर के दर्शनार्थ रुके अठार्मी शताब्दी के इस संद की जीवन गाथा अनेक चमतकारों से परिपूर्ण है इन्ही सदाशिव का एक बड़ा मंदिर नेरूर में है काजरन के कुछ नियम लिखे थे जिसे उस राजा के बाद राजगदी पर बैठने वाले वहां के सभी राजाओं ने एक पवित्र धरोवर के रूप में संभाल कर रखा है और सदैव उनका पालन करने का प्रयास किया है सदाशेव पूर्ण ग्यानी संत थे तथा सभी को प्रिय थे उनके बारे में दक्षन भारतिये ग्रामों में अभी भी विलक्षन कहानिया प्रचलित है एक दिन वे कावेरी तट पर समाधी में लीन बैठे थे कि अचानक बार आई और लोगों ने उन्हें बार में बह जाते हुए देखा इसके कई सप्ता बाद वे कोयम बटूर जिले में कोडु मुडी गाउं के निकट मिट्टी के नीचे दबे हुए पाए गए मिट्टी हटाने वाले ग्रामीनों के फावड़े जब उने लगे तो वे उट खड़े हुए और तेजी से महा से चल दिये एक वयो विद्ध वेदान्ती पंडित को आध्यात्मिक तर्क युद्ध में परास्त करने पर गुरू से फटकार मिलने के कारण सदाशिफ मुनी यानि मौनी बन गए उनके गुरू ने कहा था तुम्हारे जैसा युबक जीप पर सैयम रखना कब सीखेगा? आपके आशीरवात से अभी इसी क्षण से सदाशिफ के गुरू स्वामी श्री परम शिवेंद्र सरस्वती थे जिनोंने देहर विद्या प्रकाशी का लिखी है तथा उत्तर गीता पर भी एक अत्यंत गहन्टी का लिखी है कुछ संसारी लोग भगवत प्रेम में मस्त होकर प्राया साड़कों पर लाच शर्म छोड़कर नाश्ते सदाशिफ को देखकर आहत हुए उन्होंने विद्वान गुरू के पास जाकर शिकायत की महराज, सदाशिफ पागल से अधिक कुछ नहीं है परन्तु परम शिवेंद्र महराज ने आनंद के साथ मुस्करा कर कहा आहा, काश यदि सभी इस प्रकार के पागल बन सकते सदाशिफ के जीवन में भगवान के हस्तक शेप की अनेक बिलक्षन और सुन्दर घटनाएं घटित हुई इस संसार में बहुत सा न्याय प्रतीत होता है परन्तु भगवदभट इश्वर के तक्षन न्याय के असंख ये प्रसंगों के साक्ष दे सकते हैं समाधी अवस्था में मगन सदाशिफ एक रात एक धनी ग्रहस्त के अनाज गोदाम के पास आकर रुप गए पहले से चोरों की तलाश कर रहे तीन नौकरों ने उन्हें देख लिया और उन पर वार करने के लिए अपनी लाठियां उठाई और आश्चर रहे उनके हाथ उपर ही उठे रह गए भोर में सदाशिफ के माहा से जाने तक वे तीनों मूर्तियों के समान वैसे ही हाथ उपर उठाए खड़े रहे एक बार मजदूरों के एक सरदार ने मजदूरों के साथ इस संद को भी जबरदस्ती लखणी ढोने के काम में लगा दिया मौनी संद ने विनम्रत पूर्वक बाबोश्ट होया और नियत स्थान पर पहुँचने पर जैसे ही उन्होंने महा लगाए हुए विशाल धेर पर अपनी लखनियां रग दी पूरे धेर में से अगनी ज्वालाएं फूट पड़ी त्रेलंग स्वामी की तरह ही सदाशिव भी कोई वस्त्र धरण नहीं करते थे एक दिन सुबह अनव धान से वेक मुसल्मान सरदार के तंबू में पहुँच गए दो महिलाएं चीक पड़ी सरदार ने अपनी तलवार से सदाशिव पर बार कर दिया सदाशिव का हाथ कटकर जमीन पर गिर गया यह सब उनके ध्यान में भी नहीं आया और वे निर्विकार भाव से महा से चल दिये आश्चेर्य मिश्वित भाए और पश्चाताप से दगधुए मुसल्मान सरदार ने समीन पर पड़ा हाथ उठाया और सदाशिव के पीछे चल पड़ा सदाशिव ने वा हाथ लेकर उसे रक्त स्राब होते ठूट में घुसा दिया मुसल्मान सरदार ने विनम रहोकर जब आध्यात में कुपदेश की आचना की तो सदाशिव ने अपनी उंगली से रेत पर लिखा जो करने की इच्छा हो वह मत करो तब तुम जो चाहोगे वह कर सकोगे इस संथ के प्रभाव से मुसल्मान मन की शुद्ध वस्ता में पहुँच गया था इसलिए इस परस पर विरोधी प्रतीत होते उब देश के सही अर्थ को उसने समझ लिया कि अहंकार पर विजय के द्वारा ही आत्मा की मुक्ती होगी इस छोटे से उब देश का ध्यात्मिक आगहात इतना शक्तिशाली था कि वह योध्धा सदाशिव का उन्नत शिश्य बन गया अपने पुराने रास्तों पर वाफ फिर कभी नहीं लोटा श्री सदाशिव के समक्ष गाउं के बच्चों ने एक बार 150 मिल दूर मदुरे का मेला देखने की इच्छ व्यक्त की योगी ने बच्चों को इशारा किया कि वो उनके शरीर का स्पर्श करें बच्चों के स्पर्श करते ही तच्छन सब के सब मदुरे पहुँच गए वहां हजारों तीर्थ यात्रियों के बीच बच्चे खुशी से गूमते रहे कुछ घंटो बाद योगी वर परिवहन के अपने उसी सरल ढंक से बच्चों को वापस गाउं में ले आए बच्चों के माता पिता चकित होकर उनके मुझसे मदुरे की शोभा यात्रा का असंदिक दुबर्णन सुन रहे थे और बच्चों के हाथों में मदुरे की मिठाईयों के पैकेट भी देख रहे थे एक लड़के को इस कहानी पर विश्वास नहीं हुआ उसने बच्चों की बातों का और सदाशिव का उबहास किया अगली बार जब श्री रंगम में मेला लगा तो वह लड़का सदाशिव के बास गया परिहास करने के स्वर में वह बोला महराज उन बच्चों को आप जैसे मदुरे ले गए थे बैसे मुझे भी श्री रंगम क्यों नहीं ले जाते सदाशिव ने उसकी यह इच्छा पूरी कर दी अल़का दूसरे एक शर्ण उस सुदूर शहर की भीड में पहुँच गया पर जब वह वापस लोटना चाहता था तो अफसोस संद महराज कहां थे आखेर पध्यात्रा के साधारन माध्यम का अवलंब कर उस टलके को ठक हार कर अपने घर पहुँचना पड़ा दक्षन भारत से निकलने से पहले श्री राइट और मैं श्री रमण महर्शी से मिलने के लिए तिरुवन्ना मलई के पास पावन अरुनाचल परवत की तीर थियात्रा करने गए श्री रमण महर्शी ने अत्यंत प्रेम पूर्वग अपने आश्रम में हमारा स्वागत किया और पास ही रखे इस्ट वेस्ट पत्रिका के धेर की और हाथ दिखाया हम जितने समय तक उनके पास उनके शिश्यों के साथ रहे उसमें अधिकांश समय महर्शी मौन ही रहे उनके मुख मंडल पर ईश्वर ये प्रेम और प्यान का तेश था दुखी मानव को अपनी पूर्णता की विस्त्रेत अवस्था को पुन्हे प्राप्त करने के लिए श्री रमण का यह उपदेश है कि उसे निरंतर अपने आप से यह प्रश्ण करना चाहिए मैं कौन हूँ? सच मुच, बहुत बड़ा प्रश्ण अन्य सब विचारों को द्रिणता पूर्वक दूर धकेल देने से साधक शीग्री अपने सच्चे स्वरूप की गहराईयों में उतरता चला जाता है और दूसरे विचारों से मन भ्रमित होना बंध हो जाता है भारत के इस ज्ञानी महर्शी ने लिखा है द्वैत को और दृत्व को कोई सहारा चाहिए बिना सहारे के विउत्पन नहीं हो सकते उस सहारे का ज्ञान प्राप करने से विधीले पढ़कर नश्ट हो जाते है यही सत्द्य है जो इसे जान जाता है वह फिर कभी नहीं लड़ ख़़ाता जो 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 फिर के विखा जो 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 ख़़ए 42 अपने गुरु के साथ कुछ अंतिम दिन गुरु जी, आज आपको अकेले देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है कुछ फल और गुलाब पुश्मों की सुगन्द से महक रही टोकरी हाथ में लिए मैं अभी अभी श्रीराम पुराश्रम पहुचाई था श्रीयुक्तेश्वर जी ने दीन भाव से मेरी ओर देखा तुम्हारा प्रश्न क्या है? गुरु देव कमरे में नजर दोड़ा रहे थे मानुब बच निकलने का कोई रास्ता ढून रहे हूँ गुरु जी, मैं हाई स्कूल का एक युवा विद्यार्थी था जब आपके पास आया था अब मैं प्राण हो गया हूँ यहां तक कि एक दो बाल भी अब सफेद हो गये हैं आपने हमारे मिलन के प्रथम शन से लेकर अब तक सदा ही अपने मुग प्रेम की वर्शा मुझ पर की है पर क्या आपके ध्यान में यह बात आई कि केवल उस पहले दिन ही आपके मुख से निकला था मैं तुमसे प्रेम करता हूँ मैं याचना भरी द्रिष्टी से उनकी और देख रहा था गुरुदेव ने अपनी द्रिष्टी चुका ली योगानन मुख रेदय की गहराईयों में सुरक्षित बैठी प्रगार प्रेम की सुकुमार भावनाओं को क्या भावशून्य शब्दों में प्रकट करना आवश्यक है गुरुजी मैं जानता हूँ कि आप मुझसे बहुत प्रेम करते हैं फिर भी मेरे नश्वर कान आपके मुख से उन शब्दों को सुनने के लिए तरस्ते हैं जैसी तुम्हारी इच्छा अपने बैवाहिक जीवन में मुझे एक पुत्र की चाहती ताकि मैं उसे योगमार्ग की शिक्षा दे सकू परंदु जब तुम मेरे जीवन में आए तब मैं संदोष्ठ हो गया तुम में मुझे मेरा पुत्र मिल गया फ्रियुपतेश्वर जी की आँखों में तो इस पश्ट अश्रुबिंदु छला गाए योगनन्द मुझे सदा ही तुमसे प्रेम रहा है और सदा ही रहेगा आपके इन शब्दों ने मेरे लिए स्वर्ग के सारे द्वार खोल दिये है मुझे ऐसा लगा मानो मेरे हृदय पर से एक भारी बोज हट गया हो जैसे उनके शब्दों से वा बोज सदा के लिए पिखल कर बह गया हो मैं जानता था कि वे आत्मस्त हैं और भावुकता के लिए उनके स्वभाव में कोई स्थान नहीं था फिर भी उनका मौन मैं समझ नहीं पाता था कभी कभी मुझे लगता था कि उन्हें संतुष्ट करने में मैं विभल हुआ था उनके विलक्षन स्वभाव को पूरी तरह पहचानना कठिन था उनका स्वभाव गंभीर, स्थिर और बाहे जगत के लिए दुर्बोध था जिसके सारे मूल्यों को कप के पीछे छोड़कर वे आगे बढ़ गए थे कुछ दिन बाद मैंने कोलकता के एलबर्ट हॉल में विशाल श्रोता समुदाई के सामने व्याख्यान दिया उस अबसर पर श्री उक्तेश्वर जी संतोष के माहराजा और कोलकता के मेर के साथ मंच पर बैठने के लिए सहमत हो गए गुरुदेव ने मुझसे कुछ कहा तो नहीं पर मैं व्याख्यान के दौरान बीच बीच में उनकी ओर देख रहा था और मुझे लगा कि वे प्रसंद है फिर श्रीरामपूर कॉलेज से स्नातक हुए लोगों के सामने व्याख्यान देने का प्रसंग आया जब अपने पुराने साइपाठियों पर मेरी द्रिष्टी पड़ी और उनकी द्रिष्टी अपने पुराने पागल सन्यासी पर पड़ी तो आनंद के अशुरू सारा संकोच छोड़कर बहने लगे दर्शन शास्त्र के मेरे मधुर भाशी प्रोफेसर डॉक्टर खोशाल मेरा अविनंदर करने के लिए सामने आये हमारी पुरानी सारी गलत फहमिया काल के एंद्र जालिक स्पर्ष से विलय हो चुकी थी दिसंबर के अंथ में श्री राम पुराश्रम में दक्षणायन प्रारंब का महुत्सम बनाया गया हमेशा की तरह आसपास के स्थानों से और दूर दराश से श्री युक्तेश्वर जी के शिश्य एकत्रित हुए भक्तिपूर्ण संकीर्तन, कृष्णदा का मधुर गायन, आश्रम वासी बालक युवा शिश्यो द्वारा तैयार किया गया और परोसा गया महाप्रसाद आश्रम के आँगन में तारों के छत्र के नीचे खाचा खच भरे शिश्य समुदाय के सामने गुरु देव का अत्यांत प्रेणा प्रत प्रवचन सारी पुरानी स्मितियां फिर जाग उठी बीते वर्षों के वे आनंद पूर्ण उत्सव परन्तु आज रात कुछ नया भी होने वाला था योगनन आज की सभा में तुम प्रवचन करो अंग्रेजी में यद्धुरा अनोखा आदेश देते समय श्री उक्तेश्वर जी की आँखों में चमक आ गई थी कहीं वे मेरे प्रथम व्याख्यान के पहले जहास पर हुई मेरी दुर्दशा का तो विचार नहीं कर रहे थे महा उपस्थेत अपने गुरु भाईयों को मैंने वह किस्सा सुनाया और अन्त में अपने गुरु के प्रती कृतग्यता व्यक्त करते हुए भक्ति निवेदन के साथ अपना प्रवचन समाप्त किया ऐसी बात नहीं कि केवल उस जहास पर ही गुरु देव का अमोग मार्क तर्शन मुझे प्राप्त हुआ था मैंने कहा बलकि विशाल आतित्यशील अमेरिका में बिताय हुए पंद्रा वर्षों में दिन प्रति दिन सदा ही मुझे वह मिलता रहा जब सब लोग चले गए तो श्रीयुक देश्वर जी ने मुझे उसी शेयन कक्ष में बुलाया जहां इसी प्रकार के उत्सफ के बाद केवल एक बार उनके साथ सोने की आनुमती मुझे मिली थी आज मेरे गुरु देव वहाँ चुक चाप बैठे थे और उनके चर्णों में कुछ शिश्यगर्ण अर्द वृत्दाकार बैठे थे योगनन क्या तुम अभी कोलकता लोट रहे हो पर कल यहां अवश्य आ जाना मुझे तुम्हें कुछ बताना है दूसरे दिन दोपहर को कुछ आशीर वश्नों के साथ श्री उक्तेश्वजी ने मुझे सन्यास की उच्चतर पद्वी परमहंस प्रदान की मैं उनके चर्णों में प्रणाम कर रहा था तब उन्होंने कहा अब यह नई उपाधी तुम्हारी पुरानी स्वामी उपाधी का स्थान लेगी मेरे अमेरिकी शिश्यों को परमहंस जी शब्द का उचारन करने के लिए कैसी कैसी कठिनाईया आएंगी यह सोच कर मैं मनी मन हसने लगा इस संसार में अब मेरा कारे पुरा हो गया है अब तुम्हें ही इसे आगे चलाना है गुरुदेव शांधस्वर में कह रहे थे उनकी आखें शांध और सौम्यती मेरा हिदय भयाकुलता से धड़कने लगा वे आगे कहते गए पूरी के हमारे आश्रम का कारे भार समानने के लिए किसी को भेज दो मैं सब कुछ तुमारे हाथों में सौंप रहा हूँ तुम अपने जीवन की नौका को तथा संगठन की नौका को इश्वर के किनारे पर सफलता पूर्वक पहुचा सकोगे अश्रुपात करते हुए मैंने उनके चर्णों का आलिंगन किया वे उट खड़े हुए और अत्यंत प्रेम के साथ उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया दूसरे दिन मैंने राची से एक साधक स्वामी सेवानन को बुला लिया और उन्हें पूरी के आश्रम का कारेभार ग्रहन करने के लिए महाँ भेज दिया बाद में गुरुदेव ने अपनी भू संपती की व्यवस्था करने के सम्मंद में कानूनी पहलूँँँपर मेरे साथ चर्चा की उन्हें चिंता थी कि उनके देहत्याक के बाद उनके रिष्टेदार उनकी संपत्ती पर अपना हक बताएंगे और वे यह नहीं चाहते थे उनकी इच्छा थी कि उनके दो आश्रम और अन्य संपत्ती केवल लोकोप कारीकारियों के ही काम में लगाई जाए मेरे गुरु भाई अमूल्य बावु ने मुझे बताया अभी कुछ दिन पहले ही गुरु देव के खिदरपूर जाने का पूरा प्रबंद किया गया था पर वे नहीं जा सके यह सुनका रानिष्ट की आशंका से मेरा पूरा शरीर सिहर उठा जब मैं बार-बार इसके बारे में पूछने लगा तो श्री उक्तेश्वर जी ने केवल इतना ही कहा मैं अग कभी खिदरपूर नहीं जा पाऊंगा एक शण के लिए गुरु देव भैभीत बालक की भाती कांप उठे पतंजली ने लिखा है बड़े-बड़े संतों में भी अपने देह के प्रती उसके अपने स्वरूप के कारण किंचित सी आ सकती रहती है मृत्यों पर मेरे गुरु देव जब कभी प्रवचन करते थे तो प्राया साथ में यह कहते थे ठीक उसी प्रकार जैसे दीर्ग काल तक बिंजरे में रहने वाला पक्षी बिंजरे का दर्वाजा खोल देने पर भी उड़ जाने में हिच की जाता है मैंने अश्रु रुद्ध कंट से उनसे याशना की गुरु जी, कृपा करके ऐसा मत कहिए कभी भी ऐसे शब्द मुझसे मत बोलिये शांत मुसकान श्रियुक्तेश्वर जी के चहरे पर फैल गई उनका एक्यासिमा जन दिन पास आ रहा था फिर भी वे स्वस्त और मजबूत दिखाई दे रहे थे देन प्रतिदेन अपने गुरु देव के प्रेम की वर्षा में नहाते हुए जो शब्दों में तो प्रकट नहीं होती थी परन्तु मन को जिसका दीवर बोध होता था मैंने अपने मन से उनके द्वारा अपने दे त्याक के बारे में दिये गए विविद संकेतों को निकाल दिया गुरु देव इस महीने में प्रयाग में कुम्ब मेला लग रहा है मैंने एक बंगाली पंचांग में दी हुई कुम्ब मेले की तिधियां उन्हें दिखाई तुम क्या सक्मुझ जाना चाहते हो मेरे ध्यान में यह बात नहीं आ सकी क्यों की इच्छा नहीं थी कि मैं उन्हें छोड़कर कहीं जाओ मैंने कहा एक बार आपको प्रयाग के कुम्ब मेले में ही बाबा जी का दर्शन प्राप्थ हुआ था शायद इस बार मुझे भी वध्दुर्लप सभाग के प्राप्थ हो जाए मुझे नहीं लगता कि महा तुम्हें उनका दर्शन होगा मेरे गुरू चुप हो गए मेरी योजनाओं में वे बाधा नहीं डालना चाहते थे जब दूसरे दिन मैं कुछ लोगों को साथ लेकर प्रयाग जाने के लिए निकल रहा था तब गुरुदेव ने अपने स्वाभाविक धंग से मुझे आशिर्वात दिया स्पष्ट है कि श्री उक्तेश्वर जी के व्यवहार में नहित संकेतो का अर्थ ही मेरे ध्यान में नहीं आ रहा था च्योंकि भगवान मुझे अपने कुरू के महा प्रयान की घटना को असहाय होकर देखते रहने के लिए विवश होने से बचाना चाहते थे मेरे जीवन में यह हमेशा ही हुआ है कि जब कभी मेरे किसी प्रिया जन की व्रित्य होई तब भगवान ने सहानु भूती पूर्वत मुझे उस थान से दूर ही रखा 23 जन्वरी 1936 को हम लोग कुम्भ मेले में पहुंचे लगभग 20 लाख लोगों का उमरता जन्सागर मन पर अपनी एक विशिष चाप डाल रहा था बलकि मन को विभोर कर रहा था साधारण से साधारण देहातियों में भी ईश्वर के महत्व के प्रती और उसकी प्राप्ति के लिए संसार का त्याग करने वाले साधू सन्यासियों के प्रती अनन्य श्रध्धा भारतिये लोगों की एक विशेष्टा है जूटे और पाखंडी सादू सन्यासी भी होते ही हैं परंदू उन गिने चुने सच्चे महात्माओं की खादेर जिन्होंने अपने आत्म प्रकाश से इस भूमी को धन्य किया है भारत सभी सादू सन्यासियों के प्रतिश्द्धा भाव रखता है उस द्रिश्द्ध को देखने वाले पाश्च्चातियों के लिए इस राश्व की धणकन को पहचानने का उस अध्यात में एक उमंग को पहचानने का ये अपूर वबसर था जिसके बल पर भारत ने काल के कठोर आघातों को सहते हुए भी अपने प्राणों की रक्षा की है वहां हमलों का पहला दिन तो केवल आश्चर्य पूर्वक निहारते रहने में ही बीथ गया पापों से मुक्ति के लिए लोग हजारों की संख्या में पवित्र गंगा में स्नान कर रहे थे प्राम्ण बुरोहित शास्त्रोक्त विधी से पूजा पाट कर रहे थे मौन सादू सन्यासियों के चर्णों में भक्ती भाव के साथ विवेत सामगरी अर्पित की जा रही थी हाथी, अलंकारों से सजे हुए घोडे, राज पुदाना के धीरे-धीरे चलने माले उंद, सब कदारों में चल रहे थे और इनके पीछे हाथों में सोने और चान्दी के दंड या रेश्मी मकमल की पताकाई लिए नागा साधूं का जुलूस चल रहा था केवल कौपीन धारन की ये साधू छोटे-छोटे दलों में शांत बैठे थे उन्होंने सारे शरीर में भस्म रमाई हुई थी, जो सर्धी और गर्मी से उनकी रक्षा करती है उनके ललाट पर तृतिये नेत्र का प्रतीक चंदन तिलक लगा हुआ था केर्वेवस्त्र धारन किये, दंड कमंडल और भिक्षा पात्र लिये मुंडित मस्तक स्वामी वहां हजारों की संख्या में दिखाई दे रहे थे वे या तो इधर उधर चलते दिखाई देते, या अपने शिश्यों के साध धर्म चर्चा करते दिखाई देते त्याग की शान्ती उनके चेहरों पर चमक रही थी यहां बहां विक्षों के नीचे जलते लटों के बड़े बड़े धेरों के चारों और चित्र विचित्र साधू बैठे दिखाई दे रहे थे उनकी जटाओं के बड़े बड़े जूडे सिर्के उपर बंदे हुए थे कुछ साधूं की दाड़ी कई फुट तक लंबी थी जिसे उन्होंने गांट बांद कर रखा था वे चुप चाप ध्यान करते रहते या फिर अपने सामने से गुजरती भीड को हाथ उठाकर आशीरवाद देते रहते उस भीड में भिक्षुक भी होते हाथियों पर सवार महराजा भी होते रंग बिरंगी साडियां पहने चूडियों और पायल की रुण्जुन करती महिलाएं भी होती वकीर भी होते जिन्होंने अपने अत्यंत क्रिश हाथ विचित्र धं से उपर उठाए रखे होते ध्यान के लिए योगदंड हाथ में लिए चलते प्रमचारी होते आंतरिक पर्मानंद को गंभीर मुद्रा के पीछे चिपाए विनम्र साथू भी होते इस कोलाहल से उपर मंदिरों में आने का आदेश देने वाला मंदिरों का घंटा नाद अनवरत रूप से सुनाई देता रहता मेले में दूसरे दिन मैं अपने साथ के लोगों के साथ अनेक आश्रमों और अस्थाई कुट्यों में गया और वहां हमने सादू संतों का दर्शंकर उन्हें प्रडाम किया। स्वामी संप्रदाय की गिरी शाखा के प्रमुक का भी आशिरवाद हमें प्राप्थ हुआ। तपस्वी वृत्ति के इस खीर का इस सन्यासी की आखों में मुस्कराहट के साथ साथ प्रखर तेज था। इसके बाद हम लोग एक अन्य आश्रम में गए। इस आश्रम के गुरू नौ वर्षों से मौन व्रद का पालन कर रहे थे। और केवल फला हार करते थे। आश्रम के मुख्य मंडप में मंच पर एक प्रग्या चक्षू यानि अंध साथू बैठे थे जिने शास्त्रों का अत्यांत गहरा ग्यान था और सभी संप्रदायों के लिए वे श्रद्धास्पत थे। उस शान्त आश्रम में मैंने हिंदी में वेदांत पर एक छोटा सा प्रवचन किया। और फिर हम लोग पास ही रह रहे स्वामी कृष्णानंद से मिलने गए। स्वामी कृष्णानंद आकरशक व्यक्तित्तु के सन्यासी थे। गुलाबी गार, बलशाली सकंद, उनके पास ही एक पालतु सीहनी लेटी हुई थी। स्वामी जी के आध्यात्म के साथ ओम का उच्चारन करना सिखा दिया था भक्त शेर्णी। इसके बाद हम लोग एक तरुन विद्वान सादू से मिले। श्री राइट की यात्रा दैनंदिनी में उस भेट का सुंदर वर्णन है। फोर्ड कार से हमने चर्मराते पीपापुल पर से गंगा पार की। फिर अति संकीन टेड़ी मेडी गलियों में से लोगों की भीड के बीच से होकर हमारी गाड़ी साप की तरहे धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी। रास्ते में नदी तक पर योगा नंद जी ने वह स्थान भी दिखाया जहां श्री युकतेश्वर जी बाबाजी से मिले थे थोड़ी देर बाद हम लोग कार से उदर कर कुछ दूर तक पैदल चले। रास्ते में साधुओं की धूनियों का घना धुमा भरा हुआ था और रित पर पाउं फिसल जाते थे। अंतते हम लोग घास फूस और मिट्टी की बनी कुछ अत्यंत साधारन जोबडियों के सामन तरुन परिव्रा जकसादू करपात्री महराज वहां वे पुआल पर पालती मार कर बैठे थे। उनके शरीर पर एक मात्र आवरण और संसान में उनकी एक मात्र संपत्ति था एक गेरवावस्त जो उन्होंने पहन रखा था और उसी का एक छोर अपने कंधों पर ओड़ दिव्य लग रहा था। हमारी ओर देखकर वे मुस्कुराय प्रवेश द्वार पर एक लाल टेन टिम्टिमा रही थी जिसके हिलते प्रकाश में जोपडी की दिवारों पर भिन भिन आकारों के छायाए नाच रही थी। उनके चेहरे पर और आँखों में तेज था और प्रेम और अध्यात्मिक वैभव ठूस ठूस कर भरा हुआ था। उनकी महांता के बारे में किसी को संदे हो ही नहीं सकता था। संसार से जो किसी भी प्रकार से जुड़ा ही ना हो उसके जीवन के सुक्की कल्गना कीजिए। ना कपड़ों का जंजट ना कुछ खाने की पांगते थे, पकाया गया खाना एक दिन छोड़ कर खाते थे, कोई भिक्षा पात्र पास नहीं रखते थे, रुपे पैसे को हात नहीं लगाते थे, कभी किसी चीज का संग्रह नहीं करते थे, ईश्वर में सदा पूर्ण विश्वास, कहीं आने जाने के लिए वहनों की को प्रती आसकती ना उत्पन हो जाए, और विनम्रता कितनी, वेदों के असाधारन ग्याता, काशी हिंदू विश्विद्याले से एमे और शास्त्री उपाधी प्राद, उनके चर्णों में बैठ कर मेरे मन में एक उदात्त भावना उभराई, यह सब प्राचीन और सच्चे को देखने की मेरी इच्छा का उत्तर प्रतीत हो रहा था, क्योंकि आध्यात में एक महापुरुषों के इस भूमी के वे सच्चे प्रती ने दिये हैं, करपात्री जी से मैंने उनके परिव्रा जग जीवन के बारे में कुछ प्रश्न किये, क्या सर्दियों के लिए भी कुछ बुस्तके अपने साथ रखते हैं, नहीं, जो लोग मुझसे कुछ सुनना चाहते हैं, उन्हें मैं अपनी स्मरन शक्ति से सुनाता हूँ, आप और क्या-क्या करते हैं, गंगा किनारे घूमता हूँ, उनके इंशान्द शब्दों को सुनकर, मैं उनके जीवन की को अपनाने के लिए लालाई थो उठा, मुझे अमेरिका और वहाँ अपने कंधों पर बैठे सारे उत्तर दाईतों की याद आई, एक शन्द के लिए खिंध होकर मैंने सोचा, नहीं योगनन्द, इस जन्द में गंगा किनारे घूमनत तुम्हारे लिए नहीं है, करपात् मेरिक अनुभव से बता रहे हैं, उन्होंने सरल हसी के साथ उत्तर दिया, आधा पुस्तकी ज्यान से और आधा अनुभव से, हम लोग थोड़ी देर ध्यान में मौन बैठे रहे, उनके पवित्र सानिध्य से उठकर जब हम लोग बाहर आए, तो मैंने श्री राइट से कहा वे सुनहरे तरण के सिंगासन पर विराजमान एक राजा है, उस रात हमने खुले आकाश के नीचे समीन पर बैठ कर पतलों में भोजन किया, थालिया आधी धोने की जंजट को भारत में जहां तक हो सके कदगर दिया जाता है, मन को मो लेने वाले उसकुम्व मेले में हम लो मेरे स्मृती पटल पर जितेंद्र मेरे साथ खड़ा था, हम दोनों ही स्तब्ध होकर संग मरमर में ढले उस स्वपन को देख रहे थे वहां से हम लोग व्रिंदावन में स्वामी केश्वानंद जी के आश्रम गए केश्वानंद जी से मिलने में मिरा उद्देश्य इसी पुस्तक से संबंदित था श्रीयुक देश्वर जी द्वारा किया गया बहानुरोद कभी भी मेरे दिमाग से निकला नहीं था कि मैं लाहिडी महाशे के जीवन पर कुछ लिखूं भारत में अपने प्रवास के दौरान मैं योगावतार के सगे संबंदियों और शिश्यों से संबंद स्थापित करने के प्रते गमसर का उप्योग कर रहा था उनके साथ हुए बारतालाप को मैं विस्तृत रूप से लिख रहा था गटनाओं और तिधियों को ठीक से मिला रहा था पुराने फोटो, पुराने पत्रों और कागजों को जमा कर रहा था लाहेडी महाशे समंधी मेरी समक्री निरंतर भरती जा रही थी मेरे सामने पुस्तक लिखने का जो श्रमसाद्धिकारे खड़ा था उसके बारे में सूचते ही दिल कुछ बैठा सा जाता था मैं प्रात्ना कर रहा था कि उस महान गुरू का जीवन चरित्र लिखने में मैं समर्थ हो सकूँ उनके अनेक शिश्यों को ये भै लग रहा था कि लिखित विवरण में उनके गुरू का कहीं अनादर न हो जाए या उनकी किसी बात का कहीं गलत अर्थ निरूपितना किया जाए पंचानन भटाचारे ने एक बार मुझसे कहा भी था कोई निर्जीव शब्दों में किसी अवतार के जीवन चरित्र के साथ शायद ही न्याय कर पाए लाहिडी महाशे के अन्य निकट शिश्य भी योगावतार को अपने हृद्यों में ही अमर गुरू के रूप में छिपाई रखना चाहते थे तथा भी लाहिडी महाशे ने स्वयम ही अपने जीवन चरित्र के बारे में जो भविश्यवाणी की थी उससे ध्यान में रखते हुए मैंने उनके बाहे जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करने और तथ्यों की सत्यता की जांच करने में अपनी ओर से कोई कसर नहीं रख छोड़ी। स्वामी केश्वानंद जी ने व्रिंदावन के अपने कात्याइनी पीठ आश्रम में हमारा हृदय से स्वाकत किया। यह आश्रम इंटों का बना विशाल भवन है जिसमें भारी भरकम काले स्थम्भ हैं। यह भवन सुन्दर उद्यान में स्थित है। वे शीग्रही हमें अपने बैठक खाने में ले गए जहां लाहेडी महाशे का परिवर्धित चित्र लगा हुआ था। केशवा नंद जी की आयू 90 वर्ष की हो चली थी, परंतु फिर भी उनका शरीर मजबूत और स्वस्त दिख रहा था। लंबे केश और हिम धवल दाड़ी के साथ वे मूर्तिमंत प्राचीन व्रिशी लग रहे थे। मैंने उन्हें बताया कि भारतिये सिद्धों पर अपनी पुस्तक में उनके नाम का उलेक करने की मेरी इच्छा है। महान योगी मित्भाशी होते हैं। इस दिये मैंने अनुनाई करते हुए मुस्कुरा कर कहा, क्रिपा करके मुझे अपने पूर्व जीवन के बारे में कु कुछ समय के लिए हरिद्वार के बाहर एक छोटा सा आश्रम मनाकत में रहता था। इस आश्रम के चारों और बड़े बड़े ब्रिक्षों का उपवन था। वह बड़ी शांत चगें थी। सापों की बहुलता के कारण महाज्यादा लोग नहीं आते थे। केश्वा नंजी हस पड़े। बाद में एक वर्ष गंगा की बाड उस आश्रम को और उसके साथ साथ सापों को भी बहा ले गई। तब अपने शिश्यों की साहता से मैंने यहां ब्रिंदावन में यहां आश्रम बनाया। हम में से किसी ने केश्वा नंद जी से पूछा कि वे हिमाले में ब बाग के साथ मेरा अचानक सामना हो गया। हटात मेरे मूझ से आवास निकल गई। बाग सतब धोकर एकदम मूर्तिवत खड़ा हो गया। मानों पथर बन गया हो। अपनी इन स्मृतियों पर स्वामी जी पुनहें हस पड़े। कभी कभी मैं अपने एकांत वास से निकल कर अपने गुरू के दर्शन करने बना रस चाता था। हिमाले के वीरानों में मेरे अनवरत भटकने के कारण वे मेरे साथ मजाग भी कर दे थे। तुम्हारे पाओं में चक्र है। एक बार उन्होंने मुझ से कहा। मुझे खुशी है कि हिमाले इतना विस्तृत है कि वह तु कोई उंचाई कभी दुर्गम नहीं थी। दो घंटे बाद वे हमें भोजन के लिए एक बरामदे में ले गए। मन ही मन मैंने हदाशा का निश्वास छोड़ा। यहां भी 15 प्रगार के पदार्थों से युक्त भोजन। भारतिय आतित्य को स्विकार करते एक बर्ष्ट से भी कम ही समय हुआ था और मेरा वजन 50 पॉंड बढ़ चुका था। परंत मेरे सम्मान में आयोजेत अंगिनत भोजो में इतने प्यार से बनाए गए किसी भी पदार्थ को लेने से यदि मैं इंकार करता तो उसे अश्यष्टता की पराकाश ठामाना जाता। भारत में अफस आरा आना अनपेक्षित नहीं था। मेरे पास तुम्हारे लिए एक संदेश है। मुझे आश्चर्य हुआ जो कि केश्वा नंद जी से मिलने की मेरी योजना के बारे में किसी को कुछ पता नहीं था। उन्होंने आगे कहा। पिछले वर्ष उत्तरी हिमाले में बद्री न पारे में सोचता हुआ मैं आग के पास बैठ गया। मेरी द्रिष्टी गुफा के प्रवेश द्वार पर लगी हुई थी जहां सूर्य प्रकाश दिखाई दे रहा था। केश्वा नंद मैं प्रसन हूं कि तुम यहां आए। मेरे पीछे से ये शब्द सुनाई दिये। चक मैं उनके चर्णों में साश्टांग लोट गया। पावजी ने कहा मैंने ही तुम्हें यहां बुलाया है। इसलिए तुम रास्ता भूल गए और इस कुभा में आ गए जहां अभी मैं रह रहा हूं। लंबे समय के बाद हम फिर मिले हैं। तुमसे पुने मिलकर मुझे प् मिलने आएगा। अपने गुरू और लाहिडी के जीवित शिश्यव से संबंदेत अनेक बातों में वह पूर्ण व्यस्त रहेगा। तुम्हारे पास जब वह आए तब उसे बता देना कि उसके मुझसे मिलने के लिए आतूर होते हुए भी मैं इस बार उससे नहीं मिलूँ बलकि किसी अन्य अफसर पर मिलूँगा। स्वामी केश्वा नंद जी के मुख से बाबा जी का यह सांत्वना प्रत संदेश सुनकर मैं गदगद हो गया। मेरे हृदय के किसी कोने में हो रही चुभन समाप्थ हो गई। अब मुझे इस बात का दुख नहीं रहा कि तेश्वा जी ने इंगित भी किया था। आश्रम में एक रात रहकर दूसरे दिन दोपहर को हम लोग कोलकता के लिए चल पड़े। यमुना के पुल पर से गुजरते समय व्रिंदावन के आकाश का भव्य द्रिश्य देखकर हम लोग आनंद से भर उठे। सूर्य ने आका की स्मृतियों से पुनीत हुआ है। यहीं पर एक अफदार और उसके भक्तों के बीच सदा बने रहने वाले महान दिव्य प्रेम को प्रकट करते हुए उन्होंने बालपन की भोली-भाली मधुरता के साथ गोपियों के संग लीला रची। अनेक पाश्चात्य टीकाकारों ने भगवान श्री कृष्ण के जीवन को समझने में भारी भूल की है। शास्त्रिय रूपक शब्दशय अर्थ करने वाले लोगों की समझ में नहीं आ सकते। एक अनुवादक की एक मनुरंजक भूल का उधारण इस बात को स्वश्ट करता है। यह कहानी मध्य युकीन सं रविदास से समंदित है। रविदास मानव में नहित आध्यात्मिक महिमा को अपने चर्मकार पेशे की भाशा में इस प्रकार गाते हैं। विशाल नील गगन के हेठे, रहे देवता चाम लबेटे। एक पाश्चात्य लेखत ने इसका जो छिचला आर्थ निकाला है, उस उसे देखकर कोई भी हसे बिना नहीं रह सकता। वह कहता है, उन्होंने बाद में एक कुट्या बनाई और उसमें चमडे से बनाई एक मूर्ती इस्थापित कर दी और उसकी पूजा शुरू कर दी। रविदास महान संथ कभीर के गुरू भाई थे। रविदास के गौर औ प्राप्त शिश्यों में चितोर की रानी भी थी। रानी ने एक बार अपने गुरू के सम्मान में एक विशाल भोज का आयोजन किया और उसमें बहुत बड़ी संख्या में ब्राह्मणों को निमंद्रित किया। परंतु ब्राह्मणों ने एक निम्न जाती चर्मकार के अध्यात्मिक पुनर्जागरन हुआ। मैं दम से खुटनों पर बैठ गया और भगवान से अपने गुरू के प्राणों की भिक्षा मांगने लगा। मैं ट्रेन पकड़ने के लिए पिता जी के घर से निकली रहा था कि मेरे अंतर में एक दिव्यवानी सुनाई दी। आज रात पुरी मत जाओ। तुम्हारी प्र प्रतनाएं आपको ठुकरानी पड़ेंगी। तो क्या आपकी इच्छा पर उन्हें उच्चतर कर्तव्यों के लिए जाना ही होगा। उनके दोनों और प्रकाश का एक एक बिंड था। क्या सब कुछ समाथ हो गया। अनुने पूर्वक मैंने अपने हाथ उपर उठा लिये। उन्होंने सेरह लाया और धीरे धीरे अद्रिश्य हो गये। दूसरे दिन सुबह पूरी स्टेशन के प्लैटवाम बर मन में अब ही आशा लिये मैं खाड़ा था। तभी एक अंजान व्यक्ति मेरे पास आया। क्या आपने सुना क्या आपके गुरुदेव चले गए। इसके बाद एक शब्द भी मुझ से निकाले बिना वह व्यक्ति चला गया। मुझे कभी भी इस बात का पता नहीं चल पाया कि वह कौन था या उसे कैसे मालूम हुआ कि मैं उस समय कहा मिलूँगा। मैं संद रह गया। मुझे प्लाइटफॉर्म की दीवार का सहरा लेना पड़ा। यह बात मेरी समझ में आ गई कि गुरुदेव नाना उपायों से वह रिदय विदारक समाचार मेरे पास पहुँचाने की चेश्टा कर रहे थे। अंतर में प्रचंड विद्रो धदकने लगा। मेरी आत्मा मानो ज्वाला मुखी बन गई थी। आश्रम पहुंचते पहुंचते मैं लगभग पूरी तरहें तूटने की गगार पर पहुंच चुका था। आंतरिक वानी बार बार प्यार से मुझे समझा रही थी। धीरज रखो, शान्त हो जाओ। मैंने आश्रम के उस कमरे में प्रवेश किया, जहां पदमासन में बैठा गुरुदेव का निश्प्राण शरीर अकल्पनिय रूप से जीवन्त लग रहा था। वह शरीर अभी भी पूर्णते स्वास्थ और सुन्दर लग रहा था। शरीर छोड़ने के कुछ दिन पहले मेरे गुरु को हलका बुखार अवश्य हुआ था। पर अनंत परमतत्व में उनके आरोहन कर जाने के एक दिन पहले उनका शरीर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गया था। नजाने कितनी ही बार मैंने उस प्रिय शरीर को देखा। मुझे विश्वास ही नहीं हो पा रहा था कि उसमें से प्राण निकल गए थे। उनकी तवचा अभी भी स्निक्थ और मुलायम थी। उनके चेहरे पर शांती का सुन्दर भाव था। अंतिम रह से मैं बुलावे के समय उन्होंने सचेत रहते हुए अपना शरीर छोड़ दिया था। शोक वेवल होकर मैं चीक उठा। बंगाल का सिह चला गया। दस मार्च को मैंने उनका अंतिम संसकार किया। पूरी आश्रम के उध्यान में सन्यासियों की प्राजीन परंबारा के अनुसार श्री उक्तेश्वर जी के पार्थिव शरीर को समाधी दी गई। बाद में आसपास और दूर दरास के इस्थानों से उनकी शिश्य अपने ग श्रीमत स्वामी श्री युक्तेश्वर गिरी महराज के महा प्रयान पर पूरी में 21 मार्च को भंडारा संपन्ध हुआ। इस अफसर पर उनके अनेक शिश्य पूरी में एक अत्रित हुए। स्वामी जी महराज की गणना भगवद गीता के महांतम टीकाकारों में होती थी। वे काशी के योगी राज श्री श्यामा चरण लाहिडी महाशे के अग्रगर्ण शिश्य थे। स्वामी जी महराज भारत के अनेका नेक योगदा सत्संग यानि सेल्फ रियलाइजेशन फे करने की शमता तथा उनकी गहन अनुभूती नहीं स्वामी योगा नंद को समुद्र पार जाकर अमेरिका में भारत के सद्गुरुओं के संदेश का प्रचार प्रसार करने की प्रेणा दी। भगवद गीता तथा अन्य शास्त्रों के उनकी व्याक्या पौरवात्य और पा उन्होंने धर्म में व्यज्ञानिक्ता लाने के लिए विवित पंथों और संप्रदायों के प्रमुकों के सहयोग से साधु सभा की स्थापना की। अपने देहांत के समय उन्होंने स्वामी योगा नंद को अपने उत्तरा धिकारी के रूप में साधु सभा का अध्यक्ष मनोनीत किया ऐसे महापुरश के देहावजान से भारत की बहुत बड़ी हानी हुई है जिन्हें उनके सानेध्य लाग का सौभा के प्राप्थ हुआ था वे भारत की सच्ची संस्कृती एवं साधना का उत्तरोत्तर विकास करें जो श्रीयुक्तेश्वर गिरी महराज में मूर शिश्य प्रफुल को मैंने कोलकता में ही बुला लिया और राची विद्याले में उसके प्रवेश्की व्यवस्था कर दी प्रफुल ने मुझे बताया उस दिन सुबह जब आग कुम्ब मेले में जाने के लिए निकल गए तो गुरुदेव धप से दीवान पर बैठ गए और कहने लगे योगा नंद चला गया योगा नंद चला गया फिर कुछ घूड ढंग से उन्होंने कहा मुझे उससे किसी और प्रकार से बताना पड़ेगा फिर वे घंटों मौन बैठे रहे इसके बाद के मेरे दिन व्याख्यानों कक्षाओं साक्षातकारों तथा पुरा किरिक सरिता को मैला किये जा रहे थे जो इतने वर्षों तक मेरी अनुभूतियों की बालू के नीचे अपने प्रभा मार्क से बहती आ रही थी वे दिव्यरिशी कहां चले गए शोक संतप्त आत्मा की गहराईयों से मैं मूख रुदन करते हुए अपने अंतर से पूछता जा रहा था कोई उतर नहीं आया मेरा मन मुझे सांथवना देने लगा यह अच्छा ही हुआ कि गुरुदेव का परम प्रेमी परमात्मा के साथ संपूर्ण मिलन हो गया अब वे अपने तेच से अक्षैधाम में सदा के लिए चमक रहे हैं मेरा रिदर विलाप कर रहा था अब तुम फिर कभी उन्हें श्रीराम को राश्रम में नहीं देख सकोगे अब फिर कभी तुम अपने मित्रों को उनसे मिलाने के लिए लाकर नहीं कह सकोगे देखो वे रहे भारत के ज्यानावदार श्रीराइट ने जून के प्रारम में हम लोगों के पश्चिम जाने के लिए मुंबई से जहास पकड़ने की सारी व्यवस्था कर दी एक पकवाड़े तक कोलकता में विदाई भोज और व्याख्यानों का सिलसिला चलता रहा उसके बाद मिस प्लेच, श्रीराइट और मैं अपनी फोर्ट कार से मुंबई के लिए निकल पड़े बहाँ पहुँचने पर जहास के अधिकारियों ने हमें अपनी यात्रा रद्द करने के लिए कहा क्योंकि उस जहास पर कार के लिए कोई जगह नहीं थी और हमें तो योरोप में फिर उसकी आविशक्ता पढ़ने वाली थी कोई बात नहीं मैंने खेन्नमन से श्री राइट से कहा मैं एक बार फिर बुरी जाना जाता हूँ और मनी मन कहने लगा मेरे अश्रूओं को फिर एक बार अपने गुरु देव की समाधी का अभिशेक करने दो तैताली स्वाथ्याय श्री उक्तेश्वर जी का पनुरुद्धार भगवान श्री कृष्ट मैं मुंबई में रीजेन्ट होटेल के अपने कमरे में बैठा था कि जगमगाते प्रकाश में भगवान का दिव्य रूप मेरे सामने प्रकट हुआ मैं तीसरी मंजिल के उस कमरे की उची खुली खिड़की से बाहर देख रहा था तब अचानक सामने वाली उची इमारत की छट के उपर यह अवर्णनी ये द्रिश्य मेरी द्रिश्टी के सामने प्रकट हो गया भगवान श्रीक्रेश्ट मेरी ओर देखकर हाथ हिलाते हुए मुस्कुरा रहे थे और सिर हिला रहे थे जब मैं उनके संदेश को समझ नहीं पाया तो आशीरवाद देने की मुद्रा में हाथ उठाकर वे अंतरधान हो गए मन एक अध्भुत आनंद से भर उठा और मुझे ऐसा लगा कि कोई आध्यात में घटना घटने वाली है पश्चिम की ओर मेरी यात्रा कुछ समय के लिए रद्ध हो गई थी कोलकता और पुरी वापस जाने के पहले मुंबई में मेरे कई व्याख्यानों का आयोजंग किया गया था भगवान श्री कृष्ण के दर्शन के एक सफ़ता बाद 19 जून 1936 को दो पहर में तीन बजे मैं मुंबई में होटेल के अपने कमरे में अपने पलंग पर बैठा थ्यान कर रहा था कि अचानक कमरे में एक दिव्य प्रकाश के फैलने से मेरा थ्यान तूट गया मेरे खुले और विस्मे विस्फारित नेत्रों के सामने संपूर्ण कमराई एक अद्भुत विश्व में बदल गया सूर्य प्रकाश एक स्वर्गिय तेज में बदल गया रक्त मास के शरीर में श्री उक्तेश्वर जी को अपने सामने खड़े देखकर आनंदा तेरे की लहरों पर लहरे मुझे बच्छाने लगी बेटा गुरुदेव ने अत्यांदिस नहें सिक्त कोमलस्वर में कहा उनके चहरे पड देवताओं को भी मोहित करने वाली ऐसी सुन्दर मुस्कान खेल वही थी उस समय जीवन में पहली बार मैंने उनका चरण स्पर्श नहीं किया बलकि उन्हें अपनी बाहों में भर लेने के लिए आतुर होकर आगे बढ़ा वह अपूर वक्षण परामानंद की उस बरस्ती वर्शा की तुलना में गत कुछ महीनों में जो व्यता बेदना मैंने सही थी वह कुछ भी नहीं थी मेरे प्रभू, मेरे गुरुदेव, मेरे प्रियतम, आप मुझे छोड़ कर क्यों चले गए आनंदा तिरे के कारण मैं असंबध बोलने लग गया था आपने मुझे कुम्ब मेले में जाने ही क्यों दिया आपको छोड़ कर जाने के लिए मैंने अपने आपको कितना कोसा है जहां मुझे बाबाजी का प्रथम दर्शन हुआ था उस तीर्ट स्थल का दर्शन करने की तुम्हारी आशावरी खुशियों पर मैं पानी नहीं फिरना चाहता था मैं तो थोड़ी देर के लिए ही तुम्हें छोड़ कर गया था क्या आप फिर से तुम्हारे पास नहीं आ गया हूँ पर क्या ये आप ही है गुरुदेव इश्वर के वही सिह अभी आपने जो शरीर धारन किया है वह क्या बिलकुल उसी शरीर के समान है जिसे मैंने पुरी की निर्दय बालू में समाधिस्त कर दिया था हाँ बेदा मैं बिलकुल वही हूँ यह रक्त मास का शरीर है मेरी द्रिष्टी में यह शरीर केवल आकाश्त तत्युका यानि एत्रियल है परम तु तुम्हारी द्रिष्टी के लिए यह जड़ दे है मैंने इस शरीष्टी के परमाणूँओं से एक पूर्णताए नई शरीर की स्रिष्टी की है जो बिलकुल उस स्वप्न स्रिष्टी के शरीर जैसा ही है जिसे तुमने अपनी स्वप्न स्रिष्टी की स्वप्न बालू में समादी दे दी थी वस्ततै मेरा पुनरुधान हो जुगा है पृत्वी पर नहीं बलकि एक सूख्ष्म लोग में इस पृत्वी के मानवों की तुल्ला में उस लोग में वास करने वाले लोग मेरे उच आदर्शों के अधिक अनुरूप है तुम और तुमारे उन्नत प्रियजंगी किसी दिन उस लोग में मेरे पास आ जाओगे मृत्युन जै गुरुदेव मुझे और अधिक बताईए गुरुदेव आनंद के साथ थोड़ा सा हस्ते हुए बोले प्रियवत्स क्या तुम अपनी पकड़ थोड़ी धीली नहीं कर सकते केवल थोड़ी धीली मैंने उन्हें अपने बाहु पाश में ऐसे कसकर पकड़ रखा था मानों नाक पाश में जकर लिया हो मुझे वही नैसरगिक हलकी सी सुगंदा रही थी जो पहले उनके शरीर से निकला करती थी जब कभी उन महान शणों की मुझे याद आती है तो अब भी अपने हाथों के अंदुरूनी हिस्सों में और हतेलियों में उनके दिव्य शरीर के उस रुमांचकारी स्पर्ष को मैं अनुभव करता हूँ श्री उक्तेश्वर जी ने बताया जिस प्रकार कर्मों से मुक्ती पाने में मनुष्यों की साहिता करने के लिए संतों और सत्गुरून को इस संसार में भेजा जाता है उसी प्रकार इश्वर ने एक सूक्ष्म लोक में वहां रहने वाले लोगों की मुक्तोने में साहिता करने का आदेश मुझे दिया है उस लोक को हिरण्य लोक कहते हैं वहां मैं उन्नात आत्माओं की सूख्ष्म जगत के कर्मों से मुक्ति पाने में और इस प्रकार सूख्ष्म जगत में बार बार उनर जन्म से मुक्त होने में साहिता करता हूँ। के जाकर निर्विकल्प समाधी में स्थित नहीं होता, तब तक वह हिरन्य लोक में प्रवेश्ट नहीं कर सकता। हिरन्य लोक के वासी उन साधारन सूख्ष्म लोकों से पहले ही पार हो चुके होते हैं जहां प्रित्वी के प्रायस सभी वासियों को मृत्यु परांद जाना परता है। वहां उन्होंने सूख्ष्म लोकों के अपने गत कर्मों के बीच नश्ट करडाले होते हैं। सूक्ष्म लोकों में इस प्रकार के आत्मोध धार का कार्य उन्नत सादकों के अत्रिक्त कोई नहीं कर सकता और तब अपनी आत्मा को सूक्ष्म जगत के कर्मों के शेश रहे लवलेशों से मुक्द करने के लिए इन सादकों को विधी के विधान के अनुसार फिरण्य लोक में जो सूक्ष में लोकों का सूर्य या स्वर्ग है, सूक्ष में शरीर धारण कर जन्म लेना पड़ता है, जहां उनकी साहिता करने के लिए मैं उपस्तित हूँ. मेरा मन अब गुरुदेव के मन के साथ इस प्रकार पूर्ण एक रूप हो चुका था, कि वे अपने शब्द चित्रों को कुछ हद तक शब्दों के द्वारा और शेश, विचार संक्रमन के द्वारा मेरे मन में पहुंचा रहे थे. इस प्रकार मैं उनके विचार चित्रों को तुरंत ग्रहन कर रहा था। सूक्षम जगत के लोगों का काम अपनी चेतना, भावनाओं और प्राण शक्ति से बने शरीश से चलता है। कारण शरीदारी जीव भावों के बने आनंद मैं कारण जगत में रहता है। मेरा कार्य उन सूक्ष में देधारियों का मार्क दर्शन करना है, जो कारण जगत में प्रवेश करने के लिए तैयार हो रहे हैं। पूज्ये गुरुदेव, सूक्ष में जगत के बारे में मुझे और अधिक बताईए। श्रियुक्तेश्वजी के कहने पर मैंने अपना आलिंगन धीला तो किया था, तथा भी अभी उन्हें अपनी बाहों में ही भर रखा था। मेरी अमूल्य ने थी, मुझ तक पहुँचने के लिए मृत्यों का भी उभास करने वाले मेरे गुरुदेव जो आये थे। गुरुदेव बताने लगे, अनेक सूक्ष्म लोग हैं, जिनमें सूक्ष्म देधारी प्राणी वास करते हैं। ये सूक्ष्म लोगवासी एक ग्रह से दूसरे ग्रह जाने के लिए सूक्ष्म बिमानों या प्रकाश के पिंडों का उप्योग करते हैं, जो विद्युत शक्ति या रेडियो धर्मी शक्तियों यानि रेडियो एक्टिव एनर्जी से भी अधिक गती से जाते हैं। प्रकाश और रंगों के सूक्षम स्पंदनों से बना सूक्षम जगत भौतिक स्रिष्टी से सैकडों गुना बड़ा है संपूर्ण भौतिक स्रिष्टी सूक्षम जगत के विशाल तेजों में गुबारे के नीचे एक छोटी सी थोस टोकरी के समान लटकी हुई है जिस तरह अंतरिक्ष में अनेक सूर्य और तारे भ्रमण कर रहे हैं उसी तरह सूक्षम जगत में भी अनेक सूक्षम सौर मंडल और सूक्षम नक्षत्र मंडल है वहां के ग्रहों के भी सूक्ष में सूर्य और सूक्ष में चंद्र है जो भौतिक सृष्टी के सूर्य चंद्रों से कहीं अधिक सुन्दर है सूक्ष में जगत के ये सूर्य चंद्र दुरुविय प्रकाश के समान दिखते है सूर्य का तेज, चंद्र के तेज से अधिक दीम्दिमान होता है। महा के दिन और रात, प्रित्वी के दिन और रात से अधिक लंबे होते हैं। सूक्ष में जगत असीम सुंदर, स्वच, शुद्ध और सुव्यवस्थित है। महा कोई निर्जीव ग्रह या बंजर भूमी नहीं है। खरबदवार, बैक्टीरिया, कीडे मकोडे, सापादी, प्रित्वी के अभिशाप महा नहीं है। सूक्ष में जगत में प्रित्वी की भाती परिवर्तनशील और अनिष्चित जलवायू और रितु नहीं है। महा सदैर चेरवसंत रितु की समशीतोष्न जलवायू रहती है। और यदा-कदा जोतिर में हिमपात होता है, तथा बहुरंगे प्रकाश की बारिश होती है। सूक्ष में जगत के ग्रहों पर स्फटिक जल की जीले, उज्वल समुद्र तथा इंद्र धनुशी नदिया बहुदायत में है। सूक्ष में जगत से सूक्ष मतर स्वर्ग, हिरणने लोक में तो नहीं, परंतु साधारन सूक्ष में जगत में करोणों जीव रहते हैं, जो कमोबेश नए-नए ही प्रित्वी से महां आय होते हैं। इनके अत्रिक, महासंक्य परिया, मत्सिकन्याय, मचलिया, पशु, बौने, भूदप्रेट और उपदेवता भी रहते हैं। ये सब अपने-पने कर्मों के गुरवत्ता इस्तर के अनुसार सूक्ष में जगत के विभिन्न ग्रहों पर रहते हैं। अच्छी और बुरी आत्माओं के लिए विभिन्न दैवी प्रसाद या इस पंदनात्मक शेत्रों की व्यवस्ता है। अच्छी आत्माएं मुक्त रूप से संचार कर सकती हैं। परंतु बुरी आत्माएं सीमित क्शेत्र में ही संचार कर सकती हैं। जिस प्रकार इस प्रित्वी की भूवी पर मानव रहते हैं, मिट्टी के अंदर क्रिमी रहते हैं, पानी में मचलियां रहती हैं और हवा में पक्षी रहते हैं। उसी प्रकार सूक्ष में जगत के विभिन निश्रेणियों के जीव, अपनी अपनी योगिता के अनुसार, विभिन ने प्रकार के स्पंदनात्मक खित्रों में वास करते हैं। विभिन ने सूक्ष में लोकों से निश्कासित होकर आए हुए पतित देवदाओं के बीच संघर्ष और युद्ध होता है, जिसमें वे प्राणाणूं के बम या मानसिक मंत्र शक्ती की स्पंदनात्मक किर्णों का प्रयोग करते हैं। ये जीव निमने सूक्ष में जगत के अंदकार में लोकों में रहते हैं और वहां अपने बुरे कर्मों का फल भोगते हैं। सूक्ष में जगत के इस अंदकार में कारागार के उपर के विस्तरित लोकों में सब कुछ तेजो में और सुन्दर है। सूख्ष में जगर, ईश्वर के एच्छा तता पूनता प्राप्ति की योजना के साथ प्रित्री की अपेक्षा अधिक स्वाभाविक तालमेल रखता है। प्रित्वी पर किसी ठोस पदार्थ को द्रफपदार्थ में, या किसी दूसरे रूप में किवल प्राकृतिक या रासायनिक प्रक्रियाओं के द्वारा ही परिवर्तित दिया जा सकता है। सूक्ष में जगतवासी अपनी इच्छा नुसार रूप धारन कर सकते हैं या उसे विसरजित कर सकते हैं। पुश या मचली या पशु कुछ समय के लिए सूक्ष में जगत के पुरुषों का रूप ले सकते हैं। सूक्ष में जगत के सभी जीवों को कोई भी रूप धारन करने की स्वतंतरता है। और वे आसानी से एक दूसरे से संपर्थ कर सकते हैं। फिर किसी भी अटल, निश्चित नियम से आवध नहीं है। उदारनार, सूक्ष में जगत के किसी भी व्रिक्ष को, सूक्ष में जगती आम या अन्य कोई भी फल, फूल या अन्य कोई भी वस्तु जिसकी इच्छा हो उत्पन्न करने के लिए कहा जा सकता है। और वह करेगा। सूक्ष्म जगत में कर्मों के अनुसार कुछ बंधनतों हैं, परंतु विविद रूपों में किसी विशेष्ट रूप का कोई विशेष महत्व नहीं है, वहां सब कुछ ईश्वर के स्विजनकारी प्रकाश्ट से स्पंदित है, महां कोई भी नारी गर्म से जन्म नहीं लेत सूक्ष्म जगत वासी, अपनी विराट इच्छा शक्ति की साहिता से विशेष्ट रचना के अनुसार लगू रूप दिये गए सूक्ष्म शरीर को अस्तित्व मेलाकर संतान को प्रकट करते हैं हाल ही में स्थूल शरीर से मुप्थ हुआ जीव, अपने समान ही मानसिक एवं आध्यात्मिक प्रवृत्यां रखने वाले सूक्ष्म जगतिये परिवार में उनके निमंतरन पर जन्म लेता है सूक्ष्म शरीर पर थंड या गर्मी या अन्य प्राकरतिक परिस्थितियों का कोई प्रभाव नहीं होता सूक्ष्म शरीर में सूक्ष्म मस्तिश्क अर्थाद प्रकाश का सहस्र दल कमल होता है तथा सुशुमना में इस्थे छाज जागरित चक्र होते हैं क्रिदय सुख्श्म मस्टिश्क से महा प्रान्षक्ति और प्रकाश प्राप्त करता है और उसे सुख्श्म नारियों तथा शरीर कोशिकाओं या प्रानानुओं में प्रभाहित करता है सूक्ष्म जगत के जीव प्रानाणूओं की शक्ति और पवित्र मंत्रों के स्पंदनों से अपने रूप में परिवर्तन कर सकते हैं अधिकांश जीवों का सूक्ष्म शरीर उनके अंतिम स्थूल शरीर की प्रतिमूर्ती होता है उसका चेहरा और शरीर प्रित्वी पर उसकी युवा वस्था में जैसा था वैसा ही दिखता है कभी कभी मुझ जैसा कोई अपनी व्रिधा वस्था का ही रूप बनाए रखना भी पसंद करता है गुरुदेव से तरुनाईट फूट फूट पड़ रही थी अतयय कहते हुए वे उल्लास के साथ हसने लगे गुरुदेव ने आगे कहा स्थानिक त्रियायामी भौतिक जगत का ज्यान केवल पंचेंद्रियों द्वारा ही हो सकता है परंदु सुक्ष मिलोकों का ज्यान सर्व समावेशत जटी इंद्रिय अर्थात अंतर ज्यान से होता है सारे सुक्ष में जगतवासी केवल अंतर ज्यान से ही शब, स्पर्ष, रस, रूप, गंद की अनुभूति कर लेते हैं उनकी तीन आखें होती हैं, जिन में से दो अर्धोन मीलिद होती है तीसरा और मुख्य सुक्ष मिनेद्र, जो ललाट में खाड़ा इस्थित होता है, खुला रहता है सुक्ष में प्राणियों के भी कान, नाख, आखें, जीब और त्वचा ये सारी बाहेंद्रियां होती है परंदु में शरीर के किसी भी हिस्से से कोई भी संबेदन प्राप्ट कर सकते हैं और इसके लिए विकेवल अंतर ग्यान का उप्योग करते हैं विकान या नाख या त्वचा से देख सकते हैं आखों से या जीब से सुन सकते हैं कान या त्वचा से स्वाध चक सकते हैं आदी मनुष्य के इस थूल शरीर को असंग के खत्रे रहते हैं और ये आसानी से घायल हो सकता है या इसके अंग भी आसानी से कटकर अलग हो सकते हैं। जबकि सूक्ष में शरीर भी कभी-कभी कट सकता है या उसमें खरो जा सकती है, परंतु इच्छा मात्र से बहुत तुरंथ ठीक भी हो जाता है। गुरुदेव, क्या सब सूक्ष में जगतवासी सुन्दर होते हैं। सूक्ष में जगत में सुन्दर्य को एक आध्यात्मिक गुर्माना जाता है। बाहरूप नहीं, श्री उक्तेश्वर जी ने कहा। इसलिए सूक्ष में जगत के लोग चहरे को अधिक महत्म नहीं देते। पर अंतु जब चाहे अपनी इच्छानुसार बिन्या सुन्दर शरीर धारन कर सकते हैं। जिस प्रकार धर्ती के लोग उत्सव समारों के अफसर पर नए वस्त्रालंकार धारन करते हैं। उसी प्रकार सूक्ष में जगत के लोग भी खास अफसरों पर विशेश प्रकार के शरीर धारन करते हैं। प्रिय भक्त को खुश करने के लिए उसी की इच्छा के अनुसार रूपधारन करते हैं। यदि उस भक्त ने भक्ती के द्वारा भगवान की आराधना की हो, तो वह भगवान को जगनमाता के रूप में देखता है। इसा मसी को अनन्त परम तत्व का पित्र रूप अन्य सब रूपों से अधिक अच्छा लगता था। स्रश्टा ने प्रतेक स्रिष्ट जीव को स्वतंत्र व्यक्तित्व प्रदान किया है। इस कारण सर्व शक्तिमान ईश्वर से कल्पनिये एवं अकल्पनिये सभी प्रकार के रूपों की मांगोती रहती है। मेरे गुरुदेव और मैं दोनों ही इस पर साथ साथ हसने लगे। श्री उक्तेश्वर जी अपनी बासुरी के समान मधुर आवास में आगे कहते गए। पूर्व जन्मों के मित्र सूक्ष्म जगत में एक दूसरे को आसानी से पहचान लेते हैं। मित्रता के अमरत्व को देख कर वे आनंदित होते हैं। और उसी के साथ प्रेम की अनश्वर्ता उनकी समझ में आ जाती है। जिस पर पृत्री पर होने वाले दुखत मित्य अभियोग के समय प्रायसंदे किया जाता है। सूक्ष में जगत वासियों का अंतर ग्यान सूक्ष और जड़ जगत के बीच के परदे को भेट कर पृत्री पर चलने वाली गतिविदियों का निरीक्षन कर सकता है। परंतु मानव सूक्ष में जगत को नहीं देख सकता। जब तक उसकी छटी इंद्रिय कुछ हद तक विक्सित ना हो जाए। हजारों प्रित्री वासियों ने सूक्ष में जगत की या किसी सूक्ष में जगत वासि के खषणिक झलक देखी है। हिरण्य लोप में वास्ट करने वाली उन्दत आत्माएं, सूक्ष में जगत के लंबे-लंबे दिन और रात में अधिकांश समय पर्मानंद में जागरित रहती हैं और स्रिष्टी को चलाने से संबंदे जटिल समस्याओं का समाधान करने में तता राह भटके लोगों के अर्थात प्रित्री पर वास करने वाली आत्माओं के उधार में साहिता करती रहती हैं। जब कभी हिरन्य लोकवासी सोते हैं तब कभी-कभी उन्हें स्वपनों की तरह सूख्ष्म दर्शनों की अनुभूती होती है। समान्यत उनके मन उच्चत्म निर्विकल्प समाधी के पर्मानंद की सचे दावस्था में मग्न रहते हैं। में या सत्यानु भूती में कोई भूल हो जाए तो अत्यांत दुख होता है यह उन्नत जीव अपनी प्रत्यक्रिती और प्रत्यक विचार को अध्यात्मिक नियम की दोश हीन सरवांग पूर्णता के साथ ताल मेल में रखने का प्रयास करते हैं सूख्ष में जगतवासियों क शब्दों से उत्पन्ध होने वाली जिन गलत पहमियों और संभ्रमों का सामना पृत्वी वासियों को करना पड़ता है उस सबका सूख्ष में जगत में पूर्णा भाव है जिस प्रकार सिनिमा के परदे पर प्रकाश के चित्रों के माध्यम से लोग चलते-फिरते और काम करते हैं उन्हें ऑक्सीजन से शक्ति ग्रहन करने की आविशक्ता नहीं होती मानव जीवित रहने के लिए ठोस्पदार्थों द्रफपदार्थों वायूं और प्राण शक्ति पर निर्भर रहता है परंतु सूख्ष में जगत के लोग मुख्यते दिव्य प्रकाश्ट से जीवित रहते हैं गुरुदेव क्या सूख्ष में जगतवासी कुछ खाते पीते हैं मैं अपने मन रिदय और आत्मा तीनों की सारी ग्रहन शमता एककत्रित कर गुरुदेव के अद्भुत वर्णन का रस्पान कर रहा था सत्तिकिया तींद्रिया अनुभूतियां सदा के ये वैसी ही रहती हैं उनमें कभी परिवर्दन नहीं होता जबकि छिचली इंद्रियानुभूतियां और मन पर पढ़ने वाली उनकी चाप कभी क्षण भंगोर या तुलनात्मत बास्तविक्ता से अधिक कुछ नहीं होती और उनकी स्मिती जल्दी ही धुंदली हो जाती है मेरे गुरू के शब्दों की इतनी गहरी छाप मेरे सारे अस्तित्व के पठल पर अंकित हो गई है कि कभी भी किसी भी समय अपने मन को अतिंद्रिय उच्च वस्था में ले जाकर मैं उस दिव्य घटना को फिर से पूर्ण रूप से अनुभव कर सकता हूं तेजस्वी किर्णों के समान दिखने वाली सब्जियां सूक्ष में जगत की भूमियों में बहुतायत में होती हैं उन्होंने कहा सूक्ष में जगतवासी सबजियां खाते हैं और प्रकाश के तेजस्वी जड़नों नदी नालों में बहने वाला एक प्रकार का अमरित पीते हैं जिस प्रकार प्रित्वी के लोगों के अद्रिश्य चित्रों को टेलिवीजन की मदद से अंतरिक्ष से खीच कर प्रकट किया जा सकता है और बाद में वे फिर से अंतरिक्ष में विसरजित हो जाते हैं उसी प्रकार अंतरिक्ष में बनस्पतियों और पौधों के विचरन करते ईश्वर निर्मित अद्रिश्य सूक्ष्म परिकल्पना चेत्र, सूक्ष्म जगतवासियों की इच्छा मात्र से महाप्रकट होकर सूक्ष्म ग्रह पर उतर आते हैं। इसी प्रकार उन लोगों की विलक्षन से विलक्षन कल्पनाओं से सुगंदित फूलों के पूरे पूरे उद्ध्यान महाप्रकट हो जाते हैं। प्रित्वी लोग से मुक्ष्म जगत में आये आत्मा की प्रित्वी पर लिये हुए अपने भिन्न भिन्न जन्मों के अनेकानेक संबंदियों, पिताओं, माताओं, पत्नियों, पतियों और मित्रों के साथ भेट होती जाती हैं। जब वे सूक्ष्म लोकों के विभिन्न हिस्सों में आमने सामने आते हैं। इसलिए उसकी समझ में नहीं आता कि वह किस से अधिक प्रेम करें। इस प्रकार बस सभी को ईश्वर की संदान के रूप में तथा ईश्वर की अभिव्यक्ति के रूप में प्रेम करना सीखता है। सूक्ष्म लोक में आने से पहले प्रित्वी लोक पर बिताए गए जन्म में विक्सित हुए कुछ नए गुड़ों के अनुसार, किसी आत्मा के बाहर रूप में परिवर्तर आ भी गया हो। तब भी सूक्ष्म जगतवासी अपने अचूक अंतर ग्यान की साहिता से उन सब प्रिय जनों को पहचान लेते हैं, जो दूसरे लोकों में बिताए गए उनके किसी जीवन में उन्हें कभी प्रिय थे, और सूक्ष्म जगत में उनके नए घर में उनका स्वागत करने हैं। स्रिष्टी के प्रतेग पर्मानु को अमिट स्वतंत्र अस्तित्व की देन स्रश्टा से मिली है। इसके सूक्ष्म जगत में कोई मेत्र किसी भी रूप में क्यों ना आए वह पहचान लिया जाएगा। जैसे प्रत्वी पर कोई अभिनेता या नाट्यक अलाकार किसी भी रूप में क्यों ना आए ध्यान से देखने पर पहचान ही लिया जाता है। सूक्ष्म जगत में जीवन की अवधी प्रत्वी लोग की अपेक्षा बहुत लंबी होती है। प्रत्वी की काल गरणा के मानकों के अनुसार कहा जाए, तो सामान्य उन्नती की हुई आत्मा सूक्ष्म जगत में साधारन तैफ 500-1000 वर्ष तक जीती है। जैसे कुछ Redwood व्रिक्ष अन्य व्रिक्षों से सहस्रों वर्ष अधिक जीते हैं, या कुछ योगी सैकडों वर्षों तक जीवित रहते हैं, जबकि अधिकांश मनुष्य 60 वर्ष की आयू से पहले ही मर जाते हैं। वैसे ही सुक्ष्म जगत में भी कुछ लोग वहां के जीवन की साधारन अवदी से कहीं अधिकाल तक जीवित रहते हैं। सुक्ष्म जगत में आने वाले लोग अपने भौतिक कर्मों के बोज के अनुसार वहां कम या अधिकाल तक रहते हैं। उनके भौतिक कर्मों का भार उन्हें एक सुनिश्चित अवदी में पुन्हे पृत्वी पर वापस खींच लाता है। सूख्ष्म जगत में रहने वालों को अपना तेज युप्त शरीर छोड़ते समय मृत्यू के साथ कष्ट कर संगर्ष नहीं करना पड़ता। परंतु इन में से कुछ लोग अपना सूख्ष्म शरीर छोड़ कर उससे भी सूख्ष्म कारण शरीर में जाने के विचार से किंचित खबरा उठते हैं। सूख्ष्म जगत अंचाही मृत्यू, रोग व्याधी और व्रिधावस्ता से मुक्त है। सूख्ष्म शरीर की मृत्यी होने पर जिन प्राणानों से भभ बना था वे सब प्राणानू यानि प्राण शक्ति की कडिखाएं बिखर जाते हैं। जड़ दे की मृत्य होने पर जीव का अपने रक्द मांस के शरीर का बोद नश्ट हो जाता है और सुक्ष्म जगत में अपने सुक्ष्म शरीर का बोद उसे होता है यथा समय सूक्ष्म जगत में उसकी मृत्य हो जाती है और इस प्रकार सूक्ष्म जगत के जन्म मृत्यों को अनुभव कर वह फिर स्थूल जगत के जन्म मृत्यों को अनुभव करता है इस प्रकार सूक्ष और स्थूल जन्म बृत्यु के चक्रों से बार-बार गुजरना ही माया बद्ध जीवों की अपरिहार्य नियाती है शास्त्रों में दिये गए स्वर्ग और नर्व के वर्णन सुनकर मनुष्य के अंतर्मन के गहन दल में सुक्ष्म जगत के और दुख में पार्थिव जगत के अनुभमों के इस्मृतियां कभी-कभी जागुटती है मैंने पूछा पूज्य गुरुदेव पृथ्वी लोप में और सुक्ष्म जगत में तथक कारण जगत में जो पुनर जन्म होते हैं उनमें क्या फर्क है यह ज़रा अधिक विस्तार से बताएंगे गुरुदेव ने बताना शुरू किया पृथक आत्मा के रूप में मनुष्य मूल ते कारण शरीर धारी आत्मा है यह कारण शरीर 35 बीज रूप भावों का गर्व स्थान है इन 35 बीजों से ही वे 35 मूल भाव शक्तियां या कारक विचार शक्तियां विक्सित हुई जिनसे विधाता ने बाद में 19 तत्वों वाले सूक्ष्म शरीर तथा 16 तत्वों वाले स्थूल शरीर का स्रिजन किया सूक्ष में शरीर के 19 स्तत्व मनों मैं, भाव मैं और प्राण मैं हैं ये 19 स्तत्व हैं बुद्धी, आंगार, चित्थ, मनस यानि इंद्रिय चैतन्य पंच ज्यानेंद्रिया जो शक्त, स्पर्ष, रस, रूप, गंद की इंद्रियों के सूक्ष में रूप हैं पंच कर्मेंद्रिया जो प्रजनन, मल विसर्जड, बाणी, चलने-फिरने और कौशल प्रकट करने के शमताओं का कार्य वेहन करने में मानसिक संदेशों के आदान प्रदान का कारे करती हैं तथा पंच प्राड, जो शरीर में चया-पचय या रस प्रक्रिया का अन्न के विगटित तत्वों को शरीर में आग्मसात करने का रसों को शरीर की आविशक्ता नुसार घन रूप में परिवर्तित करने का मल निसारन का तथा रक्त संचारन का कारे करते हैं इन 19 तत्वों से बना यह सूक्ष्म शरीर, 16 रासायनिक तत्वों से बने इस थूल शरीर की मृत्यु के बाद भी जीवित रहता है। इश्वर ने अपने भीदर ही विविद योजनाय बनाई और उन्हें स्वपनों में प्रत्यक्ष रूप दिया। इस प्रकार माया सापेक्ष्ता के अपने अनंत विराट आभूशनों से सचधश कर प्रकट हुई। कारण शरीर की 35 भावश रिणियों में इश्वर ने मनुष्य के सूख्ष्म शरीर से संबंधित 19 तथा स्थूल शरीर से संबंधित 16 भावों के सर्वांगीट पहलूँ को विश्त्रित रूप से अंतर नहित रखा। स्पंदित होती शक्तियों को पहले सूक्ष्म रूप से और फिर स्थूल रूप से स्थिर करते हुए सघन बनाकर, ईश्वन ने मनुष्य का पहले सूक्ष्म शरीर बनाया और फिर स्थूल शरीर. जिस सापेक्ष्ता के नियम के कारण एक मात्र परम शुद्ध ब्रह्म ने अनेक रूप धारन कर लिये, उसी नियम की वज़े से कारण जगत और कारण शरीर सूक्ष्म जगत तथा सूक्ष्म शरीर से भिन्न है. इसी प्रकार स्थूल जगत और स्थूल शरीर भी स्थूल शर मनुष्य देखते हैं कि त्री आयामी स्थूल जगत में वे सीमाओं और प्रतिरोधों से आबद्ध हैं। मनुष्य की जीवित रहने की इच्छा को जब रोग या अन्य कारणों से गहरा धक्का लगता है तब मृत्यु का आगमन होता है और स्थूल शरीर का बोजिल चोला कुछ देर के लिए उतर जाता है। परंदोय सवस्था में भी आत्मा सूक्ष्म तता कारण शरीरों में आबद्ध रहती है। तीनों शरीरों को एक साथ पकड़ को रखने वाली शक्ती है मनुष्य की इच्छा। अत्रिप्ते च्छाओं की शक्ती ही मनुष्य की दास्ता की जड़ है। भौत इक वास्नाओं की जड़ अहंकार और इंद्रिय सुक में नहित है। इंद्रिय सुक की लालसा या विवश्ता सूक्ष्म जगत की अनुरक्तियों या कारण जगत की अनुभूतियों से संबंदित आकर्शन शक्ती से अधिक बल्वान होती है। सूक्ष्म जगत में उपभोग स्पंधनों के अर्थ में होता है। सब उभोग वस्तूओं और अनुभवों के रूप में या अपने विचारों या स्वपनों के सघन रूप में प्रकट कर पाने की क्षमता से संबंदित है। कारण जगत में इच्छाओं की पूर्ति अनुभूतियों से ही हो जाती है। कारण जगत में वास करने वाली मुक्त प्राय आत्माई जो केवल कारण शरीर में आबद्ध हैं, समस्त स्रिष्टि को ईश्वर की स्वपन कल्पनाओं के साकार रूप मात्र में देखती है। अतयवे भी अपने विचार मात्र से कुछ भी प्रकट कर सकती है। इसके कारण जगत पासी जड इंद्रियानु भूतियों को या सूक्ष्म जगत की सुखानु भूतियों को हीन और आत्मा की शुद्ध अनुभूतिक शमताओं के लिए घुटनकारी मानते हैं। कारण जगत के जीव अपनी चाओं को तच्छन मूत रूप देकर निशेश कर देते हैं। जो स्वयम को केवल कारण शरीर के अत्यंत सूक्षम आवरण से ढखे पाते हैं। पिस्रश्टा की तरह ही प्रम्भंडों की उत्पत्ति कर सकते हैं। चुकि समस्त स्रिष्टी विराट स्वपन तंतूओं से ही बनी हुई है, अत्य कारण शरीर के अत्यंत पतले आवरण में आभध आत्मा में विराट शक्तियां होती है। आत्मा अद्रिष्य है। जब शरीर में या शरीरों में होती है, तभी उसके अस्तित्तु का पता चल सकता है। शरीर के होने का आर्थी यह है कि उसमें अभी अत्रिप्तिछाए हैं। जब तक मनुष्य की आत्मा एक, दो या तीन दे घटों में बंद है और उन घटों पर अज्ञान तता इच्छा वासनाओं के धकल लगे हुए हैं, तब तक वह ब्रह्म सागर में विलीन नहीं हो सकती। जब स्थूल दे घट को मृत्यु का घटों तोड़ देता है, तब भी सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर के दो घटों में आत्मा बंद रहती है। इसके वह सर्वव्यापी जीवन सागर यानि परमतत्यु में विलीन नहीं हो सकती। जब ज्ञान के द्वारा इच्छा रहितता आती है, तब उसकी शक्ती शेश दो घटों को तोड़ देती है। इस प्रकार आखे नन्हे सी मानावाद्मा मुक्ष्म हो जाती है, तब वह माया तीत परमतत्यु के साथ एक हो जाती है। मैंने अपने दिव्य गुरुदेव से उच्चेवं गूर कारण जगत पर और अधिक प्रकाश डालने का अनुरोद किया। उन्होंने बताया, कारण जगत वर्णना तीत रूप से सूक्ष्म है। उस जगत को समझ पाने के लिए मनुष्य को एकागरता की इतनी विराच शक्ती की आविशक्ता होगी कि वह अपनी आँखे बंद करके समस्त सूक्ष्म जगत और स्थूल जगत को उस अती विशाल जोतिर में गुबारे को और उसके नीचे लटकती उस ठोस टोकरी को मन की आँख से देख सके और यह जान सके कि उन दोनों विश्वों का स्तित्तो केवल कलपना में ही है इस अतिमानविय एकागरता के द्वारा जदी कोई इन दो विश्वों को उनकी सारी जटिलताओं समेथ केवल कलपना में परिनत कर सका तो तब वह कारण जगत में पहुंच ज जगत तथा पदार्थ जगत के मिलन की सीमा रेखा पर खड़ा हो जाएगा वहां खड़ा होकर मनुष्य थोस्पदार्थ, तरल्पदार्थ, वायू, विद्योद, उर्जा, समस्त जीव, देवी देवता, मानव प्राणी, पशु पक्षी, बेड़ पौधे, जीवानों जगत को चैतन्य के रूप में उसी प्रकार देखता है, जिस प्रकार किसी मनुष्य को आँखे बंद करने के बाद भी अपने अस्तित्व का बोध रहता है, भले ही उसका शरीर उसकी आँखों को ना दिख रहा हो, और केवल मन की कल्पना में ही उस समय उसका अस्तित्व हो जो कुछ एक मनुष्य कल्पना में कर सकता है, बह सब एक कारण जगत्वासी वास्तव में कर सकता है बड़ी से बड़ी कल्पना शील मानव बुद्धी भी केवल मन में ही विचार के एक छोर से दूसरे छोर तक की दोड़ लगा सकती है, एक ग्रह से दूसरे ग्रह पर छलांग लगा सकती है, या अनंतता के विवर में अंतिहीन रूप से नीचे नीचे जा सकती है, या रॉक कारण जगतवासियों के पास इससे बहुत अधिक स्वतन दखता है। वे बिना किसी भौतेक या सूख्ष्म बाधा के या बिना किसी कर्म बंधन की मर्यादा के अपनी इच्छाओं को सहजी तक्षन साकार कर सकते हैं। कारण जगतवासियों को यह ग्यान है कि ना तो इस धूल जगत मूलते इलेक्ट्रॉनों यानि विद्यूतर्वों से बना है और ना ही सूख्ष्म जगत मूलते प्राण कडिकाओं यानि प्राण अनू से बना है। बलकि ये दोनों ही जगत इश्वरिय विचार तत्व की सूख्ष्म तम कडिकाओं से बने हैं, जिन्हें माया ने अर्थात सापेक्ष्ता के नियम ने खंडित और विगटित कर दिया है। माया की भूमिका स्पष्टे स्रिष्टी को स्रष्टा से विभक्त करना ही है। कारण जगतवासी अपने शरीरों और विचारों के बीच केवल कल्बनाओं का ही अंतर देखते हैं। जिस प्रकार कोई मनुष्य अपनी आखे बंद कर अपने मन की आख से दीप दिमान उज्जुल प्रकाश या फीकी नीली आभा देख सकता है। उसी प्रकार कारण जगतवासी अपने विचार मात्र से शब, स्पर्श, रस, रूप, गंद का अनुभव कर सकते हैं। विराट मन के बल से वे किसी भी वस्तुकस रिजन कर सकते हैं या उसका विले भी कर सकते हैं। कारण जगत में मृत्यों और पुनर्जन केवल विचार में ही होता है। कारण शरीरी जीवों का आहार केवल चिर्नूतन ज्यानाम्रित है। विशांति के जढ़ने से पान करते हैं, अनुभूतियों की पत्रहित भूमी में विचरन करते हैं और पर्मनंद के अनंद सागर में तैरते हैं। कर जब आत्मा पूर्णते मुक्त हो जाती है, तब वह अपने छोटे से कारण शरीर से बाहर निकल कर संपूर्ण कारण जगत की विशालता को फ्याप्त कर लेती है। विचारों के भिन्न भिन्न भमर, शक्ति, प्रेम, इच्छा, आनंद, शांती, अंतरग्यान, स्थैर्य, आत्मसयम और एकागरता की सारी वैशिष्ट्य प्राप्त लेहरें सदा आनंद से उमरते पर्मनंद सागर में बिलीन हो जाती हैं। तब आत्मा को अपने आनंद की अनुभूती चैतन्य की एक विशिष्ट लहर के रूप में नहीं करनी परती, बलकि वह सनातन हास्य, रोमांज, धड़कनों की लहरों से योक्त पूरे ब्रम सागर में ही बिलीन हो जाती है। जब आत्मा तीनों शरीर कोशों से बाहर निकल जाती है, तब वह सापेक्ष्टा के नियम से या माया से हमेशा के लिए मुक्ठ होकर अवर्णनिय शाश्वत अस्तित्व को प्राप्त कर लेती है। जब कोई आत्मा उन तीन दे घटों से बाहर निकलती है, तब वह अपने व्यक्तित्व को खोई बिना अनंत परमतत्त्र के साथ एक हो जाती है। जीवन में मृत्यू और पुनरत्थान के बीज उन्होंने तीन दिन का आनुभव किया, उन्होंने परमतत्त्त्त के साथ उन्त एक रूप होने की शक्ति प्राप्त कर ली थी। अविक्सित मनुष्य को तीनों शरीरों से बाहर निकलने के लिए पृत्वी पर और सूक्ष्म जगत में तथा कारण जगत में असंग के जन्म लेने पड़ते हैं। या अंते मुक्ति प्राप्त करने वाला सिद्ध चाहे तो दूसरे लोगों को ईश्वर तक पहुँचाने के लिए पृत्वी पर अफदार लेकर आ सकता है। या मेरी तरह सूक्ष्म जगत में ही वास कर सकता है। वहां वास करने वाला उध्धारक वहां के लोगों के कर्मों का कुछ बोज अपने उपर लेकर सूक्ष्म जगत में उनके पुनर जन्म के चक्र को समाप्त करने में और सदा के लिए कारण जगत में निकल जाने में उनकी साहिता करता है। या फिर मुक्ध होई आत्मा कारण जगत में प्रवेश कर वहां के जीवों की कारण शरीर में वास की अवधी कम कर पून मुक्ति पाने में साहिता कर सकती है। अब पहली बार जीवन और मृत्य के शत्रंज के गूर अंतरालों का सुस्पष्ट और निश्चित ग्यान मुझे हो रहा था। मेरे गुरुदेव ने अपनी आहलादक आवाज में बताना शुरू किया। जब मनुष्य के सारे भातिक कर्मों का अर्थात उसकी सारी इच्छा वासनाओं का पूर्ण नाश हो जाए। तब ही वह सूक्ष्म जगत में अखंड वास कर सकता है। सूक्ष्म जगत में दो प्रकार के जीव रहते हैं। जिन जीवों के पृत्वी लोग से संबंदित कर्म अभी शेश हैं। और इसलिए जिनने अपने कर्मों का रिण चुकाने के लिए स्थूल शरीर धारन करना ही पड़ेगा। उन्हें मृत्यो परांग सूक्ष्म जगत के अईस्थाई निवासी कहा जा सकता है। जिन जीवों के पृत्वी से संबंदित कर्म अभी खत्म नहीं हुए हो। फिस सूक्ष्म जगत में मृत्य होने के बाद स्रिष्टी परिकल्बनाओं के उच्छ कारण जगत में प्रवेश नहीं पा सकते। उन्हें केबल स्थूल और सूक्ष्म जगत के बीची बार-बार आवागमन करना पड़ता है। और बारी-बारी से उन्हें 16 स्थूल तत्वों से बने स्थूल शरीर का तथा 19 सूक्ष्म तत्वों से बने सूक्ष्म शरीर का बोध रहता है। तथा भी अपने प्रतेक स्थूल शरीर के निधन के बाद प्रित्वी लोग से आने वाला अभिकसित जीव अधिकांच समय बृत्य निद्रा की गहरी मूर्चा में ही रहता है। सुंदर सुक्ष्म जगत का उसे लगभग कोई बोध नहीं होता। सुक्ष्म जगत में इस प्रकार की विश्रानती के बाद ऐसा जीव आगे की शिक्षा ग्रहन करने के लिए स्थूल जगत में लोट आता है। और बार-बार आवा गमन के द्वारा धीरे-धीरे उसे सुक्ष्म लोकों का परिचय होता जाता है। दूसरी और सुक्ष्म जगत के सामानने वासी या लंबे समय से वहाँ प्रस्थापित हो चुके वासी वे जीव हैं जो प्रिथ्वी से सम्बंदित इच्छा वासनाओं से हमेशा के लिए मुप्ध हो चुके हैं और उन्हें प्रिथ्वी के निक्रिष्ट स्पंधनों में लौट आने की आविशक्ता नहीं है ऐसे जीवों के लिए केवल सुक्ष्म और कारण जगत के ही कर्मों का क्षय करना शेश रहता है सुक्ष्म जगत में मृत्ति होने पर ये जीव सुक्ष्म जगत से भी अनंत गुना सुक्ष्म और सुन्दर कारण जगत में जाते हैं इस सूक्ष्म शरीर में पुनर्जन्म होता है। इसके पश्चात श्रीयुक्तेश्वर जी ने कहा, बेटा, अब यह बात तुम्हारी समझ में अधिक अच्छी तरह आ गई होगी कि इश्च्वर की आग्या से ही मेरा पुनरुथान हुआ है। और यह पुनरुथान विशेशकर उन आत्माओं का उधार करने के लिए हुआ है, जो कारण जगत से लोटकर सूक्ष्म जगत में पुनर्जन्म धारन करते हैं। उन आत्माओं के लिए नहीं जो पृत्वी लोग से सूक्ष्म जगत में आते हैं। प्रित्वी लोग से आने वाले जीवों के प्रित्वी से संबंदित कर्म यदिशेश हों, तो वे हिरण्य लोग के समान किसी अति उच्च लोग तक नहीं पहुंच सकते। जिस प्रकार प्रित्वी के अधिकांश लोगों ने ध्यान से प्राप्त होने वाली अंतर द्रिष्टी के द्वारा सूक्ष्म जगत में जीवन के उच्चतर सुखों और लाभों को पहचानना नहीं सीखा। और इसलिए मृत्यू के बाद प्रित्वी के ही सीमेत निक्रिष्ट सुखों में लोट आने की उनकी इच्चा होती है। सूक्ष्म जगत में मृत्वी होने के बाद उस कारण जगत के भाव लोकों में अखंड वास कर पाने के लिए, जो विधाता से केवल एक महीन परदे द्वारा ही अलग है, सूक्ष्म जगत से संबंदे अत्यंत भारी कर्मों को काड़ना आवश्यक होता है। मंदित कर्मों को काटने के कारे को पूरा करते हुए, अर्थात सभी गत इच्छा वासनाओं के बीजों को पूर्ण नश्ट करते हुए, घट में बंद होई आत्मा, अज्ञान के तीन धकनों में से आखरी धकन को भी उच्छाल कर फेंक देती है। और कारण शरीर रूपी आखरी घट से बाहर निकल कर परमत्रत्व में बिलीन हो जाती है। अब तुम्हारी समझ में आ गया, गुरुदेव ने अत्यांत मधुर मुस्कान के साथ पूछा, जी हाँ, आपकी कृपा से, मैं आनम देवं कृतक्यता से अवाख हो गया हूँ। ना किसी गीत से और ना किसी कथा से मुझे पहले कभी ऐसा प्रेणा प्रद ग्यान प्राप्थ हुआ था। यद्यपी हिंदू शास्त्रों में कारण जगत और सूक्ष मलोकों का, तथा मनुष्य के तीन शरीरों का उलेक तो है, पर पहुंस से कितने बाहर और अर्थ हीन लगते हैं शास्त्रों के वेपनने, मेरे पुनुरुथित गुरुदेव के जीवंत वर्णन के साथे। उनके लिए सच्मुच कोई असक्षेत्र नहीं बचा, जहां जाकर कोई लौट नहीं सकता। मेरे गुरु आगे कहते गए, मनुष्य के तीन शरीरों की अंतरव्याप्ती उसकी त्रिवित प्रकृती के माध्यम से अनेक प्रकारों से अभिव्यक्त होती है। प्रित्वी पर जागरे तवस्था में मनुष्य को अपने इन तीन माध्यमों का थोड़ा बहुत बोध रहता है। के माध्यम से कारे कर रहा होता है। जो मनुष्य बार-बार अपने कारण शरीर से संपर्क करने का अभ्यस्त होता है, उसी के मन में दिव्य प्रतिभा के विराठ बिचार आते हैं। इस अर्थ में मोटे तोर पर किसी व्यक्ति को भौतिकवादी मनुष्य, स्भूर्तिवान मनुष्य या प्रतिभाशाली मनुष्य के रूप में वर्गिकृत किया जा सकता है। मनुष्य प्रतिदिन लगभग 16 घंटों तक अपने जड़ माध्यम के साथ एक रूप होकर रहता है, फिर बाश सोता है, और इसमें यदि वह स्वपन देखता है, तो वह अपने सूक्ष्म शरीर के साथ एक रूप रहता है, और सूक्ष्म जगतवासियों की भाति ही बेना किसी प्रयास के किसी भी वस्तु की स्रिष्टी करता है, यदि मनुष्य की नीन्द गहरी और स्वपन रहित हो, तो वह कई घंटों तक के लिए अपनी जेतना को, अपने अहम भाव को अपने कारण शरीर में इस्थनांतरित कर सकता है, ऐसी नीन्द मनुष्य में नवशक्त का संचार नहीं करा सकती, जब श्री उक्तेश्वर जी यह सारा प्रेम पूर्ण आख्यान कर रहे थे, तब मैं प्रेम के साथ उनका अवलोकन कर रहा था, मैंने कहा, दिव्य गुरुदेव, आपका यह शरीर ठीक वैसा ही दिखाई देता है, जैसा यह तब दिखाई दे र रहा था, जब पुरी आश्रम में अंतिम बार में इसके सामने रोया था, हाँ, हाँ, मेरा यह नया शरीर उस पुराने शरीर का बिल्कुल तक्सम प्रती रूप है, मैं अपनी इच्छा नुसार जब चाहे इस शरीर को सागार करता हूं या विसर्जित कर देता हूं, और प थूल चगत में भी पहुंच जाता हूं, गुरुदेव मुस्कुराए, आजकल तुम इतनी तेजी से यहां से वहां जा रहे हो, परन्तु तुम्हें मुंबई में डूर निकालने में मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई, ओ गुरुदेव, आपके मृत्यों पर मैं इतना गहर शोक कर रहा था, आह, मेरी मृत्यों हुई ही कहां है, इसमें कुछ बरस पर विरोधा भास नहीं है, श्री उक्तेश्वर जी के नेत्रों में प्रेम और मनुरंजन की जमक आ गई, उन्होंने फिर कहना शुरू किया, प्रित्वी पर तुम केवल स्वपन देख रहे थे, और उस प्रित्वी पर तुमने मेरे स्वपन शरीर को देखा, बाद में उस स्वपन शरीर को तुमने समाध ही दे दी, अब उससे सूक्ष में मेरा यह मास का शरीर, जिसे तुम देख रहे हो और अभी भी जिसे तुमने इतना कसकर बाहों में भर रखा है, इश्वर के प्रित् को जागृती के एक अंतिम स्पष्ट से फूट जाना होगा। बेटा योगानन, स्वपनों और सत्य के बीच के भेद को समझो। इस वेधानती पुनुरत्थान के विचार से मैं आश्यरे से भर उठा। मुझे अपने आप पर लज्जा आई कि मुझे पूरी में गुरुदे पर उनका जीवन एवं मृत्यू तथा उसके बाद उनका ये पुनुरत्थान, स्रिष्टी के विराच स्वपन में ईश्वर की कल्पनाओं के खेल से अधिक कुछ था ही नहीं। अब वैने तुम्हें अपने जीवन, मृत्यू और पुनुरत्थान की वास्तविक ताइम ब इससे संसार के दुख ग्रस्त, मृत्यू भैसे पीडित स्वपन द्रश्टाओं के हिदय में नई आशा का संचार होगा। मेरी सारी डांट फटकार के बादलों के बीच से तुम्हारा प्रेम चमकता ही रहा। अब मैं कभी अपने दृष्टी कठोड नहीं करूँगा। कभी तुम्हें डांट फटकार नहीं लगाूँगा। अपने महान गुरू की डांट फटकारों का अभाव मुझे कितना खल रहा था। उनकी हर फटकार मेरे लिए सुरक्षा का वजबन गई थी। परम पूझे गुरुदेव, लाखों बार मुझे डाटिये, अभी फटकार लगाईए। अब मैं कभी तुम्हें नहीं फटकारूंगा। परमात्मा में भी लीन हो जाएंगे। तब हमारी मुस्कराहाट उसकी मुस्कराहट होगी। और हमारा सैयुक्त आनंदगी इश्वर के साथ समस्वर्ता रखने वाले भक्तों के सुनने के लिए अनंत काल तक प्रसारित होता रहेगा। के जून महीने के उस दिन इस विश्व के संबंद में उनके द्वारा की गई अनेक भविश्यवानिया साकार हो भी चुकी है। अब मैं तुमसे विदा लेता हूँ प्रिययोगानंद। ये शब्द मेरे कानों से टकराते ही मैंने अनुभव किया कि मेरे बाहुपाश में ही गुरुदेव के शरीर का विलय हो रहा था। बेदा, मेरी आत्मा के कण कण में उनके शब्द कुझ उठे। जब भी तुम निर्विकल्प समाधी के द्वार से प्रवेश कर मुझे पुकारोगे, तब आज ही की तरहें रक्तमास के शरीर में मैं तुम्हारे पास आ जाओंगा। यह दिव्यवचन देकर श्री उक्तेश्वर जी मेरी द्रिष्टी से ओजल हो गए। बादलों की ध्वनी सी एक आवाज बार-बार संगीत में गर्जन कर रही थी। सबसे कह दो, जो कोई भी निर्विकल्प समाधी में यह जान लेगा कि तुम्हारी यह पृत्वी ईश्वर का एक स्वप्न मात्र है, वह ईश्वर के इस से भी सूक्ष्म स्वप्न में निर्मेत फिरणने लोक में आ सकता है, और वहाँ पूरी तरहें पृत्वी लोक के मेर दोख दूर हो गया, उनकी मृत्यु पर करुणा भाव और शोक ने मेरी शांती चील ली थी, अब वह शोक करुणा मानों लज्जित होकर भाग गये, आत्मा के नाबुन मुक्त अनंत रंध्रों से पर्मानंद के फबारे छूट रहे थे, बहुत समय से अप्रयोक्त रहने क कारण, रुध्धुए रंद्र, पर्मानंद की तेज बार से पवित्र और बड़े होते गए, मेरे अंतर चक्षु के सामने, मेरे पूर्व जन्म चलचित्र की भाती प्रकट हो रहे थे, अतीद के सारे अच्छे और बुरे कर्म, गुरुदेव के दिव्वे दर्शन के कार मेरे चारों और फैले दैवी प्रकाश में खुल गए, अपनी आत्म कता के इस प्रकरण में, मैंने अपने गुरु की आग्या का पालन कर इस सुखत बारता का प्रसार किया है, जबकि जिग्यासा रहित पीड़ी, फिर एक बार इससे संभ्रमित और व्याकुल हो उठेगी, दीन हीन बनना मनुष्य अच्छी तरह जानता है, निराशा भी शायद ही किसी के लिए नई हो, फिर भी ये दोनों ही विक्रतियां है, मनुष्य की सच्ची नियती का हिस्सा नहीं, मनुष्य जब संकल्प करेगा, उसी दिन वह मुक्ति के पत पर आरूर्ण हो जाएगा, ब जे ये आत्मा की ओर कभी ध्यानी नहीं दिया, उनुर्थान द्वारा प्रकट होने वाले गुरुदेव के दर्शन करपाने वाला मैं अकेला ही नहीं था, श्री युक्तेश्वर जी के शिश्यों में एक प्रिद्ध मैला थी, जिने प्यार से लोग मा कहते थे, उनका घर पूरी में आश्रम के निकट ही था, गुरुदेव जब सुबह घुमने जाते थे, तब प्राया उनसे बाचीत करने के लिए थोड़ी देर रुखते थे, 16 मार्च 1936 के दिन शाम को माने आश्रम में पहुँचकर अपने गुरु से मिलने की इच्छ अव्यक्त की, आपको मा नहीं सकता, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, सेवलंद ने गुरुदेव के शरीर को समाधी दिये जाने का सविस्तार परणन किया, फिर उसने कहा, आईए, मैं आपको सामने के बवीचे में उनकी समाधी के पास ले चलता हूँ, माने सिरह लाते हुए कहा, उनकी कोई समाधी नहीं है, आज सुबह दस बजे पे हमेशा की तरह मेरे दर्वाजे के सामने से कूमने गए, भार सूरी के उज्वल प्रकाश में कई मिनिटों तक मैंने उनसे बातें की, उन्होंने ही मुझसे कहा, आज शाम आश्रम में आ जाना, मैं आ गई हूँ, मेरे बूढ मैं सपेद सर को आशीरवाद प्राप्थो, अमार गुरु मुझे बता दिना चाहते थे कि किस दिव्य शरीर में उन्होंने आज सुबह मुझे दर्शन दिया था, फिस मैं चकित सेवानंद ने उनके चड़नों में प्रणाम करते हुए कहा, मा, मेरे रिदय पर से शोक का कि इतना भारी बोज आपने दूर कर दिया, उनका पुनुर्थान हो गया है। 44. महात्मा गांधी के साथ वर्धा में वर्धा में आपका स्वागत है, महात्मा गांधी के साचेव श्री महादेब देसाई ने इन शब्दों के साथ खदर की मालाएं भेट करते हुए मिस ब्लेच, श्री राइट और मेरा स्वागत किया। अगस्त महीने की एक सुबह हम लोग वर्धा स्टेशन पर पहुँचे ही थे। ट्रेन की धूल और गर्मी से मुक्ति पाने की हमें खुशी हो रही थी। अपना सारा सामान एक बैलगारी के हवाले कर, हम लोग श्री देशाई और उनके साथ ही बाबा साहिब देशमोक एवं डॉक्टर पिंगले के साथ एक खुली कार में बैठ गए। कीचर भरी कच्ची सडक पर चल कर, कार थोड़ी ही देर में भारत के राजनीतिक संत के आश्राम मगनबारी में पहुँच गई। श्री देशाई हमें सीधे लेखन कक्ष में ले गए, जहां पालती लगा कर बैठे थे महात्मा गांधी। एक हाथ में कलम, दूसरे में कागस, चेहरे पर विस्त्रेत, दूसरों को जीत लेने वाली हृताय से निकलती मुस्कार। स्वागत है। हिंदी में उन्होंने लिखा, क्योंकि यह सोंबार था, सप्ता का उनका मौन दिवस। हम दोनों की यह पहली ही मुलाकात थी। फिर भी दोनों एक दूसरे की ओर देखकर अत्यंत प्रेम और खुशी के साथ मुस्कुरा रहे थे। 1925 में महात्मा गांधी ने राची के मेरे विद्याले में पधार कर उसे सम्मानित किया था और वहां की अतिथी पुस्तिका में प्रशंचा के शब्द लिखे थे। मात्र 105 बजन के इस शीड काह संत के शरीर से शारीरिक, मानसिक तथा आध्यात्मिक स्वास्त की आभा प्रकट हो रही थी। उनकी हलकी भूरी सी आखों में बुद्धी, इमांदारी और विवेक का तेश था। इस राजनीतिग्य ने हजारों कानूनी, सामाजे और राजनीतिक लड़ाईयों में विजय पाई थी। महात्मा गांधी ने भारत की कोटी-कोटी अशिक्षित जन्ता के रिदय में अपना जो अटल स्थान बनाया है, वैसा इस्थान अपनी जन्ता के रिदयों में विश् पहन कर रहते हैं, जबकि उनकी इस पोशाक पर सब दरफ व्यंग चित्र बनाये जाते हैं। यह पोशाक पद दलिर जन्ता के साथ उनकी एक आत्मता का प्रतीक है, जो इससे अधिक कुछ पहन नहीं सकती। यहां के सब आश्रमवासी आपकी सेवा में उपस्तित हैं। पहने स्वभावगत बिने के साथ मेरे हाथ में दे दिया। श्रीदेसाई हम लोगों को फलोध्यानों और पुश्प वाटिकाओं के बीच में से एक खपरेल छट के मकान में ले गए, जिसकी खिर्कियों में जालियां लगी हुई थी। सामने के आंगन में एक 25 पुट प्रयूक्त होता है। पास में ही सिमेंट का एक घूमने वाला चक्का था, जो धान की जड़ाई करने के काम मिलाया जाता था। हमारे छोटे-छोटे कमरों में केवल अत्यावश्यक अल्पतम सामान ही था। केवल रसी की एक खड़िया। रसोई घर की सफेदी की हुई थी उसमें एक कोने में नल था और दूसरे कोने में मिट्टी का एक चूला। देहात के विश्यश्ट आवाजे हमारे कानों में आ रही थी। कवों की काउं-काउं, चिडियाओं की चहचाहत, मवेशियों का हमभारव, पत्थरों को तोड़ती छेनियों की ठंठर। श्री व्रत में शामिल प्रतिज्याओं की सूची उन्होंने लिख दी। अहिंसा, सत्य, अस्ते, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, शारीरिक्ष्रम, स्वादिंद्रिय पढ्नियंत्रण, निर्भायता, सर्वधर्म संभाव, स्वदेशी, अस्प्रश्यता से मुक्ती। इन 11 प्रति अगस्त 1935, हमारे आगमन के दो घंटे बाद हम लोगों को भोजन के लिए बुलाया गया। सबजी और नीम्बू का मीठा अजार था। गांधी जी ने रोटिया, उबाले हुए चुकंदर और कुछ कच्ची सबजिया तथा संत्रे खाए। उनकी थाली में एक और काफी बड़ी मात्रा में नीम के कडवे पत्तों की चटनी थी। नीम उतक्रिष्ट रक्त शोधक है एक चम्मस से उन्होंने थोड़ी सी चटनी मेरी थाली में डाल दी। बचपन के वे दिन मुझे याद आ गए जब मा मुझे जबरदस्तिया अप्रिय और शदी देती थी। अप्रेशन की मुझे याद आई। जिसे उस समय बहुत प्रसिधि भी दी गई थी। बेहोशी की दवा लेने से इनकार कर ऑप्रेशन के दौरान सारा समय वे प्रफुलित मन से अपने अनुयाईयों से बाते कर रहे थे। उनके चेहरे पर शांद मुस्कान यह साफ बदा रही थी क्योंने दर्द का कोई अहसास नहीं हो रहा था। दोपहर में मुझे गांधी जी की विख्यात शिश्या मीरा बेन से बातचीत करने का अफसर मिला। मीरा बेन एक अंग्रेज नौसेना प्रमुक यानी एड्मिरल की पुत्री हैं जिनका नाम आश्रम में आने से पहले मिस मेडिलिन स्लेग था। अपने दैनिक कारिक्रम का विशुद्ध हिंदी में विवरण सुनाते हुए मजबूत सलकता उनका शांथ चेहरा उत्सा से खे अधारन बातों की जानकारी देने जाता है। हम लोग उनकी घास फूस की जोपडियों एवं शौचालियों की सफाई करने का विशेश ध्यान रखते हैं। ग्रामीन जन अशिक्षित हैं। उधारन के बिनाउने शिक्षित नहीं किया जा सकता। वे प्रसन्नता के साथ हस पणी। उच्चकुल की इस संग्रेज महिला को मैं आदर भरी द्रिष्टी से देख रहा था। जो सच्ची इसाई विनम्रता हृदय में धारन किये मल सफाई तक का काम कर रही थी। जिसे साधारन तर केवल अस्प्रिश्य लोग ही करते हैं। उन्होंने मुझे बताया मैं मैं 1925 में भारत आई। इस देश में आकर मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने घर वापस आ गई हूँ। अब मैं अपने पुराने जीवन और पुराने तौर तरीकों में कभी लोटना नहीं चाहूंगी। फिर थोड़ी देर हमने अमेरिका के बारे में चर्चा की। उन्हो महात्मा जी के प्रयत्नों के फल्स्वरूप चर्खा अब भारत के ग्रामीन इलाकों में सर्व व्यापी हो गया है। कुटीर उद्योगों के पुनुरुद जीवन को प्रोचाहित करने के लिए कांधी जी के पास ठोस, अर्थशास्त्री और सांस्कृतिक कारण है। तथा पीवे सभी आधुनिक प्रगती से कटर्ता के साथ दूर रहने की सला भी नहीं देते। उनके अपने राश्ट्रव्यापी व्यस्त जीवन में मशीनों, रेलगाडियों, मोटरगाडियों तथा टेलिग्राफ ने महत्वपून भूमी का निभाई है। नस्कता में, उनके स्वस्त चित्कता में और भी अधिक व्रिद्धी हुई है। तथा उन्हें इस विलक्षन मानविये तमाशे का विनोत्पूर्ण कौतिक बुद्धी के साथ अवलोकन करना सिखाया है। पर बैठे थे, एक पुरानी जेब घड़ी उनके सामने खड़ी करके रखी हुई थी। अस्त होते सूरे की अंतिम किरने तार और बर्गत के व्रिक्षों पर पड़ रही थी। रात के अंदेरे की और जिंगरों की गुनगुनाहट शुरू हो गई थी। बातावरन शांत गंबीर था। मैं मंत्र मुक्त हो गया। श्री देशाई एक भजन गाने लगे और बाकी लोग उनका साथ देने लगे। इसके बाद गीता पाठ हुआ। गांदी जी ने समापन प्रातना करने के लिए मुझे संकेत किया। वहाँ भाव और अभिलाशा का कैसा दिव्य सैयोग था। यह एक अविस्मर्निय स्मृति बन कर रह गई। वर्धा में छट पर तारों के नीचे थ्यार। समय की पाबंदी का पालंग करते हुए ठीक 8 बजे गांदी जी ने अपना मौन भंग किया। उनके लिए अपने जीवन के व्रिहत कारियों के कारण अपने समय को सूक्ष्मता से विभाजित कर विभित कारियों में बांटना आवश्यक है। स्वागत स्वामी जी। इस बार महात्मा जी का अभिवादन कागस के माध्यम से नहीं था। हम चट से उतर कर उनके लेखन कक्ष में पहुँचे ही थे। लेखन कक्ष में कोई फरनिचर नहीं था। महा केवल बैठने की आसन नुमा छोटी-छोटी चौकोर चटाईयां थी। जमीन पर बैठ कर लिखने के काम आ सके इतनी उचाई की एक डेस्क, कागस और कुछ साधारन कल में फाउंटन पे नहीं थी। एक कोने में मामुली सी एक घड़ी टिक-टिक किये जा रही थी। उस कमरे में शान्ति और भक्ति का वादा वरण था। गांधी जी अपनी मोहग, लगभग दंत वीहिन मुस्कान बिखेर रहे थे। उन्होंने बताया, अपने पत्र व्यवहार हेतु समय निकालने के लिए, मैंने कई वर्षों पूर्व, सप्ताह में एक दिन मौन रखना शुरू किया। परंदु मौन के वे 24 घंटे, अब एक महत्वपूर्ण आध्यात्मिक आविशक्ता बन गए हैं। नियतकालिक मौन रखने में कश्ट तो कुछ नहीं है, बलकि यहां एक बरदान है। मैं पूरे मन से उनसे सहमत हो गया। महात्मा जी ने मुझसे अमेरिका और यूरोप के विशे में प्रश्न किये। हमने भारत और विश्व की परिस्थितियों पर चर्चा की। कमरे में श्वीदेशाई के प्रवेश करते ही गांधी जी ने उनसे कहा, महादेव, कल राट टाउन हॉल में योग शास्त्र पर स्वामी जी के व्याख्यान की व्यवस्ता करो। रात को जब मैं अपने कमरे में जाने के लिए उठा, तो गांधी जी ने सिट्रुनेला ओयल की एक शीशी मेरे हाथ में दे दी। वर्धा के मच्छर अहिंसा के बारे में कुछ नहीं जानते स्वामी जी, हसते हुए उन्होंने कहा। दूसरे देन सुबह, जल्दी ही दूद में गुड के साथ बनाए हुए दलिये का नाश्ता हम लोगों ने किया। साड़े दस बजे गांधी जी और सत्या ग्रहियों के साथ भोजन करने के लिए हमें बुलाया गया। आज भोजन में हाथ से कुटे हुए चावल का भाद, सबजी और इलाईजी के दाने थे। मैं दोपहर को आश्रम में टहलने निकला और घूमते घूमते चराई के एक मैदान में जा पहुँचा, जहां कुछ गाएं शान्ती पूर्वक चर रही थी। गोरक्षन का गांधी जी के रिदय में अत्यंत विशेष्ट थान था। उन्होंने कहा है, मेरे लिए गाए का आर्थ है संपूर्ण मानवेतर जगत। मनुष्य का मानव जाती की सीमाओं से बाहर निकल कर पशू जगत के प्रती सहनुभूती प्रकट करना। गाए के माध्यम से मनुष्य सारे जीव जगत के साथ अपनी एकात्मता इस्थापित कर सकता है। प्राचेन रिश्यों ने गाए को ही पवित्र क्यों माना, यह मेरी समझ में आसानी से आता है। भारत में गाए ही सर्वोत्तम उधारन थी, क्योंकि गाए अनेक प्रकारों से मनुष्य की सम्रिध्धी की जनिनी है। न केवल वह दूद देती है, बलकि क्रिशी कर्म भी उसी के कारण संभाव हुआ। गाए करुणा का काभ्य है, इस निरीई प्राणी में मनुष्य कारुन्य भाव का दर्शन करता है, लाखों मानव प्राणियों के लिए गाय दूसरी माता है, गोरक्शन का अर्थ है, ईश्वर की समस्त मूक स्रिष्टी की रक्षा, और यह रक्षा करना हमारा और भी अधि पुन कर्तव्य बन जाता है, क्योंकि वह बोल नहीं सकती। धर्म परायन हिंदु के लिए कुछ दैनिक धार्मिक प्रित्य बताए गए हैं। उनमें से एक है भूत यग्य, अर्थार, प्राणी जगत को अन अरपन करना। यह कर्म इस बात का प्रतीक है, कि मनुष्य को स्रिष्टी के उन कम विक्सित जीवों के प्रती अपने कर्तव्यों का बोध है, जो प्रिवृत्य के द्वारा शरीर के साथ एक रूप हो गए हैं। एक भ्राम जिससे मनुष्य भी ग्रसित है, परंतु जिन में आत्मा को मुक्त करा सकने वाली विवेक बुद्धी का अभाव है, जो केवल मनुष्यों की ही विशेष्टा है। इस प्रकार भूत्य अग्य, निर्बलों की साहता के लिए मनुष्य की तकपर्ता को सुद्रिन बनाता है, जैसे मनुष्य भी बदले में उच्चतर अद्रिश्य जीवों से असंग के प्रकार से साहता पाता है। भूमी, समुद्र और आकाश में प्रक्रती ने जो नवशक्ती प्रदायक उबहार जगे जगे बहुतायत में विखेर रखे हैं, उनके लिए भी मानव जाती रिल में बंधी हुई है। प्रकृती, प्राणी जगत, मानव तथा सूक्ष्म जगत के देवदाओं के बीच क्रम विकास की भिन भिन आवस्थाओं के कारण बरस पर संबर्क में जो बाधाये हैं, उन्हें मूख प्रेम के दैनिक यग्यों यानि कर्मों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। जो प्रतिदिन करने चाहिए, ऐसे दो अन्ने यग्य हैं, पित्र यग्य तथा न्री यग्य। पित्र यग्य में पित्रों के लिए दरपन किया जाता है। यह गत पीडियों के रिण की स्विकृती का प्रतीक है, जिनकी ज्यान संपदा आज मानव जाती को राह दिखा रह जी है। न्री यग्य का अर्थ है अभ्यागतों को या गरीबों को भोजन अरपन करना। यह मनुष्य के समकाली नदाइत्तों का अर्थात उसके साथ संसार में जी रहे जीवों के प्रतिक कर्तव्यों का प्रतिक है। दोपहर में गांधी जी द्वारा छोटी-छोटी पहने वे बालिकाएं ऐसी लग रही थी, मानों लंबे-लंबे डंठलों पर छोटे-छोटे फूल लगे हो। बाहर खुले मैदान में ही मैंने हिंदी में छोटा सा भाशन दिया। भाशन खत्म होते होते बादलों ने अचानक पानी बरसाना शुरू कर दिया। हसते हुए श्री राइट और मैं कार में खुस गए और घनी बारिश में मगनवाडी की ओर तेजी से बढ़ चले। उष्ण प्रदेश में वर्षा भी कितनी घनी और तीवर्ता के साथ होती है। अतिथी भवन में पुन्हे प्रवेश करते हुए मैं यहां हर तरफ दिखाई देने वा पैसे भी अधिक आय देने वाली वकालत छोड़कर उन्होंने अपनी सारी संपत्ति गरीबों में बाटती। श्री उक्तेश्वर जी संसार त्याग की सामानेते देखने में आने वाली अल्प धारणाओं पर कभी-कभी व्यंग किया करते थे। वे कहते भिकारी संपत्ति क त्याग नहीं कर सकता। यदि कोई मनुष्य विलाप करता है कि मेरा धंदा डूब गया, पत्नी मुझे छोड़कर चली गई, अब मैं संसार त्याग कर आश्रम में चला जाता हूं, तो किस संसार त्याग की वह बात कर रहा है। उसने किसी संपत्ति या प्रेम का त्याग त्याग कर दिया। दूसरी ओर, गांधी जी जैसे संतों ने केवल भौतिक संपत्तियों का ही प्रत्यक्ष त्याग नहीं किया, बलगी उससे भी कठिन निजी लक्ष प्रापति और स्वार्थिव देश्यों का भी त्याग कर दिया, और अपने अस्तित्ट्यों के गहन तम हिस्सों को भी सारी मानवजाती को एक ही धारा मानकर उसमें विलीन कर दिया. महात्मा जी की असाधारन धर्मपत्नी कस्तूर्भा ने कोई आपत्ती प्रकट नहीं की, कि उन्होंने उनके लिए या उनके बच्चों के लिए कुछ बचा कर नहीं रखा. गांधी जी का विवा किशोरा वस्था में ही हो गया था. चार पुत्रों को जन देने के बाद, उन्होंने और उनकी धर्मपत्नी ने ब्रह्मचरे का प्रत ले लिया. उनके सहजीवन के प्रखर नाटक की शांत नाइका के रूप में, कस्तूर्बा अपने पती के साथ कारवास भी गई. तीन तीन सप्ताहों के अंशनों में पती के साथ स्वयम भी उपवास करती रही और पती की अनंद जिम्मेदारियों में अपने हिस्से की जिम्मेदारियां संभालती रही गांधी जी के प्रती उन्होंने अपनी श्रद्धा इन शब्दों में व्यक्त की है मैं आपकी आभारी हूँ कि आपकी जीवन संगनी एवं सहधर्मनी बनने का सौभाग्य मुझे प्राप्थ हुआ मैं आपकी आभारी हूँ संसार में सर्वश्रेष्ट बिवाबंधन के लिए जो विशेभोक पर नहीं बलकि ब्रह्मचर्य पर आधारित है मैं आपकी आभारी हूँ कि आप उन पतियों में से एक नहीं बने जो जुआ, घुरदोर, सुरा, सुन्दरी और गाने बजाने में अपना समय नश्ट कर देते हैं और अपनी पत्नी एवं बच्चों से इस प्रकार उप जाते हैं जैसे कोई बच्चा अपने खिलोनों से जल्दी ही उप जाता है मैं अत्यंत कृतग्य हूँ कि आप वैसे पतियों में नहीं है जो दूसरों के परिश्रम के बल पर उनका शोशन कर धन्वान बनने में अपना समय लगा देते हैं मैं नितांत कृतग्य हूँ कि आपने रिश्वत से अधिक महत्व ईश्वर और देश को दिया कि अपनी धार्णाओं के अनुसार अपना जीवन जीने का साहस आप में था कि ईश्वर में आपका पूर्ण विश्वास था असीम कृतग्य हूँ मैं ऐसे पती को पाकर जिसने ईश्वर और अपने देश को मुझसे अधिक महत्व दिया मेरे और मेरी युवावस्था की तुरुटियों के प्रती आपने जब सम्रिद्धी का जीवन त्याक कर अपरिग्रह के जीवन को अपनाया तब मैंने आपका जो विरोध किया और विद्रो पर उतर आई उस सब के प्रती आपने जो सहनशीलता का रुख अपनाया उसके लिए मैं आपकी आभारी हूँ बच्पन में मैं आपके मादा-पिता के घर में रही आपकी माँ बहुत अच्छी और महान महिला थी और अब भारत के सब सिप्रियनेता बन गए तब सफलता की सीड़ी चड़ने वाले पुरुष की पत्नी के मन में उठने वाला वब है मेरे मन में कभी नहीं उठा कि मैं एक और फेंगती जाओंगी जैसा कि अन्य देशों में प्राया होता है मैं जानती थी कि जब मृत्यों आईगी तब भी हम पती-पत्नी ही होंगे अनेक बर्शों तक कस्तूर्बा उन जन निधियों के कोशपाल का काम करती थी जिनने महात्मा जी ने लाखों में जमा किया था भारत के घरों में बड़ी मज़ेदार कहानिया पताई जाती है कि गांधी जी के सभाओं में महिलाओं के अभूशन पहन कर जाने को लेकर पती लोग बहुत जिन्तित रहते हैं क्योंकि पद्दलितों की वकालत करने वाली गांधी जी की जादूई वाड़ी सोने के कंगनों और हीरे के हारों पर अपना जादू चलाकर उन्हें अपने आप हाथों और कंठों से निकालकर दान पात्र में जमा करवा देती है एक दिन जन्निधी कोशपाल कस्तूर्बा चार रुपए के खर्च का हिसाब नहीं दे सकी गांधी जी ने आए व्याए विवरण प्रकाशित कर दिया जिसमें उन्होंने अपनी पत्नी की चार रुपए की विसंगती को निष्ठुर्ता पूर्वक्स पष्ट करशाया अमेरिका में अपने शिक्षा वर्गों में यह कहानी मैं प्राया सुनाया करता था एक दिन हॉल में उपस्थेत एक महिला क्रोथ से भड़ा कुठी महात्मा हो या कोई और यदि वे मेरे पती होते तो इस तरह के अनावश्यक सार्वजनिक अपमान के लिए ऐसी खबर लेती कि उन्हें चटी का दूथ याद आ जाता थोड़ी देर तक हम दोनों के बीच अमेरिकी पत्नियों और भारतिय पत्नियों के विशे में हास्य विनोध भरा वाग्युध चलता रहा तत पश्चात मैंने पूरी तरह से बात समझाई मैंने कहा कस्तूर्बा महात्मा गांधी को अपना पती नहीं बलकि अपना गुरु मानती है जिसे छोटी सी भूल के लिए भी कड़ी फटकार लगाने का अधिकार होता है कस्तूर्बा को इस तरह सार्वजनिक फटकार लगाने के कुछ समय बाद गांधी जी को एक राजनैतिक आरोप में कारावास की सजा हो गई जब वे शांत भाव से अपनी पत्नी से विदा ले रहे थे तब वे उनके पैरों में गिर पड़ी और विनमरता के साथ हाथ जोड़ कर बोली गुरु देप यदी मैंने आपका मन दुखाया है तो मुझे शमा कीजिए उस दिन दोपहर को तीन बजे मैं पूर्व निर्धारित कारिक्रम के अनुसार उस संद के लेखन कक्ष में उनसे मिलने जा पहुंचा जिसने अपनी पत्नी को भी अपनी एकनिष्ट शिश्या बना दिया था दोड़लब चमतकार गांदी जी ने सिर उठा कर अपनी अविस्मर्णिय मुस्कान के साथ मेरी ओर देखा चटाई पर उनके पास बैठते हुए मैंने पूछा महात्मा जी क्या आप अहिंसा की अपनी व्याख्या बताने की कृपा करेंगे विचार या कर्म से किसी जीव को किसी सुन्दर आधर्श परण्दु संसार तो सदा ही पूछेगा किसी बच्चे को या स्वयम अपने को बचाने के लिए क्या साब को नहीं मारना चाहिए साब को मारने के लिए मुझे अपनी दो प्रतिज्याये भंक करनी पड़ेंगी निर्भायता और आहिंसा थितियों के साथ मेल बिठाने के लिए मैं अपने आदर्शों को नहीं छोड़ सकता। और इसके बाद अपनी मोहक्स पश्ट बादिदा के साथ उन्होंने आगे कहा, यह तो मुझे मानना ही पड़ेगा, कि इस समय यदि कोई सांप मेरे सामने होता, तो मैं यह बादचीत भी इतने शांत मन से नहीं कर पाता। उनकी डेस्क पर आहार के संबंध में पाश्चात्य लेखों को द्वारा लिखित कई आधुनिक पुस्त कें देखकर मैंने कुछ विचार प्रकट किये। उन्होंने हस्ते हुए कहा, हाँ, अन्य सब क्षेत्रों की तरह ही सत्या ग्रह में भी आहार का बड़ा महत्त है। भोजन की आंतरिक लालसा पर विजय प्राप्त कर लेने के बाद सत्या ग्रही को चाहिए कि वह विटामिन, खनिश्तत्व, कैलोरी, आधि सब आवश्यक तत्वों से युक्त संतुलित शाकाहारी भोजलने। आहार के सम्मंद में आंतरिक और बाहय विवेक से सत्या ग्रही का वीर सारे शरीर के लिए ओज में परिनात हो जाता है। महात्मा जीने और मैंने मांसाहार का विकल्ब बन सकने वाले शाकाहरी पदार्थों के बारे में अपनी अपनी जानकारी प्रस्तुत की। मैंने कहा एवोकेडो बहुत अच्छा होता है। कलिफोर्निया में मेरे सेंटर के पास एवोकेडो के अनेक व्रिक्ष कुंज है। गांधी जी का चेहरा उच्छुकता से खेल उठा। वर्धा में एवोकेडो हो सकेंगे। खाने की नई चीज से सत्या ग्रहियों को भी खुशी होगी। मैं लॉस एवोकेडो के कुछ पौधे वर्धा बेजने की याद रखूँगा। अंडे में भी प्रोटीन उच्छ मात्रा में होता है। क्या सत्या ग्रहियों के लिए अंडे वर्जित हैं। बांज अंडे वर्जित नहीं है। कुछ याद आकर मात्मा जी हस पड़े। फिर भी कई वर्षों तक मैं किसी को उनका उप्योग नहीं करने देता था। मैं स्वयम तो अभी भी नहीं खाता हूँ। एक बार मेरी एक पुत्रवधू पोशक तत्वों की कमी के कारण मरना सन्न हो गई थी। उसके डॉक्टर उसे अंडा खिलाने पर जोर दे रहे थे। मैं मान नहीं रहा था। मैंने अंडे के बदले दूसरा कुछ सुझाने का डॉक्टर से अनुरोध किया। डॉक्टर ने कहा, गांधी जी, बांज अंडे में जीव नहीं होता, इसलिए जीव हत्या का भी कोई प्रश्ण नहीं उठता। तब मैंने अपनी पुत्रवधू को अंडे खिलाने की आनुमती खुशी से दे दी, वह जल्दी ही ठीक हो गई। पिछली रात को गांधी जी ने लाहिडी महाशे के क्रिया योग की दीक्षा लेने की इच्छा प्रकट की थी। महात्मा जी की खोली मनोवृत्ती और जिग्यासा देखकर मैं अविबूत हो गया। अपनी ईश्वर आराधना में वे बच्चों के समान हैं और उस विशुद्ध ग्रहन शीलता को प्रकट करते हैं जिसकी बच्चों में प्रशंसा करते हुए ईसा मसी ने कहा था, स्वर्ग का राज्य ऐसों का ही है। क्रिया का उपदेश देने के लिए मैंने जो समय निर्धारित किया था, वहाँ आ गया। अब श्रीदिसाई तथा डॉक्टर पिंगले सहेद क्रिया प्रविदी जानने की इच्छा रखने वाले कुछ अन्य सत्याग रही भी कमरे में दाखिल हो गए। मैंने पहले उन सब को योगदा के शारिरिक व्यायाम सिखाए। इसमें मानसिक रूप से शरीर को 20 भागों में विभाजित देखा जाता है। और फिर अपनी इच्छा शक्ती से एक-एक करके इस प्रत्येक भाग में शक्ति संचार कराया जाता है। शीग्री ही वहाँ उपस्ते प्रत्येक व्यक्ति मेरे सामने मानव मोटर की तरह स्पंदित होने लगा। गांधी जी के शरीर के लगभग सदा ही दृष्टी के सामने खुले रहने वाले 20 भागों में शक्ति की लहरों को देखना आसान था। वे बहुत दुबले पतले तों हैं, परंतु इतने भी नहीं कि देखने में अच्छे ना लगे। उनकी तवचा चिकनी है और उस पर कोई जुरिया नहीं पड़ी है। बाद में मैंने उन सब को क्रिया योग की मुक्तिदाइनी प्रविदी की दीक्षा दी। गांधी जी ने विश्व के सारे धर्मों का श्रद्धा भाव के साथ अध्यान किया है। जैन शास्त्र, बाइबिल का न्यू टेस्टमेंट और टॉल्स्टॉय का समाच शास्त्रिय साहित्य गांधी जी के अहिंसा से दंद के मुख्य प्रेणा स्रोथ है। उन्होंने अपने विश्वास के बारे में इस प्रकार लिखा है। कभी जान नहीं पाएगा, क्योंकि हिंदू धर्म के और सभी महान धर्मों के मूल सिधान अपरिवर्तनिय और सहज समझने योग्य हैं। प्रतेक हिंदू की भाती मैं भी ईश्वर और उसके एकत्व में पुनरजन और मुक्ति में विश्वास करता हूँ। अपनी पत्नी के प्रती अपनी भावना के समान ही, हिंदूत्व के प्रती अपनी भावना का भी मैं वर्णन नहीं कर सकता। मेरे मन को जिस तरह से मेरी पत्नी प्रभावित कर सकती है, उस तरह संसार की अन्य कोई नारी कभी नहीं कर सकती। ऐसा नहीं है कि उसमें कोई दोश नहीं है। बलकि मैं दो यह भी कहूंगा, कि मैं उसमें जितने दोश देख पाता हूँ, उससे भी कहीं आधिक दोश उसमें होंगे. परंतु उसके प्रती एक अटूट बंधन का भाव मेरे मन में है. हिंदुत्व के प्रती और हिंदुत्व के बारे में भी ऐसा ही भाव मेरे मन में है उसमें चाहे कितने ही दोश हों और कितनी ही तुरुटियां हों गीता पाट के या तुलसी रामायन के संगीत जैसा आनंद मुझे और किसी भी बात में नहीं मिलता जब जब मुझे ऐसा लगा कि मैं अपनी अंतिम श्वास ले रहा हूँ, तब गीता ही मेरा आधार थी हिंदू धर्म अनन्यमार्गी धर्म नहीं है इसमें संसार के सभी प्रेरित पैगमरों और संथ महात्माओं की पूजा के लिए जगे है समाने अर्थ में यह मिश्णरी धर्म नहीं है पेशक इसने अनेक अनेक जनजाती, बंश, कुल अपने में समालिये हैं परंतु यह समाने की प्रक्रिया क्रम विकास की प्रक्रिया के अंतरगत अंजाने में संपन्न हुई हिंदू धर्म शिक्षा देता है कि प्रतेक मनुष्य को अपने पत या अपने धर्म के अनुसार इश्वर की आराधना करनी चाहिए और इसलिए किसी धर्म के साथ उसका कोई विरोध नहीं है ईसा मसी के बारे में गांधी जी ने लिखा है मुझे द्रिन विश्वास है कि यदि आज वे इस संसार में लोगों के बीच जी रहे होते तो उन अनेक लोगों के जीवन को अपने आशीरवात से धन्य करते जिन्होंने शायद उनका नाम भी कभी सुनाना हो जैसा कि लिखा ही गया है वह प्रत्यक मनुष्य नहीं जो मुझे प्रभु प्रभु कहता है परंतु वह जो मेरे परंपिता की इच्छा का पालन करता है स्वयम अपने जीवन के द्रिश्टान से इसा ने मानव जाती को वह उच्चुद्देश और एक मात्र लक्ष दिखाया है जिसे प्राप्त करने का हम सब को प्रयास करना चाहिए मेरा यह विश्वास है कि वेकेवल इसाईयों के नहीं बल्कि पूरे संसार के, सब देशों के और सब जातियों के है वर्धा में हमारे अंतिम दिन की शाम को श्री देशाई द्वारा टाउन हॉल में आयोजित सभा में मैंने व्याख्यान दिया योग पर व्याख्यान सुनने के लिए आए लगबख 400 लोगों से हॉल खचा-खच बर गया यहां तक कि लोगों को खिड़कियों में भी बैठना पड़ा मैं पहले हिंदी में बोला फिर अंग्रेजी में हम लोग व्याख्यान समाप्त कर आश्रम में लोटाए और अपने कमरों की तरफ जा रहे थे तो देखा कि गांधी जी शान्ती में और अपने पत्र व्यभार में मगन बैठे हैं सुबह पांच बजे जब मैं उठा तो अभी रात का अंधिरा चाया हुआ था ग्रामेंड जीवन में धीरे धीरे जागरती आ रही थी सबसे पहले आश्रम के प्रवेश द्वार के सामने से एक बैलगाडी गई फिर एक किसान सिर्पर भारी बोज समालते हुए कुश्रा सुबह के नाश्ते के बाद गांधी जी से विदा लेने और उन्हें प्रणाम करने के लिए हम तीनों उनके पास गए महात्मा जी अपनी प्रात्य कालीन प्राथना के लिए सुबह चार बजे ही उठ जाते हैं महात्मा जी अब हम चलते हैं मैंने उनके चर्णों का इसपर्ष किया आपके हाद में भारत सुरक्षित है वर्धा में वह सुखत समय बिताए बरसों बीत गए हैं जल, थल, आकाश में युद्धरत विश्व में अंदकार छा गया है महान नेताओं में अकेले गांधी जी ने ही सशस्त्र शक्ति के स्थान पर व्याभारिक अहिंसा का विकल्प प्रस्तुत किया है शिकायतों को और अन्यायों को दूर करने के लिए महात्मा जी ने अहिंसा के उपायों का अवलंबन किया है और बार-बार उन उपायों ने अपनी प्रभाव कारिता सिद्ध की है गांधी जी अपने सिध्धान्त को इन शबदों में प्रकट करते हैं मैंने देखा है कि विध्वन्स और विनाश के बीच भी जीवन चलता रहता है। इसलिए विनाश से भी बड़ा कोई नियम अवश्य है। कि वलूसी नियम के अंतरगर किसी सुव्यवस्थित समाज का स्तित्व संभव हो सकता है और जीवन जीने योग्य बन सकता है। यदि वही जीवन का नियम है तो हमें दैनिक जीवन में उसका पालन करना चाहिए। जहां भी युद्ध हो, जहां भी किसी विरोधी से हमारा सामना हो, हमें प्रेम से ही विजय प्राप करनी चाहिए। मैंने देखा है कि प्रेम के अचूक नियम ने मेरे जीवन में ऐसे समाधान दिये हैं जो विनाश के नियम ने कभी नहीं दिये जितने बड़े पैमाने पर इस नियम की कार्य रत्ता का प्रत्यक्ष उधारन देखना संभव हो सकता है उतने बड़े पैमाने पर हमने यह उधारन भारत में प्रत्यक्ष देखा है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि भारत के 36 कर उन लोगों के मन में अहिंसा ने घर बना लिया है। परंतु मैं यह दावा अवश्य करता हूँ कि अत्यांत अल्प समय में यह अन्य किसी भी सिध्धान्त की अपेक्षा कहीं अधिक गहराई तक उतर गई है। इस्थापित हो जाए। यदि हम सत्य और अहिंसा के नियम को अपने जीवन का नियम बनाने की ठालने, तो प्रतेक समस्य अपना समाधान स्वयम प्रस्तुत कर देगी। विश्व का राजनातिक घटनाक्राम इस सत्य की और कटू संकेत कर रहा है कि अध्यात्मिक द्रिष्ट की अस्फुट सिभावना जगाती है। अब सच्मुच मनुष्य अपने स्रोत और उद्गम, अपने भीतर इस्थित परमात्मा के पास ना जाएं, तो और कहां जाएं। इतिहास पर द्रिष्टी डाले, तो यह कहना पूनतय तर्क संगत होगा कि पाश्वी शक्ति के प्रय भुत्वभाव की उष्णता ही पिगला सकती है। अन्यता बुरे कर्मों का यहिम परवत, तृतिय विश्वयुद्ध को जन्म दे सकता है। बीस्वी सदी की अमंगल त्रई। विवादों के निप्टारे के लिए मनुष्य मानवी विवेक के स्थान पर जंगल न्याय का अवलंबन करने जाएंगे, तो प्रित्वी पुने जंगल ही बन जाएगी। जीवन में भाईचारा इस्थापित ना हो सका, तो भयानक मित्यु की गोद में भाईचारा होगा। यह ऐसे घ्रिनित परिणाम के लिए नहीं था, कि ईश्वर ने मनुष्य को अनुशक्ति का अविश्कार करने दिया था, युद्ध और अपराद से कभी कोई लाब नहीं होता, अर्बो डॉलर विसफोटकों का धुआ बनकर शूने में मिल गए, इतने पैसे से तो एक नए विश्व का निर्मान हो सकता था, ऐसे विश्व का निर्मान जो रोग व्याथा से जीवन के साथ, विद्ध्वन्स के साथ नहीं, बल्कि निर्मान के साथ, घ्रिना के साथ नहीं, बल्कि प्रेम के रचना कारी चमतकारों के साथ अपना संबंध चोड़ना चाहिए। मनुष्य की क्षमा शीलता के कारण ही मानव जाती का स्तित्व निरंतर बना हुआ है। क्षमा पवित्रता है। क्षमा के कारण ही स्रिष्टी ठिकी हुई है। क्षमा ही शक्तिमानों की शक्ती है। क्षमा ही त्याग है। क्षमा ही मन की शान्ती है। क्षामा और सौमेता आत्म सैयमी व्यक्तियों के गुण हैं। ये शाश्वत सत्धर्म का प्रतिनित्व करते हैं। अहिंसा क्षामा और प्रेम का स्वाभाविक परिणाम है। गांधी जी कहते हैं, धर्म युद्ध में प्राण हानी आवश्यक ही हो जाए। तो मनुष्य को इसामसी की तरह स्वयम अपना रक्त बहाने के लिए तैयार होना चाहिए, दूसरों का नहीं। इससे विश्व में रक्त पात तो कम होगा। किसी दिन भारतिये सत्या ग्रहियों पर महा काविय लिखे जाएंगे, जिन्नोंने ग्रिना का प्रेम से, हिंसा का अहिंसा से सामन किया, जिन्नोंने शस्त्र उठाने की अपेक्षा निर्दैता से कट जाना बेहतर समझा। गुजयतिहासिक प्रसंगों पर तो परिणाम यह हुआ, कि दमनकारी अपनी बंदू के फेक कर भाग गए, क्योंकि दूसरों के जीवन को अपने जीवन से अधिक मूल्यवान मानन करने वाले उन मनुष्यों को देखकर उनके मन लज्जा से भर गए, वे अंतर में हिल गए। गांधी जी कहते हैं, व्रक्तपात के द्वारा अपने देश को स्वतंतर कराने का प्रयास करने की अपेक्षा आवश्यक हुआ, तो मैं सद्यों तक स्वतंतरता की प्रतीक्षा क करूंगा, बाइबिल चेतामनी देती है, जो तलवार हाथ में लेंगे, वे तलवार से ही कटकर मर जाएंगे, महात्मा गांधी ने लिखा है, मैं स्वयम को राश्ट्रवादी कहता हूँ, लेकिन मेरा राश्ट्रवाद उतना ही व्यापक है जितना यह विश्व, वो प्रि चाहता कि भारत एक भी मनुष्र का स्रोशन करें, मैं चाहता हूँ कि भारत शक्तिशाली बने, ताकि वो अन्यराश्ट्रों में भी शक्ति का संčार कर सकें, आज ऐसा करने वाला एक भी राश्ट्र यॉरोप में नहीं है, वे दूसरों को शक्ति नहीं देते, अमेरिका के राश्रुपती विल्सन ने अपने 14 सुन्दर सूत्र तो प्रस्तुत कर दिये पर बाद में कहा शान्ति इस्थापित करने का हमारा यह प्रयास विफल हो भी जाता है तो हमारे पास अपने शस्त्र तो हैं ही मैं इस स्थिति को उलट देना चाहता हूँ जब वह हमारे पास होगी तब हमें और किसी चीज की आविशक्ता ही नहीं पड़ेगी उन हजारों सच्चे सत्याग्रहियों यानि वो सब जिन्होंने इस प्रकरण के पूर्वार्थ में उन लिखे 11 कठोर प्रतिज्याओं का व्रत लिया है को तयार कर जो भारतिये जन्ता को अहिंसा के आध्यात्मेक एवं भौतिक लाभों का बड़े धीरज के साथ परिचे कराने के द्वारा उन्हें अहिंसा के अस्त्रों यानि अन्याय के साथ असहयोग, अपमान सहने की तैयारी, कारावास, शस्त्र उठाने की अपेक्षा, मृत्य से सुसज्जित करने के द्वारा और असंग के सत्या ग्रहियों के वीरोचित होतात्मेके असंग के उधारनों से जागतिक सहनुबूती प्राप्त करने के द्वारा, गांधी जी ने बड़े ही नाट्यमै ढंग से अहिंसा के व्याभारिक स्वरूक तता विवादों को युद्धों के बिना भी प्रभावी रियायतें, गांधी जी ने अहिंसा के मार्ग द्वारा अब तक प्राम्त भी कर ली हैं। सब प्रकार के अन्यायों एवं बुराईयों के उन्मूलन के लिए अहिंसात्मक उपायों का प्रयोग केवल राजनैतिक अखाडे में ही किया गया है, ऐसी बात नहीं। भारतिय सम मुसल्मान विवादों को खत्म कर दिया है। लाखो मुसल्मान गांधी जी को अपना नेदा भी मानते हैं। अजप्रिश्यों को तो गांधी जी के रूप में अपना निर्भय और विजयी योध्धा मिल गया है। गांधी जी ने लिखा था, यदि मुझे फिर से जन्म ल करने का श्रेय भारत की कोटी-कोटी अशिक्षित जन्ता की सूक्ष मिद्रिश्टी को जाता है। इस नम्र संत का स्वयम अपने देश में भी आदर होता है। साधारन किसान भी गांधी जी के उच्च आदर्शों को अपना सका। गांधी जी पूर्ण अंत्यकरण से मानव की अंतर जात महांता में विश्वास करते हैं। इस मामले में विश्वास को धक्का लगते रहना तो अपरिहार है। परंदो फिर भी वे कभी निराश नहीं हुए। वे लिखते हैं, सत्या ग्रही को कोई 20 बार धोका दे, तो भी 21 बार वो फिर उस पर विश्वास करने के के लिए तयार रहता है क्योंकि मानव सभाव में निर्विवाद विश्वासी इस पतकसार है एक बार किसी टीका कार ने उनसे कहा महात्मा जी आप असाधारन पुरुश हैं आपको संसार से अपने जैसे आचरण की आशा नहीं करनी चाहिए गांदी जी ने कहा कितना विचित शक्तिया हो भी तब भी मैं अन्य सब की तरह ही नश्वर हूँ और मुझमें न तो कोई असाधारन तक कभी थी और न अभी है मैं एक साधारन व्यक्तिमात्र हूँ जो अन्य किसी भी मर्त्य मानव की भादी ही भूद कर सकता है हाँ यह मैं आवश्य स्विकार करूंगा कि भूल मान लेने की और अपने कदम बापस लेने की विनमरता मुझमे है मैं यह भी स्विकार करता हूं कि एश्वर और उसकी महिमा में मेरा अटल विश्वास है तथा सत्य और प्रेम के प्रति मुझमें अदम में अनुराग है परांतो क्या यही सब प्रतेक मनुष्य में करना जरूरी है क्या यह अपर्यार्य है कि मनुष्य पहले पशू ही बने और फिर मनुष्य वह भी अधी कभी बन सका तो अमेरिकी लोगों को तो गर्व के साथ विलियम पेन के उस अहिंसा प्रयोक को याद करना चाहिए जो पेंसिलवेनिया में सत्त्रमी शतादी में स्वतं ने आए लोगों के और रेड इंडियन लोगों के बीच जो बरबर सीमा प्रांतिय युद्ध और रिशन्स नरसंखार चलते रहते थे उनमें केवल पेंसिलवेनिया के क्वेकर ही ऐसे लोग थे जिनने किसी ने कभी चुआ तक नहीं बागी लोग या तो लड़ाईयों में नरसंखारों में परांतु ये लोग पूर्णतै सुरक्षित थे एक भी क्वेकर इस्त्री पर कभी हमला नहीं हुआ एक भी क्वेकर बच्चे की कभी हत्या नहीं हुई एक भी क्वेकर आदमी को कभी कोई यातना नहीं दी गई अंत में जब क्वेकर लोगों को उस राज्य का शासन छोड़ देने पर विवश होना पड़ा तब युद्ध छिड़ गया और कुछ पेंसिलवेनिया के लोग मारे गए परांतु केवल तीन क्वेकर ही इसमें मरे और ये तीन ऐसे लोग थे जो अपने मार्ग से इतने भट चक गए थे कि अपनी सुरक्षा के लिए शास्त्र रखते थे फ्रैंक्लिन डिरूजवेल्ट ने कहा था प्रथम महायुद्ध में बल प्रयोक से शांती स्थापित नहीं हो सकी जै पराजय दोनों ही समान रूप से नीरस सिध्ध हुए विश्व को इससे सीख लेनी है गांधी जी ने घोशना की है मैं विश्व शांती के लिए लड़ रहा हूं उससे कम किसी बात पर यह लड़ाई नहीं रुख सकती यदि भारतिय आंदोलन अहिंसक सत्याग्रह के आधार पर सफल हुआ तो देश प्रेम को एक नए आर्थ प्राप्त होगा और यदि प्रेम जीवन को ही एक नए आर्थ मिल जाएगा इससे पहले कि पाश्चात्य जगत गांधी जी के कारिक्रम को एक अव्यावारिक स्वप्न द्रश्टा का कारिक्रम मानकर उसकी उपेक्षा करे उसे गैलेली के प्रभू की सत्याग्रह की व्याक्या पर विचार करना चाहि बलकि कोई तुमारे दाहिने गाल पर तमाचा मारे तो तुम अपना दूसरा गाल भी उसके सामने कर दो विधी योजना की सूक्ष्मा चूकता के अनुरूप ही गांधी योग एक ऐसी शताब्दी में प्रस्रित हो चला है जो दो दो विश्वयुद्धों से द्वस्त और परबाद हो चुकी है गांधी जी के जीवन की प्रस्तर प्राचीर पर दिव्य लिखावट साफ जलक रही है जो भाईयों के बीच फिर रक्तपात के विरुद्ध चैतावनी दे रही है महात्मा गांधी की स्मृती में वे सच्चे अर्थ में राश्रुपिता थे और एक पागल ने उनकी हत्या कर दी कोटी-कोटी नर्णारी शोक में डूबे हैं क्योंकि दीपक बुझ गया है इस देश में जो दीपक जगमगा रहा था वह कोई साधारन दीपक नहीं था हजार वर्षों तक उस दीपक का प्रकाश इस देश में तिकता रहेगा और सारा संसार उसे देखेगा ये शब्द भारत के प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू ने 30 चनवरी 1949 को नई दिल्ली में महत्मा गांधी की हत्या हो जाने के थोड़ी देर बात कहे थे पांच ही महीने पहले भारत ने शांति पूर्ण रीती से अपनी स्वतंदरता प्राप्त कर ली थी 78 वर्ष ये गांधी जी का कार्य पूरा हो गया था उन्हें अपना अंत निकट होने का आभास हो गया था उस दुखत घटना के दिन प्रात ही उन्होंने अपनी पूती से कहा था आभा, सारे महतवपूर्ण कागजों को आज मेरे पास ले आओ, मुझे आज ही उन सब का उत्तर देना पड़ेगा, कल शायक कभी ना आए अपने लेखों में अनेक स्थानों पर गांधी जी ने अपनी अंतिम नियती के संकेत दे दिये थे उपवास से क्षिन हुई काया में तीन गोलियां उदार दी गई थी धीरे धीरे भूमी पर ढहते हुए महत्मा जी ने हाथ उपर के ओर उठाए और अपनी ओर से क्षमा प्रदान कर दी अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में वे भोले कलाकार तो थे ही वित्यु के क्षडों में वे महांतम कलाकार बन गए उनके नहस्वारती जीवन के सारे त्यागों ने ही प्रेम किवा अंतेमा विव्यक्ति संभव बना दी गांधी जी को अपनी श्रद्धांजली आर्पित करते हुए एलबर्ट आइंस्टाइन ने लिखा आने वाली पीडियां शायद ही इस बात पर विश्वास कर पाएंगी कि इनके समान कोई पुरुष कभी इस धर्दी पर फ्रक्त मास के शरीर में चलता था रोम में वैटिकन से अपने संदेश में पोप ने कहा महात्मा गांधी की हत्या के कारण यहां भारी शोक जा गया है हम गांधी को इसाई मूल्यों का देवदूत मानते हैं किसी विशिष्ट सतकार्य को संपन्न करने के लिए इस पृत्वी पर अवदरित होने वाले सभी महापुरुषों के जीवन के साथ कोई न कोई संकेतिक अर्थ चुड़ा रहता है भारतिय एकता की खातेर नाट्य मैं रीती सो हुई गांधी जी की मृत्यों ने प्रत्य एक महाध्रीप में आपसी फूट और कलहों से विदीर्ण हुए संसार को उनका संदेश और भी अधिक स्पष्ट कर सुनाया है उन्होंने एक भविश्यमानी के रूप में वह संदेश दिया है मनुष्यों के बीच अहिंसा का पदारपन हो गया है और अब यह यहीं रहेगी यह विश्व शान्ती की अग्रुदूत है पुस्तक में यस सध्याय में महात्मा गांदी की हिंदी लिखावड़दी गई है महात्मा गांदी योगदा सत्संग ब्रह्मचर्य विध्याले आए थे अधिति पुस्तिका में उन्होंने लिखा है इस संस्था की मैं सर्व प्रकार से उन्नती चाहता हूँ इस संस्था का मेरे मन पर अच्छा असर बड़ा है चर्खे की प्रवृत्ति में मैं ज्यादा ज्यान और अभ्यास की आशा रखता हूं 17 सितंबर 1925 हस्ताक्षर मोहंदास गांधी पैतालीसमा अध्याय बंगाल की आनंद मैं मा निर्मला देवी के दर्शन की एविना कृप्या भारत से मत जाईए उनमें अत्यांत तीव्र भक्ति भाव है सब तरफ वे आनंद मैं मा के नाम से विख्यात है मेरी भतीजी अमिया बोस ने आग्राय भरी द्रिष्टी से मेरी ओर देखते हुए कहा मैंने कहा अवश्य उस महिला संथ से मिलने के लिए मैं भी उत्सुख हूं इश्वरानू भूती की उनकी उच्च अवस्था के बारे में मैंने पढ़ा है अनेक बर्शपूर्व इस्ट वेस्ट पत्रिका में उन पर एक छोटा सा लेक छपा था अमिया ने कहा मैं उनसे मिली हूँ अभी हाली में वे मेरे छोटे से नगर जमशेत पुर्पधारी थी एक शिश्ष के अनुरोत पर आनंद मैं मा एक मरनासन मनुश्य के घर गई वे उसकी शय्या के पास खड़ी हो गई उनके हाथ ने जैसे ही उसके माथे का स्पर्श किया उसकी घर घर बंद हो गई उसकी बीमारी तक्षां गायब हो गई वह भी देखकर आनंदित और विस्मित हो गया कि वह पूर्ण रूप से स्वस्थ हो चुका था कुछ दिन बाद मैंने सुना कि आनंद मैमा कोलकता के भवानीपूर महले में अपने एक शिष्य के घर ठैरी हुई थी पिताजी के कोलकता के घर से श्री राइट और मैं अविलंब निकल पड़े जब हमारी फोर्ड भवानीपूर के उस घर के पास पहुंची तो हमें सलक पर एक अपूर्व द्रिष्य दिखाई दिया आनंद मैमा एक खूली कार में खड़ी थी और कार के चारों और खड़े लगबग एक सो शिष्यों को आशीरवात दे रही थी सपश्ट था कि वे महां से प्रस्थान कर रही थी श्री राइट ने फोर्ड कुछ दूरी पर खड़ी कर दी और मेरे साथ पैदल ही उस शांत जनसमू की ओर चल पड़े उस महिला संथ ने हमारी दिशा में द्रिष्टिपात किया और वे कार से उतर कर चलते हुए हमारी ओर आने लगी बाबा, आप आगए इन उतकट शब्दों के साथ ही उन्होंने मेरे गले में अपनी बहां डाल कर सिर मेरे कंदे पर रख दिया श्री राइट को मैंने कुछ क्षान पहले ही बताया था कि इस संथ के साथ मेरी जान पैचान नहीं थी अतय इस असाधारन स्वागत का वे भरपूर आनंद उठा रहे थे उन सौ शिश्यों के नेत्र भी इस प्रेम द्रिश्य को कुछ आश्चरे के साथ निहार रहे थे मुझे तुरंद पता चल गया था कि आनंद मैमा समाधी की एक उच्च अवस्था में थी अपने बाहे नारी रूप का उन्हें कोई भान नहीं रहा था उन्हें केवल अपने परिवर्टना तीत आत्मस्वरूप का भान था उस अवस्था में वे इश्वर के एक अन्यभत से आनंद के साथ मिल रही थी मेरा हाथ पकड़कर मैं मुझे अपनी कार में ले गई आनंद मैमा मेरे कारण आपकी यात्रा में विलंब हो रहा है मैंने कुछ विरोध दर्शाते हुए कहा बाबा मैं कई युगोबाद इस जन में आपसे पहली बार मिल रही हूँ इतनी जल्दी तो मत जाईए हम कार की पिछली सीट पर बैठे रहे आनंद मैमा शीगरही निश्चल समाधी में प्रविष्ठ हो गई उनकी सुन्दर आखें आकाश की ओर देखते देखते अर्धोन मीलित होकर स्थिर हो गई और आंतर एक आनंद राज्य में जाकने लगी शिश्यगर सौम्यस्वर में मा का नाम संकीर्दन करने लगे भारत में मुझे अनेक ईश्वर प्रात पुरुष मिले थे परंतु इतनी उन्नत महिला संथ से मेरी पहले कभी मुलाकात नहीं होई थी उनका पवित्र मुखमंडल अनेर वचनिया आनंद के तेच से दमकता था जिसके कारण उनका नाम आनंद मैमा पढ़ गया था उनके अनावरित सिर के लंबे काले केश दिखाई दे रहे थे माथे पर आध्यात्मिक नेत्र के प्रतीक स्वरूब रक्त चंदन का तिलक था उनका आध्यात्मिक नेत्र तो उनके अंतर में सदैव खुला ही रहता था छोटा सा चेहरा, छोटे छोटे हाथ, छोटे छोटे पैर उनकी आध्यात्मिक विशाल काईता के साथ कितना विरोधा भास। आनंद मैमा समाधी में ही मगन रही। मैंने पास ही खड़ी उनकी एक शिश्या से कुछ पूछता जी। शिश्या ने बताया, आनंद मैमा भारत में दूर दूर तक जाती है। भारत के अनेक भागों में उनके सैकणों शिश्य हैं। उनके साहसी प्रयत्नों के फल स्वरूब अनेक अच्छे-च्छे सामाजिक सुधार हुए हैं। स्वयम ब्राह्मन होते हुए भी वे जाती भेद को नहीं मानती। उनकी आविशक्ताओं का ध्यान रखने के लिए हम में से कुछ लोग सदैव उनके साथ ही रहते हैं। हमें माताएं बनकर उनकी देखभाल करनी परती है। उन्हें तो अपने शरीर का भान ही नहीं रहता। यदि कोई उन्हें भोजन ना कराए तो वे भोजन ही नहीं करेंगी। नहीं उसके बारे में किसी से कुछ पूछेंगी। उनके सामने भोजन रख भी दिया जाए। तब भी वे उसका स्पर्श तक नहीं करती। हम शिष्यगरों ने अपने हाथों से खिलाते हैं ताकि वे इस जगत को छोड़कर चली न जाए। प्रायक कई दिनों तक वे समाधी में ही लीन रहती है। उस समय उनका श्वास बहुत हलका, बिल्कुल नाम मात्र के लिए चलता रहता है। पलके बिल्कुल नहीं जपकनी। उनके एक प्रमुक्षिष्य स्वयम उनके पती भोलानाद जी है। अनेक वर्षपूर्व विवा के शीग्र ही बाद भोलानाद जी ने मौन व्रद धारन कर लिया। उस शिष्या ने चौड़े सकंद, कोमल से नाक नक्ष और सफेद दाड़ी वाले एक पुरुष की ओर संकेत किया। वे उस जन समू के बीच शिष्योचित भक्तिभाव के साथ हाथ चोड़े शांत खड़े थे। अनंद में डुप की लगा कर तरो ताजा हुई अनंद मैमा अब स्थूल जगत पर अपने मन को केंद्रित कर रही थी। बाबा, आप कहां रहते हैं? उनकी आवाज स्पष्ट और मधुर थी। अभी तो मैं कोलकता या रांची में रहता हूँ, पर जल्दी ही अमेरिका लोट जाओंगा। अमेरिका? हाँ, वहाँ के आध्यात्मिक जिग्यासू एक भारतिय महिला संद का पूरे अंत्य करण के साथ स्वागत करेंगे। आप आना चाहेंगी? बाबा ले जाएंगे, तो आउंगी? इस उत्तर से आसपास खड़े शिश्यों में हल चल मज गई। उन में से एक ने तुरंट मुझे द्रणता के साथ बताया। हम में से कम से कम बीस या उससे अधिक लोग हमेशा आनंद मई मा के साथ याद्रा करते हैं। हम उनके बिना जी नहीं सकते। जहां भी वे जाएंगी, वहां हम सभी अवश्य जाएंगे। अचानक विशाल का है स्वरूब धारन करने की अव्यावारिक शमता से युक्त जानकर इस योजना को मैंने अनिच्छा पूर्वक ही छोड़ दिया। आखेर आनंद मैं मा से विदा लेते समय, मैंने उनसे कहा, अच्छा, अपने शिश्यों के साथ कम से कम राची आईए। स्वयम दिव्य शिशु होने के नाते आपको मेरे विद्याले के बच्चों से मिलकर आनंद होगा। जब भी बाबा ले जाएंगे, मैं खुशी से चलूँगी। इसके कुछी दिन बाद, आनंद मैं मा के आगमन की खुशी से राची के विद्याले में उत्सव का वातावर अरण छा गया। बच्चे तो उत्सव के किसी भी दिन की ताक में ही रहते थे। कक्षाय नहीं, घंटों तक गीत संगीत और इन सब के उपर भोज। आनंद मैं मा की जय, आनंद मैं मा की जय। आनंद मैं मा, जब अपने शिश्यों के साथ विद्याले के प्रवेश द्वार से अंदर आईं, तो बीसियों नन्ने मुन्ने बच्चों के कंट से उत्सा के साथ होती जयजयगार ने उनका स्वागत किया। गेंदे के पुष्प दलों की ब्रिष्टी, करतालों की टंटन, शंकों की गगन भेदी ध्वनी, मृदंग पर ठेगा, आनंद मैं मा, सदेव की भारती अपने अंतर में स्वर्ग धारन किये विद्याले परिसर में मुस्कुराते हुए खूम रही थी। जब मैं उन्हें अपने साथ मुख्य भवन में ले जाने लगा, तो उन्होंने कहा, यहां सब बड़ा सुन्दर है, बच्चों किसी मुस्कान के साथ वे मेरे पास बैठ गई, किसी को भी वे अपने घनिष्ट मित्रों से भी अधिक घनिष्ट प्रतीत होती थी, तथा भी दूरत्व का एक प्रभा मंडल साभी उन्हें सदैव घेरे रहता था, सर्व व्यापक्ता का विरोधा भासी पार्थक के, कृपिया अपने जीवन के बारे में मुझे कुछ बताईए, बाबा सब जानते हैं, दोराने से क्या होगा, सपश्ट था कि एक अल्पकालिक जन्म क तथ्यात्मा की दिहास का उनकी द्रिष्टी में कोई महत्व नहीं था, मैं हस पड़ा, और वही अनुरोत उनसे दुबारा किया, उन्होंने अनिच्छा प्रदर्शित करने के अंदाज में अपने कोमल हाथ भैलाए, बाबा, बताने लायक तो कुछ अधिक नहीं है, मेरी इस नश्वर दे के साथ कभी एक रूप नहीं हुई, इस पृत्वी पर आने से पहले मैं वही थी, जब मैं छोटी बच्ची थी, तब भी मैं वही थी, मैं बड़ी होकर नारी बनी, तब भी मैं वही थी, जिस परिवार में मेरा जन्म हुआ था, उन्होंने जब इस दे का विवार अचाने की तैयारी की, तब भी मैं वही थी, और बाबा, आपके सामने अभी मैं वही हूँ, यहां से आगे सदा के लिए मेरे चारों और स्रिष्टी का नृत्य चाहे कितना ही बदलता रहे, मैं वही रहूंगी, आनंद मैमा गहरी ध्यानावस्था में डूप गई, उनका शरीर किसी मूर्ति के समान निश्चल हो गया था, वे अपने निरंतर बुलाते ही रहने वाले राज्य में चली गई थी, उनकी काली आँखें, निर्जीव और पत्राई सी लग रही थी, जब संक जन अपनी चेतना को जर्दे से हटा लेते हैं, तब प्राया उनके च समाती अवस्ता में ही बैठे रहे, खिलखिलाती छोटी सी हसी के साथ वे इस जगत में लौट आई, मैंने कहा, आनन्द मैमा, मेरे साथ बगीचे में आने की गृपा कीजिए, श्री राइट कुछ फोटो कीचेंगे, अवश्य बावा, आपकी इच्छा ही मेरी इच्छा है अनेक फोटो के लिए विप्रस्तुत हुई, और इस पूरे समय उनके तेजस्वी नेत्रों में दिव्याभा बनी रही भोज का समय, आनन्द मैमा अपने कंबल के आसन पर बैठ गई, उन्हें भोजन कराने के लिए उनकी एक शिश्या उनके पास बैठ गई, जब शिश्या उनके होटों के पास कौड ले आती, तब वे आग्याकारी छोटे से बच्चे की भांती उसे निगल ले दी, यह बात स पश्ट थी, कि उनके लिए सबसियों में और मीठे पकवानों में कोई अंतर नहीं था, जब दिन डूबने लगा, तो आनन्द मैमा जाने को प्रस्तुत हुई, गुलाब की पंखुणियों की वर्षा उन पर की गई, बच्चों को आशिरवात देते हुए उनके हाथ उठे हुए थे, बच्चों के चेहरे प्रेम और स्ने से जमक रहे थे, जो आनन्द मैमा ने अनायासी उनके मन में जगा दिया था, तू अपने परमेश्वर से अपने पूरे शृदय के साथ, अपनी पूरी आत्मा के साथ, अपने पूरे मन के साथ, और अपनी पूरी शक्ति के स इश्वर को अरपन करती हैं। पंडितों की भाती बाल की खाल निकालने वाले तरकों के द्वारा नहीं, किन्तु विश्वास के निश्चित न्याई द्वारा इस शिशुवत पवित्र संत ने मानव जीवन की एकमेव समस्या, इश्वर के साथ एक्क्या स्थापित करना को हल कर लिया है। अब अनेकों समस्याओं के कुहासे में दुंदली हुई निदांद सरल्दा या साथगी को मनुष्य भूल गया है। इश्वर को अनन्य एक निश्ट प्रेम अरपन करने से इंकार कर, राश्ट मानव प्रेम के बाहे मंदिरों के प्रती अत्यंत आपचारिक आ अन्यत्र हटा देते हैं। परन्तु ये कार्य उसे जीवन के उस सबसे बड़े कर्तव्य से मुक्त नहीं कर देते, जिसका उल्लेक इसामसी ने प्रथा मादेश कहकर किया है। उन्हें मेरी मुलाकात हुई। कुछ महीनों बाद एक दिन श्रीरामपूर स्टेशन के प्लैटवॉम पर कुछ भक्तों के साथ वे गारी की प्रतीक्षा कर रही थी। चचुप चाप अकेली बैठी हों, उनकी आँखें कभी भी ईश्वर से विमुक नहीं होती थी। अपने अंतर में मुझे अभी भी उनकी आवाज सुनाई देती है, जो हसीम मधुर्दा की प्रत्यक्ष प्रतिध्वनी प्रतीत होती है। देखो, अभी और सदा सर्वदा सरातन सत्य के साथ एक मैं सदैव वही हूँ। झाल को को चिएलीस महाध्याए निराहारी योगनी गुरुजी, अभी हम कहां जा रहे हैं? श्री राइट हमारी फोट चला रहे थे उन्होंने उत्सुकता से चमकती अपनी आखें सडक से हटा कर एक पल के लिए प्रशनार्थक दृष्टी से मेरी ओर देखते हुए पूछा प्राया प्रते दिन ही यह होता था कि उस दिन बंगाल के किसी ऐसे नए हिस्से की खोज करने का अफसर उन्हें मिलेगा जिसकी उन्हें पहले से जानकारी नहीं होती थी मैंने भक्तिभाव के साथ उत्तर दिया इश्वर ने चाहा तो आज हम संसार का आठवा आश्चर्य देखने जा रहे हैं एक नारी संथ जिसका आहार है केवल हवा यह तो आश्चर्यों की पुन्वरा वृत्ती है टेरसा नॉयमन के बाद परन्तु फिर भी श्री राइट की हासी में उत्सुकता स्पष्ट छलक रही थी यहां तक कि उन्होंने कार की गती भी बढ़ा दी उनकी यात्रा देनंदिनी के लिए और अधिक असामान्य सामगरी जो मिलने वाली थी यह कोई सामान्य परिटन नहीं है, हाँ? राची विद्याले को पीछे छोड़कर अभी हम बाहर निकले ही थे सूर्योदे से पहले ही हम निकल पड़े थे मेरे और मेरे सचिफ के अत्रेक्त, मेरे तीन बंगाली मित्र कार में हमारे साथ थे सुबह के उस अत्यांत आहलादक प्राकृतिक मदिरा रूपी हवा का हम खोब पान कर रहे थे श्री राइड भोर में ही बाहर निकलने वाली ग्रामीनों और धीरे धीरे चलने वाली दो पहियों की बैल गाड़ियों के बीच से साफधानी पूरवक कार चला रहे थे क्योंकि गाड़ियों में जुते हुए बैल, अपने रास्ते में हस्तक शेप करने वाले इस भोपू बास दखलंदास को रास्ता देने के विचार में नहीं लग रहे थे गुरु जी, इस निराहारी संत के बारे में हम अधिक जानना चाहते हैं मैंने उन्हें बताया, उनका नाम गिरिबाला है, अनेक बर्ष्टोंपूर्व, स्थिति लाल नंदी नाम के एक विद्वान सज्जन से मुझे उनके बारे में जानकारी मिली थी स्थिति बाबू, प्राया मेरे भाई विश्णू को पढ़ाने के लिए हमारे गड़पार रोड वाले घर पर आया करते थे स्थिति बाबू ने मुझे बताया था, मैं गिरिबाला को अच्छी तरह से जानता हूँ वे एक विशिष्ट योग प्रविदी का प्रयोग करती है, जिससे वे भोचन बिना रह सकती है जब वे इच्छापुर के पास नवाब गंज में रहती थी, तब मैं उनका पडोसी था मैंने बहुत ध्यान से उनका निरिक्षन किया, पर कभी कोई ऐसा प्रमान मुझे नहीं मिल सका कि वे कुछ खाती या पीती हूँ आखिर मेरी उत्सुकता इतनी बढ़ गई, कि मैं वर्दमान के महराजा के पास जा पहुँचा और उनसे इसकी जाँच करवाने का अनुरोद किया कहानी सुनकर विसमित हुए महराज ने उन्हें अपने महल में आमंत रित किया वे परीक्षा के लिए तयार हो गई और महल के एक छोटे से ताला बंध हिस्से में दो महीनों तक रही बाद में फिर से महल में आकर वे 20 दिन तक रही और उसके बाद फिर तीसरी परीक्षा के लिए 15 दिन तक रही महराज ने स्वयम मुझे बताया कि इन तीन उग्र परिक्षाओं से उन्हें विवादा तीत रूप से विश्वास हो गया है कि गिरिबाला पूर्ण निराहारी अवस्था में रहती है अपनी कहानी समाप करते हुए मैंने कहा स्थिती बाबू की यह कहानी 25 वर्षों से अधिक समय से मेरे मन में बैठी हुई है अमेरिका में रहते हुए कभी-कभी मैं सोचता था कि इस योगिनी से मेरी मुलाकात हो पाने के पहले कहीं काल का प्रवाव उन्हें निगल ना ले अभी तो उनकी उम्र काफी हो गई होगी मुझे तो यह भी नहीं पता कि वे जीवित भी हैं या नहीं और यदी हैं तो कहां रहती हैं किन्तु अब कुछी घंटों में हम लोग पुरुलिया पहुच जाएंगे उनके भाई का घर है महां साड़े दस बजे हम लोग उनके भाई लंबोदर डे से बादचीत कर रहे थे वे पुरुलिया में वकील हैं हाँ मेरी बहन जीवित है कभी-कभी वह यहां मेरे पास भी रहती है परन्तु अभी वह ब्यूर में हमारे पारिबारिक घर में रह रही है फोर्ट की और सशंक भृष्टी से देखते हुए लंबोदर बाबु ने कहा स्वामी जी मुझे शक है कि कोई मोटर गाड़ी कभी ब्यूर जितने दूर अंदर तक गई होगी अच्छा यही होगा कि आप सब बैल गाड़ी के जटकों के लिए तैयार हो जाएं एक स्वर में हम सबने डेट्रोइट के भूषण के प्रती अपनी निश्ठा व्यक्त की मैंने वकील सहाब को बताया यह फोर्ट अमेरिका से आई है उसे बंगाल के रिदय का परिचे प्राप्त करने के अफसर से बंचित करना उसके साथ बड़ा अन्याय होगा लंबोदर बाबु ने हस्ते हुए कहा तब तो गडेश जी ही आपके मार्क के सारे विखन दूर करें जदी आप महा तक पहुची गए तो गिरी बाला आपसे मिलकर निसंदे बहुत खुश होगी अभी वह सत्तर वर्ष की होने जा रही है परन्तु स्वास्त वगेरा सब अच्छा है मुझे एक बात बताईए सहाब क्या यह सच है कि वे कभी कुछ नहीं खाती मैं सीधे उनकी आखों में मन का भेद प्रकट करने वाली उन खिड़कियों में जांक रहा था यह सच है उनकी त्रिष्टी अविचलित थी और उसमें सच्चाईस पश्ट दिखाई दे रही थी पचास वर्षों से भी अधिक काल से मैंने उसे भोजन का एक और भी खाते कभी नहीं देखा यदि संसार कांद अचानक सामने आ जाए तो भी मुझे उतना आश्चरे नहीं होगा जितना अपनी बहन को कुछ खाते देख कर होगा इन दोनों असाधारन घटनाओं की असंभाव्यता पर हम साथ साथ हस पड़े लंबोदर बाबु आगे बताते गए गिरिबाला ने अपनी योग साधना के लिए कभी निर्जन एकांत की तलाश नहीं की अपना सारा जीवन उसने परिवार और मित्रों के वीची विदाया है वे सब भी अब उसके विलक्षन अवस्था के अभ्यास्थ हो चुके है उनमें से एक भी आईसा नहीं होगा जो गिरिबाला यदि कभी आचानक कुछ खाने का निर्णे कर ले तो इस्तमभित न हो जाए गिरिबाला स्वभावता ही ज्यादा मेल मिलाब नहीं रखती जो एक हिंदू विद्वा के लिए योगी भी है परंतु पुरुलिया और ब्यूर के हमारे छोटे से समुदाय में सभी जानते हैं कि वह शब्द शे अपवादात्मक स्त्री है उनके हृदय की सच्चाई शब्दों में व्यक्त हो रही थी हम लोगों ने हृदय से उनका धन्यवाद किया और ब्यूर की ओड़ चल पड़े हम लोग रास्ते में पूरी सबजी खाने के लिए एक छोटे से होटल में रुगे वहाँ श्री राइट को सरल हिंदू पद्धती के अनुसार हाथ से भोजन करते देखने के लिए गाओं के लड़कों की बीड जमा हो गई बहुत भूक लगी होने के कारण हम सभी ने खोब भरबेट खाया और ये अच्छाई हुआ क्योंकि हमें उस समय तो पता नहीं था कि बहुत दिन हमारे लिए कश्ट साध्य सिद्ध होने वाला था हमारा रास्ता अब देहकती धूप में तप्त धान खेतों से होते हुए पूर्व की ओर बंगाल के वर्दमान क्शित्र में बढ़ रहा था गाने व्रिक्ष कुंजों के बीच से जाते रास्ते पर हम आगे बढ़े जा रहे थे व्रिक्षों की विशाल छातों के समान शाखाओं के बीच से मैनाओं के और बुलबुलों के गीत जटते हुए आ रहे थे बीच बीच में कोई बैलगाडी भी रास्ते में मिल जाती उसकी धूरी और लोहे का पट्टा चड़े लकड़ी के पहियों की रिनी रिनी मंझू मंझू द्वनी शहरों की डामर की सडकों पर चलने वाली गारियों के पहियों के एकदम विप्रीद और तीवर लग रही थी दिक! ठैरो! मेरे इस आकस्मिक चिलाने का फोट ने एक जटके के साथ विरोध किया फालों से अत्यधिक लदावय आम का पेर चिला चिला कर हमें बुला रहा है बच्चों की तरह हम पांचों जमीन पर विखरे पड़े आमों की ओर दौर पड़े उस विख्ष ने अत्यान तुदारता के साथ अपने पके हुए फल धर्ती पर गिरा दिये थे एक सुप्रसिद्ध अंग्रेजी कविता के शब्दों में थोड़ा सा फेर बदल करके मैंने नया पत बना कर सुनाया कोई एक आम पैदा होता है द्रिष्टी से ओजल ही पड़ा रहने के लिए और अपनी मधुर्ता को पत्रीली भूमी में बरबात करने के लिए स्वामी जी, अमेरिका में ऐसा कुछ नहीं, हाँ? हस्ते वे मेरे एक बंगाली शिश्य शालेश मजुमदार ने कहा नहीं, आम और त्रिप्ती से भर कर मैंने स्वीकार किया पश्चिम में मुझे इस फल की कितनी याद आती थी आम नहो, तो हिंदु की स्वर्ग की कल्पना ही पूरी नहीं हो सकती मैंने पत्थर मार कर सबसे उची डाली पर लटकते एक सुन्दर फल को नीचे गिराया तीवर धूप से तपे अम्रितोपम फल को चूशते हुए मैंने पूछा देख, सभी कैमरे कार में है ना? जी गुरुजी, पीछे सामान में है यदि गिरिबाला सची संत सिध हुई तो मैं पश्चिम में उनके बारे में लिखना चाहता हूँ ऐसी प्रेणा प्रत शक्तियों से युक्त हिंदू योगिनी को गुमनामी में ही जीना और मरना नहीं चाहिए इन में से आधिकान शामों की तरह है आधा घंटा बीच जाने के बाद भी मैं उस शाम्द वन सद्रिश प्रदेश में ही टहल रहा था तब श्री राइट ने कहा गुरुजी, हम इस सुर्यास्त के पहले गिरिबाला के पास पहुँचना होगा ताकि फोटो निकालने के लिए पर्याप प्रकाश मिले फिर हस्ते हुए उन्होंने कहा पास्चात्य लोग बड़े संशाई होते हैं यदि फोटो ना हो तो उनसे इस महिला संद में विश्वास करने की आशा नहीं की जा सकती या सूजबूज ठीकी थी आम के लोब से मूँ फेर कर मैं कार में जा वैठा तुमने ठीकी कहा दिक मैं पास्चात्य यथार्थ वाद की वेदी पर आम रूपी स्वर्ग की बली देता हूँ फोटो तो हमारे पास अवश्य होने चाहिए बैलगारी के पहियों से बने धारा पथों की जुरिया सक्तोई मिट्टी के फपोले आधी बुढ़ापे की जरजरा वस्था के दुखद लक्षणों की बरती संख्या के साथ रास्ता अधिका दिक कश्टदाई होता जा रहा था यदा कदा हम सब लोग कार से उतर कर पीछे से धक्का लगाते थे ताकि श्री राइट कार को किसी प्रकार आगे बढ़ा सकें लंबोदर बाबु ठीक ही कह रहे थे शैलेशने स्विकारा कार हमें नहीं ढो रही है हम कार को ढो रहे हैं कार में चड़ते उतरते जाने के करम से उत्पन्नुक तहट बीच-बीच में आते रहने वाले छोटे-छोटे गाओं के दर्शन मात्र से ही खत्म हो जाती थी हर गाओन नैसरगिक्ता और प्रकृती की सरलता का सुन्दर द्रिश्य था श्री राइट ने अपनी यात्रा देनंदनी में पांच मई 1936 की तारीख में लिखा है जंगल की चाया में बसे प्राचीन, प्रदूशन रहिद गाओं के ताड़ विक्षों की कतारों के बीच से हमारा मार्क बार-बार मुरता घुमता जा रहा था बहुत ही मोहक लगती हैं घास की चत और मिट्टी की दिवारों की छोटी-छोटी जोबणियों की ये बस्तिया हर जोबणी के दरवाजे पर भगवान का कोई नाम लिखा हुआ है आस-पास छोटी-छोटे नंगे बच्चे अबोध भोलेबन के साथ खेल रहे हैं जो इस बिना बैलों की विशाल गाड़ी को अपने गाओं में से पागल की भांती जाती हुई देखकर या तो इसे आँखे फार-फार कर देखने के लिए खड़े हो जाते हैं या उत्तेजित होकर इधर उधर दोड़ने लग जाते हैं इस्त्रियां खुंगटों में से ही एक बार ज्हांक लेती हैं जबकि बुरुष अपनी उदासीन्ता के नीचे कौतूहल को छुपाए रास्ते के किनारे ही सुस्ती में पड़े रहते हैं एक जगें तो गाउं के सभी लोग मौज मस्ती करते हुए महा के काफी बड़े तालाम में नहा रहे थे अपनी धोतियां पहन कर नहाने के बार सूखी धोती लपेट कर पे गीली धोती छोड़ देते थे और ते पीतल के बड़े बड़े गागरों में अपने घर पानी ले जाती हैं रास्ता हमसे व्यर्थ परिश्रम करवाता हुआ तीले टेकरियों पर से उपर नीचे ले जा रहा था कार में हम उचलते लुड़कते जा रहे थे कार कभी एकदम नीचे जाकर छोटे छोटे नदी नालों में से जाती तो कभी उनकी सूखी बालू में से फिसलती खिंचती जाती एक जगे अपूर्ण पुल के कारण हमें लंबा चक्कर काट कर भी जाना पड़ा और आखेर लगभग पाँच बजे हम लोग अपने गंतव्य स्थल ब्यूर के पास पहुँच गए बांकुरा जिले के भीतरी भाग में बसा चारों और से घने जंगल के बीच में छिपा या छोटा सा गाउं बाहर के लोगों के लिए वर्षा के मौसम में दुर्गम बन जाता है लोगों ने बताया कि तब नदी नाले प्रचंड वेक से बहने लगते हैं और रास्ते सापों के विश की तरह कीचड़ू गलते हैं बाहर खुले मैदान में इस थापे ग्राम देटा की पूजा कर घर लोट रहे लोगों के एक जुंड में से किसी को हमारे साथ आकर गिरिबाला का घर दिखाने के लिए जब हमने कहा तो दर्जन भर अदनंगे बच्चे दोनों तरफ से गाड़ी पर चल गए रास्ता खजूरों के जुर्मुट में बसे मिट्टी के घरों की ओर जा रहा था परन्तु वहां तक पहुँचने के पहले एक स्थान पर फोर्ट खतरनाख हट तक तेड़ी हो गई फिर आगे जाकर जोर से उपर उचल कर नीचे गिरी वह संकेन रास्ता पेड़ों के और तालाबों के चक्कर लगाता हुआ टेक्रियों के उपर से गड़ों और बैलगाडी के गहरे धारा पथों में से जा रहा था कार पहले एक जाड़ी में अटक गई फिर मिट्टी के तीले पर जमीन में धंस गई जहां से उसे मिट्टी के धेले डाल डाल कर निकाला गया धीरे धीरे सावधानी से हम आगे आगे बढ़ते ही जा रहे थे कि अचानक सामने ठीक रास्ते पर ही जाड़ जंकाल का एक धेर पड़ा होने से रास्ता ही बंद हो गया था हमें एक धलान युक्त विशाल पत्थर से नीचे जाते हुए एक सूखे तालाव में उतरना पड़ा जिससे बाहर आने के लिए कुछ जमीन झीलनी पड़ी और धेले हटाने पड़े बार-बार रास्ता ऐसा हो जाता था कि लगता था आगे जाना असंभव है परंतु तीर थियात्र है तो पूरी होनी ही चाहिए कुछ लड़कों ने अपने फावड़े लाकर रास्ते की सारी बाधाओं को हटा दिया गणेश जी की कृपा और सैकणों बच्चे तथा उनके माता-पिता दूर से देखते रहे इसके बाद बैलगाडी के अती प्राचीन से लगने वाले धारापत से हम धीरे धीरे आगे सरकने लगे और ते अपनी जोपडियों के दर्वाजों से आखे फार फार कर देख रही थी पुरोश कार के साथ साथ और पीछे पीछे चल रहे थे और बच्चे इस शोभा यात्रा की भीड को बढ़ाते हुए इधर उधर तौड रहे थे हमारी कार इन रास्तों पर चली आने वाली शायद पहली ही मोटर गाडी थी इस शेत्र में बैलगाडी संग ही सर्वशक्तिमान रहा होगा हमने क्या खलबली मचा दी थी एक अमेरिकन द्वारा चलाई जा रहा ही फटफट करती कार में बैठ कर यह टोली उनकी प्राचीन एकांधता एवं पवित्रता पर आक्रमान करते हुए सीधे उनके अंतरंग एकांध में पहुँच गई थी एक संकरी गली के सामने हम रुके तो देखा कि गिरिवाला के पैत्रिक घर से केबल सौ फीट की दूरी पर थे रास्ते बर इतनी कठनाईयों से जूजने के बाद और तिसपर यात्रा का अंत इतना बेढब होने के बाद वागर देखकर हम लक्षपूर्ती के रोमांच से पुलकितो उठे हम उस दो मंजिला इंट और प्लास्टर के घर की ओर बढ़े आसपास की मिट्टी की जोबडियों पर या घर पूरी तरह से हावी हो रहा था घर की मरंबध हो रही थी क्योंकि उसके चारों और बांस बल्लियों का धाचा बना हुआ था तीवरुद कंठा के साथ और भीतर से फूट परते आनंद को रिदे में ही दबाए हम उस भावन मूर्ति के दर्वाजे के सामने खड़े थे जिसे प्रभु ने अपने क्षुधा रहित स्पर्ष्ट से धन्य कर दिया था इस अपूर्व द्रिश्य को निहारते छोटे बड़े, निर्वस्त और कबड़े पहने सभी ग्रामबासी निरंतर आश्चरे से मूँ भाड़े हमारे पीछे पीछे चल रहे थे और ते थोड़ी दूर दूर रह रही थी परम्त उनकी जिग्यासा इस पश्ट दिख रही थी पुरुश और बच्चे तो सब संकोच छोड़कर सीधे हमारे पीछे ही थे थोड़ी देर में एक नाटी सी मूर्ती द्रिश्टी गोचर हुई यह थी गिरिबाला वे फीके सुनहरे से रंकी साड़ी में लिप्ती हुई थी विशिष्ट भारतिये प्रथा के अनुसार घूंगट में से जहांकती हुई बिस संकुचाती कुछ जिजगती हुई सामने आई घूंगट की छाया में उनकी आँखें तब तंगारों के समान तेजस्वी लग रही थी दया एवं आत्म ग्यान उनके चेहरे पर स्पश्ट छलक रहा था किसी भी एहे का सक्ति कमहल लवलेश नहीं था ऐसे पवित्र चेहरे का दर्शंकर हम मुगधो उठे शालीनता पूर्वक वे हमारे पास आई और उन्होंने हमें अपने कैमरों से अनेक स्थिर फोटो एवं चल्चित्र लेने की मौन सहमती दे दी बैठने की मुद्रा में परिवर्तन और प्रकाश की व्यवस्था आदी फोटोग्रफी की प्रक्रियाओं के दौरान वे शांत मन से कुछ संकोच के साथ बैठी रही आखिर हमने भावी पीडियों के लिए पचास वर्षों से भी अधिक समय तक अन जल के बिना जीविद रहने वाली संसार की एक मात्र नारी के अनेक फोटो निकाल ही लिए एक मात्र इसलिए क्योंकि टेरेसा नॉयमन 1923 से ही निराहार रह रही है हमारे सम्मुक जब गिरिबाला खड़ी थी तो उनके चहरे पर पूर्ण मात्र भाव जलक रहा था उनका सारा शरीर साड़ी से ढखा हुआ था आखे नीचे की ओर जुकाए हुए उनका चहरा उनके हाथ और उनके छोटे-छोटे पैरों के अत्रिक्त उनके शरीर का कोई भी हिस्सा दिखाई नहीं देदा था अपूर्व शांती से योक्त भोला चहरा चोड़ा, बच्चों का सा दिखता मूँ नारी सुलब सुडॉल नासिका चोटी तेजस्वी आँखें, शांत मुस्कान गिरिबाला के बारे में श्रीराइक की जो धारना है वही मेरी भी है अध्यात्मिक तब ही उनकी चमकदार साड़ी की तरह ही उनसे लिप्टी हुई थी सादू सन्यासियों को प्रणाम करने की ग्रहस्तों की प्रथा के अनुसार उन्होंने मुझे प्रणाम किया उनकी सरल मधूर्दा और शांत मुस्कान ने हमारा मधू मिश्रित शब्दों के आडंबर से कहीं अधिक हारदिक स्वागत किया यात्रा की सारी कठिनाईयां और ठकावट एक पल में हमारे दिमाग से निकल गई गिरिबाला बरामदे में पालती मार कर बैट गई वारधक्य के जिन्न तों उनके शरीर पर दिश्टी गोचर हो रहे थे पर उनकी काया क्षीर नहीं थी उनकी सामली तवचा साफ और स्वस्थ थी मैंने बंगला भाषा में बोलना प्रारम किया मा, पचीस वर्षों से आधिक समय से मैं इस तीर्थ यात्रा के लिए उच्जुख था मैंने इस थितिलान नंदी बाबू से आपके पुनीत जीवन के बारे में सुना था उन्होंने सहमती दर्शक सिर्ह लाते हुए कहा हाँ, हाँ, नवाब गंज के मेरे पडोसी इस बीच मैं साथ समुद्रों के पार चला गया था परन्तु आपके दर्शन करने का विचार मेरे मन से कभी निकला नही आप यहाँ अग्यात रहकर जो भव्य लीला कर रही है उस आंतरिक दिव्य आहार को सदियों से भूल चुके जगत के सामने प्रकट किया जाना चाहिए एक मिनट के लिए उन्होंने आखे उपर उठाई शान्त उत्सुकता के साथ विमुस्कुरा रही थी वह सब तो बाबा ही जाने उन्होंने नम्रता के साथ कहा उन्होंने मेरी बात का बुरा नहीं माना इसी की मुझे खुशी थी चुकि प्रसिद्धी के विचार पर योगियों और योगनियों की क्या प्रतिक्रिया होगी यह कभी कहा नहीं जा सकता साधारन तय वे प्रसिद्धी से दूर ही रहते हैं क्योंकि लोगों से दूर रहकर एकांत में गहरा आत्मानु संधान करने की ही उनकी इच्छा होती है जब जिग्यासु लोगों की भलाई के लिए उनके जीवन को खुले आम प्रदर्शित करने का समय आता है तब उन्हें अपने अंतर में उसका संदेश मिल जाता है मैंने कहा मा, मैं अभी जो प्रशनों का बोज आपके उपर डालने माला हूँ उसके लिए मुझे शमा कीजिए जिन प्रशनों के उत्तर देने में आपको खुशी होगी केवल उन्ही प्रश्णों के उत्तर दीजिए आपके मौन को भी मैं समझ सकता हूँ उन्होंने बड़ी ही विनम्रता और मधुरता के साथ अपने हाथ फैलाते हुए कहा जहां तक मुझ जैसी अकिंचन स्त्री प्रश्णों के ठीक उत्तर दे सकती है मुझे सब प्रश्णों के उत्तर देने में खुशी ही होगी नहीं नहीं अकिंचन नहीं मैंने अपने हृदय की गहराई से इस बात का विरोध किया आप एक महान आत्मा है मैं तो सब की विनम्र से भी का हूँ फिर उन्होंने अत्यंत मधुरता के साथ कहा मुझे खाना बनाने में और लोगों को खिलाने में आनंद आता है मेरे मन में विज़ार आया एक निराहारी संद के लिए यह बड़ा विचित्र शौक है मा, मुझे अब अपने मुझ से बताईए क्या आप सच मुझ निराहार रहती है हाँ, यह सच है कुछ देर के लिए वे चुप हो गई उन्होंने आके जो बताया उससे सपश्ट हो गया कि वे मन में गड़ित कर रही थी बारा वर्ष चार मा की आयू से लेकर अब मेरी 68 वर्ष की आयू तक 56 वर्ष से अधिक समय से मैंने कुछ भी खाया या पिया नहीं है क्या आपको कभी खाने की इच्छा भी नहीं होती यदि मुझे खाने की इच्छा होती तो मुझे खाना ही पड़ता अत्यंत सरलता से परंतु उतनी ही शालींता के साथ उन्होंने उस स्वयम सिद्ध सत्य का उचारण किया, जो दिन में तीन बार भोजन की कल्बना के ही चारों और घूमते रहने वाले संसार को बहुत अच्छी तरह ग्यात है. पर अग कुछ तो अवश्य खाती होंगी, मेरे स्वर में किंचित प्रतिवात का भाव था. महा प्रांट से आपको पोशन मिलता है. बाबा सब जानते हैं, अपने शान्त किसी बात पर जोड ना देने के ढंग से उन्होंने पुन्हे स्विकार किया. मा, अपने आरंविक जीवन के बारे में कुछ पताईए. पूरे भारत को और यहां तक की समुद्र पार रहने वाले हमारे भाई बहनों को भी उसके बारे में जानने की कहरी इच्छा होगी. अब गिरिवाला अपने मित भाशन के स्वभाओं को एक और हटा कर, खुल कर बारता लाब करने की मनह इस्तिति में आ गई. ठीक है, सुनिये. उनकी आवाज सौम्य परंतु द्रिन थी. मेरा जन इसी वन्यक्षित्र में हुआ था. मेरे बच्पन के बारे में बताने लायक कुछ नहीं है. सिवा इसके, कि मुझे सदा ही भयंकर भूख लगी रहती थी, और मेरी भूख कभी शांत नहीं होती थी. जब मैं लगभग नौ वर्ष की थी, तब मेरी सगाई हो गई. मेरी मा प्राया मुझे चेदावनी दिया करती थी. बेटी, खाने की इच्छापन नियंत्रन करने का प्रयत्न कर. जब विवा हो जाने के बाद, तुझे अपने पती के घर में अंजान लोगों के बीच रहना पड़ेगा, तब यदि तु खाने में ही सारा समय बिताती रही, तो वे लोग क्या सोचेंगे? जिस बात का मा को डर था, वही हुआ. जब मैं नवाब गंज में अपने पती के घर रहने गई, तो मेरी उम्र केवल बारा वर्श की थी. सतत खाते रहने की मेरी आदत के कारण, मेरी सास, सुबह से रात तक, दिन भर मुझे लज़ित करती थी. परंतु उनकी उन फटकारों में वर्दान चुपा हुआ था, चुकि उनके कारण ही मेरी सुब्ध आध्यात्मिक प्रवृत्तियां जाग उठी. एक दिन सुबह सास ने बहुत ही कठोर वचन कह दिये, मैंने भी जल्ला कर कहा, मैं शीगर ही आपको दिखा दूँगी, कि जब तक मैं जीवित रहूंगी, तब तक अन्नका स्परिश नहीं करूंगी. मेरी सास ने उबहास करते हुए कहा, अच्छा, जब तुम अत्यादिक खाए बिना नहीं रह सकती, तो कुछ भी खाए बिना कैसे रहोगी? इस बात का मेरे पास कोई उत्तर नहीं था, फिर भी एक वज्र संकल्प मेरे मन में खुस गया था, एकांत स्थान में जाकर मैं उत्कट प्रार्थना करने लगी, प्रभू, मैं अन्बरत प्रार्थना कर रही थी, मेरे पास एक ऐसा गुरू भेजिये, जो मुझे अन्न के बदले आपके प्रकाश से जीवित रहना सिखा सके, अत्यानंद के साथ साथ एक तंद्रा सी मुझ पर छा गई, उस तंद्रा में मैं नवाब गंज के गंगा घाट की ओर चल पड़ी, रास्ते में मेरे ससुराल के पुरोहित से मेरी मुलाकात हो गई, मैंने उन पर विश्वास रखते हुए उनसे कहा, महराज, क्रिपा करके मुझे निराहार जीवित रहने का उपाई बदाईए, वे मेरी ओर देखते ही रह गए, आखिर सांत्वना दायक स्वर में उन्होंने कहा, बेडी, आज शाम मंदिर में आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए एक कर अंदर तक पहुंच रही थी, मैं गंगा इसनान कर शुद्ध हुई, मानो कोई दीक्षा लेने जा रही हूँ, जैसे ही मैं अपने घीले वस्त्रों में ही गंगा तट से जाने लगी, दिन के उजाले में मेरे गुरुदेव अचानक हवा में से मेरे सामने प्रकट हुए, अत्यंत प्रेम और साहनुभूती भरे स्वर में गुरुदेव ने कहा, बेटी, मैं ही वह गुरु हूँ, जिसे भगवान ने तुमारी व्याकुल प्रार्थना की पूर्ति करने के लिए भेजा है, तुमारी प्रार्थना के असामान्य स्वरूप का भगवान पर गहरा प् हो गई, मैंने श्री राइट की पेंसिल और पैट ले ली और इसमें से कुछ बातें उनकी समझ में आने के लिए अंग्रेजी में अनुवात कर लिख दी, गिरिभाला ने अपनी कहानी आगे शुरू की, उनकी सौम में अम्रिदू आवाज कठिनाई से ही सुनाई दे रही गाट निर्जन था, परंतु फिर भी मेरे गुरुदेव ने हमारे चारों और एक संवरक्षक प्रकाश का बलय निर्मान कर दिया, ताकि नहाने के लिए देड़ से आने वाले इक्के दुक्के लोग भी हमारे विधी संसकार में बाधना डाल सकें, फिर उन्होंने मुझे ऐसी क्रिया प्रविदी की दीक्षा दी, जो शरीर को मर्त्य लोगों की स्थूल अन्न पर निर्भरता से मुक्ण कर देती है। उस प्रविदी में एक मंत्र है, और श्वास का एक ऐसा व्यायाम है, जो साधारन मनुष्य के लिए करना कुछ ज्यादा ही कठिन है, और इसमे से अनेक विश्यों पर प्रश्न किये, जिनके बारे में मुझे लगा कि संसार उन्हें जानने के लिए उत्सुक रहेगा। उन्होंने थोड़ी-थोड़ी करके जो जानकारी मुझे दी, वह इस प्रकार है, मुझे कभी कोई संदान नहीं हुई। अनेक वर्ष पहले मैं व मुझे वातावरण में किंचित पर्क अनुभव होता है। मैं कभी बीमार नहीं पड़ी और नहीं मुझे कभी कोई रोग हुआ। जब संयोग से कभी चोट लग जाती है, तब किंचित दर्थ सा होता है। मेरे शरीर से किसी प्रकार का कोई मल निसारण नहीं होता। मैं अ निराहार जीवित रहने की पद्ध थी, अब दूसरों को क्यों नहीं सिखाती। संसार के भू को मरने वाले करोणों लोगों के लिए मेरे मन में जो आशा जागी थी, वह अक्षन भर में चूर-चूर हो गई। नहीं, उन्होंने नकरार थी सिरह लाते हुए कहा। मेरे एक लोगों को निराहार रहना सिखा दूँ, तो किसानों को भी वह अच्छा नहीं लगेगा। रजभरे फल, भूमी पर बेकार ही पड़े रहेंगे। ऐसा लगता है कि दुख, भुकमरी और रोग हमारे ही कर्मों के चाबुक हैं, जो हमें अंततय जीवन के सच्चे को जानने का प्रयास करने पर विवश करते हैं। मैंने धीरे-धीरे कहा, मा, अकेले आपको ही निराहार रहने का सामर्थ देने का क्या उप्योग। यह सिद्ध करने के लिए कि मनुष्य आत्मा है, उनका चहरा ज्यान के तेच से प्रदीधो उठा। यह दिखाने के लिए कि दैवी उन्नती द्वारा मनुष्य धीरे-धीरे सनातन तेच से जीवित रह सकता है, कि उसे अन्न की कोई आवशक्ता नहीं रहती। संदगिरी वाला ध्यान की एक गहरी अवस्था में उतर गई। उनकी दृष्टी अंतर में लग गई थी। उनकी शान ठाकों में कोई भाव नहीं रहा। उन्होंने एक विशिष्ट नेश्वास छोड़ा, जो समाधी की पर्मानंद में श्वास रही दवस्था में प्रवेश करने से पहले छूटता है। थोड़ी देर के लिए वे आंतरिक आनंद के उस स्वर्ग में पहुँच गई जहां कोई प्रश्ण न जोपड़ियों के तेल के दिये मखमली रात में बिचित्र सी लगने वाली उज्वल आकरतिया निर्मान कर रहे थे। विदाई का दुखदाई समय आ गया था। हमारे सामने कश्ट प्रद यात्रा पड़ी हुई थी। जब गिरिबाला ने आखे खोली तब मैंने उनसे कहा गिरिबाला मुझे अपने पास रखने के लिए अपनी कोई निशानी दीजिए। आपकी किसी साड़ी का एकात टुकड़ा। थोड़े ही समय में वे बनार सी सिल्क का एक टुकड़ा लियाई। और उसे अपने हाथ में रखकर आगे बढ़ाते हुए वे आचानक मुझे सा प्रणाम करने लगी। भक्ति और आदर से भार कर मैंने कहा, मा, मुझे ही अपने पवित्र चर्णों का इस्परिश करने दो। सैतालीसमा अध्याय, मैं पश्चिम लोटता हूँ। मैंने भारत और अमेरिका में योग पर अनेक शिक्षात्मत प्रवचन दिये हैं, परन्तु आज मुझे यह स्विकार करना ही पड़ेगा, के एक हिंदू होने के नाते, आज अंग्रेश शिश्यों के लिए यह कक्षा लेते वे मुझे विशेश खुशी हो रही है। लंदन के मेरी कक्षा के सदस्य दिल खोल करहां से, कोई राजनीतिक उथल-पुथल कभी हमारी योग शांती में विखन नहीं बनती थी। भारत अब एक पुन्य स्मृति मात्र बन कर रह गया था। यह सितंबर 1936 है। मैं इंग्लेंड में 16 महीने पूर्व दिये गए उस बचन की पूर्ति करने आया हूं कि लंदन में पुने व्याख्यान दूंगा। इंग्लेंड भी योग के काल जयी संदेश को ग्रहंट करने के लिए उच्सुक है। ग्रास्वेनर हाउस में मेरे नियत स्थान पर संबाद दाताओं तथा न्यूजरील बनाने वाले कैमरमेनों की भीड़ लगी रहती थी। British National Council of the World Fellowship of Faiths ने 29 सितंबर को Whitefield Congregational Church में एक सभा का आयोजन किया। जिसमें मैंने परस पर बंधु भाव में विश्वास मानव सभिता की रक्षा कैसे कर सकता है। यानि How Faith in Fellowship में सेफ सिविलाइजेशन इस भारी भरकम विशेपर व्याख्यान दिया। कैक्स्टन हॉल में रात आट बजे होने वाले व्याख्यानों में इतनी भीड़ हो जाती थी कि दो बार हॉल की क्षमता से आधिक हुए लोग Windsor House Auditorium में बैट कर साड़े नौ बजे के दूसरे व्याख्यान की प्रतीक्षा करते रहे। इसके बाद के सब्ताहों में ये कक्षाय इतनी आधिक बड़ी हो गई कि श्री राइट को इन्हें दूसरे बड़े हॉल में इस्थानांतरित करने की व्यवस्था करनी पड़ी। अंग्रेसों के द्रड संकल्पता आध्यात्मिक सम्मंधों में भी अद्भुत रीती से अभिव्यक्त होती है। लंदन से बेरे प्रस्थान के बाद वहां के योगा भ्यासियों ने निश्था पूर्वा के एक सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप केंदर का गठन किया और युद्ध के दारुन वर्षों में भी नियामित रूप से साप्ता ही ध्यान सभाओं का आयोजन करते रहे। इंग्लेंड में बिताय हुए वे कई सप्ता मेरे लिए अविस्मर्निय बन गए हैं। प्राचीन भूमियों पर कटिनाईयों से जूशते जूशते हमारी फोर्ड कुछ धीली तो पड़ गई थी पर अभी बस समर्थ थी। अब वह पूरे अमेरिका महद्वीब को पार कर कैलिफोर्निया जाने के लिए चल पड़ी। 1936 का अंत आ गया और यहलो। माउंट वॉशिंग्टन प्रतिवर्ष लोस एंजलिस के केंदर में क्रिस्मस का उतसम मनाया जाता है। जिसमें 24 दिसमबर यानी अध्यात्मिक क्रिस्मस को आठ घंटे का सामूहिक थ्यान होता है। और अगले दिन यानी सामाजिक क्रिस्मस एक भोज होता है। तीन विश्व यात्रियों के लोट आने पर उनका स्वागत करने के लिए दूर दूर से आये अनेका नेक मित्रों एवं शिश्यों की उपस्तिती से इस वर्ष के उतसम में उतसा और भी अधिक बढ़ गया था। क्रिस्मस दिवस के भोज में 15,000 मील दूर से लाए गए कुछ बिशेश पदार्थों का भी समावेश था। उपहारों के आदान प्रदान का समय आ गया। प्रित्वी के दूर दूर के कोनों फिलिस्तीन, मिस्र, भारत, इंग्लेन, फ्रांस, इटली से उपहार लाए गए थे। अमेरिका में रहने वाले प्रियजनों के लिए खरी दे गए उपहार, किसी चोरु चक्के के हाथ न लग जाएं। इसलिए हर देश के जंक्षन पर श्री राइट ने कितनी मेहनत से बार-बार पेटियों की गिनिती की थी। फिलिस्तीन के पवित्र जैतून ब्रिक्ष के फलक। बेल्जियम और हॉलेंड की नाजुक जालरें एवं कशीदाकारी के काम। इरानी गलीचे, अत्यंत बारीक बुनावट वाली कश्मीरी शौलें, मैसूर के सदा सुगंधित रहने वाले चंदन केट्रे, मध्य प्रदेश के शिप पत्थर, दीर्ग काल पूर्व लुप्त भारतिये राजवन्शों के सिक्के, रत्न जडित फूलदानिया और प्याल छोटी-छोटी प्रतिकृतिया, परदे, धू, अगरबत्ती, इत्र, स्वदेशी कॉटन प्रेंट्स, लाग के कान की वस्तुए, मैसूर की हस्ती दंत की कलाकृतिया, इरान की लंबी नोक वाली जूतिया, विचित्र सी लगने वाली, परंतु काफी मेहनत से चारो और नका प्राशी काम कर सुन्दर बनाई हुई प्राचीन पांडुलिपिया, मकमली जरीदार कपडे, गांधी टोपिया, मिट्टी के बर्तन, टाइल्स, पीतल की कलकृतिया, ध्यान के आसन, तीन महाद्वीपों से जमा किया गया खाजाना, क्रिस्मस विक्ष के नीचे रखे की महिला को मैंने एक लंबा डिबबा दिया, मेरी आनुपस्तिती में यही माउंट वॉशिंग्टन केंदर की प्रभारी थी, उस डिबबे में से महीन कागज में लिप्ती सुनहरी बनारसी साड़ी उन्होंने निकाली, धन्यवाद गुरुदेव, यह मेरी दृष्टी के स सामने भारत का वैभव उपस्थित कर रही है, श्री डिकेंसन इस दूसरे पैकेट में जो उपहार था, उसे मैंने कोलकता के एक बाजार में खरीदा था, उस समय मेरे मन में विजार आया था, श्री डिकेंसन को यह पसंद आएगा, मेरे यह प्रियशिष्य श्री E.E. डिक इनसन, 1925 में माउंट वाशिंग्टन केंदर की इस्थापना से लेकर अब तक प्रतेक क्रिस्मस उत्सब में उपस्थित रहे थे, इस ग्यार में वार्शेक उत्सब में वे उस चौकोनी पैकेट के फीते खोलते मेरे सामने खड़े थे, चांदी का गिलास, भावावेक को रोकने का प्रयास करते हुए वे पानी पीने के उस लंबे गिलास को एक तक देख रहे थे, वे कुछ दूरी पर जाकर ऐसे बैठ गए, मानों उन्हे कोई सुद्बुध ही ना रही हो, अपनी सैंटा क्लॉस की भूमिका फिर शुरू करने से पहले, मैं उनकी और स्नेह भरी द्रिष्टी से देख कर मुस्कुराया, सब उपहारों के दाता, उस परम दाता की प्रार्थना के साथ भावपूर्ण उदगारों की उस शाम का समापन हुआ, उसके बाद कुछ देर तक सब मिलकर क्रिस्मस कैरल्स गाते रहे, कुछ दिन बाद, श्री डिकेंसन और मैं बा अब गिलास खास तुम्हारे लिए ही लाया था, 43 वर्षों से मैं उस चांदी के गिलास की प्रतीक्षा करता आ रहा हूँ, यह लंबी कहानी है, जो अब तक मैंने अपने रिदय में ही छिपा कर रखी है, श्री डिकेंसन ने कुछ संकोच के साथ मेरी ओर देखा, इसकी फुट गहरे तालाब में धकेल दिया, तब मैं केवल पांच वर्ष का था, जब मैं दूसरी बार पानी के नीचे डूबने लगा, तब ही सारे अंतरिक्ष्ट को प्रकाश मान करता हुआ, एक बहुरंगी दीप्तिमान प्रकाश प्रकट हुआ, उस प्रकाश के बीच में ए खड़े एक लंबे पतले पेड को नीचे जुका दिया, जिससे मेरी उंगलिया उस पेड को पकड़ सकी, तब उन लड़कों ने मुझे किनारे पर खीच लिया और मेरा प्रतमोपचार किया, इस घटना के 12 वर्ष बाग, जब मैं 17 वर्ष का युवक हो गया था, तब एक द प्रकार का दीप्तिमान प्रकाश मेरी आँखों के आगे कौन्द गया, हमसे कुछी कदम की दूरी पर वही पुरुष मुझे आराम से टहलता दिखाई पड़ा, जिसका मुझे वर्षों पहले डूपते समय दर्शन हुआ था, वह पुरुष एक विशाल सभागरे के पास जाकर उसके दर्वाजे में से अंदर घुसकर अद्रिश्य हो गया, मैं चीक बढ़ा, मा यह वही आदमी था जो मेरे डूपते समय प्रकट हुआ था, मा और मैं तुरंत सभागरे में जा पहुँचे, वह पुरुष व्याख्यान मंच पर बैठा हुआ था, थोड़ी देर म मैं हमें पता चल गया, कि वे पुरुष भारत के स्वामी विवेगानंद थे, उन्होंने आत्मा को जंजोर देने वाला व्याख्यान दिया, उनका व्याख्यान समाप्थ होने के बाद मैं उनसे मिलने आगे गया, मुझे देखते ही वे इस प्रकार मुस्कुराए, मानो हम पुराने मित्रों, मैं इतना चोटा था, कि अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की अकल मुझ में अभी नहीं आई थी, पर अंतु मन ही मन मैं आशा कर रहा था, कि वे मेरे गुरु बनेंगे, उन्होंने मेरे मन की बात पढ़ ली, नहीं बेदा, मैं तुम्हारा गुरु नह उन्होंने कहा, अभी तुम जितने आशिर्वादों को ग्रहन कर सकते हो, उससे कहीं आधिक आशिर्वाद पे तुम्हारी जोली में डालेंगे, थोड़े ही दिनों में मैं शिकागो से लोटाया, और उसके बाद मुझे पुनै कभी महान विवेकानन के दर्शन नहीं हुए परन्तु उनके मुख से निकला एक-एक शब्द मेरी अंतरतम चेतना पर अमिट रूप से अंकित हो गया, वर्षों पर वर्ष बीतते गए, कोई गुरू नहीं आए, उन्ने सो पच्चिस में एक रात मैंने बहुत गहराई से प्रार्थना की, भगवाद मेरे गुरू को मे अरे वातावरन को स्वर्गिय संगीत से भर कर वे धीरे-धीरे अद्रिश्य हो गए, दूसरे ही देन यहां लोस अंजलिस में मैं पहली बार आपके एक व्याख्यान में आया, और उसी समय मुझे पता चल गया कि मेरी प्रार्थना पूरी कर दी गई है, हम दोनों चुप च चाप एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराए, ग्यारा वर्षों से मैं आपका क्विया योग का शिश्य हूँ, श्री डिकिंसन ने फिर कहना शुरू किया, कभी-कभी चांदी के गिलास के बारे में सोचता रहता था, अपने मन को तो मैंने लग-भग बिश्वास ही दिल जा दिया था कि स्वामी विवेकानन्द के शब्द केवल सांकेतिक थे, परंदो क्रिस्मस के उस रात, जब क्रिस्मस व्रिक्ष के पास आपने भार डिब्बा मेरे हाथ में दिया, तब जीवन में तीसरी बार वही दीपतिमान प्रकाश मेरी आँखों के सामने फिर दूसरे एक शण मेरी आँखे अपने गुरु के उस उबहार को देख रही थी, जिससे स्वामी विवेकानन्द ने 43 वर्ष पहले देखा था, चांदी का गिलास 48 मात द्याए, एंसिनीटर्स कालिफोर्निया में आपके लिए एक आश्चर है, गुरु देव, आप जब अमेरिका से बाहर थे, तब हमने एंसिनीटर्स के इस आश्रम का निर्मान करवा लिया यह आपके घर लोटाने की खुशी में आपके लिए हमारी ओर से एक भेंट है श्री लेन, सिस्टर ग्यानमाता, दुर्गा मा और कुछ अन्य भग मुझे एक प्रवेश द्वार से अंदर ले जाकर एक रास्ते से उपर ले जा रहे थे जिसके दोनों चायादार ब्रिक्ष थे सामने एक सफेद भवन दिखाई पड़ा सागर किनारे वह भवन ऐसा लग रहा था मानो नीले समुद्र जल में कोई विशाल सफेद जहास खाड़ा हो पहले तो मैं अवाक रह गया फिर केवल ओ और आह जैसे उद्गार ही मुख से निकलते रहे आंतिताय आनंद और कृतग्यता को व्यक्त करने में शब्दों को असमर्थ पाकर मैं आश्रम का निरीक्षन करने लगा उसमें असाधारन रूप से बड़े सोला कमरे थे प्रते कमरा सुन्दर रीती से सजाया गया था छत्तकूंची बड़ी बड़ी खिड़कियों से योक्त विशाल मध्यवर्ती हॉल से हरियाली, समुद्र और आकाश का सुन्दर द्रिश्य दिखता है मानो पन्ना, शेरिस फटिक और नीलम का अत्यंत प्रमान बद्ध प्रयोग कर नितांत सुन्दर चित्र बनाया गया हो हॉल में स्थित विशाल अंगिटी के उपर इसा मसी, बाबा जी, लाहिडी महाशे तथा श्रियुक्तेश्वर जी की तस्वीरें लगी हुई है देखकर मुझे ऐसा लगा मानो वे उश्शांत पाश्चात्य आश्रम पर अपने आशिरवादों की बर्षा कर रहे हो हॉल के सीधे नीचे खाड़े तट में ध्यान के लिए दो गुफाएं बनाई गई है इन गुफाओं के सामने केवल अनंत आकाश और अनंत सागर ही है आश्रम परिसर में सूर्य स्थान के लिए सुरक्षत स्थान है शांत व्रिक्ष कुंज और उन तक जाने वाली पत्थर की इत्वी के समान सरल और आकाश के समान दूर तक पहुँचने वाले अपने आशिरवादों से हमें कृतार्थ करें आश्रम के एक दर्वाजे पर मनुष्य के निवास स्थान के लिए सेंड अवस्ता में दी गई यह प्राथना लटकाई हुई है कलिफोर्निया के एंसिनीटस ग्राम में यह विस्त्रित आश्रम श्री जेम्स जे लिन के ओर से सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप के लिए उबहार है श्री लिन 1932 में क्रिया योग की दिख्षा लेने के बाद से निश्ठावान क्रिया योगी रहे हैं अंतिहीन जिम्यदारियां संभालने वाले अमेरिकन उद्योग पती होते हुए भी श्री लिन को प्रति दिन लंबे एवं गहरे क्रिया योग ध्यान के लिए समय मिल जाता है वे विशाल तेल उद्योगों के तथा संसार की सबसे बड़ी अगनी वीमा कंपनी के मालिक है इस प्रकार का संतुलित जीवन जीते हुए उन्होंने समाधी में अविजल शांति प्राप्ट कर ली है मैं जब भारत और योरोप में था यानी जून 1935 से अक्टूबर 1936 तक तब श्री लिन ने कलिफोर्निया से मेरे साथ पत्र वेवहार करने वाले लोगों से मिलकर एक प्रेमपून शड्यंत्र रचा कि एंसिनीटस आश्रम के निर्मान का कोई समचार मुझ तक न पहुँच पाए कितना सुखद आश्चरे था यह पहले कई बार सागर तट पर चोटा सा आश्रम बनाने के लिए जगें की तलाश करते हुए मैंने कलिफोर्निया का पूरा सागर किनारा छान डाला था जब भी मुझे कोई योग्य स्थान मिलता तब उसमें कोई न कोई बाधा आती और मेरी योजना धरी की धरी रह जाती आज एंसिनीटस में कई एकड़ भूमी पर बने इस आश्रम पर द्रिष्टी फेड़ते हुए श्री उक्तेश्वर जी की बहुत पहले की हुई भविश्यवाने की पूर्ती मुझे नजर आ रही थी सागर तट पर आश्रम कुछ महिनों बाद 1937 के इस्टर के दिन मैंने महा की हरियाली पर इस्टर सुर्योदे कालीन ध्यान का आयोजन किया जो बाद में भी प्रतिवर्ष चलता रहा कई सो शिष्य प्राजिन व्रिश्यों की भादी श्रद्धा और भक्ती के साथ उस दिन नित्य घटित होने वाले चमतकार को निहार रहे थे पूर्वकाश में सूर्य का जागना पश्चे में अपनी गरस्ती आवाज में स्तुती करता प्रशांत महसागर और उसमें दूर कहीं अपना पाल फैलाए चल रही नाव आकाश में उडान भरता एक अकेला समुत्री पक्षी ईसा, सच मुझ तुम्हारा पुनुर्थान हो चुका है केवल ईस्टर के सूर्य के साथ ही नहीं बलकि ब्रह्म की अनंत प्रभात में अनेक सुखद महीने बीट गए एंसनीटस के परिपूर्ण सौंदर्य के परिवेश में बहुत दिनों से मन में जिसकी योजना बना रहा था वह कार्य, अर्थात, कॉस्मिक चैंट्स की रचना मैंने करती अनेक भारतिय गीतों को अंग्रेजी शब्दों और पाश्चाते संगीत में ढाला इन में शामिल हैं शंकराचारे का चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम संस्क्रेट ब्रम्हानंदम परमसुखदम डेगोर का कौन है मेरे मंदिर में? इनके अलाबा मेरे अपने भी अनेक गीत इसमें हैं जैसे मैं तेरा हमेशा In the land beyond my dreams मैंने तुझे दी आत्मा की पुकार Come, listen to my soul song तथा शान्ती मंदिर में गीतों की इस पुस्तक की प्रस्ताबना में मैंने पूर्वी गीतों पर पाश्चात्यों की प्रतिक्रिया के अपने प्रथम असाधारन अनुभव का वर्णन किया है जो 18 अपरेल 1926 को नियुयोक के कार्नेगी हॉल में एक सार्वजनिक ब्याख्यान के अफजर पर घड़ित हुआ था 17 अपरेल को मैंने एक अमेरिकन शिष्य श्री ओल्विन हंसिकर को बताया था मैं श्रोताओं से एक पुराना हिंदु भजन हे हरी सुंदर अपने साथ गाने के लिए कहने का विजार कर रहा हूँ श्री हंसिकर ने यह कहते हुए मेरे विजार पर संधे प्रकट किया था कि पूर्वी गीत आसानी से अमेरिकन लोगों की समझ में नहीं आ सकते मैंने कहा था संगीत सार्वभामिक भाशा है इस उदात गीत में नहित आत्मा की ललक को अमेरिका के लोग भी निश्चित ही आनुभव करेंगे दूसरे दिन रात को एक घंटे से भी अधिक समय तर हे हरी सुंदर के भक्ति पूर्ण स्वर तीन हजार कंठों से आते रहे प्रिये नियो यॉक वासियों आस्तो मुदासीन नहीं रहे आनंद के सीधे साधे इस्तवन में तुम्हारे मन के पक्षियों ने उँची उडाने भरी है उस रात प्रेम एवं भक्ति के साथ प्रभू के नाम का कीर्टन करते उस भक्त समुदाई में कई लोगों को दैवी शक्ति से स्वस्तता प्राप्त हुई 1941 में मैं सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप के बॉस्टन केंदर में गया बॉस्टन केंदर के प्रमोग डॉक्टर M.W. Lewis ने एक अत्यंत कलात्मक धंग से सजाए गए कक्ष में मेरे ठेरने की प्यवस्ता की उन्होंने मुस्कुराते हुए मुझसे कहा गुरुदेव अमेरिका में जब आप शुरू में आये थे तो इसी शहर में केवल एक कमरे में रहते थे जिसमें बाथरूम के भी सुविधा नहीं थी मैं आपको यह दिखाना चाहता था कि बॉस्टन में पूर्ण सुख सुविधा संपन आराम दायक कक्ष भी उपलब्ध है कलिफोर्निया में कार्य व्यस्तता के बीच वर्ष पर वर्ष सुख पूर्वक बीथते गए 1937 में एंसिनीटर्स में एक सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप कॉलोनी की स्थापना की गई इस कॉलोनी में शिश्यों को सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप के आदर्शों के अनुसार विविध गदिविधियों द्वारा प्रशिक्षित किया जाता है यहां एंसिनीटर्स और लोस अंजलिस के केंद्रों में रहने वाले लोगों के लिए फल एवं सबजियां उगाई जाती है इश्वर ने एक ही रक्त से मनुष्य की सब जातियां प्रित्वी पर रहने के लिए बनाई है विश्व बंधुत्व बहुत ब्यापक्षब है परंतु मनुष्य को स्वयम को विश्व नागरिक मानते हुए अपनी सानुभूतियों को विस्तारित करना ही होगा सच्चे अर्थ में जिसकी समझ में यह आ गया कि यह मेरा भारत है मेरा अमेरिका है मेरा यॉरोप है मेरा अफ्रीका है आदी आदी उसके लिए उपयोगी एवं सुखी जीवन के तरीकों का कभी अभाव नहीं होगा श्रीयुक देश्वर जी शारेरिक रूप से भारत की भूमी के अतरिक्त कहीं नहीं रहे परंदु बंधु भाव के इस सत्यसेवे भली भाती परिचित्थे सारा जगत मेरा देश है स्वासित्थे उन्चास्वा अध्याई 1940 से 1951 की अवधी ध्यान का महत्व अब हमें सच मुछ पता चल गया है और यह बात भी हमारी समझ में आ गई है कि हमारी आंतरिक शान्ति को भंग करने के ख्षमता किसी चीज में नहीं है पिछले कुछ सब्दाहों में हमने अपने सामुहिक ध्यान एवं सत्संग सभाओं के दौरान हवाई हमलों की चेतावनिया तथा विलंब से भटने वाले बमों के धमाके सुने है पर अंतु फिर भी हमारे सदस से एकत्रित होते हैं और इन सभाओं में उन्हें खूब आनन दाता है लंदन के सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप केंदर के प्रमुक द्वारा लिखा गया यह वीरता भरा पत्र उन अनेका नेक पत्रों में से एक है जो द्रितिय विश्वयुद्ध के दौरान अमेरिका के उसमें उतरने से पहले के वर्षों में मुझे युद्ध जरजर इंग्लेंड और यूरोप से आते रहते थे लंदन के The Wisdom of the East सीरीज के प्रख्यात संपादर Dr. L. Cranmer Bing ने 1942 में मुझे लिखा था जब मैंने East-West पत्रिका पढ़ी तब मुझे पता चला कि हम लोग एक दूसरे से कितने दूर प्रतीत होते थे जैसे दो भिन जगतों में निवास कर रहे हो जिस प्रकार किसी घेरे गए नगर के लिए Holy Grail के आशिरवादों और सुक सुविधाओं से लदा जहाज बंदरगाह में प्रवेश कर रहा हो उसी प्रकार Los Angeles से सौंदर्य, सामन जस्य, शांती एवं स्थिर्ता मेरे पास आप पहुंशती है अपनी कलपना में मैं आपका ताल व्रिक्ष कुंज, एंसिनीटस का मंदिर और उसके सामने फैला हुआ सागर एवं परवतिय द्रिश्य तता इस सबसे बढ़कर आध्यात्मिक प्रवरती के नर नारियों का साचर ऐसे देखता हूं जैसे मुझे यह सब स्वप्न में दिख रहा हूँ एकता के सूत्र में बंधा एक समाज जो विधे आत्मक कारे में मगन है और जो ध्यान चिंतन द्वारा नवशक्ती प्राप्त करता है पहरे की मिनार पर प्रभात की प्रतीक्षा कर रहे एक साधरन सिपाई द्वारा लिखे गए इस पत्र में सभी सत्संग्यों को मेरा प्रणाम कलिफोर्निया के हॉलिवोड शहर में सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप के कारे करताओं द्वारा एक सर्वधर्म मंदिर यानी Church of All Religions की स्थापना 1942 में की गई एक वर्ष बार कलिफोर्निया में ही सैंड डियगों में तथा 1947 में फिर से कलिफोर्निया में ही लॉंग बीच में एक-एक मंदिर की स्थापना की गई 1949 में लॉस एंजलिस के Pacific Palisades अंचल में जिसे संसार के सबसे सुन्दर भुखंडों में से एक कहा जा सकता है एसी फूलों की एक बादी Self-Realization Fellowship को दान में प्राप्त हुई दस एकड की या भूमी सब और से हरी भरी पहाड़ियों से घिरी हुई एक प्राकृतिक रंग भूमी है इसमें एक प्राकृतिक सरोवर बना हुआ है जो पर्वतों के मुकुट में जड़े हुए नीलम रत्न के समान लगता है इस सरोवर के कारण ही इस थान का नाम लेक श्राइन पड़ा है इसकी भूमी पर एक और खड़े पुरानी शैली के पवन चक्की भवन में साधना मंदिर है इस भवन से नीचे इस्थित बाग के पास लगी हुई विशाल पवन चक्की पानी का मन्थर संगीत सुनाती रहती है चीन से लाई गई संग मरमर की दो मूर्तिया इस स्थान की शोभा बढ़ा रही है एक मूर्ती भगवान बुद्ध की है और दूसरी कौन यिन की यानि चीन में जगनमाता का एक रूप एक जलप्रपात के ऊपर इसा मसी की आदम कत प्रतिमा खड़ी है रात को जब इस मूर्ति पर रोशनी की जाती है तो इसका पवित्र चहरा लहराते वस्त्र आदी बड़े सुन्दर लगते हैं लेक श्राइन में 1950 में महात्मा गांधी विश्व शान्तिस मारक की स्थापना की गई इस वर्ष अमेरिका में सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप की तीसमी वर्ष गांध भी थी भारत से प्राप्ट महात्मा गांधी के अस्थियों को एक हजार वर्ष पुरानी प्रस्तर मंजूशा में रखकर उस मारक में प्रतिश्थापित किया गया है 1951 में हॉलिवुड में सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशेप इंडिया सेंटर की स्थापना हुई इस सेंटर के समर्पन उत्सम में कलिफोनिया के उपराजेपाल श्री गुडविन जेनाई तता भारत के वानेज जेदूद श्री एमर अहुजा भी मेरे साथ थे इस थान पर एक इंडिया हॉल भी है जिसमें 2500 लोगों के बैठने की व्यवस्ता है S.R.F केंद्रों में नए नए आने वाले बहुत से लोग योग की अधिक जानकारी के चुक होते हैं मुझसे प्राया ही एक प्रश्न पूछा जाता है जैसा कि कुछ संगठनों का दावा है क्या ये सच है कि योग का अभ्यास छपे हुए साहित्त को पढ़कर नहीं किया जा सकता और इसे गुरू के मार्क दर्शन में ही करना चाहिए इस अणु युग में योगदा सत्संग पाठों जैसी शिक्षा पद्धतियों के द्वारा योग की शिक्षा दी जानी चाहिए अन्य था ये मुक्ति प्रदायक विज्ञान पुने कुछ गिने चुने लोगों तक ही सीमित रह जाएगा यदि प्रतेक शिष्ष को ब्रह्म ज्यानी गुरू का सानित्य प्राप्थ हो सके तो निश्चे ही यह एक अमूल्य वर्दान होगा परंतु इस संसार में पाखंडी ज्यादा है, संत कम तो फिर असंग के जनसाधारण को घर में बैठे-बैठे सच्चे योगियों द्वारा लिखित योग पाठों द्वारा नहीं तो और किस तरीके से योग की शिक्षा मिल सकती है या फिर इसका एक मात्र विकल्ब यही है कि सामान्य मनुष्य की उपेक्षा कर उसे योग ज्यान से वंचित ही रखा जाए परंतु इस नए युग के लिए ईश्वर की योजना ऐसी नहीं है बाबा जी ने सभी सच्चे क्रिया योगियों की लक्षे प्राप्ति के पत पर रक्षा करने का एवं उनका मार्ग दर्शन करने का बचन दिया हुआ है केवल कुछ दर्जन नहीं बलकि शांति एवं सम्रिध्धि के उस विश्व को साकार करने के लिए लाखों क्रिया योगियों की आविशक्ता है, जो बरहम पिता के पुत्रपत को पुनहे प्राप्त करने का उचित प्रयास करने वाले लोगों की प्रतीक्षा करता है. आध्यात्मिक शहद उत्पन्न करने के लिए मदुमक्यों के एक छत्ते के रूप में पश्चिम में सेल्फ रियालाइजेशन फेलोशिप संगठन की स्थापना करने का दायत्व मुझे श्री उक्तेश्वर जी एवं महावतार बाबा जी ने स्वापा था. इस पवित्र दायत्व की पूर्ती कठिनाईयों से रहित नहीं थी. परमहंस जी, सच सच बताईए, क्या यह सब सार्थक हुआ? इनना पे तुले शब्दों में, एक दिन सैंडियोगो के एसारेफ मंदिर के कारेवाहत, डॉक्टर लाइट केनल ने मुझसे प्रश्न किया. मेरे ख्याल से उनके पूछने का अर्थ था, क्या आप अमेरिका में संदुष्ट हुए हैं? उन सब जूटे प्रचारों का क्या, जो योग के प्रशार को रोकने के लिए उत्सुक कुद्सित लोगों ने किये? उन सब मो भंगों का क्या? मनो व्यथाओं का क्या? उन केंद पर परीक्षा लेता है, मुझ पर यदा कदा भार डालना तो उसे याद रहा? तब मेरे मन में उन सब का विजार आया, जो निश्ठावान थे. उस प्रेम और भक्ती और समझदारी का विजार आया, जिसका प्रकाश अमेरिका क्रहिदय में व्याब्त है. दीरे दीरे, शब पूर्व और पश्चिम को एक मात्र स्थाई बंधन में, आध्यात्मिक बंधन में बंद कर, एक दूसरे के करीब आये देखने का मेरा जो स्वपन था, वह मेरी कलपना से भी अधिक साकार हुआ है. भारत के जिन महान गुरुओं ने पश्चिम में गहरी रूची दिखाई है, उन्हें आधुनिक परिस्थितियों की भली भांती जानकारी है. वे जानते हैं कि जब तक सभी राश्ट्र पूर्व और पश्चिम के विभिन सद्गुणों को आत्म साथ नहीं करते, तब तक विश्व की इस्थिति में सुधार नहीं हो सकता. दोनों ही गोलार्थों क एक दूसरे के सर्वोत्तम गुणों की आविशकता है. अपने विश्व भ्रमण में मुझे बहुत दुख दिखाई दिया. पूर्व में दुख, मुख्यतै भौतिक स्वरूप का है. तो पश्चिम में मुख्यतै मानसेक और अध्यात्मिक स्वरूप का. सभी राश्ट्र असंतुलित सामाजिक अवस्था के दुखप्रत परिणाम अनुभव कर रहे हैं. भारत तथा अन्य अनेक पूर्वी देश, अमेरिका जैसे पाश्चात्य देशों की भौतिक कारिक्षमता एवं व्यभारिक्ता को सीकर लाभानमित हो सकते हैं. दूसरी ओर, पाश्चात्य एक पूर्ण विक्सित सभिता का आदर्श किवल कल्पना नहीं है. हजारों वर्षों तक भारत अध्यात्मिक ज्यान एवं भौतिक सम्रिद्धिक अदेश रहा है. भारत के अत्यांत दीर के दिहास में गद्दो सो वर्षों की गरीवी तो कर्मों की एक शणिक अवस्था म मात्र है. सारे संसार में हजारों वर्षों तक भारत की संपन्नता चर्चा का विशयती. प्रचुर्ता, चाहे वह भौतिक हो या अध्यात्मिक, रित के स्रिष्ठी नियम, अर्थात, स्वाभाविक सदाचरण की सहज अभिव्यक्ति है. इश्वर में या विपुलता संपन प्रकृती माता में कृपणता का वास नहीं है. हिंदु शास्त्र बताते हैं कि मनुशेस विशिष्ट पृत्वी की ओर इसलिए आक्रिष्ठ होता है कि एक के बाद एक जन्द में वह उन अंगिनत तरीकों को अधिकादिक पूर्णता के साथ सीख सके, जिनके द्वारा आत पूर्वक अपनी उपलब्धियों का आधान प्रदान करना चाहिए. इसमें कोई संदे ही नहीं कि इश्वर की पृत्रिवासी संताने, दरिद्रिता, रोग और आत्मा के अज्यान से मुक्त विश्व सभ्यता को इस्थापित करने के लिए प्रयत्न करती हैं, तो इश्वर को इससे अत्यधिक प्रसन्यता होती है. अपनी आत्मा की शक्ति को भूल जाना, यानि स्वतंत्र इच्छा शक्ति के दुरुप्योग का परिणाम ही अन्य सभी दुखों का मूल कारण है. समाज के नाम जो बुराईयां मर दी जाती हैं, उनके लिए वस्तुताय प्रत्येक मनुष्य को दोशी पाया जा सकता है. राम राज्य पहले प्रत्येक रिदय में प्रकट होना चाहिए, तब वह समाज में फैलेगा. चोकि आंतरिक सुधार होने पर बाय है सुधार अपने आप ही होते हैं. जो मनुष्य अपने आपको सुधार लेगा, वह हजारों को सुध काल की कसोटी पर खरे उत्रे विश्व के सभी धर्म शास्त्रों का सार एक ही है और वे सभी मनुश्यों को अधिकाधिक ऊपर उठने की प्रेणा देते हैं। कि गत बीस शताब्दियों से उनके आधिकांश बचनों को गलत ही समझा गया है। उनकी आखें शुरू से अंत तक निराली ही लग रही थी। मैं उनमें जाता रहा और वे सदा बदलती ही रही। उनके भाव में होने वाले प्रतेक परिवर्तन के साथ ही व्यक्त कियेगा ग्यान को मैं अपने अंतर में अंतर ग्यान से समझ रहा था। उनकी तेजस्वी दृष्टी में मैंने उस शक्ति को अनुभव किया जो अनंत प्रम्हांडों को धारन करती है। एक पवित्र पाद्र यानि होली क्रेल उनके मुख के पास प्रकट हुआ। वहां से नीचे आकर मेरे होटों से लगा, फिर इसा के पास लोट गया। इसके बाद उन्होंने अत्यंत सुन्दर शब्द कहे। इन शब्दों का स्वरूप इतना वैयक्तिक है कि मैं उन्हें अपने हृदे में ही रखता हूँ। 1950 और 51 में मैंने अपना बहुत सा समय कैलिफोर्निया में मुहावे रगिस्तान के पास ही एक शांत स्थान में बिताया। वहाँ मैंने भगवद गीता का अनुवात किया और उस पर विस्तृत व्याक्या लिगी। जिसमें योग के विभिन्न मार्गों का वर्णन है। दो बार एक ही योग प्रविदी का विशेश रूप से उल्लेक कर। यहां ये बताना जरूरी है कि भगवद गीता में इसी एक मात्र योग प्रविदी का उल्लेक है। और इसी प्रविदी को बाबा जी ने क्रिया योग का सीधा सरल नाम दिया है। भारत के सबसे श्रिष्ट शास्त्र ने मनुष्यों को प्रयोग करने के लिए व्यावारिक शिक्षा भी दी और नैतिक शिक्षा भी। हमारे स्वपन जगत के महा सागर में श्वास माया का विशिष जंजावाद है जो प्रिथक प्रिथक लहरों का समस्त लोगों और सभी भातिक वस्तुओं के रूपों का बोध उत्पन करता है। भगवान श्वीक्रिष्न जानते थे कि मनुष्य को प्रिथक अस्तित्व के दुखदाई स्वपन से जागरित करने के लिए किवल दार्शनिक और नैतिक ज्यान पर्याप्त नहीं है। इसलिए उन्होंने इस पवित्र विज्ञान की ओर संकेत किया, जिसके द्वारा मनुष्य अपने शरीर पर पूर्ण अधिकार स्थापित कर, इसे जब चाहे अपनी इच्छानुसार विशुद्ध शक्ती में बदल सकता है। आज के अणु युग में आधुनिक विज्ञानिकों के लिए इस योग क्रिया के सिध्धान्त को समझना मुश्किल नहीं है। यह सिद्ध किया जा चुका है कि प्रतेक स्थूल पदार्त को उर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। हिंदू शास्त्र योग विज्ञान को इसलिए महत्व देते हैं क्योंकि सर्व साधारन मनुश्र भी से प्रयुक्त कर सकता है। यह सच है कि किसी योग प्रविदी को प्रयुक्त किये बिना भी यदा कदा श्वास के रहस्य को सुलजा लिया गया है। जैसा भगवान के प्रती अत्यंत उत्कट भक्ती रखने वाले अहिंदू संतों ने किया। ऐसे इसाई, मुसल्मान तथा अन्य संतों को सचमुछी सविकल्प समाधी के निश्चल, निश्वास अवस्था में देखा गया था, जिसके बिना कोई मनुश्य कभी ईश्वर अनुभूती के प्रथम चरण में प्रवेश नहीं कर सकता। तथा भी जब कोई संत, निर्विकल्प या सर्वोच्य समाधी में पहुँच जाता है, तब वह अखंडो रूप से इश्वर में प्रतिष्ठित हो जाता है। फिर भले ही वह श्वास हीन अवस्था में रहे या श्वास प्रश्वास की अवस्था में निश्चल रहे या स सत्रवी शताब्दी के इसाई संग ब्रदर लॉरेंस ने कहा है कि उन्हें इश्वरानु भूति की प्रतम जांगी एक व्रिक्ष के दर्शन से प्राप्त हुई। प्राय सभी लोगों ने व्रिक्ष देखा है, परन्तु दुर्दैव। बहुती कम लोग उससे व्रिक्ष क स्रश्टा को देख पाए हैं। अधिकांश लोग भक्ति के उन दुर्दर शक्तियों को किसी भी प्रकार नहीं जगा सकते, जो सभी धर्मों में पाए जाने वाले कुछ एकांती साधुओं में सहज ही रहती हैं, चाहे वे पूर्व के हों या पश्चिम के। कि इसका मतलब का अभ्यास करें, यम नियम का पालन करें और उसमें सच्चे अंताकरण से यह कहने की क्षमता हो, प्रभू मैं आपके दर्शन के लिए तड़ाप रहा हूं। इस प्रकार योग की सार्व भौमिक्ता इसमें है कि भक्ति की उत्कट्ता की अपेक्षा, जो साधारन मनुष् संकर कहा जाता है, क्योंकि वे वह रास्ता दिखाते हैं, जिससे होकर किनकर्तव्य विमूर मानव जाती, संसार सागर को पार कर जाए। संसार, शब्दशाय अर्थ, प्रभा के साथ बहना, मनुष्य को सबसे कम प्रतिरोत का मार्ग अपनाने के लिए प्रेरित करता है, इस उसे माया के मोजाल में कायरता पूर्ण आत्म समर्पन कर देने के लिए प्रोच्जाहित करती हैं, कर्म के वज्र नियम का ज्यान, सच्चे साधक को उसकी पकर से बाहर निकलने का रास्ता खोजने के लिए प्रोच्जाहित करता है, माया से अंधे बने मन की इच्छा बासन के कारण ही मनुष्य कर्मों का दास बन कर रह जाता है। इसलिए योगी मन है सैयम, अर्थाद, चित्वृत्ति निरोध पर ध्यान देता है। जब कर्म जनित अज्यान के विभिन्न परदे हट जाते हैं, तब मनुष्य स्वयम को अपने सच्चे रूप में देखता है। जीवन और मृत्यू का रहस्य, जिसे सुल्जाने के एक मात्र उदेश के लिए मनुष्य पृत्वी पर आता है, श्वास के साथ घनिष्टता से जोड़ा हुआ है। श्वास रहित्ता ही मृत्यू रहित्ता है। इस सत्य को पहचान कर भारत के प्राचीन व्रिश्यों ने श्वास के इस एक मात्र सूत्र को ही पकड़ लिया। और श्वास रहित अवस्था में जाने के एक सुनिष्चित और तर्क संगत बिज्ञान को पिक्सित कर लिया। संसार को देने के लिए भारत के पास यदि और कुछ नहीं भी होता तो भी क्रिया योग अकेला ही शाही उभार माना जाने के लिए पर्याप्त होता। बाइबिल में अनेक परिछेद ऐसे हैं जिनसे यह स्पष्ट होता है कि हिब्रु गुरुओं को यह ग्यान था कि ईश्वर ने श्वास को शरीर और आत्मा के बीट की कड़ी का काम करने के लिए ही बनाया था। जेनेसिस में कहा गया है प्रभु ईश्वर ने प्रिथ्वी की मिट्टी से मनुष्य की स्रिष्टी की और उसकी नासिका में प्राण फूग दिया और इस तरहें मनुष्य जीवंत प्राणी बन गया। मानव दे रासायनिक और धात्विक तत्वों से बनी है, जो प्रित्वी की मिट्टी में भी पाई जाते हैं। यदि श्वास के माध्यम से आत्मा अज्ञानी मनुष्य के शरीर में प्राण प्रवास अंचारित नहीं करती, तो मानव दे कोई कारे नहीं कर पाती, नहीं उसमें कोई शक्ति या गती होती। मानव शरीर में जो पंच प्रांट कारे कर रहे हैं, वे सर्व व्यापी आत्मा के ओम स्पंदन की अभिव्यक्तियां है आत्मा का जो प्रतिवेंब शरीर की कोशिकाओं में जीवन का आभास उत्पन्न कर रहा है वही देह के प्रति मनुष्य की आजसक्ति का एक मात्र कारण है सपष्ट है कि केवल मिट्टी के एक गोले को वह इतना महत तो कभी नहीं देता मनुष्य व्यर्थ ही अपने शरीर को ही अपना स्वरूप मानने लगता है क्योंकि आत्मा के प्राणप्रवा इतनी तीवर शक्ति के साथ श्वास के माध्यम से शरीर में प्रवेश करते हैं कि मनुष्य परिणाम को ही कारण समझ लेने की भूल कर बैठता है और शरीर स्वयम प्राणवान है यह मानकर उसी की पूजा करने लगता है मनुष्य को अपनी चैतनने अवस्था में शरीर एवं श्वास का भान रहता है निद्रा अवस्था में सक्रिय होने वाली अवजेतन अवस्था में शरीर एवं श्वास से उसके मन का संबंध निद्रा काल के लिए तूट जाता है अतिचेतन अवस्था में वह इस भ्रम से मुक्थ हो जाता है कि उसका अस्तित्व शरीर और श्वास पर निर्भर है इश्वर श्वास के बिना ही रहता है उसकी प्रतिमूर्ती स्वरूप बनी आत्मा को श्वास रहित अवस्था में ही प्रथम बार अपने स्वरूप का ग्यान होता है जब आत्मा के विकास को गती देने वाले कर्मों के कारण शरीर और आत्मा के बीट की श्वास की कड़ी तूट जाती है तब अकस्मात अवस्था परिवर्दन हो जाता है, जिसे मृत्यू कहते हैं, और शरीर कोशिकाएं अपनी प्राकृतिक शक्ती हिंता की अवस्था में वापस चली जाती हैं। कि मनुष्य के लिए स्थूल शरीर पर भरोसा करना अच्छा नहीं होता। के पिता के घर में अनेक हवेलिया हैं। यह तो हो नहीं सकता कि इस विश्व की रचना करने में भगवान ने अपनी सारी प्रतिभा खत्म कर दी। और अब परलोक में हमारा कौतुहल जगाने के लिए उसके पास वीना जहंकार के अलावा कुछ नहीं बचा है। मृत्यू अस्तितु को मिटाती नहीं, नहीं वह जीवन से अंतिम छुटकारा दिलाती है और नहीं वह अम्रत्तु का द्वार है। भूलोक में आनंद प्राप्त करने के लिए जो अपनी आत्मा से भागता रहा हो, वह सूक्ष्म जगत के स्वर्गिये संदर्य के बीच आत्मा को कभी प्राप्त नहीं करेगा। महां वह केवल सूक्ष्मतर अनुभूतियों को और सुंदर्ता एवां अच्छाई जो की एक ही है के प्रति अधिक भावुक प्रतिक्रियाओं को जमा करता जाता है। संघर्श्वरत मनुष्य को इस थूल जगत के एरन यानि एन्विल पर ही प्रहार पर प्रहार करके अपने आध्यात्मिक स्वरूप के अनश्वर स्वर्ण को प्राप्त करना होगा। इस कष्ट से अर्जित स्वर्ण को हाथ में लेकर जो लालची मृत्यू के लिए एक मात्र स्विकार्य भेंट है, मनुष्य जन्म मृत्यू के फेरे से अंतिम्मुक्ति पा लेता है। करने में उसका क्या उद्देश्य था। अन्या संख्य लोगों ने ऐसे प्रश्न उठाए हैं और दाश्निकों ने उनके उत्तर देने के असफल प्रयत्न किये हैं। कुछ रहस्यों को अनंत काल में ही खोजने के लिए छोड़ दो। श्री उक्तेश्वर जी मुस्कुराते हुए काहा करते थे। मनुष्य की सीमित तरक शक्ति अजन्मे पूर्ण ब्रह्म के अकल्पनिय उद्देश्यों को कैसे समझ सकती है। गोचर जगत के कार्य कारण विधान से बंधी मनुश्य की बुद्धि अनादी अजन्मा ब्रम्ब के रहस्यों के सामने किंकर्तव्य विमूर हो जाती है। परंदु मनुष्य की बुद्धी, स्रिष्टी के रहस्यों को नहीं भी समझ सकी, तो भी अंत में भक्त की खातेर भगवान स्वयम उसके सामने प्रत्य एक रहस्य से खोल देंगे। काल में कभी किसी मनुष्य ने ईश्वर को नहीं देखा है। काल माया का उत्पन्न किया हुआ प्रहम है और इसके अधीन जीने वाला कोई भी मर्त्य मानव कभी अनंत परंतत्त्त को नहीं जान सकता। परमात्मा के अस्तित्त्त की घोश्णा आकारधारन किया है या उससे प् उत्र ने की है जो परंपिता के हृदय में वास करता है। अर्थात प्रतिविंबित प्राइस्ट चैतन्य या श्रिष्टी में व्याप्त कूटस्त चैतन्य या बाहर की और प्रक्षेपित प्रक्या जो ओम स्पंदन के माध्यम से सकल गोचर जगत का संचालन करती है वह ए पुत्र स्वयम होकर कुछ नहीं कर सकता केवल पिता को जो करते देखता है वही वह स्वयम भी करता है क्योंकि पिता जो कुछ कर सकते हैं वह सब पुत्र भी कर सकता है। पोचर जगत में व्याप्ट परम ब्रह्म की त्रिगुणात्मत प्रिक्रति का हिंदू शास्त्रों ने स्रिष्टी, स्थिती और ले के प्रतीक ब्रह्मा, विश्णू और शिव के रूप में वर्णन किया है। स्रिष्टी, स्थिती, ले स्वरूप ही ईश्वर का परमोच्य स्वरूप नहीं है, यहां तक कि उसका यह सारभूत स्वरूप भी नहीं है, क्योंकि स्रिष्टी केवल उसकी लीला है, एक खेल है। तभी पता चलता है, जब पुत्र उपर उठकर पिता के पास पहुंशता है। मुक्त हुआ मनुश्य स्पंदनात्मक स्रिष्टी के बार जाकर निस्पंद परंब्रम में प्रवेश करता है। चरम रहस्यों को प्रकट करने का अनुरोध किया जाने पर सभी अवतारों और सबगुरों ने मौन साथ लिया। जब पाइलेट ने पूछा सत्य क्या है तब ईसा ने कोई उत्तर नहीं दिया। पाइलेट जैसे बुद्धिवादियों के आडंबर पूर्ण प्रश्न कदाचित ही सच्ची जग्यासा वृत्ति से निकलते हैं। ऐसे लोग होगले दंब के साथ बोलते हैं और आध्यात्मिक मूल्यों में द्रणता के अभाव को ही उदार मत का लक्षन मानते हैं। इसी उद्धेश के लिए मेरा जन्म हुआ था और इसी कारण से मैं इस जगत में आया हूँ कि मैं इसका साक्षी बनूँ। जो कोई सत्य का है वह मेरी आवाज सुनता है। इन चंद शब्दों में इसा मजी ने बहुत कुछ कह दिया है। इश्वर का पुत्र अपने जीवन को सत्य का साक्षी बनाता है, वह सत्य को धारन करता है, यदि वह सत्य की व्याख्या भी करता है, तो यह उसका अत्रिक अनुक्रे है, सत्य कोई सिधांध नहीं है, नहीं वह दर्शन शास्त्र का कोई तत्व ग्यान है, और नहीं वह बौध अंतरद्रिष्टी है वह तो प्रत्यक्ष बास्तविक्ता के साथ तदन रूपता है मनुष्य के लिए आत्मा के रूप में अपने सच्चे स्वरूप का अटल ग्यान ही सत्य है अपने जीवन की प्रतेक कृति और प्रतेक शब्द से ईसा मसी ने यह सिद्ध कर दिया कि उन्ह इश्वास के साथ कह सके जो कोई सत्यका है वह मेरी आवास सुनता है भगवान बुद्ध ने भी परम सत्य पर प्रकाश डालना अस्विकार कर दिया था शुश्क भाव के साथ उन्होंने इतना ही कहा कि मनुष्य को जो अत्यल्प समय प्रत्वी पर मिला है उसे अपने नैत एक स्वरूप की उन्नती करने में लगाने में ही जीवन की सार्थकता है चीनी संथ लाउद्जू ठीक कहते थे जो जानता है वह कहता नहीं जो कहता है वह जानता नहीं इश्वर का चरम रहस्य तर्क का विश्य नहीं है इश्वर की गूर लिपी को पढ़ना एक ऐसी कला है जो कोई मनुश्य किसी मनुश्य को नहीं पढ़ा सकता इस मामले में इश्वर स्वयम ही एक मात्र गुरू होते हैं स्थिर हो जाओ और जानो कि मैं इश्वर हूँ भगवान अपनी सर्व व्यापिता को चिल्ला चिल्ला कर नहीं जाताते उनकी वाड़ी को अंतय करण की गहन शांती में ही सुना जा सकता है सारी स्रिष्टी में स्रिजनात्मक ओम स्पन्दन के रूप में गुंजने वाला ब्रह्मनाद उसके साथ एक रूप होने वाले भक्त के हृदय में सुस्पष्टबानी के रूप में परिनध हो जाता है स्रिष्टी के पीछे ईश्वर का क्या उद्देश है इसका इस परश्टी करण मनुष्य के बुद्धी जहां तक समझ सकती है बहां तक विदों में दिया गया है रिशियों ने बताया है कि प्रतेग मनुष्य की स्रिष्टी इश्वर ने आत्मा के रूप में की है जो अपने परम स्वरूप में लोट जाने से पहले अनंत परम तत्तु के किसी विशिष्ट गुण को विलक्षन रूप से अवश्य प्रकट करेगी इस प्रकार किसी ना किसी इश्वरी विशिष्ट से युक्त होने से सभी मनुष्य इश्वर को समान रूप से प्रिय है राश्णों के अग्रज भारत द्वारा जमा किया ग्या ग्यान सारी मानवजाती की विरासा थे सब ही सत्यों की भाथी, वैदिक सत्य भी इश्वर की समपत्ति है, केवल भारतवर्ष की नहीं वेदों के दिव्य गंभीर ग्यान को ग्रहन करने में समर्थ रिशिगर्ण मानव जाति के ही सदसे थे जो समग्र मानवता की सेवा के लिए किसी अन्य लोक में नहीं बलकि इसी पृत्वी पर पैदा हुए थे सत्य के राज्य में जाती या राश्व का भेदभाव निरर्थक है वहां तो केवल सत्य को ग्रहन करने की आध्यात्मिक योगिता ही देखी जाती है इश्वर प्रेम है इसलिए स्रिष्टी की उसकी योजना प्रेम पर ही आधारित हो सकती है पांडित्य पूर्ण स्पष्टी करणों की अपेक्षा क्या है सीधा सरल विचार मनुष्य के हृदय को सांतोना प्रदान नहीं करता सत्य के मर्म तक पहुँचने वाले प्रतेक संत ने यही कहा है कि इश्वर ने स्रिष्टी की पूरी योजना बनाई है और वह योजना अत्यंत सुंदर है और आनंद से भरपूर है इश्वर ने पैगंबर इजाया को अपना उदेश इन शब्दों में बताया था उसी प्रकार मेरा शब्द अर्थार स्रिजनकारी ओम भी होगा जो मेरे मूँ से निकलता है वह बिना कुछ किये ही मेरे पास वापस नहीं आएगा बलकि वह मेरी इच्छा पूर्ण करेगा और जिस काम के लिए मैंने उसे भेजा है उसे वह पूरा करेगा क्योंकि तुम आनंद के साथ निकलोगे और शान्ती के साथ पहुँचाए जाओगे तुम्हारे आगे पर्वत और पहाड गाएंगे होकर आनंद मगन और मैदान के सब रिक्ष ताल पकड़ कर बजाएंगे तालिया इजाया पच्पन क्यारा बारा बाइविल तुम आनंद के साथ निकलोगे और शान्ती के साथ पहुँचाए जाओगे चारों और से दबाव में जी रहे बीसमी सदी के लोग इस अद्भुत वचन को आशा आकांग्षा के साथ सुन रहे हैं इश्वर का जो भी वक्त अपनी दिव्य विरासत को पुनह प्राप्त करने के लिए पुरुशार्ट करता है उसके लिए इस वचन में नहित पूर्ण सद्ध को अनुभव करना सहच संभव है पूर्व और पश्चिम में क्रिया योग का उदात्त कार्य अभी तो केबल शुरू ही हुआ है इश्वर करे कि सब लोगों को याग्यात हो जाए कि सारे मानवी दुखों को मिटा देने के लिए आत्मज्यान की निश्चित वैज्ञानिक प्रविधी अस्तेत्व में है पृत्वी पर तेजस्वी रतनों की भाती चतुर्दिक बिखरे क्रिया योगियों को प्रेम की तरंगे भेशते हुए मैं कृतज्य भाव से प्रह्य सोचता हूँ भगवन आपने इस सन्यासी को इतना बड़ा परिवार दिया है आफ्टवर्ड अर्थात अन्ठ भाशन श्री श्री परमहंस योगनंद जी ने लोस एंजलेस कलिफोर्निया अमेरिका में 7 मार्च 1952 को भारतिय राजदूर श्री बिनाय रंजन सेन के सम्मान के निमित आयोजित भोज के अफसर पर अपना भाशन समाप्त करने के उपराद महा समाधी यानी एक योगी का शरीर से अभिग्य अंतिम प्रस्थान में प्रवेश किया विश्व के महान गुरु ने योग के मूल्य यानी ईश्वर प्राप्ति के लिए वैज्ञानिक प्रविदियों को जीवन में ही नहीं अपितू मृत्यु में भी प्रदर्शित किया उनके देहावसान के कई सप्ताबाद भी उनका अब परिवर्त इत्मोक अक्षैता की दिव्यकांती से दैदीप्यमान था फॉरेस्ट लॉन मेमोरियल पार्क लोस अंजलेस जहां महानगुरु का पार्थिव शरीर अस्थाई रूप से रखा गया है कि निर्देशर श्री हैरी टी रोवे ने सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप को एक प्रमानित पत्र भेजा था जिसके कुछ अंज इस प्रकार है परमान्स योगानन्द जी के पार्थिव शरीर में किसी भी प्रकार के विकार का लक्षण ना दिखाई पड़ना हमारे लिए एक अत्यंत असाधारन और अपूर वनुभव है उनकी मृत्य के 20 दिन बाद भी उनके शरीर में किसी प्रकार की विक्रिया नहीं दिखाई पड़ी ना तो त्वचा के रंग में किसी प्रकार के परिवर्तन के संकेत थे और ना शरीर तंत्यों में शुष्कता ही आई प्रतीत होती थी शवागार के वित्ती इतिहास से हमें जहां तक विदित है पार्थिव शरीर के ऐसे परिपूर्ण संव्रक्षन की अवस्था अदिवती है योगा नंद जी का शव स्विकार करते समय शवागार के कर्मचारियों को याय आशा थी कि उन्हें शव पेटिका के कांच के आवरण से साधारन वर्धमान शारिरिक शैके चिन्नत दीख पड़ेंगे हमारा विसमे बढ़ता गया जब निरीक्षन के अंतरगा दिन पर दिन बीत्ते गए किन्तु उनकी देपर परिवर्तन के कोई चिन्न द्रिष्टिगत नहीं हुए प्रत्यक्ष्टे योगानन्द जी की देः निर्विकार्ता की अद्भुत अवस्था में थी किसी समय उनके शरीर में तनिक भी विक्रियात्मक दुर्गंद नहीं आई 27 मार्च को शफ पेटिका पर कांसे के धक्कन को बंद करने के पूर्व योगानन्द जी का शारेरिक रूप ठीक वैसा ही था जैसा साथ मार्च को 27 मार्च को भी उनका शरीर उतना ही ताजा और विकार रही दिखाई पड़ रहा था जितना मृत्यु की रात्री को 27 मार्च को ऐसा कोई लक्षड नहीं दिखाई पड़ा जिससे यह कहा जा सके कि उनके शरीर में किसी भी प्रकार का तनिक भी विकार आया हो इनकार्णों से हम पुनै स्पष्ट करते हैं कि परमहंस योगानंद जी का उधारन हमारे आनुभब में अभूत पूर्व है 1997 में श्रीश्री परमहंस योगानंद की महा समाधी की 25 वी वर्षगाट पर भारत सरकार ने उनके सम्मान में एक अभिनंदनात्मक डाक टिकट चारी किया इस डाक टिकेट के साथ सरकार ने बर्णनात्मक पर्चा प्रकाशित किया जिसका अंश इस प्रकार है इश्वर के लिए प्रेम और मानवता की सेवा का आदर्श परमहंस योगानंद के जीवन में पूर्ण रूप से व्यक्त हुआ यद्यपी उनका अधिकांश जीवन भारत के बाहर व्यतीत हुआ फिर भी उनका इस्थान हमारे महान संतों में है उनका कार्य पहले से अधिक बढ़ और चमक रहा है और इश्वर की तीर थियात्रा के पत पर हर दिशा से लोगों को आकर्शित कर रहा है इसी के साथ श्रीश्री परमहंस योगानंद कृत योगी कथामृत समाथ होती है झाल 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 झाल